Welcome back. In this particular video we are going to learn each and every concept of all the units of computer science class 11. जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, unit number 1 that is computer system and organization, unit number 2 that is computational thinking and programming, and unit number 3 that is society law and ethics. हम इन सभी यूनिट्स को विथ एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे। नमस्ते everyone, this is Sanjay and welcome back to my YouTube channel techtipnow. Video start करने से पहले आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना भी ना भूलें, because you are in the right place to get all the solution of computer science and informatics practices. आप मुझसे कनेक्ट होने के लिए मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल से एसोसिएट हो सकते हैं। आप मेरी वेबसाइट www.techtipnow.in पे भी विजिट कर सकते हैं सभी तरह के स्टडी मटेरियल्स के पीडीएफ नोट्स प्राप्त करने के लिए, एक्सरसाइजेस प्राप्त करने के लिए। और आप मेरे यूट्यूब चैनल को भी जरूर विजिट करें जिसमें आप अभी हैं, और इन सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। So let's start this session now. Alright, so we are going to discuss unit number 1 that is computer system and organization. Computer system and organization का मतलब है कि हम फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन आता है that is what is computer system. Computer system क्या होता है? सो बेसिकली हम सभी जानते हैं कि जो हमारा कंप्यूटर सिस्टम है ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है जिसका प्रयोग हम किसी भी प्रकार के कार्य को करने के लिए कर सकते हैं। And we also know that कि जो कंप्यूटर सिस्टम होता है, अगर आप इसके प्रोसेसिंग को देखें तो ये तीन स्टेप में कार्य करता है, जिसमें पहला जिसे हम जानते हैं इनपुट के नाम से, और दूसरा जिसे हम जानते हैं प्रोसेस के नाम से, और तीसरा जिसे हम जानते हैं आउटपुट के नाम से। जैसे हमारे रियल लाइफ में भी ज़्यादातर जो हमारे काम होते हैं वो इसी कॉन्सेप्ट के आधार पे होते हैं कि आप सबसे पहले कुछ डेटा इनपुट करते हैं, उसके बाद कंप्यूटर सिस्टम उसको प्रोसेस करता है और आपको एक आउटपुट प्रोवाइड करता है। सिमिलरली कंप्यूटर सिस्टम जो है वो अलग-अलग रूपों में मार्केट में आज उपलब्ध है। इसे आप उसके साइज के अकॉर्डिंग भी और यूज के अकॉर्डिंग भी कैटेगराइज कर सकते हैं। जैसे आपके घर में जो पर्सनल कंप्यूटर होता है जिसे हम डेस्कटॉप के नाम से जानते हैं, लैपटॉप हम सभी जानते हैं, tablet PC is there. Similarly mainframe होता है which is bigger than your desktop, और ये ज़्यादातर जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके द्वारा यूज़ किया जाता है। और सुपर कंप्यूटर के बारे में भी आप जानते ही होंगे। मोबाइल फ़ोन भी आजकल हम सब कैरी करते हैं, that is also type of computer system. इन सब के अलावा अगर मेनली अगर आप कंप्यूटर सिस्टम को डिफाइन करने की बात करें, आइडियली जो हमारा कंप्यूटर सिस्टम होता है वो कॉम्बिनेशन होता है दो चीज़ों का, एक जिसे हम जानते हैं सॉफ्टवेयर और दूसरा जिसे हम जानते हैं हार्डवेयर। क्योंकि सिर्फ ये कह देना कि कंप्यूटर सिस्टम एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है अपने आप में सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि सॉफ्टवेयर का भी कंप्यूटर सिस्टम में बहुत बड़ा योगदान होता है। जैसा कि आप इस ऑर्गेनाइजेशन चार्ट को देखकर समझ सकते हैं कि बेसिकली हार्डवेयर की जब हम बात कर रहे हैं तो जो टेंजिबल पार्ट्स होते हैं उनकी हम बात करते हैं, जैसे कीबोर्ड, माउस वगैरह। इसे हम तीन कैटेगरी में आइडियली रखते हैं, input, CPU, then output devices. लेकिन जब हम सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो सॉफ्टवेयर का प्रमुख कार्य होता है आपके हार्डवेयर को इंस्ट्रक्ट करना कि आप जो भी कार्य कर रहे हैं वो किस तरह से करेंगे, बिकॉज हार्डवेयर जो है इसे तो सिर्फ डिजिटल सिग्नल या इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल का ही पता होता है, या जिसे हम बाइनरी कोड कह सकते हैं ज़ीरो और वन। लेकिन जो सॉफ्टवेयर होता है वो इसे या आपके हार्डवेयर को एबल बनाता है आपकी भाषा को समझने में, सो that ये आपके द्वारा दिए हुए इनपुट को सॉफ्टवेयर की मदद से प्रोसेस करता है और प्रोसेस करने के बाद आपको आपकी ही भाषा में क्या करता है, उत्तर प्रदान करता है। सॉफ्टवेयर को अगर आप फ्लो चार्ट में देखें या ऑर्गेनाइजेशन चार्ट में देखें, दो टाइप के होते हैं, like application software, system software. और जब आप सिस्टम सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो अगेन ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, या इनके तीन कैटेगरीज होती है, not parts. Operating system, utility software या जिसे हम सॉफ्टवेयर यूटिलिटीज के नाम से भी जानते हैं, एवं आपका डिवाइस ड्राइवर। तो इस ऑर्गेनाइजेशन चार्ट में जितने भी आप कंप्यूटर सिस्टम के कंपोनेंट्स को देख रहे हैं, आगे चल के एक एक करके डिटेल में इसे डिस्कस करेंगे। Now first of all we'll try to see the block diagram of computer system, which is again very important part. Well, अगर आप ब्लॉक डायग्राम की भी बात करें तो सीधे सीधे आप देखें कि जो आपका कंप्यूटर सिस्टम होता है, आप देखते हैं उसमें मॉनिटर है आपके पास, एक सीपीयू है, सीपीयू से आपका कीबोर्ड कनेक्टेड होता है, प्लस इस सीपीयू से मॉनिटर आपका कनेक्टेड है, और इसके अलावा आप इसमें माउस का भी प्रयोग कर रहे होते हैं। तो जो ब्लॉक डायग्राम है आप चाहें तो अपने अनुसार भी क्रिएट कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि जो मैंने यहाँ पे लिखा है ये बिल्कुल सही है। बस एक बात का ध्यान रखें कि जो भी इसके कंपोनेंट्स हैं वो कुछ इस तरह से ही आपस में ऑर्गेनाइज्ड होते हैं। जैसे कि भाई कीबोर्ड से आपने इनपुट किया, ये इनपुट कहाँ जा रहा है, आपके सीपीयू में जा रहा है, जिसे हम सीपीयू के नाम से जानते हैं। ये हमारा कीबोर्ड है, ये हमारा मॉनिटर है। अब कीबोर्ड या जो ये माउस है आपके पास में, ये दोनों ही आपके इनपुट डिवाइस हैं। तो इस इनपुट डिवाइस के द्वारा जो भी आप इनपुट कर रहे हैं वो आपके इस सीपीयू में जाता है। अब सीपीयू का मतलब ये हुआ जो फर्दर आपके तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक तो ये प्राइमरी स्टोरेज है, दूसरा कंट्रोल यूनिट है और तीसरा अरिथमेटिक लॉजिकल। तो आपके ये सीपीयू के अंदर में ही ये तीनों चीजें अवेलेबल हैं, एएलयू, सीएमयू और एमयू। यहाँ पर ये जो एमयू है ये इसकी मेमोरी यूनिट की बात कर रहा है, इसे हम रजिस्टर के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा रैम, रोम, ये सारा कुछ आपके सीपीयू में अवेलेबल होता है। तो ये जो आपका सीपीयू है ये एएलयू की मदद से जो भी आपने कीबोर्ड से या डाटा इनपुट किया उसको ये प्रोसेस करने का कार्य करता है। इस दौरान जो डाटा स्टे करता है वो आपकी प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस में स्टे करता है और इन दोनों के बीच में आपस में कम्युनिकेशन लगातार चालू होता है और इस दौरान इस कम्युनिकेशन को अर्थात एएलयू से एमयू या फिर फ्यूचर में सीपीयू के द्वारा मॉनिटर में जो डाटा जा रहा है, इन सब के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए सीयू होता है। इस लिहाज से अगर आप देखें तो ये हमारा इनपुट डिवाइस है। यहाँ से आप देखें ये एरो कुछ इस तरह से आएगा, इनपुट डिवाइस से सीपीयू में आपका डेटा गया और यहाँ पर आप थोड़ा इस एरो को कुछ इस तरह से क्लियर कर लें। अब आपको थोड़ा सा बेहतर इनके बीच का फ्लो दिख रहा होगा। तो ये जो एरोज हैं ये फ्लो ऑफ डेटा रिप्रेजेंट कर रही हैं। तो I was saying कि इनपुट डिवाइस के थ्रू आपका डेटा आपके सीपीयू में आता है। सीपीयू में जब ये डेटा पहुंचता है तो कंट्रोल यूनिट इसे पहले तो इस प्राइमरी स्टोरेज में स्पेस प्रोवाइड करता है और उसके बाद प्राइमरी स्टोरेज से इसका कम्युनिकेशन स्टार्ट होता है इस अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट के साथ में। ऑपरेशन होता है, ऑपरेशन के बाद में जो भी आउटपुट आता है वो कंट्रोल यूनिट के द्वारा वापस आपके आउटपुट डिवाइस को दे दिया जाता है। इस दौरान जो आपका डेटा वही आउटपुट स्टे करते रहता है आपकी प्राइमरी स्टोरेज में। बाद में अगर आप उसे परमानेंट करना चाहते हैं तो, तो सेकेंडरी स्टोरेज में सेव कर सकते हैं। Now this is something about the block diagram. Let's move to the next point, that is components of computer system. तो अगेन अभी हमने जितनी भी बातें की, हमने फ्लो चार्ट भी देखा, हमने ऑर्गेनाइजेशन चार्ट में भी देखा कि बेसिकली जो कंप्यूटर सिस्टम के कंपोनेंट्स हैं उनको हम पांच कैटेगरीज में रख सकते हैं: input device, output device, CPU, memory and storage devices. अब एक एक करके इन सबको हम देखते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं इनपुट डिवाइसेस की। तो अगेन जैसा इसका नाम है, सबसे पहली बात तो ये कि इसका कार्य है इनपुट डेटा को कंप्यूटर सिस्टम को उपलब्ध करवाना, या ऐसे डिवाइसेस जिनका प्रयोग हम डेटा इनपुट करने के लिए करते हैं हमारे कंप्यूटर सिस्टम में। इनपुट डिवाइसेस बेसिकली क्या करते हैं, आपके जो इनपुट डेटा सिग्नल्स हैं उनको एक्चुअली सीपीयू के सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं। अब कीबोर्ड से आपने कोई सिग्नल या डेटा सेंड किया हमारे इस सीपीयू को, अब आपने यहां से टाइप किया ए, तो भाई आपका सीपीयू तो 0 एंड 1 को अंडरस्टैंड कर रहा है। तो इस दौरान ये ए जो है पहले 0 और 1 में कन्वर्ट होगा। तो कन्वर्टर के लिए आइडियली अगर आप देखें तो कंपाइलर होता है। अब कंपाइलर यहाँ पर किसका पार्ट होता है, तो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट होता है। कहने का मतलब ये है कि भाई आपने किसी भी मीडियम से, किसी भी डिवाइस से या किसी भी इनपुट डिवाइस से जो डेटा इनपुट किया, वो जाहिर सी बात है कंप्यूटर सिस्टम के सिग्नल या सीपीयू के सिग्नल या बाइनरी कोड में पहले कन्वर्ट हो जाता है। इसे इन जनरल हम डिजिटल सिग्नल के नाम से भी जानते हैं। देखिए डिजिटल सिग्नल का मतलब है ये जो सिग्नल्स होते हैं ये डिजिटल सिग्नल होते हैं, तो इसकी स्टेट होती है 0 और ये दूसरी स्टेट होती है 1। तो 0 और 1 से मिलकर जो वेव तैयार होती है इसे हम डिस्क्रीट फॉर्म ऑफ वेव्स भी बोलते हैं, क्योंकि जो एनालॉग सिग्नल होता है वो कुछ इस तरह से होता है।
तो ये जो डिजिटल सिग्नल होता है, ये जैसे मैंने कहा जीरो और वन से मिलकर बनता है, तो आप इसे जीरो वन भी समझ सकते हैं या डिजिटल सिग्नल भी समझ सकते हैं। एग्जाम्पल आप देख ही सकते हैं, touch screen, keyboard, mouse, scanner, तमाम ये डिवाइसेस आपके इनपुट डिवाइसेस के अंतर्गत आते हैं। और एक इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि जो भी इनपुट डेटा होता है वो स्पेस एक्चुअली ऑक्यूपाई करता है हमारे प्राइमरी स्टोरेज में। मतलब इनपुट डिवाइस से डेटा कंट्रोल यूनिट के पास आया और कंट्रोल यूनिट उसको स्टे करवाता है कहाँ पे, आपके प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस में। रैम इसके लिए ज्यादातर प्रयोग में आता है। So this is something about input devices. Let's talk about output devices. Again we all know that कि ऐसे डिवाइसेस जिनका प्रयोग करके आप जो भी इंफॉर्मेशन या डेटा सीपीयू के द्वारा प्रोड्यूस की जाती है उसे आप एज एन आउटपुट प्राप्त करते हैं, आप उसे देखते हैं या उसे प्रिंट आउट लेते हैं। तो आपने कीबोर्ड से कुछ भी टाइप किया, सीपीयू ने प्रोसेस किया, प्रोसेस करने के बाद वो पहुंच जाता है आपके मॉनिटर में या आप उसको भेज देते हो हमारे प्रिंटर में। तो ये जो डिवाइसेस होते हैं इसे हम जानते हैं आउटपुट डिवाइसेस के नाम से। तो बेसिकली इसका काम है डिस्प्ले या इंफॉर्मेशन को प्रोड्यूस करना। अब आउटपुट डिवाइसेस क्या करेंगे, आपके जो जीरो और वन है, मतलब कीबोर्ड से आपने ए टाइप किया, ये पहुंचा जीरो और वन के फॉर्म में आपके सीपीयू में, और वापस सीपीयू से जब ये आपके मॉनिटर में आ रहा है, अर्थात फिर ये जीरो और वन जो है ये कन्वर्ट होगा आपकी भाषा ए में। तो डिजिटल सिग्नल जो होते हैं वो यूजर के लैंग्वेज में कन्वर्ट होके आपके आउटपुट डिवाइस तक पहुंचते हैं। Monitor, printer, scanner, speaker, earphone, plotter, तमाम ये जितने भी डिवाइसेस हैं इनका प्रयोग हम आउटपुट डिवाइस के रूप में करते हैं। और अगेन आउटपुट में भी जो वैल्यू जनरेट होती है वो कहीं ना कहीं सीपीयू के अंदर रैम में ही स्टे करती है तब तक जब तक आप उसे परमानेंट अपने नाम से सेव नहीं कर देते। और जब आप परमानेंट सेव करते हैं तो वो रैम से निकलकर हार्ड डिस्क में स्पेस ऑक्यूपाई कर लेती है। तो ये तो हुई बात आउटपुट डिवाइसेस की। अब हम बात करते हैं हमारे सीपीयू की। वेल, सीपीयू का फुल फॉर्म हम सभी जानते हैं, it is central processing unit. This is basically considered as the brain of computer. आप बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं। यहाँ पर फिर से मैंने इस ब्लॉक डायग्राम को लिया है और ये हमारे सीपीयू की ओरिजिनल पिक्चर है। तो ये जो सीपीयू आप देख रहे हैं, अभी हमने कई दफा इन सारी बातों को डिस्कस किया कि इनपुट किया आपने, आपके सीपीयू ने पूरे डेटा को क्या किया, प्रोसेस किया। जब वो प्रोसेस करेगा उस दौरान आपके कंप्यूटर में दो प्रकार के ऑपरेशन किए जाते हैं, एक होता है अरिथमेटिक और दूसरा जिसे हम जानते हैं लॉजिकल ऑपरेशन के रूप में। तो इन दोनों की ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके सीपीयू की होती है। एंड आपका जो सीपीयू है, अगर आप नोटिस करें यहाँ पर, तो अगेन तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, register, control unit and ALU. ये तीनों ही components. First one is your register. Register जो होते हैं ये बेसिकली एमयू होती हैं, या इसे आप मेमोरी यूनिट के नाम से भी जानते हैं। इसका कार्य होता है कि जो भी डेटा ऑपरेशन के दौरान सीपीयू के द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे हैं वो टेम्पररी स्टोर किए जाते हैं आपके सीपीयू के रजिस्टर में। एएलयू अर्थात अरिथमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट, जो कि डेटा के ऊपर समस्त ऑपरेशंस करता है, चाहे वो अरिथमेटिक ऑपरेशन हो या लॉजिकल ऑपरेशन हो। और इस दौरान जो भी डेटा आपके एएलयू में प्लस एमयू में है, उसके बीच में जो डेटा का फ्लो हो रहा है उसे मैनेज करने का कार्य आपके सीयू का होता है। और ना सिर्फ एएलयू और एमयू के बीच में, पूरे तमाम जितने भी आपके कंप्यूटर सिस्टम के डिवाइसेस आपस में कनेक्टेड हो, सब के बीच में तारतम्य बैठाता है। साथ ही जितने भी इंस्ट्रक्शंस होते हैं उनको जिस ऑर्डर में दिया गया है उसी ऑर्डर में वो एग्जीक्यूट करता है। आपने सपोज कीबोर्ड से टाइप किया ए बी सी और अगर वो आपके सीपीयू में पहुंचता है सी ए बी के फॉर्म में, तो ये पूरी सीक्वेंस ही इसकी ब्रेक हो जाएगी, तो ऑब्वियसली आपका कंप्यूटर आपको गलत आंसर प्रोवाइड कर देगा। इसी तरह से अगर कोई प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है, अब उसमें जो है ए प्लस बी पहले हो जाए और उसके बाद वो आपसे बोले कि इनपुट करिए, तो हो सकता है कि एरर प्रोड्यूस हो जाए। So this is something about your CPU. Let's talk about computer memory. Now computer system की अगर खासियत आप देखें, कंप्यूटर सिस्टम का इतना आज की डेट में महत्वपूर्ण होने का अगर कोई कारण है तो वो है इसकी मेमोरी। अब मेमोरी हम सभी जानते हैं डेटा स्टोर करने की कैपेबिलिटी, ना सिर्फ डेटा, डेटा के साथ साथ जो प्रोग्राम्स हैं, सॉफ्टवेयर्स हैं या इंस्ट्रक्शंस होते हैं, इन सब को स्टोर करने की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो हमारी मेमोरी की होती है। तो इन शॉर्ट मेमोरी का काम होता है storing data and instructions. Now आपकी जो कंप्यूटर सिस्टम की मेमोरी है ये दो टाइप की होती हैं, एक प्राइमरी मेमोरी और एक होती है आपकी सेकेंडरी मेमोरी। देखिए आपके कंप्यूटर सिस्टम में दो डिफरेंट टाइप ऑफ मेमोरीज का जो रीजन है वो सिंपल ये है कि प्राइमरी मेमोरी जो है ये ड्यूरिंग ऑपरेशन आपके डेटा को स्पेस प्रोवाइड करने का कार्य करती है और सेकेंडरी मेमोरी जो है ये ऑपरेशन के बाद अगर आप अपने डेटा को परमानेंटली स्टोर करना चाहते हैं एंड आफ्टर दी ऑपरेशन अगर आप अपने डेटा को फ्यूचर यूज के लिए स्टोर करना चाहते हैं, अर्थात हम बात कर रहे हैं परमानेंट अगर आप उसको सेव करना चाहते हैं तो उसके लिए हम सेकेंडरी मेमोरी का प्रयोग करते हैं। डिटेल में थोड़ा समझते हैं। प्राइमरी मेमोरी जो है, जैसा कि इसका नाम है, डेटा को ड्यूरिंग ऑपरेशन स्पेस प्रोवाइड करने का कार्य करता है, ना सिर्फ डेटा को, आपके प्रोग्राम को भी। से फॉर एग्जांपल आपने अपने कंप्यूटर सिस्टम में स्टार्ट किया एम एस वर्ड, तो एम एस वर्ड को जब आप स्टार्ट करते हैं तो इससे रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फाइल्स होती हैं या प्रोग्राम्स होते हैं, देखिए प्रोग्राम जो होते हैं वो भी फाइल के ही फॉर्म में होते हैं।
अलग अलग फाइल्स होती हैं, जैसे ई एक्स ई फ़ाइल है, लिंकिंग फ़ाइल होती है। तो ये जो फाइल्स या प्रोग्राम्स होते हैं इनको कहाँ स्पेस मिलता है? आपके रैम में स्पेस मिलता है और ये रैम आपके सीपीयू के अंदर उपलब्ध होता है। तो किसी भी तरह के प्रोग्राम को जब आप स्टार्ट करते हैं तो वो कहीं ना कहीं आपके रैम में स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं। इसी तरह से आपने कीबोर्ड से अब एम एस वर्ड में कुछ भी टाइप किया ए बी सी डी, तो ये ए बी सी डी भी आपके एम एस वर्ड में डिस्प्ले होने से पहले रैम में स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं और फिर रैम में जो भी डाटा उपलब्ध होता है उसको आपका जो ए एल यू या प्रोसेसर होता है, एक जो चिप होती है प्रोसेसर, वो क्या करती है, डेटा को ऑपरेट करती है या प्रोग्राम के जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं उनको एग्जीक्यूट करती है सीक्वेंस में। अब ये जो रैम या प्राइमरी मेमोरी है ये आपके डेटा को रीड भी कर सकती है और राइट भी कर सकती है। अब दो टाइप की प्राइमरी मेमोरी होती है, एक रैम और दूसरा रोम। तो रैंडम एक्सेस मेमोरी और रीड ओनली मेमोरी दोनों का अपना अलग महत्व है। आपका कंप्यूटर सिस्टम जितने भी कार्य करता है उसके लिए रैंडम एक्सेस मेमोरी का ही प्रयोग करता है। रीड ओनली मेमोरी का जो प्रयोग है वो एक्चुअली आपके कंप्यूटर सिस्टम के द्वारा केवल बूटिंग के लिए किया जाता है। बूटिंग का मतलब कंप्यूटर को ऑन करने के लिए। और रैंडम एक्सेस मेमोरी आपके ए एल यू के द्वारा ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है या स्टोरेज के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इनका जो नेचर होता है वो वॉलेटाइल होता है, अर्थात जब तक आपका कंप्यूटर सिस्टम ऑन है तब तक आपका डेटा रैम में मौजूद रहेगा या प्राइमरी मेमोरी में मौजूद रहेगा। जैसे ही कंप्यूटर सिस्टम ऑफ हुआ आपका वो पूरा डेटा इरेज हो जाता है। अब आप सवाल ये कर सकते हैं कि ये जो प्राइमरी मेमोरी है तो रोम क्या है, क्या इसका डेटा भी हर बार कंप्यूटर सिस्टम ऑन ऑफ करने के दौरान इरेज होता है? तो ऐसा नहीं है, रीड ओनली मेमोरी जो होती है उसके डेटा परमानेंट होते हैं। चलिए रैम और रोम के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें समझ लेते हैं। अगर मैं रैम की बात करूं तो सबसे पहली बात तो इसका जो फुल फॉर्म है that is random access memory. इसका कार्य है डेटा को टेम्पररी स्टोर करना। अभी हमने बात की वॉलेटाइल की कि अगर कंप्यूटर बंद हो गया तो पूरा डेटा यहाँ से डिलीट हो जाता है। एक जो प्रमुख बात है कि कंप्यूटर सिस्टम की जो प्रमुख मेमोरी है दैट इज मेन मेमोरी, वो हम रैम को कंसीडर करते हैं। ज्यादातर ये सवाल पूछा जाता है कि क्या हार्ड डिस्क आपके कंप्यूटर की मेन मेमोरी है, तो ऐसा नहीं है। रैम जो होती है वो आपके कंप्यूटर की मेन मेमोरी होती है। हार्ड डिस्क जो होता है that is considered as main storage media, जिसका कार्य है प्रमुख रूप से डाटा को स्टोर करने का। जितने भी प्रोग्राम्स और डेटा हैं ड्यूरिंग ऑपरेशन वो रैम में स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं। और एक बात ये भी ध्यान रखें कि जो सेकेंडरी मेमोरी अर्थात जो हार्ड डिस्क है या पेन ड्राइव आप यूज करते हैं उनके कंपैरिजन में आपकी जो रैम है वो क्या होती है, फास्ट होती है। पर एक बात का ध्यान रखें कि जो रैंडम एक्सेस मेमोरी है उसका जो साइज होता है it is always lesser than your secondary memory. Secondary memory का जो साइज होता है, डेटा स्टोर करने की कैपेबिलिटी होती है, वो बहुत ज्यादा होती है in comparison of random access memory या प्राइमरी मेमोरी।
अब जब आप रोम की बात करते हैं तो इसका भी बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है आपके कंप्यूटर सिस्टम में। देखिए, जब आप कंप्यूटर सिस्टम के सीपीयू के बटन को दबाते हैं तो तुरंत ही आपका कंप्यूटर सिस्टम ऑन हो जाए ऐसा नहीं होता। आप जब सीपीयू ऑन करते हैं तो सबसे पहले पावर ऑन सेल्फ टेस्ट होता है, अर्थात जितने भी कंपोनेंट्स हैं उनको आपके रोम में मौजूद जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं वो चेक करते हैं। पोस्ट होने के बाद में बूटिंग की प्रक्रिया शुरू होती है, अर्थात बूटिंग में क्या होता है, पहले आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो लोड होता है और ये लोड होने के बाद जो भी नेसेसरी प्रोग्राम्स हैं वो आपकी रैम में लोड हो जाती हैं। तो ये पोस्ट और उसके बाद में ये जो बूटिंग की पूरी प्रक्रिया है, इसके लिए जो इंस्ट्रक्शंस या प्रोग्राम कंप्यूटर सिस्टम को हेल्प करते हैं वो आपके एक्चुअली रीड ओनली मेमोरी में मौजूद होते हैं, इसलिए इसका महत्व बहुत बढ़ जाता है। और इसमें जो डाटा होता है या जो प्रोग्राम्स या इंस्ट्रक्शंस होते हैं आप उनको सिर्फ रीड कर सकते हो, इसमें कभी भी राइटिंग नहीं हो सकती। इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो ये नॉन वॉलेटाइल होते हैं, अर्थात इसके अंदर जो डेटा होता है वो परमानेंट होता है, आप उसे डिलीट भी नहीं कर सकते। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं रैम और रोम से रिलेटेड। इसके बाद आजकल एक और बहुत ही महत्वपूर्ण मेमोरी है जिसे हम जानते हैं कैश मेमोरी के नाम से। ये स्पेलिंग मैंने यहाँ पे गलत कर दी है, it should be actually C A C H E. Cache memory क्या है? ये एक्चुअली आपके जो सीपीयू है उसके परफॉर्मेंस को क्या करती है, एनहांस करती है। अब यहाँ पर परफॉर्मेंस का एक्चुअली अगर इनडायरेक्टली मतलब आप देखें तो हम बात कर रहे हैं इसके स्पीड की। अब होगा क्या, देखिए अभी हमने देखा कि जो डेटा है वो डेटा सीपीयू के द्वारा ऑपरेट किया जा रहा है और ये डेटा एक्चुअली ये कहां से ले रहा है, आपकी प्राइमरी मेमोरी से। तो जब भी सीपीयू को डेटा चाहिए वो हर बार क्या करेगा, इस प्राइमरी मेमोरी को कनेक्ट करता है। अब सीपीयू जो है वो अलग पार्ट होता है आपके कंप्यूटर में, अर्थात जो प्रोसेसर रहता है वो अलग कंपोनेंट है जो एएलयू का कार्य करता है, और जो रैम होती है वो अलग लगी हुई होती है। तो इनके बीच में जब कम्युनिकेशन होता है तो वो थोड़ा सा टाइम ज्यादा क्या करता है, कंज्यूम करता है। कैश मेमोरी का जब निर्माण किया गया तो वो क्या होता है, आपके इस प्रोसेसर का ही क्या एक छोटा सा पार्ट बन चुका है, इसके अंदर ही ये एक रजिस्टर होता है। यहाँ पर आप इसे अलग से कर ले, मैं यहाँ से इसको मिटा देता हूँ। तो जो कॉमनली यूज्ड प्रोग्राम्स हैं और साथ ही साथ जो डाटा होते हैं वो क्या कर दिए जाते हैं कि इस प्रोसेसर की कैश में ही स्टोर कर दिए जाते हैं, क्योंकि फ्रिक्वेंटली आप इनको क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। तो होगा क्या कि उन फ्रिक्वेंटली यूज्ड होने वाले डेटा को अगर प्रोसेसर रैम से एक्सेस करेगा तो टाइम ज्यादा लगता था, लेकिन वही डेटा जब उसके खुद की कैश में आ जाती है तो उसका जो टाइम कंजम्पशन है वो बहुत रिड्यूस हो जाता है और परफॉर्मेंस जो होती है आपके प्रोसेसिंग की या सीपीयू की वो बढ़ जाती है। अब उदाहरण के लिए जैसे आप गूगल में जाते हैं तो गूगल में लगातार कोई एक कीवर्ड आप सर्च करते हैं class 11 computer science, तो ये एक प्रकार का डेटा है जो आपने इनपुट किया। अब यही डेटा आपके कैश में जाके स्टोर कर दिया जाता है। अब ये जो डेटा है ये गूगल के कैश में आ जाता है। अब नेक्स्ट टाइम जैसे ही आप क्लास 11 टाइप करते हो बाकी डेटा अपने आप आ जाता है। तो कहीं ना कहीं ये आपके टाइम को सेव करने का कार्य कर रहा है। इसी प्रकार से इंटरनल इंस्ट्रक्शंस एंड जो डेटा होते हैं वो भी सीपीयू के द्वारा उसके कैश में स्टोर कर दिए जाते हैं, जो बार बार आप इस्तेमाल करते हैं। So this is something about your cache memory. अब हम बात करते हैं हमारे सेकेंडरी मेमोरीज की। Now secondary memory is quite easy now कि अगर आप डेटा को परमानेंटली स्टोर करना चाहते हैं तो सेकेंडरी मेमोरी का प्रयोग करते हैं। ये नॉन वॉलेटाइल्स होती हैं, मतलब इसमें एक बार डेटा स्टोर हो गया तो डिलीट नहीं होगा अपने आप, जब तक आप खुद से इंटेंशनली उसे डिलीट ना करें या आपका वो डिवाइस क्रैश ना हो। इसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया कि इसकी जो कैपेसिटी होती है वो लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को स्टोर करने की होती है, बट इनकी जो स्पीड होती है in comparison of primary memory वो स्लो होती है। साथ ही साथ सीपीयू जो है इसके कंटेंट्स को डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता, क्योंकि अगर आपका ये हार्ड डिस्क है, हार्ड डिस्क से डेटा पहले रैम में जाएगा और रैम से फिर वो आपके किस में आता है, आपके प्रोसेसर में आता है। इसलिए डायरेक्ट कभी भी सेकेंडरी मेमोरी का डेटा एक्सेसिबल नहीं होता है आपके सीपीयू के द्वारा। आजकल हार्ड डिस्क के अलावा एसएसडी भी आने लगी हैं, सीडी, डीवीडी, पेन ड्राइव, ये सारे ही सेकेंडरी मेमोरी में आते हैं। इन्हें कई दफ़ा एक्सटर्नल स्टोरेज मीडिया के नाम से भी जाना जाता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अगर मेमोरी की बात हो रही है तो मेमोरी के यूनिट को भी हमें जानना जरूरी है। हम शायद बचपन से ही जीबी, एमबी ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते हुए आ रहे हैं। जब आप पेन ड्राइव का इस्तेमाल करते हैं तब तो आपने किया ही होगा। तो ये जीबी, एमबी एक्चुअली क्या है, मेमोरी की यूनिट होती हैं। अगर आप मार्केट में सब्जी लेने जाते हैं तो केजी के फॉर्म में आपको सब्जी की मात्रा निर्धारित की जाती है। उसी तरह से कितने अमाउंट में आपका डेटा मेमोरी में स्पेस ऑक्यूपाई किया या स्पेस, उसका निर्धारण आपकी इस मेमोरी यूनिट से होता है और इसके लिए बाइट मेमोरी यूनिट के रूप में इस्तेमाल की जाती है। एक जो बाइट होता है हम जानते हैं इज इक्वल टू 8 बिट। इसका एक और स्मॉलर यूनिट भी होता है जिसे हम जानते हैं 1 निबल के रूप में, जो इक्वल होता है हमारे 4 बिट के। अर्थात अगर आप 1 बाइट को निबल में कन्वर्ट करेंगे तो ऑब्वियसली ये 2 निबल हो जाता है। नाउ एक बाइट से जब क्वांटिटी बढ़ के 1024 तक हो जाती है, मतलब 1024 बाइट अगर हो जाता है तो इसे हम किलो बाइट का रूप दे देते हैं। और इसी प्रकार से जब 1024 के बी हो जाती है तो उसे हम एमबी का रूप दे देते हैं। आपका ये मेजरमेंट इस टेबल में आप देख सकते हैं, 1 megabyte, then GB, then TB, then petabyte and so on. तो आप इसे स्क्रीन पॉज करके रीड कर सकते हैं।
हम आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे सॉफ्टवेयर की। हम सभी इस वर्ड से पूरी तरह से परिचित हैं। सॉफ्टवेयर जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है आपके कंप्यूटर सिस्टम का। हालांकि ये इनटेंजिबल होता है, अर्थात इसे आप देख नहीं सकते, you can not touch it, because ये कहीं ना कहीं आइडियली अगर आप देखें तो लॉजिक्स होते हैं, और ऐसे लॉजिक जो बेसिकली आपके कंप्यूटर हार्डवेयर को हेल्प करते हैं ये डिसाइड करने में कि क्या करना है, हाउ टू डू, कैसे करना है, और साथ ही साथ कब करना है, अर्थात किसी भी डेटा को कब प्रोसेस करना है। जैसे आप माउस को क्लिक करते हैं तब एक पर्टिकुलर एक्शन होता है, माउस को जब आप डबल क्लिक करते हैं तो दूसरा एक्शन होता है। तो ये सारी चीजें पूर्व निर्धारित होती हैं और किसी भी कार्य को करने से रिलेटेड जो इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं आपके हार्डवेयर को, वो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके सॉफ्टवेयर की होती है। एंड ऑफ कोर्स किस प्रकार का कार्य करना है, आपको डॉक्यूमेंट बनाना है, प्रेजेंटेशन बनाना है, एडिशन करना है, कैलकुलेशन करना है, ये सारी जिम्मेदारी हार्डवेयर को समझाने की किसकी होती है, तो आपके सॉफ्टवेयर की होती है। नाउ सॉफ्टवेयर जो होते हैं ये इसे हम जानते हैं, अगर आप इसे परिभाषित करें तो हम कह सकते हैं कि it is set of programs, और प्रोग्राम जो होते हैं they are basically called set of instructions. So चाहे तो आप सॉफ्टवेयर को प्रोग्राम का कलेक्शन बोलें या सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन बोलें, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इनका जो प्रमुख कार्य है वो है जो भी डेटा होते हैं, जो भी इंस्ट्रक्शंस होते हैं, उन्हें हार्डवेयर को समझाना और हार्डवेयर के द्वारा उन्हें प्रोसेस करवा के यूजर को आउटपुट वापस प्रोवाइड करना। अब सॉफ्टवेयर की वास्तव में जरूरत क्या होती है, तो जैसे मैंने आपको अभी बताया कि कहीं ना कहीं हार्डवेयर और यूजर, अगर यूजर की आप बात करें और आपका ये कंप्यूटर सिस्टम है, इन दोनों के बीच का जो मीडिएटर होता है वो कहीं ना कहीं आपका सॉफ्टवेयर होता है, क्योंकि यूजर को जो चाहिए और यूजर का जो डाटा होता है उसे सॉफ्टवेयर ही आपके हार्डवेयर में कन्वर्ट करता है या हार्डवेयर को समझाता है, और वापस हार्डवेयर के द्वारा जो डेटा रिटर्न किया जाता है उसे यूजर की भाषा में वापस यूजर को मॉनिटर में डिस्प्ले करके बताता है। इसी प्रकार से हार्डवेयर में जितने भी या हार्डवेयर के द्वारा जितने भी ऑपरेशन करवाए जा रहे हैं उसकी भी जिम्मेदारी आपके सॉफ्टवेयर की होती है। तो ये दो प्रमुख रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं आपके सॉफ्टवेयर की। अगर आप सॉफ्टवेयर की कैटेगरीज की बात करें तो प्रमुख रूप से दो टाइप के सॉफ्टवेयर होते हैं, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर और दूसरा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। लेकिन इसमें एक और टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर को इंक्लूड कर सकते हैं, वो है प्रोग्रामिंग टूल, जिनका प्रयोग एक्चुअली हम सॉफ्टवेयर बनाने के लिए करते हैं। अब यहाँ पर ये जो सिस्टम सॉफ्टवेयर है ये भी अगर आप देखें तो दो भागों में होता है, एक जिसे हम जानते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के नाम से और एक जिसे हम जानते हैं सिस्टम यूटिलिटीज के नाम से। तो आइए इन सभी operating system, system utility, application software, programming tool को डिटेल में देखते हैं।
सबसे पहले हम बात कर रहे हैं यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम की। वेल, आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये सबसे इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर होता है आपके कंप्यूटर सिस्टम में, बिकॉज आपके और आपके हार्डवेयर के बीच का जो प्रमुख मीडिएटर है, इंटरफेस है, वो एक्चुअली आपका ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जैसे आपने कीबोर्ड से टाइप किया ए, वो मैंने पहले भी आपको बताया कि ये जब सीपीयू तक पहुंचता है तो जीरो और वन में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन इस ए को जीरो और वन में कन्वर्ट करने की जिम्मेदारी एक्चुअली किसकी होती है? वो होती है आपके ऑपरेटिंग सिस्टम की। तो ऑपरेटिंग सिस्टम एक्चुअली कीबोर्ड से भेजे जाने वाले डेटा को प्राप्त करता है, जीरो वन में कन्वर्ट करता है, फिर वापस आपके सीपीयू को पहुंचाता है। सीपीयू के द्वारा जो भी आउटपुट जनरेट किया जाता है, जब वो मॉनिटर में डिस्प्ले किया जाता है, उस दौरान उस डेटा को इस मॉनिटर तक भेजने का कार्य भी कौन करता है? ऑपरेटिंग सिस्टम करता है। अब यहाँ पर दोनों ही बातें हैं, कीबोर्ड और मॉनिटर, ये दोनों ही किसके द्वारा ऑपरेट किए जा रहे हैं? तो जाहिर सी बात है यूजर के द्वारा। इसलिए इनडायरेक्टली आपका यूजर जो है, यहाँ पर ये जो यूजर बैठा है और आपका जो कंप्यूटर है, इनके बीच का मेन इंटरफेस कौन हो जाता है? आपका ऑपरेटिंग सिस्टम। ये एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है जिसे आप इस्तेमाल नहीं करते, आपका कंप्यूटर सिस्टम इस्तेमाल करता है अपने कार्यों को करने के लिए। यूजर हमेशा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जैसे वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट को इस्तेमाल करता है। ऑपरेटिंग सिस्टम के उदाहरण आप सभी जानते हैं, विंडो है, मैकिंटोश है, एंड्रॉइड है, आपका लिनक्स है, ये सब अलग-अलग प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम है। एक कंप्यूटर में एक ऑपरेटिंग सिस्टम का होना अनिवार्य है, एक से ज्यादा भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो सकते हैं। तो अलग-अलग प्रकार के जितने भी ऑपरेशंस होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पे एक्सप्लेन किया कि इनपुट करवाना हो, आउटपुट डिस्प्ले करवाना हो, मेमोरी को मैनेज करना हो, ये सारे ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम की होती है। आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं सिस्टम यूटिलिटीज की। कई दफा क्या होता है कि आपके कंप्यूटर सिस्टम में उदाहरण के तौर पे मान लीजिए आपकी हार्ड डिस्क जो है वो फुल हो गई है। अब फुल होने के बाद आप इसे फॉर्मेट भी नहीं कर सकते, बट आप चाहते हैं कि किसी न किसी तरह से कि स्पेस को मैनेज किया जाए ताकि थोड़ा प्रोग्राम या कंप्यूटर की स्पीड भी बढ़ जाए। तो कहीं ना कहीं हम बात कर रहे हैं मेंटेनेंस की, तो इसके लिए भी कुछ सॉफ्टवेयर मार्केट में अलग से उपलब्ध हैं या आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ भी जुड़े हुए होते हैं। तो ये जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनका प्रयोग हम मेंटेनेंस के लिए करते हैं, इनको हम यूटिलिटीज सॉफ्टवेयर या सॉफ्टवेयर यूटिलिटीज या सिस्टम यूटिलिटीज के नाम से जानते हैं। तो वास्तव में इसका प्रमुख कार्य अगर आप देखेंगे तो वो है आपके कंप्यूटर सिस्टम की परफॉर्मेंस को बढ़ाना, इंप्रूव करना, कहीं ना कहीं मेंटेनेंस करने की बात आ जाती है। तो यहाँ पर ये मैंने पॉइंट लिख दिया मेंटेन कंप्यूटर सिस्टम। अब ना सिर्फ मेंटेनेंस और परफॉर्मेंस की बात की जाए, कंप्यूटर सिस्टम की जो सिक्योरिटी होती है, अर्थात वायरस से आपके कंप्यूटर सिस्टम को बचाना, तो इसके लिए भी कुछ यूटिलिटीज होती हैं, वो सब यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आती हैं। तो अगर आप एंटीवायरस की बात करें, आप फायरवॉल की बात करें, आप यदि डिस्क मैनेजर की बात करें, फॉर्मेटिंग की बात करें, तो इन सबसे रिलेटेड जो प्रोग्राम्स होते हैं वो सिस्टम यूटिलिटीज में आते हैं या यूटिलिटी सॉफ्टवेयर बोलते हैं। अब कुछ यूटिलिटीज ऐसी होती हैं जो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में आजकल पहले से ही इनबिल्ट होती हैं, जैसे डिस्क डीफ्रैगमेंटेशन, फॉर्मेटिंग करना, जैसे आप पेन ड्राइव लगाओ उसको फॉर्मेट करना है, राइट क्लिक करके फॉर्मेट करते हैं, मतलब वो इनबिल्ट है ऑपरेटिंग, या सिस्टम का डाटा को बैकअप लेना या रिस्टोर करवाना, तो ये सब ऑलरेडी इनबिल्ट होती है। लेकिन जैसे एंटीवायरस है, आप उसे बाहर से खरीद के भी डाल सकते हैं, तो वो एक थर्ड पार्टी सिस्टम यूटिलिटी हो गया, तो वो भी आप ले सकते हैं। तो इस प्रकार से हम सिस्टम यूटिलिटीज को समझ सकते हैं। और इसके बाद में एक और महत्वपूर्ण सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है जिसे हम डिवाइस ड्राइवर के नाम से जानते हैं। डिवाइस ड्राइवर क्या है? आपका ये कंप्यूटर सिस्टम लगा हुआ है, हमने प्रिंटर खरीदा, अब इस प्रिंटर को आपने अटैच कर दिया अपने इस सीपीयू से, तो क्या आपको लगता है कि ये प्रिंटर कार्य करना शुरू कर देगा? तो ऐसा नहीं है, क्योंकि भाई सीपीयू है, इसकी अपने सिग्नल्स हैं या अपनी भाषा है, प्रिंटर है, प्रिंटर के अपने सिग्नल्स हैं। अब सिग्नल है तो इसका अपना फ्रीक्वेंसी होगा, प्रिंटर का अपना फ्रीक्वेंसी होगा, तो इन दोनों के बीच में भी सिंक बैठाना बहुत जरूरी है। अब ये सिंक का मतलब ये है कि इसकी भाषा को, अर्थात सीपीयू की भाषा को आपका प्रिंटर समझे, तो इसके लिए जो सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाता है इस सिंक को बैठाने के लिए, इसे हम जानते हैं डिवाइस ड्राइवर के नाम से। अच्छा, ये बात केवल प्रिंटर के लिए लागू नहीं होती, आपका जो पेन ड्राइव आप इस्तेमाल करते हैं या कोई भी एक्सटर्नल हार्डवेयर आप यूज कीजिए, एक्सटर्नल हार्डवेयर कंपोनेंट, और ना सिर्फ एक्सटर्नल हार्डवेयर, सीपीयू के अंदर जो इंटरनल हार्डवेयर कंपोनेंट्स होते हैं, इन सब के लिए भी हमें सॉफ्टवेयर प्रोग्राम की जरूरत पड़ती है और इसे हम जानते हैं डिवाइस ड्राइवर के नाम से। इसका जो प्रमुख कार्य है वो होता है आपके हार्डवेयर को कंट्रोल करना, हार्डवेयर की लैंग्वेज में कन्वर्ट करना, सारे ऑपरेशंस को मैनेज करना, साथ ही साथ उस डिवाइस की कुछ सेटिंग्स को भी मैनेज करना। ये सारा कार्य आपके हार्डवेयर लेवल पे जो करवाया जाता है वो आपके डिवाइस ड्राइवर से करवाया जाता है। तो this is something about device driver. आजकल तो जितने भी डिवाइस ड्राइवर हैं वो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में इनबिल्ट आने लगे हैं। बहुत ही रेयर ऐसा होता है कि आपको अलग से किसी हार्डवेयर कंपोनेंट के लिए ड्राइवर डाउनलोड करना पड़े या उसकी चक्री आपको चलानी पड़े। चक्री का मतलब सीडी की मैं बात कर रहा हूं। लेकिन जब विंडोज 7 नहीं था या विंडोज 7 के पहले ज्यादातर ऐसा होता था कि कोई भी हार्डवेयर डिवाइस आप खरीदते थे, उस हार्डवेयर के साथ में आपने प्रिंटर खरीदा तो एक चक्री आपको मिलती थी। उस चक्री को पहले आपको प्रिंटर कनेक्ट करने के बाद सीपीयू में चलाना पड़ता था, अर्थात उसके डिवाइस ड्राइवर को मैनुअली डालना पड़ता था। ये बात आपके पेन ड्राइव में भी थी। पेन ड्राइव जब सन 2000 के आसपास प्रचलन में आया तो उस समय आपके पेन ड्राइव के साथ में भी चक्री दी जाती थी कि अगर आपको इस पेन ड्राइव को प्रयोग करना है तो इसकी चक्री को पहले आप अपने सीपीयू में एक बार घुमा दो, मतलब इसके डिवाइस ड्राइवर को पहले इंस्टॉल कर दो, तभी आप अपने पेन ड्राइव को इस्तेमाल कर पाओगे। बढ़ते हैं और बात करते हैं प्रोग्रामिंग टूल्स की। वेल, प्रोग्रामिंग टूल जैसा कि इसका नाम है, इसका कार्य है सॉफ्टवेयर बनाने का। इसका जो कार्य है, जैसे मैंने आपको बोला, सॉफ्टवेयर बनाना है तो हमको प्रोग्रामिंग टूल की आवश्यकता पड़ती है। तो it is basically use to develop software. अब सॉफ्टवेयर बनाने के लिए जो प्रोग्रामिंग टूल होती है उसमें तीन प्रमुख चीजें हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, लैंग्वेज ट्रांसलेटर और प्रोग्राम डेवलपमेंट टूल्स। तो ये प्रोग्राम डेवलपमेंट टूल तो एक प्रकार से सॉफ्टवेयर हो गया। लैंग्वेज ट्रांसलेटर जो भाई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उसको यूजर लैंग्वेज में या मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा, और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज खुद में अपनी एक लैंग्वेज होती है जिसको यूजर प्रयोग करके सॉफ्टवेयर बनाने का कार्य करता है। एक एक करके तीनों को देख लेते हैं। जैसे हम बात कर रहे हैं सबसे पहले प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की। अब आपने नाम सुना ही होगा, C, C plus plus, Java, Python, COBOL, Pascal. तो ये जितनी भी नाम है ये कहीं ना कहीं अलग-अलग प्रकार की प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं। इन लैंग्वेजेस का आप प्रयोग करके कोडिंग करते हैं। अब कोडिंग का मतलब हो गया प्रोग्रामिंग करते हैं, और प्रोग्रामिंग का मतलब क्या होता है? इंस्ट्रक्शन लिखना, मींस राइटिंग इंस्ट्रक्शंस। अब ये इंस्ट्रक्शन आप किसके लिए लिखते हैं? कंप्यूटर हार्डवेयर के लिए लिखते हैं। तो जब आप राइटिंग करते हो इंस्ट्रक्शन की तो आप कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर बनाते हैं, और ये सॉफ्टवेयर बनाने के लिए घूम फिर के बाद क्या आ गई, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का हम प्रयोग करते हैं। That is the purpose of languages. हम लैंग्वेज क्यों बोलते हैं? जैसे आप अपने ह्यूमन लैंग्वेज जैसे इंग्लिश का आप बात करें, इंग्लिश में जिस तरह से आप सेंटेंस लिखते हैं I am going और फुल स्टॉप लगाते हैं, उसी प्रकार से जब आप कोडिंग करते हैं तो वहां पर भी जैसे आप कोई कमांड लेते हैं तो उसके अंदर आप लिखते हैं I am going. अब इस कमांड के बाद इसका एक रूल है कि इसके बाद में आप सेमी कॉलन लगा दीजिए, ब्रैकेट आपको इस तरह से प्रयोग करना है, स्मॉल लेटर में कमांड लिखना है या कैपिटल में लिखना है, तो अपना एक ग्रामर होता है। यही कारण है कि इसे लैंग्वेज का नाम दिया गया है। अब प्रोग्रामिंग कर रहे हैं तो ये जो लैंग्वेजेस होती हैं ये लो लेवल लैंग्वेज भी होती है, हाई लेवल लैंग्वेज भी होती है। लो लेवल का मतलब है जो आपके हार्डवेयर के ज्यादा करीब होती है। तो पुराने जमाने में जब कंप्यूटर सिस्टम का निर्माण किया गया था तो भाई कंप्यूटर सिस्टम में जीरो और वन का इस्तेमाल होता था, तो उस जमाने में जीरो और वन का ही प्रयोग करके सारे कार्य किए जाते थे। तो सॉफ्टवेयर भी जो बन रहा है तो वो जीरो और वन की भाषा में ही बनता था। इसे हम जानते हैं मशीन लैंग्वेज। फिर मशीन लैंग्वेज में परेशानी आने लगी तो असेंबली लैंग्वेज का निर्माण हुआ, और उसके बाद में फिर हाई लेवल का। अब तो मशीन लैंग्वेज क्या होती है? इसमें डायरेक्ट आप इंग्लिश जैसे वर्ड्स का इस्तेमाल ना करते हुए जीरो और वन का प्रयोग करते हुए इंस्ट्रक्शंस लिखते हैं, और ये डायरेक्ट आपके सिस्टम के द्वारा या हार्डवेयर के द्वारा समझा जाता है। इसमें लिखे गए प्रोग्राम अर्थात मशीन लैंग्वेज में जो भी प्रोग्राम आप लिखते हैं उसके लिए हमें बीच में किसी भी मीडिएटर या जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम की जरूरत नहीं पड़ती हार्डवेयर को समझाने के लिए। हार्डवेयर डायरेक्ट इस लैंग्वेज को समझता है। और प्रॉब्लम ये है कि मशीन लैंग्वेज में जीरो और वन को आप कितना याद रखेंगे और उसके द्वारा कितने कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन आप कर पाएंगे। तो it's very very difficult to use machine language. और साथ ही साथ मशीन लैंग्वेज में अगर आपने कोई कोड लिखा और उसमें कोई गलती हो गया तो उसे ट्रैप करना, उसे डिटेक्ट करना भी एक बहुत डिफिकल्ट वर्क होता है। तो ये तो बात हुई हमारे मशीन लैंग्वेज की। अब मशीन लैंग्वेज का जो समाधान था वो सबसे पहले आया असेंबली लैंग्वेज के रूप में। अब असेंबली लैंग्वेज में आप ये मान के चलिए कि ये होती तो सी, सी प्लस प्लस के जैसे ही है, क्योंकि इसमें इंग्लिश लाइक वर्ड्स का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे I N T R H L T. Machine language के कंपैरिजन में it was easier to work with assembly language, but the problem was कि आपका एक सीपीयू है, उस सीपीयू का जो भी पर्टिकुलर कॉन्फ़िगरेशन है, जैसे आज के ज़माने में पेंटियम 4 है, है ना, इसमें जो रैम लगी है वो डी डी आर वन लगी हुई है, तो आपने इस कॉन्फ़िगरेशन के साथ में असेंबली लैंग्वेज का कोई प्रोग्राम बनाया तो ये जो प्रोग्राम है वो इसी कॉन्फ़िगरेशन में चलेगा। अगर आपका कॉन्फ़िगरेशन सपोज हो, हो गया कोर टू डी, या आप बोलें कि आई थ्री का प्रोसेसर है और इसमें जो है डी डी आर थ्री रैम लगी हुई है, अब इस कॉन्फ़िगरेशन में इसी प्रोग्राम को आप चलाएंगे तो वो नहीं चलता है। अर्थात असेंबली लैंग्वेज का जो सबसे बड़ा ड्रॉबैक है वो यही है कि इसके प्रोग्राम तो ठीक-ठाक चलते हैं, लेकिन ये मशीन डिपेंडेंट होते हैं। ये पर्टिकुलर कॉन्फ़िगरेशन के लिए डिजाइन कर दिए गए तो उसी कॉन्फ़िगरेशन के लिए ही ये चलाए जाते हैं, किसी भी कॉन्फ़िगरेशन में इसे आप प्रयोग नहीं कर सकते। तो इन समस्याओं का जो समाधान था that was your high level language. High level language का मतलब सीधे-सीधे ये कि इसमें लिखे गए प्रोग्राम किसी भी टाइप ऑफ कंप्यूटर में चलाए जा सकते हैं, दौड़ाए जा सकते हैं। दूसरी बात, हाई लेवल लैंग्वेज जो होती है वो भी इंग्लिश के जैसे वर्ड्स का इस्तेमाल करती हैं, जिनका अपना खुद का ग्रामर स्टाइल होता है जिसको फॉलो किया जाता है। तो ये बिल्कुल जैसे अंग्रेजी में आप सेंटेंसेस लिखते हैं या हिंदी में आप सेंटेंसेस लिखते हैं या किसी और भाषा में लिखते हैं, उसी तरह से इसका भी प्रयोग होता है। It's very similar to human languages, इसलिए इस पे वर्क करना काफी आसान हो जाता है। लेकिन हाई लेवल लैंग्वेज का जब आप प्रयोग करते हैं, मैं यहाँ पे शॉर्ट में लिखता हूँ हाई लेवल लैंग्वेज, इसको और आपकी जो मशीन होती है अर्थात आपका जो कंप्यूटर होता का हार्डवेयर होता है, इनके बीच में एक हमें मीडिएटर की जरूरत पड़ती है।
जो कि लैंग्वेज कन्वर्जन का कार्य करता है, क्योंकि आपका मशीन या हार्डवेयर डायरेक्ट आपकी हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए कोड को अंडरस्टैंड नहीं करता है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो जितनी भी लैंग्वेजेस हैं C, C plus plus, Java, Pascal, COBOL, Fortran, Python, C sharp, ये सब हाई लेवल लैंग्वेजेस होती हैं। अब इन लैंग्वेजेस को अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब हाई लेवल लैंग्वेजेस को जब आप प्रयोग करते हैं, तो जैसे मैंने आपको बताया कि आपका जो कोड है वो डायरेक्ट आपका मशीन जो है अंडरस्टैंड नहीं कर पाएगा। तो इनके बीच का जो मीडिएटर होता है उस मीडिएटर को हम जानते हैं लैंग्वेज ट्रांसलेटर के नाम से, जिसकी अभी हम बात कर रहे हैं। कंपाइलर, इंटरप्रेटर, असेंबलर, ये सब लैंग्वेज ट्रांसलेटर के रूप में जाने जाते हैं। आजकल असेंबलर का प्रयोग हम नहीं करते क्योंकि असेंबलर का प्रयोग होता है असेंबली लैंग्वेज में, तो आप इसको तो छोड़ ही दीजिए, बस आप अपनी जानकारी में रखिए। हाँ, कंपाइलर और इंटरप्रेटर जो लैंग्वेज ट्रांसलेटर हैं, इनका इस्तेमाल किया जाता है आपके यूजर लेवल लैंग्वेज या जो हाई लेवल लैंग्वेज को प्रयोग करके कोड लिखे जाते हैं उनको मशीन कोड में कन्वर्ट करने के लिए। यहाँ पे एक बात और बतानी जरूरी है कि, कि आपके प्रोग्रामिंग में जो कोड लिखा गया है उसे हम जानते हैं सोर्स कोड के नाम से। अब ये जो सोर्स कोड होता है ये आपके लैंग्वेज ट्रांसलेटर के द्वारा मशीन कोड में कन्वर्ट किया जाता है और इसे हम ऑब्जेक्ट कोड के नाम से भी जानते हैं, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। तो सोर्स कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करने के लिए लैंग्वेज ट्रांसलेटर होता है और जो मशीन कोड होते हैं उसे हम ऑब्जेक्ट कोड के नाम से भी जानते हैं। अगर आप सी प्लस प्लस यूज कर रहे हैं तो उसका अलग ट्रांसलेटर होगा, सी यूज कर रहे हैं उसका अलग ट्रांसलेटर होगा, पाइथन का ट्रांसलेटर अलग होगा, जावा का ट्रांसलेटर अलग होता है। अलग अलग लैंग्वेजेस के लिए अलग अलग ट्रांसलेटर्स का इस्तेमाल किया जाता है, इस बात को भी आप ध्यान रखें। असेंबलर जैसे मैंने आपको बताया कि असेंबली लैंग्वेज के लिए होता है और मुख्यतः असेंबली लैंग्वेज का जो प्रयोग है वो माइक्रो प्रोसेसर के लिए किया जाता है, जो अंदर में आपके सीपीयू में प्रोसेसर लगा रहता है उसकी प्रोग्रामिंग के लिए हम असेंबली लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं और उसके लिए हमें असेंबलर की आवश्यकता पड़ती है। नाउ कंपाइलर हम सभी जानते हैं, किसी भी तरह की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो हाई लेवल की होती है उसको ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करना या मशीन कोड में कन्वर्ट करने के लिए कंपाइलर की आवश्यकता होती है। कंपाइलर क्या है, इसकी एक खास बात यह है कि एट ए टाइम सारे ही कोड, जैसे मान लीजिए आपने 10 इंस्ट्रक्शन लिखे तो ये सब के सबको एक साथ उठा के कंपाइलर क्या करता है, ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करने की कोशिश करता है या मशीन कोड में। अब ये कोड तभी ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट होते हैं जब ये पूरे के पूरे लिखे हुए इंस्ट्रक्शंस या कोड एरर फ्री हो। जरा सी कहीं पे एक भी चूक होगी तो ये कंपाइलर आपके सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट नहीं करता है।
इसलिए कई बार हम ये सोचते हैं कि कंपाइलर गलतियों को चेक करता है किसी कोडिंग में, ऐसा नहीं है। वो कोडिंग जो आप कर रहे हैं उस कोड को या सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में बदलता है, लेकिन ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्जन आपके सोर्स कोड का तभी होगा जब वो एरर फ्री हो। यही कारण है कि एरर आने से कंपाइलर आपको बोलता है कि ये यहाँ पर गलती है, आप इसको ठीक करिए। और इसी तरह से जो इंटरप्रेटर होता है, इसमें भी वो वही सारी बातें होती हैं जो कंपाइलर की होती हैं। ये भी लैंग्वेज ट्रांसलेटर है। फर्क सिर्फ इतना है कि जो इंटरप्रेटर होता है वो सारे इंस्ट्रक्शन की जगह वन बाई वन क्या करता है, एक एक इंस्ट्रक्शन को क्या करता है, कन्वर्ट करने का कार्य करता है। और जैसे ही आप पहली लाइन लिखोगे तुरंत आपको बता देगा यहाँ पर ये गलती, इसको आप पहले ठीक करिए। तो ये तो कुछ बातें हैं आपके इंटरप्रेटर और कंपाइलर की। अब ये जितने भी इंटरप्रेटर, कंपाइलर, लैंग्वेज प्रोग्रामिंग की हमने बात, इनके लिए जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट किट बनाई गई है, इन शॉर्ट में इसे हम आईडीई के नाम से जानते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। हमें इसका प्रयोग करना होता है। जैसे आप जब पाइथन का इस्तेमाल करते हैं तो आप पाइथन का जो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करते हैं प्रोग्रामिंग के लिए, जिसे हम पाइथन आईडीएलई बोलते हैं। अब आईडीएलई का मतलब यहाँ पे आप समझ सकते हैं इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट लैंग्वेज एनवायरनमेंट की हम बात कर रहे हैं। या नेटबीन्स जब आप जावा का प्रयोग करते हैं तो इस्तेमाल करते हैं। एक्लिप्से का भी प्रयोग ज़्यादातर हम जावा के लिए करते हैं या एंड्रॉइड्स के लिए। विजुअल स्टूडियो, चाहे वो सी हो, सी प्लस प्लस हो, पाइथन हो, लगभग सभी लैंग्वेजेस के लिए। उसी प्रकार से एटम, ये समस्त सॉफ्टवेयर जो हैं ये हम प्रोग्रामिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये एक पूरा का पूरा एक टूल किट होता है, टूल किट जिसमें कि आपको कोड एडिटर मिलता है जहां आप कोडिंग लिखते हो, डिबगर होता है जो बग्स को फिक्स करता है, कंपाइलर होता है और इंटरप्रेटर भी होता है जो कि लैंग्वेज ट्रांसलेशन का काम करता है। जीयूआई एडिटर का मतलब रेडी टू यूज कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे आपको कोई फॉर्म बनाना है, उसमें टेक्स्ट बॉक्स लेना है, उसमें आपको चेक बॉक्स लगाना है या रेडियो बटन लगाना है और फिर उसमें बटन्स लगाने हैं ओके कैंसिल वाले। तो ये जितने भी रेडी टू यूज कंपोनेंट्स होते हैं इनका भी एडिटर होता है और सारे कंपोनेंट्स अवेलेबल होते हैं आपके प्रोग्राम डेवलपमेंट टूल में। तो इनडायरेक्टली और directly program development tools are software development kit, which is also known as what integrated development environment, which gives you complete environment to develop a software, and it includes, like I said, text editor, debugger, compiler, GUI editor, etc. आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स की। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में कुछ खास बात नहीं है। ऐसे सॉफ्टवेयर जो किसी एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ वर्क को अकम्प्लिश या करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं।
और सिस्टम सॉफ्टवेयर जब तक नहीं होगा तब तक ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं चलता, अर्थात सिस्टम सॉफ्टवेयर के ऊपर ही एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर चलते हैं। वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, ये सब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं जिनका एक अपना स्पेसिफिक यूज होता है। दो कैटेगरीज में आप इन्हें रख सकते हैं, एक है जनरल पर्पस, एक है कस्टमाइज। जनरल पर्पस का मतलब जो बिगर ऑडियंस के लिए बनाए जाते हैं, जैसे एमएस वर्ड है। अक्रॉस द वर्ल्ड सभी लोग डॉक्यूमेंट बनाने के लिए एमएस वर्ड इस्तेमाल करते हैं। फोटो एडिटिंग करनी है तो फोटोशॉप का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको टेबल बनाकर कैलकुलेशन करना है तो आपको एमएस एक्सेल प्रयोग करना है। तो वो चाहे इंडिया हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे वो इंग्लैंड हो, हर जगह लोग एमएस वर्ड इस्तेमाल करते हैं एमएस एक्सेल का स्प्रेडशीट के रूप में या टेबल बनाकर कैलकुलेशन करने के लिए। इसी तरह से पावर पॉइंट का भी इस्तेमाल पूरी दुनिया करती है प्रेजेंटेशन के लिए। तो ये बिगर ऑडियंस को ध्यान में रखते हुए बनाए जाते हैं, इसलिए इसका नाम है जनरल पर्पस। लेकिन अब आपके घर के बगल में कोई एक दुकान है, राजू किराना स्टोर। अब राजू किराना स्टोर को अपने दुकान के लिए सॉफ्टवेयर बनाना है तो वो जनरल पर्पस सॉफ्टवेयर नहीं बनेगा। वो जो सॉफ्टवेयर बनाया जाएगा वो होगा आपका कस्टमाइज सॉफ्टवेयर। तो जैसे मैंने बोला गुड्डू पान भंडार, अब गुड्डू पान भंडार जो है पान से रिलेटेड जितने भी मटेरियल है उसका खरीदने बेचने का कार्य कर रहा है। तो इसके लिए जो सॉफ्टवेयर बनेगा, ये जो सॉफ्टवेयर हो जाएगा वो हो जाएगा कस्टमाइज। अब जैसे हॉस्पिटल मैनेज करना है, स्कूल मैनेज करना है, एम्प्लॉइज का सैलरी वगैरह को मैनेज करना है या स्टॉक मैनेज करना है, इस तरह के जो सॉफ्टवेयर किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए या इंडिविजुअल के लिए बनाए जाते हैं, they are called customise software. इसके बाद में हम थोड़ी सी बात ऑपरेटिंग सिस्टम की फिर से करते हैं। इसकी चर्चा तो मैंने कर दी कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम के कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो ये कि इसकी कुछ प्रमुख फंक्शन है, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर सिस्टम में ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो मुख्यतः जो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं वो है communication management, resource management, process management, file management and what your memory management. एक एक करके ये भी आपको मैं बता देता हूं। देखिए, कम्युनिकेशन मैनेजमेंट का मतलब ये रहता है कि आपके हार्डवेयर में जितने भी अलग-अलग कंपोनेंट्स हैं वो अलग-अलग जगह लगे हैं कि यहाँ से आपका कीबोर्ड लगा हुआ है, ये आपका माउस कनेक्टेड है, यहाँ पर आपका प्रिंटर कनेक्टेड है और इसी से यहाँ पर ये मॉनिटर कनेक्टेड है। तो इन सब के बीच में कम्युनिकेशन सही तरीके से स्टैब्लिश करने का कार्य आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का होता है, that is called communication management. इसी तरह से रिसोर्स मैनेजमेंट का मतलब ये है, आपका जब ऑपरेशन चलता है डेटा के ऊपर में तो उसके लिए एएलयू की उपलब्धता, मेमोरी की उपलब्धता, या कीबोर्ड के द्वारा डाटा फिर से भेजने की उपलब्धता या उसे वापस मॉनिटर में डिस्प्ले करवाने की जो फैसिलिटी है, ये सारे कार्य की जिम्मेदारी भी किसकी होती है? आपके ऑपरेटिंग सिस्टम की, जिसे हम रिसोर्स मैनेजमेंट के नाम से जानते हैं। इसी तरह से प्रोसेस मैनेजमेंट की जब आप बात करते हैं तो हो सकता है कि जब आप अपने कंप्यूटर को स्टार्ट करें तो आपने गाना चला दिया, आपने एम एस वर्ड में टाइपिंग भी शुरू कर दी और साथ ही साथ आपने डेटा को कॉपी करना भी शुरू कर दिया। अब तीन कार्य एक साथ हो रहे हैं तो ऑपरेटिंग सिस्टम इन तीनों कार्य को लेगा और आपके सीपीयू में डिस्ट्रीब्यूट कर देगा टाइम को कि एक में सॉन्ग चलते रहेगा, एक में वर्ड चलते रहेगा और बाकी में डेटा कॉपी होते रहेगा। तो ये जो पूरा प्रोसेस को मैनेज करने का कार्य होता है, ये भी जिम्मेदारी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम की होती है। इसके अलावा एक बहुत प्रमुख जिम्मेदारी आपके मेमोरी मैनेज करने की होती है ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा कि भाई आपके कंप्यूटर की मेमोरी है, उस मेमोरी में जो डाटा है वो किस एड्रेस पे स्टोर होगा, कहाँ स्टोर होगा, उसको ध्यान में रखना। और अगर कोई यूज़र वापस उस फाइल को ओपन करे या डाटा को ओपन करे तो उसे उसके एड्रेस से निकाल कर मॉनिटर तक लाना या रैम तक लाना, ये कार्य भी आपके ऑपरेटिंग सिस्टम का होता है। और इसी तरह से जो तो इस तरह से ऑपरेटिंग सिस्टम की ये कुछ प्रमुख रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। अब इसके बाद में एक और पॉइंट आता है, दैट इज कि operating system user interface. User interface का मतलब होता है ऐसा मीडियम जिसके द्वारा यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ इंटरेक्ट करता है या कंप्यूटर सिस्टम के साथ। जैसे आप मोबाइल में टच स्क्रीन यूज करते हैं तो ये क्या हो गया, टच बेस्ड इंटरफेस। आजकल लोग जब एलेक्सा इस्तेमाल करते हैं तो बोल के प्रयोग कार्य करते हैं, सो वहां पर वॉइस बेस्ड इंटरफेस आ गया। जो लोग थोड़ा सा फिजिकली कंप्यूटर का प्रयोग नहीं कर पाते हैं तो उनके लिए जेस्चर बेस्ड इंटरफेस आ गया। जैसे एक्सबॉक्स वगैरह आप इस्तेमाल करते हैं, गेम्स वगैरह खेलते हैं तो वहां पे आपने देखा है अपने सिर को हिलाएंगे तो अलग रिस्पॉन्स मिलता है, बॉडी मूव करेंगे तो अलग रिस्पॉन्स आता है, तो वो होता है gesture based interface. Graphical user interface तो आप बचपन से इस्तेमाल ही कर रहे हैं जब विंडोज करते हैं, जहां पर आइकॉन्स बने रहते हैं, इमेजेस बने रहती हैं, बटन्स होते हैं। जैसे एम एस वर्ड आप खोलते हैं तो वहां पे ऊपर में टूल बार में सारे बटन्स आपको दिखते हैं। जब आप स्टार्ट में बटन में क्लिक करते हैं तो वो एक बटन होता है, आइकॉन्स को क्लिक करते हैं डेस्कटॉप में तो वो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस हो गया। और पुराने जमाने में चलता था कमांड यूजर इंटरफेस या कैरेक्टर यूजर इंटरफेस, जिसमें कि सारा काम कमांड देके किया जाता था। जैसे मैं अगर आपको कमांड प्रॉम्प्ट में लेके चलूं, यहाँ पर मैं स्टार्ट में जाता हूँ और ये कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लेता हूँ। अब आप देखें यहाँ पर ये जो कमांड प्रॉम्प्ट है, अब इसमें अगर मुझे चेक करना है कौन-कौन सी डायरेक्टरीज हैं तो I will type this dir command. अगर मुझे किसी फोल्डर के अंदर जाना है तो I will type this cd, then I try to type picture. तो cd का मतलब चेंज डायरेक्टरी, तो देखिए मैं पिक्चर फोल्डर के अंदर आ गया। अब मुझे वापस सी ड्राइव में जाना है तो I will type cd backslash, देखिए मैं सी ड्राइव में आ गया।
तो यहाँ पर जितने भी कार्य हो रहे हैं वो कमांड के द्वारा किए जा रहे हैं। तो ये है आपका कैरेक्टर यूजर इंटरफेस। सो ये डिफरेंट टाइप ऑफ इंटरफेसेस होते हैं आपके ऑपरेटिंग सिस्टम में जो आपकी मदद करते हैं आपके कार्य को आसान बनाने के लिए कंप्यूटर सिस्टम का प्रयोग करने में। तो इन्हीं की यहाँ पे परिभाषाएं लिखी हुई हैं। देखिए ये कैरेक्टर यूजर इंटरफेस है, आप इसे स्क्रीन पॉज करके देख सकते हैं। इसी तरह से ये ग्राफिकल यूजर इंटरफेस जिसके बारे में अभी मैंने चर्चा की। अब ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का जो एक प्रमुख एडवांटेज है वो ये कि ये एक साथ एक से ज्यादा कार्य को कर सकता है। देखिए आप अपने कंप्यूटर में गाना भी सुन रहे होते हैं, बैकएंड पे इंटरनेट भी चल रहा होता है और आप एम एस वर्ड में टाइपिंग भी कर रहे होते हैं। तो ये सारा कार्य एक साथ हो रहा है। तो दिस इज कॉल्ड मल्टीटास्किंग और ये आपके G U I based operating system में होते हैं। तो जो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम है, मैकिनटोश है, यूबंटू है, ये सब आपके ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होते हैं। हाँ, कैरेक्टर यूजर इंटरफेस की अगर बात की जाए तो एम एस डॉस है, यूनिक्स है और ये C U I based operating system होते हैं। और साथ ही साथ कैरेक्टर यूजर इंटरफेस बेस्ड जो ऑपरेटिंग सिस्टम है जैसे एम एस डॉस है, उसमें एक टाइम पे सिर्फ एक ही कार्य हो सकता है, मल्टीपल टास्क एक साथ परफॉर्म नहीं किए जा सकते। इसके अलावा टच बेस्ड आजकल आप जानते हैं हर कोई यूज कर रहा है, तो जो एंड्रॉइड्स हैं या विंडोज हैं या iOS, they are mostly using this interface. And जब आप वॉइस बेस्ड इंटरफेस की बात करते हैं तो जैसे एंड्रॉइड है, iOS है, सीरी या एंड्रॉइड में गूगल है, विंडो 10 में कॉर्टना है, तो ये बेसिकली वॉइस बेस्ड इंटरफेस आपको अवेलेबल कराते हैं, जहां पर कि ऐसे लोग जो कीबोर्ड, माउस या टच स्क्रीन का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, अपने ह्यूमन वॉइस का प्रयोग करते हुए ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ इंटरैक्ट कर सकते हैं। एंड जैसे मैंने आपको बताया जेस्चर बेस्ड इंटरफेसेस जो आजकल बहुत पॉपुलर हो रहा है, मेडिकल इंडस्ट्रीज में या गेमिंग इंडस्ट्री में इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जा रहा है। तो ज़्यादातर ये iOS या एंड्रॉयड स्मार्टफोन के द्वारा प्रयोग किए जाते हैं। और जेस्चर बेस्ड का मतलब ये है कि जैसे आईज का मोशन हुआ या आईज को शेक करना या बॉडी वेव करना, तो इस तरह के डिफरेंट बॉडी जेस्चर्स को आपका इंटरफेस या स्क्रीन आइडेंटिफाई करता है और ऑपरेटिंग सिस्टम उसकी बेसिस पे आपको रिस्पॉन्स देता है। So overall this is how we all can understand this chapter computer system and organisation. आगे बढ़ते हैं। Alright, so now we are going to discuss about the next topic, or you can say the chapter, that is Boolean algebra, which is again the part of this unit number 1, computer system and organization. और जैसा कि इसका नाम है बुलियन अलजेब्रा, उससे ही हमको समझ में आ रहा है कि कहीं ना कहीं ये एक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट है और स्पेशली ये अलजेब्रा का जो कॉन्सेप्ट है मैथमेटिक्स का, उससे लिया गया है। और बुलियन अलजेब्रा का कंप्यूटर के साथ में क्या संबंध है, या आप क्यों इसकी स्टडी करते हैं, या Computer Science में इसकी स्टडी क्यों की जाती है, उसका प्रमुख कारण ये है कि इलेक्ट्रॉनिक्स की जो इंडस्ट्री है, या जब आप कंप्यूटर हार्डवेयर्स की बात करते हैं, तो ये जो हार्डवेयर्स होते हैं ये बेसिकली कहीं ना कहीं आपके कंप्यूटर में डिजिटल सिग्नल्स को प्रोसेस करते हैं, या जो भी इंफॉर्मेशन होती है उसे आपका जो कंप्यूटर का हार्डवेयर है वो डिजिटल सिग्नल के फॉर्म में प्रोसेस करता है। और ये जो डिजिटल सिग्नल होता है ये कुछ इस तरीके से होता है जिसमें दो स्टेट्स होती हैं, आइदर जीरो और वन। जीरो का मतलब जिसको हम लोग बोलते हैं लो स्टेट और वन का मतलब होता है हाई स्टेट। अब ये जो जीरो और वन दो स्टेट्स होती हैं इनको हम रिप्रेजेंट करते हैं बाइनरी कोड से, और इन बाइनरी कोड पे जितने भी ऑपरेशंस किए जाते हैं ऑब्वियसली ये ऑपरेशन कहीं ना कहीं किसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड होंगे। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये एक बात करता है बुलियन एल्जेब्रा का, या दूसरे तरीके से ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं बुलियन एल्जेब्रा के ही कॉन्सेप्ट के आधार पर सारे ऑपरेशन तय किए जाते हैं आपके कंप्यूटर हार्डवेयर के, या जो कंप्यूटर का हार्डवेयर है या किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉनिक्स हार्डवेयर, ना सिर्फ कंप्यूटर का हार्डवेयर, हम यहाँ पे कहेंगे कि इलेक्ट्रॉनिक्स के जो कंपोनेंट्स होते हैं वो पूरी तरह से बुलियन एल्जेब्रा के जो कॉन्सेप्ट्स हैं उस कॉन्सेप्ट के आधार पे ही कार्य करते हैं। और ये जो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है ये सिर्फ दो ही नंबर पे टिका हुआ है, that is zero and one. तो ये एक छोटी सी बात है, आपके स्टैंडर्ड के हिसाब से आप समझ सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा क्षेत्र है बुलियन एल्जेब्रा का, जहां पर different type of calculations and combinations की बात की जाती है। इस बुलियन एल्जेब्रा का डेवलपमेंट जो है वो या निर्माण या जो क्रेडिट किसी को जाता है तो वो थे जॉर्ज बुले, जिन्होंने अठारह सौ चौवन में इसको बनाया था। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में इसको लाने का अगर श्रेय किसी को जाता है तो वो है हमारे क्लाउड शैनॉन। हालांकि इस पॉइंट को मैंने शायद इसमें एक्स्ट्रा डाल दिया आपके हिसाब से, क्योंकि आप सिर्फ इसको ही जाने तो ज़्यादा बेहतर है, but the thing is that कि जो भी चीज़ हम पढ़ें उसकी क्लैरिटी आपको हो, इसी मकसद से मैं आपको ये बात बता रहा हूँ। नाउ जैसा मैंने आपको कहा कि बुलियन जो लॉजिक है, लॉजिक का मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, दो बातें हैं। देखिए लॉजिक का मतलब होता है सीधे सीधे या तो ट्रू या फॉल्स, अर्थात या तो आपकी कंडीशन सही होगी या कंडीशन फॉल्स होगी। इन दोनों ही स्टेट में से कोई स्टेट एक स्टेट के आधार पे अपने कार्य को लेके आप आगे बढ़ते हैं, that is simply called logic. Now इस लॉजिक को इंप्लीमेंट करने के लिए आपके पास बिट्स होते हैं और ये बिट हैं आपके जीरो और वन, जिनसे मिलकर आपका बाइट तैयार होता है। तो वो आप जानते हैं कि एट बिट इक्वल टू हमारा वन बाइट तैयार होता है। तो जितने भी एप्लीकेशंस हैं, चाहे वो कंप्यूटर की आप बात करें, चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में किसी भी डिफरेंट टाइप ऑफ गैजेट्स की बात करें या टेलीफोन के स्विचिंग सर्किट्स की बात करें, इन सब में इन्हीं लॉजिक्स का इस्तेमाल होता है। अगली एक इंपॉर्टेंट बात यह भी है, फिर से वही, कि बुलियन एल्जेब्रा में सिर्फ जीरो एंड वन का ही इस्तेमाल होता है, जिसे आप यस नो भी बोल सकते हैं या ट्रू फॉल्स भी बोल सकते हैं। तो ये तो बात हुई कि what is this Boolean algebra. इसके पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, आप इनको प्लीज गो थ्रू कर लें।
And the next is what की बुलियन एल्जेब्रा में मेनली तीन चीजें होती हैं, अगर आप इसको ध्यान से देखें। एक तो इसका एलिमेंट, एक है इसका ऑपरेटर, और एक जिसे हम बोलते हैं एक्सियोम्स एंड थ्योरम्स, या इसको हम बोल सकते हैं कि हम सेट ऑफ रूल्स की बात कर रहे हैं। देखिए मैथमेटिक्स है तो उसमें भी अपने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जिनको फॉलो करके ही आप एक्सप्रेशंस सॉल्व करते हैं या क्रिएट करते हैं या फॉर्मूला बनाते हैं। तो तीन बातें हैं। एलिमेंट्स का मतलब है ऐसा वेरिएबल जो इनमें से कोई एक वैल्यू, दैट इज वन या जीरो में से किसी एक वैल्यू को स्टोर करता है, और ये एक वेरिएबल भी हो सकता है या कांस्टेंट भी हो सकता है। दूसरा, इन वेरिएबल्स को ऑपरेट करने के लिए हम तीन टाइप के ऑपरेटर्स इस्तेमाल करते हैं। एक होता है एंड, दूसरा और, और तीसरा नॉट, जिसे आप प्रोग्रामिंग में लॉजिकल ऑपरेटर्स के नाम से भी जानते हैं। देखिए एक एक वर्ड जो लिखे हुए होते हैं वो कहीं ना कहीं एक दूसरे से रिलेटेड होते हैं। यहाँ पे लॉजिकल ऑपरेटर हम जानते हैं एंड और और नॉट. प्रोग्रामिंग में हम बोलते हैं कि कंडीशंस को कंबाइन करने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। और यहाँ पर आप देखें तो लॉजिक का मतलब ही होता है ईदर ट्रू या फॉल्स, अर्थात कंडीशन की बेसिस पे काम करना, और इसे ही हम कहीं ना कहीं लॉजिक बोलते हैं। और मल्टीपल कंडीशन को कंबाइन करना है तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं एंड और या नॉट ऑपरेटर का। रही बात इसके सेट ऑफ रूल्स की, हालांकि ये आपके आई गेस सिलेबस का पार्ट नहीं है, बट अगेन मैंने अपनी ओर से इसे ऐड कर दिया है। तो सेट ऑफ रूल्स में कुछ बुलियन एक्सप्रेशंस बनाने के रूल्स हैं, उसे भी मैंने टेबल के फॉर्म में रेडी किया हुआ है, जिसे मैं अभी आपके साथ शेयर करता हूं। तो सबसे पहले जैसे मैंने बात की कि व्हाट इज दिस एलिमेंट, मतलब वेरिएबल्स, तो जिसे हम बुलियन वेरिएबल्स के नाम से भी जानते हैं। तो इसका काम है इधर जीरो को या वन को, जो लॉजिक वैल्यूज होती हैं, अब या तो वो जीरो होंगी या वन होंगी, उनको रिप्रेजेंट करवाना या उनको स्टोर करना, that is the purpose of this Boolean variable. जहां तक बात है इसके ऑपरेटर्स की, सो वी नो दैट कि अभी हमने देखा कि तीन बुलियन ऑपरेटर्स हैं, एंड और और नॉट. इनका जो पर्पस है, ये तीनों ऑपरेटर आपके दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकते हैं क्योंकि इनके बारे में क्वेश्चन किए जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे एंड ऑपरेटर की। तो बेसिकली बुलियन एल्जेब्रा में एंड ऑपरेटर जो है वो लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन को इंप्लीमेंट करता है और इसके लिए डॉट का इस्तेमाल किया जाता है। आप इस टेबल को देखें, x और y सपोज दो वेरिएबल्स हैं, अब या तो ये जीरो ही स्टोर करेंगे या वन ही स्टोर करेंगे। तो अगर आप x और y के बीच में एंड लगा देंगे, अर्थात x डॉट y अगर आप करें तो इसका रिजल्ट क्या होगा। मान लीजिए x जीरो है और y जीरो है, तो ऑब्वियसली ये जीरो ही होगा। देखिए एंड ऑपरेटर का मतलब है ये आपको जो आंसर ट्रू रिटर्न करता है ये केवल तभी करेगा when all given states are true.
इस फंडामेंटल को आप हमेशा ध्यान रखेंगे। मैंने यहाँ पे स्टेट लिखा, आप इसे कंडीशन भी कह सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो इसकी स्टेट है x और y की, जब ये दोनों ही ट्रू है तभी ये x डॉट वाई या x एंड y जो है आपको वन रिटर्न करता है। अदरवाइज बाकी सभी कॉम्बिनेशन में इसका जो आंसर आएगा, जिसे कि हम लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन के नाम से जानते हैं, वो हमेशा जीरो होता है। ये बात हुई हमारे एंड ऑपरेटर की। इसी तरह से दूसरा हमारे पास और ऑपरेटर है जिसे कि हम लॉजिकल एडिशन परफॉर्म करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। मतलब बुलियन अलजेब्रा में इन जीरो और वन को ऐड करना है, उसके लिए हम और ऑपरेटर का इस्तेमाल करते हैं। तो यदि आप x और y के बीच में और ऑपरेटर लगा दें, जिसे कि हम प्लस से डिनोट करते हैं, तो यहाँ पर एक फंडामेंटल है कि ये आपको आंसर तभी रिटर्न करता है ट्रू जब जितनी भी स्टेट्स हों अलग-अलग वेरिएबल्स की, उनमें से कोई एक स्टेट भी ट्रू हो जाती है। तो it returns true when at least a given state is true. तो उस बेसिस पे आप देखिए कि जब दोनों फॉल्स होगा, इसका अपोजिट आप ये बोल सकते हैं कि ये फॉल्स तभी रिटर्न करेगा जब सारी ही स्टेट्स जो होती हैं वेरिएबल्स की वो फॉल्स होती हैं। तो जब ये दोनों जीरो होगा तभी आपको स्टेट इसकी जीरो मिलेगी या लॉजिकल एडिशन जीरो आएगा। अदरवाइज कोई एक भी ट्रू हो गया तो इसका आंसर क्या हो जाता है, ट्रू हो जाता है। So this something about your और ऑपरेटर। और इसी तरह से नॉट ऑपरेटर होता है, इसको भी आप भली भांति समझ सकते हैं कि नॉट का मतलब होता है अपोजिट ऑफ प्रीवियस स्टेट। तो अगर आपके x की स्टेट जीरो है और अगर आप उसको नॉट एक्स बोल दोगे तो वो वन हो जाएगा, एंड सिमिलरली वन होगा तो जीरो हो जाएगा। आप एक चीज ध्यान रखिए कि नॉट एक्स को आप इस तरह से बार एक्स ऐसा आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं, या एक्स और उसके आगे ये एपोस्ट्रोफी लगा देंगे तो ये दोनों ही बोलते हैं, या इसको हम बोलते हैं not X. So it's all about logical negation is the name of operation which is done by this not operator. इसे हम कॉम्प्लीमेंट ऑफ एक्स भी बोल सकते हैं। अब हम बात करते हैं जो मैं पहले आपको बता रहा था कि there are certain kind of rules या एक्सप्रेशंस जिसे हम बुलियन एक्सप्रेशन भी कह सकते हैं। वो क्या होते हैं वो यहाँ पर मैंने इस टेबल में स्टेट कर दिए हैं। देखिए, एक होता है identity, cumulative, distributive, similarly complement, idempotent. तो जैसे a प्लस जीरो है या a डॉट वन करेंगे तो इसकी स्टेट a ही आएगी। मतलब किसी भी स्टेट के साथ किसी भी वेरिएबल, मतलब लॉजिकल वेरिएबल की हम बात कर रहे हैं, उसका सम अगर जीरो के साथ करेंगे या प्रोडक्ट करेंगे तो आंसर जो होगा वो हमेशा आपको जो स्टेट होता है वो सेम ही मिलेगा। इसी तरह से क्यूमुलेटिव में तो क्या है, आप पोजीशन चेंज कर दीजिए, रिवर्स कर दीजिए ऑर्डर, तो भी डिफरेंस नहीं आता है। सिमिलरली डिस्ट्रीब्यूटिव का मतलब ये है कि ए डॉट ब्रैकेट में b dot b plus c करेंगे तो इट्स सिंपल मैथमेटिकल का फॉर्मूला आप देख सकते हैं। सिमिलरली कॉम्प्लीमेंट में ये है कि अगर आप कोई भी बुलियन वेरिएबल है उसको उसके कॉम्प्लीमेंट के साथ अगर ऐड करेंगे तो वो आपको आइडेंटिटी को रिटर्न करता है, मतलब आंसर जो होगा वो आपको सेम मिलता है, right. So this is how you all can see. And similarly जब आप इंडेम्पोटेंट की बात करते हैं तो अगर आप किसी ओरिजिनल वेरिएबल को उसकी जो ओरिजिनल स्टेट है उसके साथ ही आप ऐड करें या उसके ओरिजिनल स्टेट के साथ मल्टीप्लाई करें तो आंसर जो है वो ओरिजिनल ही रिटर्न आएगा। जैसे वन प्लस वन करेंगे तो आंसर आपको हमेशा वन ही मिलेगा, मतलब जो ओरिजिनल की स्टेट है वही मिलेगी। अगर आप वन डॉट वन करेंगे तो आंसर भी आपको वन ही आएगा, मतलब स्टेट जो होती है सेम होती है। सिमिलरली दो तीन एक्सप्रेशंस और हैं जिसे हम एसोसिएटिव या इन्वोल्यूशन या नल एलिमेंट भी कहते हैं। तो नल एलिमेंट की अगर आप बात करें तो no matter what the value of Boolean variable the sum of variable and one will always be one. अब इसकी स्टेट कुछ भी हो आपके वेरिएबल की, आप वन ऐड करोगे तो आंसर वन ही आएगा। और अगर आपके स्टेट किसी वेरिएबल की कुछ भी हो लेकिन आप उसमें मल्टीप्लाई करोगे जीरो तो आंसर जीरो ही आएगा। और complement of complement of A, मतलब किसी वेरिएबल का कॉम्प्लीमेंट अगर आप ट्वाइस करोगे तो आपको ओरिजिनल वैल्यू ही रिटर्न होगी। और एसोसिएटिव का मतलब होता है it tells about that we can associate group of sum और product variables together with parenthesis without altering the truth of expression. तो इसे मैंने आपके रेफरेंस के लिए यहाँ पे शेयर किया हुआ है, आप चाहें तो इसे फॉलो कर सकते हैं या आप इसे अकॉर्डिंग टू योर सिलेबस छोड़ भी सकते हैं। हम जो फोकस करेंगे वो डी मॉर्गन लॉस पे फोकस करेंगे, which is again very important in this chapter Boolean algebra. तो डी मॉर्गन लॉस जो होता है वो आपको बताता है कि जब आप दो डिफरेंट लॉजिकल वेरिएबल्स को यूनियन करें, यूनियन का मतलब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं उसके और ऑपरेटर की, या इसे आप ऐड करें, तो ऐड करने के बाद जो इसका कॉम्प्लीमेंट होता है वो हर एक सेट के कॉम्प्लीमेंट का जो इंटरसेक्शन होता है या जो मल्टीप्लिकेशन होता है वो दोनों ही क्या होते हैं, सेम होते हैं। मतलब अगर आप ए और बी लिखें और इसका अगर आप कॉम्प्लीमेंट कर दें तो it is always equal to A का complement and what you can say B का complement. This is the one rule. और उसी तरह से यदि आप दो स्टेट्स हैं ए और बी, इन दोनों को आप एंड करें, मतलब इन दोनों को आप इंटरसेक्शन करें या लॉजिकल इसमें मल्टीप्लिकेशन करें, और इसका जो कॉम्प्लीमेंट होगा that is always equal to complement of both the states, और उसके बीच में आप लॉजिकल एंड लगा दें या लॉजिकल एडिशन कर दें या और ऑपरेटर लगा दें, तो इसे हम कहेंगे और it should be B complement. In the sense complement of the logical multiplication of two sets, यहाँ पे इंटरसेक्शन का मतलब लॉजिकल मल्टीप्लिकेशन है, of two sets and logical multiplication का मतलब होता है, हम बात कर रहे हैं एंड ऑपरेटर की, इंटरसेक्शन का मतलब हम एंड की बात कर रहे हैं। So we can say the complement of the logical multiplication of two sets is equal to the union. Union का मतलब हम बात कर रहे हैं और ऑपरेटर या लॉजिकल एडिशन की, लॉजिकल एडिशन की। तो उनका जो कॉम्प्लीमेंट होता है यही डी मॉर्गन्स का लॉ है। तो ये भी एक प्रकार का एक्सियोम्स है या थ्योरम है आप बोल सकते हैं, जिसके आधार पे आप बुलियन एक्सप्रेशंस को सॉल्व करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे ट्रुथ टेबल की। Well, we all know that truth table का मतलब होता है कि जो चार्ट होता है वन और जीरो का, आपके पास मल्टीपल स्टेट्स दिए हों और जब आप उनको लॉजिकली मल्टीप्लाई करें या लॉजिकली एडिशन करें तो उनका क्या आंसर आता है, या जो आप इनपुट करते हैं उसकी बेसिस पे क्या पॉसिबल आउटपुट आता है, ये हम ट्रुथ टेबल के द्वारा या चार्ट के द्वारा डिस्प्ले कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, प्रेजेंट कर सकते हैं। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि n वेरिएबल्स के लिए टू का पावर n पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकता है। जैसे अगर आप दो वेरिएबल लेते हैं तो टू का पावर टू मतलब इसके जो कॉम्बिनेशन बनेंगे वो चार कॉम्बिनेशन बनेंगे, जैसे true true, true false, false true या फॉल्स फॉल्स। और अगर टू का पावर थ्री मतलब अगर तीन वेरिएबल्स हैं तो टू का पावर थ्री करने से कितने कॉम्बिनेशंस बनते हैं, एट कॉम्बिनेशन। उदाहरण के लिए जैसे यहां पर आप देखें, we have three set of variables A B C. अब इसका जो कॉम्बिनेशन आप देखेंगे तो one two three four five six seven and eight combination इसका बन रहा है। इसका मतलब जब आप ट्रुथ टेबल बनाते हैं तो जो उसमें कॉम्बिनेशंस होते हैं वो n वेरिएबल्स के लिए टू का पावर n कॉम्बिनेशंस होते हैं और उसकी बेसिस पे फिर आउटपुट जनरेट करते हैं। अब ट्रुथ टेबल जो हमने पहले भी देखा एंड ऑपरेटर और ऑपरेटर और नॉट का, वो यहाँ पे मेंशन कर दिया है। आप जानते हैं कि अगर आप एंड ऑपरेटर लगा रहे हैं तो जब दोनों स्टेट ट्रू होंगे तभी आपका आंसर ट्रू होगा। मैं इसे फिर से आपको हाईलाइट कर देता हूं। मैं बात कर रहा था कि जो स्टेट्स होते हैं, जैसे ये एक ही स्टेट और बी दोनों जब ट्रू होंगे तो एंड लगाए मतलब उसकी स्टेट ट्रू होगी, अदरवाइज वो सब में फॉल्स हो जाएगा। और ऑपरेटर के केस में जब दोनों स्टेट आपकी फॉल्स होती हैं तभी ये आंसर आपको फॉल्स रिटर्न करेगा, अदरवाइज हमेशा ये ट्रू रिटर्न करेगा। और नॉट का मतलब तो अपोजिट ही होगा। तो नॉट ए एंड बी मतलब आपने ए डॉट बी किया और उसका क्या कर दिया आपने, कॉम्प्लीमेंट कर दिया। तो ए एंड बी यहाँ पे ट्रू है तो ट्रू का अपोजिट क्या हो गया, फॉल्स हो गया, और बाकी तीनों यहाँ पे फॉल्स हैं तो आंसर यहाँ पे ट्रू हो गया। और नॉट ए और बी का मतलब हो गया ए प्लस बी और इसका आपने क्या कर दिया, यहाँ से कॉम्प्लीमेंट निकाला। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि अगर आप ए और बी देखें तो ये तीनों ट्रू हैं तो ये तीनों फॉल्स हो गए, नॉट लगा दिया, और ये ट्रू है, ये फॉल्स था तो ये यहाँ पर क्या हो गया आपका ट्रू हो गया। So this is how we can make this truth table. मैंने सबको यहाँ पर एक साथ कंबाइन किया हुआ है। आप A B, A and B का अलग ले सकते हो, इसी तरह से ए बी और ए और बी का अलग टेबल आप रेडी कर सकते हैं, नॉट का अलग कर सकते हैं, नॉट बी का भी कर सकते हैं। जो मैं आपको लॉजिक गेट बताऊंगा वहां पे ये इंडिविजुअल टेबल्स मैंने बनाए हुए हैं, वहां पे हम इसे एक बार फिर से देख लेंगे। आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे truth table for A plus B plus C and A dot B dot C, मतलब एंड लगा के तीनों का क्या आंसर आएगा और और लगा के तीनों का क्या आंसर आएगा। तो देखिए जब आपका तीन वेरिएबल्स होते हैं तो टू का पावर थ्री बराबर एट कॉम्बिनेशन बनेंगे। तो ये यहाँ पर मैंने इसके कॉम्बिनेशंस बैठा दिए हैं, देखिए। तो ये यहाँ पर मैंने लिखा भी हुआ है जो मैंने आपको अभी डिस्कस किया। जैसे मैंने आपको बोला कि अगर आप लिखते हैं A dot B dot C, मतलब आपने यहाँ पर कौन सा ऑपरेटर इस्तेमाल किया है, एंड ऑपरेटर। तो जब तीनों की स्टेट ट्रू होगी तभी ये आंसर ट्रू करेगा, बाकी सब में ये क्या कर देगा, फॉल्स कर देगा। और जब आप और ऑपरेटर लगाते हैं मतलब A plus B plus C, तो ये जब तीनों फॉल्स होंगी स्टेट तभी ये फॉल्स देगा, बाकी सब में सीधे सीधे आप क्या कर देंगे, ट्रू कर देंगे। That's it. और इसी तरह से एक और ट्रूथ टेबल है हमारे पास में जिसमें हमने ए बी प्लस सी का ट्रूथ टेबल रेडी किया है। यहाँ पर आप देखें कि ए बी का मतलब ए डॉट बी, तो ये आप जानते ही हैं कि ए और बी को जब आप डॉट करेंगे मतलब एंड लगाएंगे तो एक स्टेट आपको इसकी ट्रू मिलेगी। तो जब दोनों ए और बी ट्रू होंगे, जैसे यहाँ पर ट्रू है, यहाँ भी ट्रू है, तो दोनों में इसकी स्टेट जो होगी वो ट्रू होगी और बाकी सब में ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि हमने एंड लगाया। और जब इसमें आप सी को ऐड करेंगे तो ऑब्वियसली जब ये दोनों फॉल्स होंगे, अर्थात ये एक स्टेट यहाँ पर आप देख रहे हैं और दूसरी स्टेट आप देखिए यहाँ पर है, तो ये जब दोनों फॉल्स होंगे तो it should be false actually. तो ये आपको क्या कर देगा, आंसर फॉल्स रिटर्न कर देगा। So this is how we all can understand this truth table. ये कोई बहुत खास बात नहीं है, इसलिए मैं इंडिविजुअल एक एक पॉइंट को डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। In case of any doubt you can comment me, otherwise it's very easy to understand. मैं आगे बढ़ता हूं और अब बात करता हूं लॉजिकल सर्किट्स की, which is the very important part of this Boolean algebra और you can say Boolean logics. अब हमको ये समझ में आ गया कि लॉजिक का मतलब हम बात कर रहे हैं जीरो और वन की, और इस जीरो और वन की बेसिस पे जो सर्किट तैयार होता है उसे ही हम लॉजिक सर्किट बोलते हैं। दूसरे तरीके से ये जो जीरो और वन है ये दोनों ही बुलियन वैल्यूज होती हैं और इन बुलियन वैल्यूज की बेसिस पे जो सर्किट्स तैयार किए जाते हैं उसे हम लॉजिक सर्किट बोलते हैं। अब सर्किट का मतलब क्या होता है, तो सर्किट का मतलब होता है हम कहीं ना कहीं नेटवर्क की बात कर रहे हैं, और नेटवर्क किसकी, नेटवर्क ऑफ लॉजिकल ऑपरेटर्स की। कौन से ऑपरेटर्स की, लॉजिकल ऑपरेटर्स की। अर्थात जब आप एंड ऑपरेटर को और ऑपरेटर को या नॉट ऑपरेटर को अलग अलग तरीके से कंबाइन करते हैं। देखिए, नेटवर्क का मतलब क्या होता है? कॉम्बिनेशन ही होता है। तो जब आप इन सारे ऑपरेटर्स को अलग अलग तरीके से कंबाइन करते हैं, कॉम्बिनेशन जो इनका रेडी होता है उसको हम सर्किट बोलते हैं। सर्किट बोलने से ये एक इलेक्ट्रॉनिक्स की भाषा हो जाती है और इलेक्ट्रॉनिक्स की अगर ये भाषा हो रही है मतलब कहीं ना कहीं ये किसी ना किसी तरह के इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में प्रयोग किया जाएगा। तो ये जो लॉजिकल सर्किट है, मुझे लगता है आपको समझ में आ रहा होगा, इनका संबंध अगर दूसरे तरीके से कहा जाए तो होता है डिजिटल सर्किट से, और ये जो डिजिटल सर्किट है इनका प्रयोग होता है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के निर्माण में। तो लॉजिक सर्किट को मैंने यहाँ पर जो समझाया है उसको पॉइंट आउट कर दिया है कि ये एक प्रकार के लॉजिक नेटवर्क हैं या स्ट्रक्चर होते हैं हमारे लॉजिक गेट्स के। अब यहाँ पर आपको एक नया शब्द मिल रहा होगा लॉजिक गेट। तो लॉजिक गेट का मतलब कि ये जो मैंने आपको बताया ना, ऑपरेटर्स का प्रयोग करके जो गेट्स बनाए जाते हैं, ये छोटे-छोटे लॉजिक सर्किट्स होते हैं जिनसे तैयार किया जाता है बड़ा सर्किट, इसलिए ये लॉजिक गेट की बात हो रही है। तो digital electronic circuit which is built up from certain elementary circuit called logic gates. तो देखिए क्या होता है, छोटे-छोटे गेट्स हम बनाते हैं। तो जैसे ये हमारा एंड गेट है, जैसे ये हमारा नॉट गेट हो गया। अब इस तरह से इनको मिला के फिर आगे हम सपोज एक्सॉर गेट करेंगे, जिसके बारे में मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। तो ये क्या हुआ, देखिए ये छोटे-छोटे एलिमेंट्री सर्किट्स हैं और इन एलिमेंट्री सर्किट से मिलकर आपका एक बड़ा लॉजिक सर्किट तैयार हो रहा है, जो कहीं ना कहीं आपके जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हैं उनको बनाने में इस्तेमाल किए जाते हैं। चाहे वो कंप्यूटर की बात करो आप, चाहे वीडियो गेम्स की बात करें, चाहे रोबोट्स की आप बात करें, कैलकुलेटर या अन्य इस तरह के स्मार्टफोन्स या इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स। जब लॉजिक सर्किट की हम बात करते हैं तो जैसे मैंने आपसे कहा कि ये लॉजिक गेट से मिलकर बनाए जाते हैं, तो लॉजिक गेट क्या होता है, तो these are elementary electronic circuit. तो मैंने आपको बताया कि ये जो हमारे पास सात अलग-अलग प्रकार के गेट्स होते हैं, ये सब बनते हैं तीन ऑपरेटर्स के द्वारा, एंड और और नॉट. ये तीन मुख्य जो आपके ऑपरेटर्स, बुलियन ऑपरेटर्स जिसे हम कहते हैं, इनसे ही मिलकर सात अलग-अलग लॉजिक गेट बनाए जाते हैं। आपके कोर्स में ये एक्सनॉर नहीं है, इसलिए हम इसको यहाँ पे इंक्लूड नहीं करेंगे। देखिए यहाँ पर तीन तो हो गए हमारे एंड और नॉट के गेट जो तीन ऑपरेटर पे आधारित हैं। अब एंड का जो कॉम्प्लीमेंट होता है अपोजिट, वो नैंड हो जाता है, और का कॉम्प्लीमेंट जो होता है वो नॉर हो जाता है, और इसी और का एक होता है एक्सक्लूसिव और, वो मैं बताऊंगा क्या होता है क्योंकि यहां पर उसे बताना संभव नहीं होगा। तो टोटल छह हो गए और उसी तरह से नॉर का फिर से एक्सक्लूसिव कर देते हैं तो एक्स नॉर बन जाता है। ये जो अलग-अलग गेट्स होते हैं, इन गेट्स का ही इस्तेमाल करते हुए डिजिटल सर्किट्स या लॉजिक सर्किट्स का निर्माण किया जाता है या बड़े इलेक्ट्रॉनिक सर्किट का निर्माण किया जाता है, जो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेस को बनाने में मदद करते हैं। आइए इन गेट्स को अब डिटेल में हम देखते हैं। तो लॉजिक गेट्स जो होते हैं they are elementary electronic circuits that perform basic logical operation, जो मैंने आपको बताया है एंड और एंड नॉट को। ये ब्लॉक ऑफ स्मॉल हार्डवेयर्स होते हैं, ये ब्लॉक ऑफ हार्डवेयर्स होते हैं जो कि इनपुट तो लेते हैं जीरो और वन के रूप में, जिसे हम लॉजिक इनपुट भी लेते हैं कहते हैं, और जो आउटपुट प्रोड्यूस करते हैं, ये इनपुट नहीं आउटपुट नहीं होगा, यहाँ पर ये इनपुट होगा। तो ये इनपुट लेंगे जो दो या उससे ज्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन जो आंसर ये प्रोड्यूस करते हैं वो एक सिंगल इनपुट होता है, वो जो कि खुद एक बाइनरी आउटपुट ही होता है या बाइनरी सिग्नल होता है या लॉजिक जीरो या लॉजिक वन ही होता है। आइए इन सारे गेट्स को एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं एंड गेट की। तो एंड गेट जैसा आप अपनी स्क्रीन पे अभी देख पा रहे होंगे, ये क्या करता है, एंड ऑपरेशन के आधार पे तैयार किया जाता है। आप यहाँ इसका लॉजिक डायग्राम भी देख सकते हैं, कुछ इस तरह से ये तैयार होता है। यहाँ पर दो देखिए हमने इनपुट डाले हैं एक्स और वाई के। अब जब आप एक्स और वाई का एंड गेट तैयार करोगे तो ये जाहिर सी बात है एक्स डॉट वाई ही होगा। इसे हम लॉजिकल मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन के नाम से भी जानते हैं। और ये रहा इसका ट्रुथ टेबल जो हमने पहले देखा था। हम जानते हैं एंड में जब दोनों स्टेट ट्रू होंगी तभी आंसर ट्रू होगा, बाकी सब में फॉल्स होगा। तो ये जो हमने डिवाइस तैयार किया, गेट तैयार किया, वो कुछ इस तरह से। इसी प्रकार से जब आप और गेट की बात करते हैं तो ये और ऑपरेशन के ऊपर आधारित होता है। इस चित्र में आप इसका डायग्राम देख सकते हैं। इस डायग्राम को आप पूरी तरह से याद रखें और इसके ट्रुथ टेबल को आप याद रखें। तो और ऑपरेटर है, मतलब जब दोनों फॉल्स होगा तभी आंसर फॉल्स आएगा, बाकी सब में ये ट्रू रिटर्न करेगा। तो x और y अगर आप दो इनपुट दे रहे हैं तो इसका जो और ऑपरेटर का आउटपुट होगा that will always be x plus y, जिसे हम लॉजिकल एडिशन के नाम से जानते हैं। इसी प्रकार से होता है हमारे पास नॉट गेट. तो नॉट गेट तो आप जानते हैं अपोजिट ऑफ प्रीवियस स्टेट, तो उसका जो गेट आप तैयार करते हैं वो कुछ इस तरह से तैयार करते हैं। इसमें जो प्रमुख बात है वो ये है कि नॉट ऑपरेटर एक ही इनपुट लेता है और एक ही आउटपुट आपको रिटर्न करता है, और जो आउटपुट रिटर्न करता है वो अपोजिट होता है ऑफ ओरिजिनल लॉजिक वैल्यू। अब ये रहा इसका ट्रुथ टेबल। तो जीरो है तो वन होगा, वन है तो जीरो हो जाएगा। एक्स डॉट डॉट नहीं, एक्स का हमने एपोस्ट्रोफी के साथ में इसे कॉम्प्लीमेंट भी बोल सकते हैं आप, या इसे आप बार एक्स ऐसा भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये तो हुए तीन प्रमुख गेट। अब जब आप एंड ऑपरेटर के सामने नॉट लगा देते हैं आप इस डायग्राम पे देखिए, हमने एक्स वाई लिया, हमारा जो जनरेट होगा एक्स वाई, अब उसका आप कॉम्प्लीमेंट निकाल दो, तो कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए हमने यहाँ पे गोला मार दिया किसके सामने, एंड के सामने, तो ये हमारा तैयार हो गया नैंड गेट। तो आप देखिए जीरो जीरो जो होता है, आइडियली जब आप एक्स डॉट वाई करोगे तो ये हमेशा जीरो ही दिखाएगा, जीरो वन जो होता है वो जीरो ही दिखाएगा, वन जीरो आपको जीरो दिखाएगा ओरिजिनल जब आप क्या करते हो, एक्स वाई करते हो, और वन वन क्या दिखाएगा, वन दिखाएगा। लेकिन जब आप उसका कॉम्प्लीमेंट कर दोगे तो ये देखिए तीनों अपोजिट हो गए, ये जीरो हो गया। तो ये हो गया हमारा नैंड गेट। इसी तरह से नॉर गेट है, तो नॉर गेट का भी फंडामेंटल सेम है कि ये क्या करता है, हमारे और ऑपरेटर के साथ में नॉट ऑपरेटर को जोड़ देता है। तो क्या हुआ, लॉजिकल एडिशन होगा और उसका कॉम्प्लीमेंट निकाल देगा। अब देखिए एक्स वाई है, जब आप केवल एक्स प्लस वाई करेंगे तो ये जब फॉल्स होगा तभी आंसर इसका फॉल्स आएगा, बाकी तीनों में ये ट्रू ही रिटर्न करेगा। लेकिन जब आप इसका कॉम्प्लीमेंट कर देंगे तो ये तीनों जो है हमारे फॉल्स हो गए और ये क्या हो गया, हमारा वन हो गया। तो ये है इसका लॉजिक डायग्राम। और एक्सक्लूसिव और की जब हम बात करते हैं, दैट इज एक्सॉर गेट, तो इसमें क्या होता है कि मैं एक बार आपको और गेट का फिर से ट्रुथ टेबल और उसका डायग्राम दिखाता हूं। अब एक्सक्लूसिव और में क्या होगा कि जब दोनों की स्टेट सेम होगी तो आंसर फॉल्स आएगा। अब जब दोनों की स्टेट सेम नहीं होगी, मतलब देखिए जब दोनों जीरो जीरो है तो जीरो दिखाएगा, जब दोनों ट्रूथ होगा, मतलब जब दोनों ट्रू होगा तो भी आंसर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब इसके अलावा बाकी किसी भी कंडीशन में जब सारी स्टेट सेम नहीं होंगी, अब यहाँ पे चूंकि दो ही हैं तो दोनों की स्टेट सेम नहीं होगी तभी ये वन दिखाएगा। अर्थात कहने का मतलब है एक्सॉर का मतलब it is abbreviation of exclusive or, और ये बोलता है कि इसका आउटपुट ट्रू तभी होगा जब all of the inputs are not true, मतलब अगर सारे ही इनपुट जो हैं वो ट्रू होंगे या फॉल्स होंगे तभी इसका आंसर फॉल्स आएगा, अदरवाइज बाकी सारी स्टेट्स में ये आंसर क्या देगा, वन देगा। ये है इसका डायग्राम, इसको आप याद रखें। यहाँ पर इसमें गोला हम बनाना भूल गए, it should be like this, तो ये सिंबल को आप ठीक कर लेंगे। So overall this is how we all can understand all the concepts of Boolean logics. Now we are going to discuss another chapter or topic of this unit 1, that is computer system and organization, and it is encoding scheme. तो एनकोडिंग स्कीम में तो पहला क्वेश्चन यही आता है कि what do you mean by this encoding. तो एनकोडिंग का मतलब सीधे-सीधे कोई भी डाटा है या कोई भी सिग्नल है या कोई भी सिंबल है, इसको आप क्या करते हो, कन्वर्ट कर देते हो अनदर फॉर्म में या फॉर्मेट में। इसे हम जानते हैं एनकोडिंग के नाम से। जैसे आपका ह्यूमन लैंग्वेज में ए बी सी है, आप इसको कन्वर्ट कर दो मशीन लैंग्वेज में लाइक 110 में, तो ये हो गई क्या हमारी एनकोडिंग। तो encoding is all about converting data from one form to another form. और Computer Science में इसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है क्योंकि ह्यूमन लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट होना और मशीन लैंग्वेज का वापस ह्यूमन लैंग्वेज में कन्वर्ट करना बहुत जरूरी होता है, तभी ह्यूमन और कंप्यूटर्स आपस में क्या कर पाते हैं, कम्युनिकेट कर पाते हैं। तो ये रहा मेरा ह्यूमन, ये रहा मेरा कंप्यूटर। मैं एक चित्र भी बना देता हूँ, यहाँ पे ह्यूमन भी बना देता हूँ। अब ये जो ह्यूमन है, अंग्रेजी भी समझता है, हिंदी भी समझता है, बंगाली भी समझता है, लेकिन कंप्यूटर जो है वो सिर्फ एक ही चीज समझता है, वो है 0 और 1। तो अंग्रेजी, हिंदी, बंगाली को 0 और 1 में कन्वर्ट करना है, तभी तो कंप्यूटर आपके चीजों को समझेगा, प्रोसेस करेगा और आपको आंसर दे पाएगा। इसलिए एनकोडिंग का महत्व बढ़ जाता है। और एनकोडिंग में ना सिर्फ आप नंबर को बदलते हो या अल्फाबेट को बदलते हो, ये कोई भी सिंबल हो सकता है, कोई स्पेस भी हो सकता है, किसी भी प्रकार का चित्र भी हो सकता है, ऑडियो भी हो सकता है, वीडियो भी हो सकता है, आपकी आवाज भी हो सकती है, आपका चित्र भी हो सकता है। किसी भी तरह का डेटा फाइनली जब कंप्यूटर में प्रोसेस होगा 0 और 1 में होगा। अच्छा, एक बात और आप ध्यान रखें कि एनकोडिंग ना सिर्फ कंप्यूटर में, ये सिक्योरिटी की जो एजेंसी रहती हैं वो भी इस्तेमाल करती हैं। क्यों इस्तेमाल करती हैं? आपके डेटा को प्रोटेक्ट करने के लिए। वो क्या करेंगे कि जो ओरिजिनल डेटा रहता है उसको कोड में कन्वर्ट कर देती है ताकि कोई उसको पढ़ ना पाए, और कोड का मतलब इसको वो क्या कर देती है, एनक्रिप्ट कर देती है। तो जब आपको ओरिजिनल डेटा एनक्रिप्टेड फॉर्म में आ गया तो वो कोई भी रीड नहीं कर सकता। तो आपने क्या कर दिया, सिक्योर कर दिया अपने डेटा को ट्रांसमिशन के दौरान। तो एनक्रिप्शन करना भी किसी कोड का या डेटा का क्या होता है, एनकोडिंग ही कहलाता है। So this is how we all can understand this concept of encoding. अब एनकोडिंग के जो फायदे हैं वो क्या हैं? प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंसी, कि आपका जो कंप्यूटर है दुनिया के किसी भी कोने में रहे और आप किसी भी दुनिया के कोने में रहें, किसी भी तरह के कंप्यूटर से जब आप काम करें तो बिना किसी इंटरप्शन के आपका काम हो सके।
So without interruption communication हो, that is called platform independency. इसी तरह से हम बात करते हैं इंटरनेशनलाइजेशन का। तो मैंने बोला इंटरनेट क्या है? इंटरनेट मतलब अक्रॉस दी ग्लोब एक ही इंफॉर्मेशन हर एक कोने में, हर एक प्रकार के कंप्यूटर में, किसी भी भाषा में क्या हो रही है, प्रस्तुत हो जाती है। तो ये इंटरनेशनलाइजेशन कैसे हो रहा है? एनकोडिंग के द्वारा हो रहा है। इसी तरह से सिक्योरिटी की बात अभी मैंने आपसे की कि आप अपने डेटा को एनक्रिप्ट कर दीजिए किसी ऐसे कोड में जो कोई भी डिकोड ना कर पाए। उसका एक पर्टिकुलर फॉर्मूला होगा जो जिसके पास होगा सिर्फ वही उसको देख पाएगा डिकोड करके। So that is again another advantage of this encoding. और finally effective communication. Effective communication का मतलब ये है कि भाई आपका जो डेटा है वो एंड पॉइंट पे अर्थात डेस्टिनेशन पॉइंट पे सेफली पहुंचे और इसमें कोई भी नो लॉस हो, मतलब किसी भी तरह का डेटा का लॉस ना हो। So that is all about your effective communication. इसमें आप टाइम फैक्टर को भी जोड़ सकते हैं। तो ये सब करने के लिए एनकोडिंग का इस्तेमाल किया जाता है। अब एनकोडिंग स्कीम की हम बात कर रहे थे तो बहुत सारे अलग-अलग तरीके हैं। स्कीम का मतलब डेटा को एनकोड करने का तरीका। अब डेटा को एनकोड करने का तरीका यहाँ पर किसके लिए हम बात कर रहे हैं, तो सीधी सी बात है, हम अपने कंप्यूटर सिस्टम के लिए बात कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि भाई आप Computer Science पढ़ रहे हैं। कंप्यूटर सिस्टम में आपके डेटा को एनकोड करने के लिए, कोड करने के लिए, डिकोड करने के लिए तीन प्रकार की स्कीमें हैं। एक है एस्की कोड, एक है I S C double I और एक है यूनिकोड। अब देखिए आस्की कोड पुराना है, इसकी कैपेसिटी लिमिटेड है, तो ज़्यादातर ये इंग्लिश के साथ रिलेटेड है। I S C I I जो है वो इंडिया का हो गया। अब इंडिया का हो गया मतलब ये इंडियन लैंग्वेजेस के लिए है। और यूनिकोड की बात करें तो ये हो गया बात भैया पूरे इंटरनेशनल लेवल पे जो कन्वर्जन होता है किसी भी प्रकार के किसी भी भाषा के लिए, तो वहां पर यूनिकोड होता है। तो ASCII code is all about अंग्रेजी, ISCI India, Unicode international across the globe. सबसे पहले एस्की कोड देखते हैं। वेल, आस्की का फुल फॉर्म होता है American standard code for information interchange, जो कि आप देखिए हमने यहाँ पर लिखा भी हुआ है। अब एस्की कोड जो बना था ये 1960 में बना था। क्यों बना था? प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंसी के लिए। देखिए पुराने जमाने में जो कंप्यूटर थे, हमने आपको बोला कि ये कीबोर्ड है। अब जब एस्की कोड नहीं आया था तो जापान वाला कंप्यूटर का जो कीबोर्ड था वो अपने तरीके से कंप्यूटर को 0 और 1 में डाटा कन्वर्ट करके बताता था। ये हो गया उसका जापानी तरीका।
और उसी समय अमेरिका का जो कंप्यूटर था वो अमेरिकन तरीके से अपने कंप्यूटर को बोलता था कि भैया ये कोड को आप समझो। अब अमेरिकन कंप्यूटर को अगर जापानी कंप्यूटर के साथ कोई कम्युनिकेशन इस्टेब्लिश करना है तो वो संभव ही नहीं था, क्योंकि सबके कोडिंग डिकोडिंग के तरीके अलग थे। तो उस जमाने में पूरी दुनिया में इंटरनेशनलाइजेशन करने के लिए, प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंसी बनाने के लिए, और यहाँ पर इंटरनेशनलाइजेशन का मतलब रेस्ट्रिक्शन याद रखिए कि इंग्लिश को लेके था। उस जमाने में हिंदी अंग्रेजी का तो दूर दूर तक बोलबाला ही नहीं था। कंप्यूटर में लोग कंप्यूटर का कब ही नहीं जानते थे 1960 में, सिवाय दो चार लोगों के। इसलिए अंग्रेजी के आधार पर पूरी दुनिया में सारे डिवाइसेस एक दूसरे के साथ, कंप्यूटर डिवाइसेस एक दूसरे के साथ काम कर सकें, तो आस्की कोड का निर्माण किया गया। और आस्की कोड का निर्माण करने में जो प्रमुख रूप से जो संस्था थी सर्वाधिक आगे, वो थी एनसी। अब एनसी के बारे में भी आप जानते हैं कि जो सी प्रोग्रामिंग है, सी प्लस प्लस प्रोग्रामिंग है, ये सबको स्टैंडर्डाइज करने का कार्य आपके एनसी का ही है। तो कहीं ना कहीं आपको ये फंडामेंटल समझ में आया होगा कि एस्की का शुरुआत कैसे हुआ और इसका क्या महत्व है। अब एस्की कोड में एक्चुअली में क्या होता है कि आप ए टाइप करिए, बी टाइप करिए, सी टाइप करिए, चाहे जीरो टाइप करिए, वन टाइप करिए, टू टाइप करिए, दुनिया में अंग्रेजी भाषा एवं नंबर को काउंट करेंगे तो टोटल 127 अक्षर हैं। अब इन 127 अक्षरों का बाइनरी कोड फिक्स कर दिया गया है। एक इनका फिक्स बाइनरी कोड है जिसको आपका कंप्यूटर समझता है और इसको ही हम आस्की कोड के रूप में जानते हैं। अब 127 है मतलब, तो ये फॉलो करता है 7 बिट को। अब इसमें एक बिट और जोड़ देते हैं जिससे ये बन जाता है 8 बिट का। क्यों 8 बिट का बन गया? क्योंकि एक बिट हो जाता है साइन के लिए। इसी पॉइंट को मैंने यहाँ पर लिखा भी हुआ है, आप इसको पढ़ लीजिएगा। तो आस्की कोड जो होता है वो बेसिकली 7 बिट का रिप्रेजेंटेशन होता है कैरेक्टर का। उस, उसका रीजन मैंने आपको बताया कि दुनिया में टोटल 128 कैरेक्टर यहाँ पे लिखा हुआ है, मेरे हिसाब से 127 होना चाहिए। आप एक बार अपना किताब को भी चेक कर लीजिए। तो ये एक टेबल बना दिया गया जिनमें फिक्स कर दी गई हैं सारे कैरेक्टर्स की वैल्यूज एस्की के फॉर्म में। ये यहाँ पर एक नंबर के फॉर्म में आप देख रहे हो 32 को। 32 को जब आप कन्वर्ट करोगे 0 1 में तो ये एक फिक्स 7 डिजिट का कैरेक्टर आ जाएगा। तो मैं इस टेबल पे एक एक को एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं, but the fundamental I think आपको समझ में आ रहा होगा एस्की का। अब एस्की का तो मैंने लिमिटेशन आपको बताया। अब इसी तरह से धीरे धीरे जब पूरी दुनिया में कंप्यूटर इस्तेमाल होने लगा, इंटरनेट आ गया, तो अलग अलग लैंग्वेजेस में भी इसका प्रयोग होने लगा। तो जब अलग अलग लैंग्वेजेस में इसका इस्तेमाल होने लगा तो उसके लिए भी स्टैंडर्ड कोड की आवश्यकता पड़ी। तो इंडिया में जो BIS है, BIS का मतलब है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, उन्होंने उन्नीस में अपना खुद का एक कोड सेट, बाइनरी का कोड सेट विकसित किया, जिसका नाम था Indian standard code for information interchange. ये मुख्यतः 10 भाषाओं को सपोर्ट करता है: हिंदी, पंजाबी, बंगाली, गुजराती, उड़िया, तेलुगु, असामी, कन्नड़, मलयालम, तमिल और रोमन। तो ये दो की घात आठ निकालेंगे तो टोटल 256 कैरेक्टर्स का रिप्रेजेंटेशन होता है। और जैसे मैंने आपको बताया कि चूंकि आपका जो हार्डवेयर है वो 8 बिट को ही प्रोसेस करता है, इसलिए तो 8 बिट में ही इसका रिप्रेजेंटेशन होता है। और चूंकि ये इंडिया का है इसलिए ये इंडियन स्क्रिप्ट्स के लिए ही बनाई गई है। लेकिन इंडिया और अंग्रेजी से तो काम चलने वाला नहीं, क्योंकि पूरी दुनिया में बहुत सारे देश हैं जहां पे उनकी खुद की अपनी भाषाएं हैं, तो उन सभी के सिंबल को कोई भी कंप्यूटर रिकॉग्नाइज कर सके। खासकर जब आप इंटरनेट में काम करते हैं, उस समय जो वेब पेज आपकी स्क्रीन में आता है, अब अमेरिका में सर्वर में आपका वेब पेज है वो उठ के जा रहा है युगांडा में, वही पेज उठ के जा रहा है इंडिया में, वही पेज उठ के जा रहा है बांग्लादेश में। तो हर जगह सेम पेज जा रहा है, लेकिन भाषाएं अलग हो सकती हैं। तो यहां पर उस इंफॉर्मेशन को उस कंप्यूटर में उसकी ही लैंग्वेज में प्रोसेस करवाने के लिए एक और कोड विकसित किया गया, जिसे हम जानते हैं यूनिकोड के नाम से। तो ये क्या है, आस्की का एक्सटेंडेड वर्जन है, उसी का बड़ा रूप है, बड़ा भाई है। इसमें 8 बिट, 16 बिट और 32 बिट में डेटा को रिप्रेजेंट किया जाता है और पूरी दुनिया के लगभग 10 लाख कैरेक्टर्स का पूरा का पूरा बाइनरी कोड का एक सेट बनाया गया है। उसका पूरा एक अपना टेबल है, जिसको कि जाहिर सी बात है बताना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन उनका रिप्रेजेंटेशन यूनिकोड में है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर कर दिए हैं, जिसको आप देख सकते हैं। UTF-8, UTF-16 और UTF-32 ये कॉमन यूनिकोड एनकोडिंग स्कीम्स हैं, जिसमें कि UTF-8 जो है लगभग हर जगह यूज होता है। बहुत ज्यादा इसमें टेक्निकली डिफरेंसेस नहीं है। एक छोटा सा टेबल जो मैंने एनसीईआरटी की बुक से यहाँ पर आपके साथ शेयर किया है निकाल के, तो ये जो चित्र आप अभी देख रहे हैं यहाँ पर, तो जैसे मैंने आपको बोला ये आपकी एनसीईआरटी की Computer Science की कक्षा 11 की बुक है, उसमें आपको ये मिल जाएगा। उससे ये टेबल लिया है, तो कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं। तो इसको एक्सप्लेन करना थोड़ा डिफिकल्ट होगा, सो आप अपनी रेफरेंस में अपने आइडिया के लिए इसे एक बार देख सकते हैं। तो ओवरऑल ये सारी बातें थी आपके एनकोडिंग स्कीम की। अब हम बात करेंगे हमारे नंबर सिस्टम की। So the first question is, what do we mean by this number system? क्या है नंबर सिस्टम और हम क्यों यूज करते हैं? तो जाहिर सी बात है, आप ह्यूमन अपनी किसी भी तरह की कैलकुलेशंस को करने के लिए, किसी भी तरह की मेजरमेंट्स के लिए या किसी भी तरह की डेटा रिप्रेजेंटेशंस के लिए।
कुछ सिंबल्स का इस्तेमाल करते हैं। इन सिंबल्स को हम नंबर्स के नाम से जानते हैं और इन नंबर्स को मैनेज करने के लिए कुछ सर्टेन रूल्स हैं। उन रूल्स से ही मिलकर हमारा क्या बनता है, हमारा नंबर सिस्टम बनता है। तो basically it is a mathematical way to represent numbers. अब उस नंबर में लिटरल भी हो सकते हैं, लिटरल का मतलब वो कोई एक डिजिट भी हो सकता है, अल्फाबेट भी हो सकता है या सिंबल भी हो सकता है। नाउ चूंकि मैंने बात की ह्यूमन की, तो ह्यूमंस जो होते हैं वो कैलकुलेशंस के लिए जीरो से लेकर नौ तक की संख्याओं के बीच का कोई भी डिजिट इस्तेमाल करते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे नंबर की बात की। लेकिन जैसे मैंने आपसे कहा कि बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के नंबर सिस्टम हैं, ना केवल ह्यूमन के द्वारा, आपके कंप्यूटर के द्वारा या आपके किसी भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के द्वारा भी इन नंबर सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये जो नंबर सिस्टम होते हैं इसमें दो तीन बातें हैं। एक तो सिंबल जो खुद होता है, दूसरा उस सिंबल की पोजीशन क्या है, और उस नंबर सिस्टम का जो बेस वैल्यू होता है, इन तीनों से मिलकर वैल्यूज की कैलकुलेशन की जाती है। जैसे मैं आपको बताऊं, आपके लिए आप जानते हैं, अगर मैं ये लिखूं वन टू नाइन, इसे हम बोलते हैं वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन। अब 129 इसकी क्या हो गई, वैल्यू हो गई। कैसे हो गई? तो ये तो हो गए वन और टू और नाइन इसके लिटरल जो मैंने यहाँ पे बात की। अब इसकी पोजीशन अगर आप देखें तो ये है इसकी जीरोथ पोजीशन है, ये फर्स्ट पोजीशन और ये है सेकंड पोजीशन। तो ये हो गई इसकी पोजीशन। चूंकि नंबर सिस्टम ये ह्यूमन के दस होते हैं, वन से लेकर नाइन, जीरो से लेकर नाइन तक के टोटल टेन डिजिट्स हैं, तो इनका जो बेस होता है वो टेन होता है। अब ये जो बेस आ गया, टेन का पावर जीरो अगर आप करोगे तो वन हो जाएगा, वन में नाइन को मल्टीप्लाई करो तो नाइन आ जाएगा। फिर टेन का पावर वन टेन होता है, टेन में टू को मल्टीप्लाई करो तो ट्वेंटी आ जाएगा, जिसको आप इसमें प्लस कर दो। ये आगे चल के और सिस्टमेटिकली हम देख लेंगे। अब टेन का पावर टू करोगे तो हंड्रेड आएगा और हंड्रेड में वन को मल्टीप्लाई करोगे तो हंड्रेड आ जाएगा। तो टोटल जब तीनों को कैलकुलेट ऐड करोगे तो आप देखेंगे ये आ जाएगा वन ट्वेंटी नाइन और हम बोल देंगे वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन। तो ये हुआ कि कैलकुलेशन कैसे भी किसी नंबर सिस्टम का होता है। तो तीन चीजें हैं, लिटरल मतलब सिंबल, उसकी पोजीशन और उसका बेस वैल्यू। नाउ ये जो नंबर सिस्टम है इनको पोजिशनल नंबर सिस्टम भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि हमने इसकी पोजीशन की और पोजीशनिंग की बेसिस पे फिर हम इंडिविजुअल डिजिट्स की वैल्यू काउंट करते हैं, फिर उसका हम एग्रीगेट रिजल्ट फाइनली बताते हैं कि एक्चुअल वैल्यू क्या आएगा। नाउ अलग-अलग नंबर सिस्टम्स जो होते हैं उनमें अलग-अलग प्रकार के सेट ऑफ लिटरल्स या सिंबल्स होते हैं जिनके द्वारा उसका प्रयोग किया जाता है। किसी भी नंबर सिस्टम में जितनी कुल डिजिट्स होती हैं या लिटरल्स होते हैं उनके आधार पे उसका बेस तैयार किया जाता है। जैसे आगे चल के इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं बेस के बारे में। पहले टाइप्स ऑफ नंबर सिस्टम हम देख लेते हैं। चार प्रकार के नंबर सिस्टम की हम बात करते हैं। एक है डेसिमल, एक है बाइनरी, एक है ऑक्टल और एक है हेक्साडेसिमल।
डेसिमल का मतलब 10, बाइनरी का मतलब 2, ऑक्टल का मतलब 8 और हेक्साडेसिमल का मतलब 16। अब ये 10, 2, 8, 16 क्या है? तो ये हैं इस नंबर सिस्टम में प्रयोग होने वाले total number of individual digits. यही इसकी सबकी प्रमुख पहचान है। अब इनको डिटेल में थोड़ा देख लेते हैं, कहाँ इसका इस्तेमाल होता है, कैसे इस्तेमाल होता है, इनके एप्लीकेशंस क्या हैं। सबसे पहले डेसिमल नंबर सिस्टम। तो हम इंसान मतलब ह्यूमंस इस डेसिमल नंबर का प्रयोग करते हैं 0, 1, 2 से लेकर 9 तक की वैल्यू जो टोटल हो जाती हैं 10 संख्याएं। और चूंकि ये 10 संख्याएं हैं इसलिए इसका जो बेस होगा वो 10 हो जाएगा। और इसमें जो कैलकुलेशन होती है, चूंकि पोजीशन वाइज नंबर सिस्टम में कार्य होता है, तो हर एक पोजीशन, जैसे हमने डाला 1 2 4 6, तो ये पहली पोजीशन जो है वो 10 का पावर 0, अगली पोजीशन 10 का पावर 1, दूसरी पोजीशन 10 का पावर 2, तीसरी क्या हो जाएगी 10 का पावर 3। तो हर एक के बीच में जो डिफरेंस है वो 10 का डिफरेंस होता है, 10 टाइम्स का डिफरेंस होता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो ये एक है, इसका 10 टाइम 10 हो गया, 10 का 10 टाइम 100 हो गया, 100 का 10 टाइम 1000 हो गया। तो इस प्रकार से इनके बीच के डिफरेंस को आप मेजर कर सकते हैं। एक चित्र है इसका, उस चित्र से आप समझेंगे तो और बेहतर समझ में आएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। इस चित्र में आप देखिए, जो अभी मैंने एग्जाम्पल आपके साथ शेयर किया, ये पॉजिटिव पावर ऑफ 10 है। हर एक के बीच में देखिए 10 का डिफरेंस है। ये एक संख्या है 1253.76 और डेसिमल के बाद में ये माइनस वन के पावर से हम इसमें पोजीशनिंग करते हैं। मतलब डेसिमल के बाद जो पहली पोजीशन होती है वो माइनस वन, दूसरी पोजीशन माइनस टू, तीसरी position minus three and so on, और उसकी बेसिस पे हम मल्टीप्लीकेशन करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो ये इस संख्या का यहाँ पर एक रिप्रेजेंटेशन है जिसे आप देख पा रहे होंगे। इसी तरह से अब हम बात करते हैं बाइनरी नंबर सिस्टम की। हम सभी जानते हैं बाइनरी नंबर सिस्टम मतलब कंप्यूटर में इसका इस्तेमाल किया जाता है या इस प्रकार के तमाम इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स जिसमें मोबाइल को भी आप प्रयोग कर सकते हैं। मुख्यतः इन्हें डिजिटल डिवाइस के नाम से हम जानते हैं, मतलब जिन पे मतलब डिजिटल डिवाइसेस में बाइनरी नंबर सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। बाइनरी नंबर सिस्टम का मतलब दो ही संख्याएं हैं, 0 और 1, जिसके बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। अब चूंकि इसमें सिर्फ दो ही संख्याएं हैं इसलिए इसका जो बेस होता है वो 2 होता है। अब जैसे कोई बाइनरी संख्या है 1011, तो इसका आप मैनिपुलेशन करोगे तो आपने 1011 पोजीशन कर दी 0 1 2 3, बेस लगाया 2। अब इनको आपस में आपने ऐड किया, it should be 2। Positioning wise इनका पावर डाल दिया 0 1 2 3, और जो ओरिजिनल नंबर है उनसे आप इसका मल्टीप्लिकेशन कर देंगे। तो ये है 1 इंटू, ये है 0 इंटू, अगेन ये वन इंटू और ये है वन इंटू, तो टू का पावर थ्री मतलब एट प्लस ये जीरो ही हो जाएगा क्योंकि जीरो है, और टू का पावर वन टू प्लस ये टू का power zero one into one one हो जाएगा, तो eight two ten plus one equal to eleven. तो मतलब ये बाइनरी नंबर इक्विवेलेंट है हमारे डेसिमल नंबर ग्यारह के बराबर। तो इस तरह से हम इसमें कैलकुलेट करते हैं। आगे चल के और देखेंगे कन्वर्जन्स के प्रोग्राम जिसमें और आपको पिक्चर क्लियर हो जाएगी। तो बाइनरी नंबर सिस्टम को हम मशीन लैंग्वेज के नाम से भी जानते हैं, और मैंने आपको बताया कि बेस टू जो है उसी के पावर के आधार पे हम आगे बढ़ते हैं, जो ये एग्जांपल में मैंने आपको एक्सप्लेन किया। रही बात बाइनरी नंबर सिस्टम के एप्लीकेशंस की, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बुलियन एल्जेब्रा इसका सबसे बड़ा एग्जांपल है मैथमेटिक्स में, जहां पर इसका प्रयोग किया जाता है। Computer Science में इसका प्रयोग किया जाता है, हार्डवेयर्स में भी, सॉफ्टवेयर्स में भी, एवं अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में भी, जैसे कि आपका कैलकुलेटर हो गया, जैसे आपका मोबाइल हो गया। एस्की कोड और यूनिकोड का जो निर्माण होता है, अभी हमने देखा, उन सब में जो है हम बाइनरी कोड का ही इस्तेमाल करते हैं। इंटरनेट का जो प्रोटोकॉल बनाया जाता है, जो सेट ऑफ रूल्स होता है इंटरनेट के लिए, उसमें भी बाइनरी नंबर सिस्टम का प्रयोग होता है। इमेज की प्रोसेसिंग में, ऑडियोज में, वीडियोज में, हर जगह बाइनरी नंबर सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। तो ये तो कुछ एप्लीकेशंस हैं। इसी तरह से अगला जो नंबर सिस्टम है that is your octal number system. तो अब ऑक्टल नंबर सिस्टम का मतलब जिसमें टोटल हम आठ डिजिट्स इस्तेमाल करते हैं, जीरो से लेकर सेवन तक के, तो इसका जो बेस होता है दैट इज एट। अर्थात अगर आप कोई ऑक्टल नंबर डालें वन टू फोर, अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो पहले आप वन टू फोर को पोजीशन कर देंगे, इसमें आप मल्टीप्लाई करेंगे बेस एट से और इन्हें सब में सबको आपस में आप ऐड करेंगे। पोजीशन के अकॉर्डिंग इसकी पावर प्लेस कर दीजिए। This is second place, this is your third place. So this will be eight five one two, it will be eight into two sixteen plus this will be four, और जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो this will be five thirty two. तो जो ये ऑक्टल नंबर वन ट्वेंटी फोर है, अगर मैं इसको ऐसा प्रेजेंट कर दूं वन टू फोर का एट, तो this will equal to five hundred thirty two decimal number, मतलब फाइव टू टू को टेन कर दीजिए। इसका भी कन्वर्जन आगे देखेंगे, आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो इसमें आठ डिजिट्स हैं, जीरो से सेवन, बेस एट होता है और कैलकुलेशन जो होती है वो बेस एट की बेसिस पे ही होती है। तो जब बाइनरी कोड्स जो होते हैं बहुत बड़े हो जाते हैं तो उनको समराइज्ड फॉर्म में प्रेजेंट करने के लिए हम ऑक्टल नंबर्स का प्रयोग करते हैं। रही बात इसके एप्लीकेशंस की, तो ज्यादातर इसका एप्लीकेशन जो है, जो आपका सीपीयू होता है, उस सीपीयू में जो रजिस्टर्स होते हैं या फ्लिप फ्लॉप्स होते हैं, मतलब जो बेसिकली आपके डेटा को कहीं ना कहीं सेव करने का काम करते हैं, वहां पर इसका इस्तेमाल होता है। जो मेन फ्रेम होते हैं बिटवीन सुपर कंप्यूटर और पर्सनल कंप्यूटर के बीच का, मतलब it is more powerful than personal computer, उन पे भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से एक और नंबर सिस्टम है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, that is your hexadecimal number system. इसमें टोटल 16 अलग अलग डिजिट्स हैं, जिसमें कि फर्स्ट 10 नंबर्स होते हैं, रिमेनिंग जो 6 हैं वो अल्फाबेट्स हैं। ये कि 16 नंबर्स इसमें इस्तेमाल होते हैं, इसके लिए इसका बेस जो होता है वो 16 होता है। कैलकुलेशन भी बेस 16 में ही होगा। अब इसका भी जो पर्पज है वो बाइनरी कोड को समराइज्ड फॉर्म में रिप्रेजेंट करना, लेकिन जो इसका मेन यूज होता है वो मेमोरी एड्रेसिंग में होता है। तो आपकी जो हार्ड डिस्क है उस हार्ड डिस्क में जितने भी एक एक बाइट के स्पेस रेडी होते हैं उनकी जो एड्रेसिंग होती है वो हेक्साडेसिमल कोड में की जाती है। वेब पेजेस में जो कलर स्कीम्स होती है या नॉर्मल कलर स्कीम्स भी जो आपके सॉफ्टवेयर में होती है वो भी हेक्साडेसिमल कोड में रिप्रेजेंट की जाती है। उसी तरह से जो आप नेटवर्किंग में स्विच का इस्तेमाल करते हैं अलग-अलग कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए, तो ये स्विच जो है इन कंप्यूटर का जो एड्रेसिंग रिमेंबर करता है या जो इस कंप्यूटर में जो नेटवर्क कार्ड लगे होते हैं उनमें जो एड्रेस होता है इस कंप्यूटर या नोड को यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए, जिसे हम मैक एड्रेस बोलते हैं, वो भी हेक्साडेसिमल कोड के फॉर्म में रिप्रेजेंट किए जाते हैं। जो गलतियां सॉफ्टवेयर में एरर मैसेज आते हैं, हार्डवेयर का जो एरर्स आता है, that is always presented in the form of hexadecimal code. So these are some important uses of hexadecimal number system. तो ओवरऑल ये तो पूरी बात हुई हमारे एनकोडिंग स्कीम की और ये तमाम अलग-अलग तरह के नंबर सिस्टम्स की। Alright, so now we are going to understand the conversion between different number system in the sense जो भी अलग-अलग नंबर सिस्टम्स हैं उनके बीच में आपस में कन्वर्जन कैसे होता है, एक एक करके सभी को देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन। तो सीधे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, उस एग्जाम्पल के बेसिस पे इसे समझने की कोशिश करते हैं। लेट सपोज अगर आपके पास एक नंबर है 127, अब इस 127 को हमें कन्वर्ट करना है बाइनरी में। तो जब भी आप कन्वर्जन का प्रोसेस करते हैं तो याद रखें, जैसे कोई भी डेसिमल नंबर है आप उसको जब भी डिनोट करेंगे तो उसे आप ब्रैकेट में ले लें और बाहर में उसका जो बेस है वो आप मेंशन कर दें। जैसे डेसिमल नंबर है, इसका जो बेस वैल्यू होता है हम जानते हैं वो 10 होता है। बाइनरी का जो बेस वैल्यू होता है वो हम जानते हैं कितना होता है, 2 होता है। अब चूंकि हम बात कर रहे हैं डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन, तो इसका जो प्रोसेस है वो सिंपल है। देखिए, हमें इस 127 को जो बाइनरी का बेस वैल्यू है, आई मीन 2, उससे क्या करेंगे, डिवाइड करना शुरू करेंगे। और ये जो डिवीजन का प्रोसेस है ये हम तब तक करेंगे जब तक ये जो 127 है ये एंड 0 नहीं आ जाता या इसका रिमाइंडर 1 नहीं आ जाता। या दूसरे तरीके से यूं कहें कि या तो ये पूरी तरह से डिवाइड होके खत्म हो जाए या फिर इसका रिमाइंडर अंत पे जब 1 आए, मतलब ये वैल्यू डिवाइड हो, या दूसरे तरीके से इस नंबर को हम टू से तब तक डिवाइड करेंगे जब तक ये जीरो नहीं हो जाती या इसका रिमाइंडर अंत में वन नहीं आ जाता। चलिए इस प्रोसेस को शुरू करते हैं। मैं सबसे पहले इसे टू से डिवाइड करूंगा। So this will be two six and three. So अब आप देखें जब 63 इसका क्वोशेंट आया तो जो इसका रिमाइंडर है वो यहाँ पे वन आ रहा है। सो, मैं यहाँ पर रिमाइंडर मेंशन कर देता हूं। नाउ अब फिर से हम इस 63 को डिवाइड करेंगे टू से। So now this will be 31 और अगेन इसका जो रिमाइंडर होगा this will be one. And इसके बाद मैं फिर से इसे डिवाइड करूंगा। Now this time this will be 15 और आप देखें इसका रिमाइंडर वन आ रहा है। अगेन आप टू से इसे डिवाइड करेंगे this will be seven, तो रिमाइंडर फिर से आपका वन बचेगा। मैं फिर से इसे टू से डिवाइड करूंगा, टू थ्री जा सिक्स, फिर से रिमाइंडर आप देखें वन बचेगा। इसके बाद फिर से आप टू से इसे डिवाइड करें, टू वन जा टू, तो रिमाइंडर कितना आ गया, वन आ गया। आप चाहें तो आप डिवीजन यहाँ पे स्टॉप कर सकते हैं या फिर एक बार ऑफ फाइनल कर लें आप। टू जीरो क्वोशेंट हो जाएगा तो रिमाइंडर यहाँ पे क्या आ रहा है, वन आ रहा है। हालांकि इसकी जरूरत नहीं है, आप इस वन पे आके इसे एंड कर सकते हैं। सो मैं यहाँ पर इसे इरेज कर देता हूं। नाउ जब हमारा डिवीजन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो अगला जो हमारा स्टेप है वो ये कि जो हमारे रिमाइंडर्स हैं नीचे से हम ऊपर की ओर बढ़ते हुए, आई I mean mean, सबसे पहले हम नीचे का नंबर लेंगे और फिर ऊपर की ओर बढ़ते हुए जितने भी नंबर्स हैं उनको एक एक करके हम लिखते चले जाएंगे। तो चूंकि यहाँ पे ये पहला वन है तो हम इसे लिखेंगे वन, एंड इसके बाद सेकंड हमारा वन, सिमिलरली थर्ड वाला one, then again this one, then again this one, then again this one and finally this one one. तो ये मेरा इसका बाइनरी इक्विवेलेंट हो गया। आप इसे फिर ब्रैकेट से लगा के इसका बेस मेंशन कर देंगे टू, तो इसका मतलब 127 का जो बाइनरी इक्विवेलेंट होगा this will be your seven time ones. So this is how we can convert a decimal number into binary. चलिए एक और डेसिमल नंबर हम लेते हैं 87, इसे हम फिर से बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं तो ये एक और हमारा एग्जाम्पल हो जाएगा। तो अगेन जैसे मैंने आपको बताया कि हमारा पहला काम है इस 87 को 2 से तब तक डिवाइड करना जब तक ये 1 या 0 ना हो जाए। तो अब 87 को हम डिवाइड करेंगे और साथ ही जो उसके रिमाइंडर आएंगे उसे हम मेंशन करते जाएंगे। सो 2 को जब आप 87 से डिवाइड करेंगे सो this will be 43, remainder हमारा 1 बचा। इसके बाद फिर से हम इस 43 को डिवाइड करना शुरू करेंगे, so this time this will be 21, remainder हमारा 1 है। अगेन डिवाइड करेंगे 2 टेन जा, तो अब हमारा 1 बचा। Now this time 2 5 जा, तो हमारा जो रिमाइंडर होगा this will be my 0। And इसके बाद हम करेंगे 2 2 जा, तो फिर से हमारा रिमाइंडर 1 आएगा। एंड इसके बाद जब आप फिर से करेंगे 2 1 जा 2, तो हमारा रिमाइंडर जो होगा वो 0 हो जाएगा। तो अल्टीमेटली हमारा ये 1 आ गया।
अब हमने जैसा पहले आपको बताया कि जो सबसे नीचे की वैल्यू है उसे हम सबसे पहले लिखते हैं और उसके बाद ऊपर की ओर बढ़ते हुए हम जितने भी नंबर्स हैं उन्हें लेते चले जाएंगे। तो वन के बाद में हमारा ये जीरो आएगा, देन वन आएगा, देन जीरो आएगा एंड उसके बाद ट्रिपल वन, मतलब तीन बार वन है तो हम तीन बार वन ले लेंगे। तो ये मेरा नंबर फाइनली आ गया 87 का इक्विवेलेंट बाइनरी। सो अब हम इसे अलग से भी, जैसे चूंकि मेरे पास यहाँ पे स्पेस नहीं है तो आप इसे अलग से भी मेंशन कर देंगे कि 87 base 10 equal to 1010111 base 2. So this is how we all can understand the conversion of this decimal to binary. आगे बढ़ते हैं और अब हम देखते हैं डेसिमल टू ऑक्टल कन्वर्जन। अब हम ये समझ चुके हैं कि डेसिमल का जो बेस है दैट इज माई 10 और ऑक्टल का जो बेस होता है दैट इज माई 8। वाई ऑक्टल का बेस जो है वो 8 होता है बिकॉज इसमें टोटल 8 डिफरेंट डिजिट्स होती हैं 0 से लेकर 7 तक की, इसलिए इसका बेस जो है 8 है। और आपको डेसिमल का भी पता है, हमने पहले भी डिस्कस किया है कि 0 से लेकर 9 तक टोटल 10 डिफरेंट डिजिट्स होती हैं, इसलिए इसका बेस 10 होता है। अब हम यहां पर एक एग्जांपल लेंगे, से फॉर एग्जांपल अभी हम लेते हैं डेसिमल नंबर 174 और इसे मुझे कन्वर्ट करना है ऑक्टल में। तो यहां पर भी हम सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे डिवीजन का। हम सबसे पहले ले लेंगे यहां पर 174 को। चूंकि हमारे ऑक्टल का बेस 8 है तो हम 8 से इसे डिवाइड करना शुरू करेंगे तब तक जब तक ये 1 या 0 नहीं हो जाता, और इस दौरान जब भी डिवाइड करेंगे तो उसके रिमाइंडर को हम साइड पे लेते चले जाएंगे। तो अब 174 को जब आप 8 से डिवाइड करेंगे पहली बार, सो दिस विल बी 8 2 जा, देन 8 1 जा, तो हमारा रिमाइंडर बचेगा 6। इसके बाद हम 8 से डिवाइड करेंगे, 8 2 जा 16, हमारा रिमाइंडर बचा 5, एंड 2 चूंकि हमारा 8 से पूरा डिवाइड नहीं होगा तो हमारा डिवीजन यहीं पे स्टॉप हो जाएगा। अब बाय द रूल जो सबसे नीचे का नंबर है दैट इज माई 2, तो हम 2 को लिखेंगे, उसके बाद ऊपर की ओर बढ़ते हुए हमारा 5 एंड इसके बाद 6, तो ये हमारा जो इक्विवेलेंट आ गया, this is my octal number which is equivalent of this 174. So we can say that 174 base 10 equal to your 256 base 8. So this is how we all can understand the decimal to octal conversion. एक और एग्जांपल लेते हैं। लेट सपोज मेरे पास एक डेसिमल नंबर है 1007, इसे हम डिवाइड करने की कोशिश करते हैं। सो, मैं यहां पे ले लेता हूं 1007, this is my decimal actually. अब इसे आप डिवाइड करना शुरू करेंगे 8 से, तो 8 1 जा 8 बचा 2 20, 8 2 जा 16 बचा 4 47, 8 5 जा 40, तो रिमाइंडर हमारा बचेगा 7। आप अपनी ओर से भी क्रॉस चेक कर लेंगे, हो सकता है मुझसे कोई कैलकुलेशन में मिस्टेक ना हो, अगर हो तो आप प्लीज मुझे कमेंट कर। अगेन मैं 8 से इस 125 को डिवाइड करूंगा, 8 1 जा 8 बचा 4, 45, अगेन 15, रिमाइंडर हमारा बचेगा 5, एंड इसके बाद में हम करेंगे 8 1 जा 8, रिमाइंडर हमारा बचेगा 17 और उसके बाद चूंकि ये 1 तो हमारा डिवाइड नहीं होगा तो फाइनली हमारा डिवीजन स्टॉप होगा और जो हमारा रिजल्ट आएगा this will be 1757. So this will be my you know equivalent, octal equivalent of this decimal number 1007. So we can write like 1007 base 10 equal to 1757 base 8. So this is how we all can understand this conversion of decimal to octal. आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करेंगे डेसिमल टू हेक्साडेसिमल का। तो अगेन सेम कॉन्सेप्ट, हमारे पास इसका बेस 10 है। हेक्साडेसिमल में चूंकि 0 से लेकर एफ तक टोटल 16 डिजिट्स होती हैं इंडिविजुअल डिजिट्स, इसलिए इसका बेस होता है 16। अब सपोज दैट आपके पास एक डेसिमल नंबर है 1842, इसे हमें कन्वर्ट करना है हेक्साडेसिमल में। ये मेरा डेसिमल नंबर है, सो मैं इसका डिवीजन अब स्टार्ट करूंगा 16 से। सो सबसे पहले 16 से हम करेंगे 1 जा बचा 2, 16 1 जा 8 बचा 8, 82, तो 16 5 जा 80, रिमाइंडर बचा 2। अगेन हम 16 से इसको डिवाइड करेंगे तो 115 है। सो 16 7 जा 112, तो हमारा रिमाइंडर बचेगा 3। और चूंकि 7 का डिवीजन नहीं होगा तो ये 7 16 से नहीं होगा, तो हमारा डिवीजन यहीं पे स्टॉप होगा। एंड अकॉर्डिंग रूल जो बॉटम वाला नंबर है उसे हम सबसे पहले लेंगे 7, फिर उसके बाद 3, फिर उसके बाद 2। So this will be my hexadecimal equivalent of this 1842 base 10. So इसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 1842 base 10 equal to 732 और इसका बेस आ गया 16। एक और एग्जांपल लेते हैं, थोड़ा छोटा एग्जांपल ले लेते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ले लेता हूँ 282 और इसे अगर आपको कन्वर्ट करना है सेम प्रोसेस है, मैं डिवीजन स्टार्ट करता हूँ। हमने 16 लिया तो 16 वन जा हो गया 16, बचा ये 12, 28 में 16 माइनस गया 12, 122। देन 16 7 जा 112, तो 122 में 112 जाएगा तो बचेगा 10, तो यहाँ पर आ जाएगा 17। एंड देन अगर आप 16 से इसको डिवाइड करेंगे 16 वन जा 16, रिमाइंडर बचा 1। नाउ 10 का इक्विवेलेंट होगा 0 टू 9, 10 मतलब ए। तो अब जब आप इसको कन्वर्ट करेंगे so this will be like 1 1 A, जिसको आप इस तरह से इंडिकेट कर देंगे। So we can say that 282 base 10 equal to इसका जो इक्विवेलेंट होगा this will be 1 1 A base 16। So this is how we all can convert this decimal to hexadecimal. आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं बाइनरी नंबर्स को डेसिमल में, ऑक्टल में और हेक्साडेसिमल में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं binary to decimal number system.
नाउ यहाँ पर जो अब हमारा प्रोसेस होगा वो मल्टीप्लिकेशन का प्रोसेस हम फॉलो करेंगे। नाउ इसे भी हम सीधे एग्जाम्पल की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। मैं सबसे पहले एक डेसिमल नंबर लेता हूं 11101 और मुझे इसे डेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहली बात, जब आप बाइनरी से अदर नंबर में कन्वर्जन करते हैं तो पहले स्टेप में इसके जितने भी डिजिट्स हैं आप थोड़ा स्पेस लेके उनको अलग-अलग उनको आप सेपरेट कर लीजिए। तो जैसे मैं ये वन ले लेता हूँ, फिर ये वन लेता हूँ, फिर ये वन लेता हूँ, जीरो लेता हूँ और वन ले लेता हूँ। इसके बाद में दूसरा है, इनकी आप पोजीशन मेंशन कर दीजिए। सो ये जीरो पोजीशन है, ये फर्स्ट है, ये सेकंड पोजीशन है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है। याद रखिए पोजीशन जो आप ले रहे हैं this will be taken from this right to left and इसके बाद इसकी जो पोजिशनल वैल्यू है वो हमें लेनी होगी। तो इसका मतलब चूंकि हम बाइनरी से डेसिमल कर रहे हैं तो इसमें टू का पावर जीरो होगा positional value, then this will be two का पावर वन, this will be two का power two, this will be two का power three and this will be two का पावर फोर। एंड आफ्टर दैट इसका जो डेसिमल इक्विवेलेंट होगा वो हम फाइंड करेंगे। सो ये जो वैल्यू टू का पावर फोर है इसे हम मल्टीप्लाइंग करेंगे इसके डिजिट से। So this will be one into two का power four, then plus next this is one, this will again one into two का power three, then again one because this is one into two का power two, then again you plus it, then zero into two का power one, then plus one into two का पावर जीरो। अब आप इसे फाइनली कैलकुलेट कर लेंगे। So this will be my one into two का power four, sixteen and sixteen into one equal to sixteen plus two का power three, eight into one eight plus two का power four, one equal to four, then zero into two का पावर वन तो जीरो ही हो जाएगा, प्लस टू का power zero is always considered as one, so one into one equal to one. अब आप इनको आपस में ऐड कर देंगे, this will be twenty four plus twenty eight plus twenty nine, so the equivalent will be twenty nine. ये हमारा डेसिमल नंबर हो जाएगा इस बाइनरी नंबर का। So this is how we can solve this question. I hope आपको ये समझ में आया होगा। एक और एग्जांपल लेते हैं। दिस टाइम से I am taking this one one zero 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 one. अगर आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो कैसे करेंगे? सबसे पहले मैं इनकी पोजीशन स्पेसिफाई कर देता हूं जीरो जीरो वन। आप चाहें तो इसके राइट साइड में या लेफ्ट साइड में लिख सकते हैं कि दिस इज माई डिजिट्स। इसके बाद में इसकी आप पोजीशन मेंशन करेंगे। So this will be my zero one two three four and five and इसके बाद इसकी पोजिशनल वैल्यू आ जाएगी। सो दिस विल बी, हम टू के साथ इसको मल्टीप्लाई करेंगे, टू का पावर वन, देन टू का पावर टू, टू का पावर थ्री, टू का पावर फोर एंड टू का पावर फाइव। एंड इसके बाद में मैं इसका एक्सप्रेशन रेडी करूंगा डेसिमल कन्वर्जन के लिए। सो ये हो जाएगा मेरा वन इंटू टू का पावर फाइव देन इसके बाद में प्लस लगा के वन इंटू टू का पावर फोर प्लस चूंकि ये जीरो है तो ये होगा जीरो इंटू टू का power three plus this is zero into two का पावर टू, देन अगेन प्लस लगा के जीरो इंटू टू का पावर वन एंड फिर फाइनली प्लस लगा के वन इंटू टू का पावर जीरो। और ये जो फाइनल हमारा एक्सप्रेशन हमको यहाँ पे मिला इसे हम कैलकुलेट करेंगे। सो ये हो जाएगा वन इंटू टू का power five equal to thirty two plus two का पावर फोर इक्वल टू सिक्सटीन, बाकी ये जीरो हो जाएगा प्लस ये भी मेरा जीरो हो जाएगा, ये भी मेरा जीरो हो जाएगा एंड फाइनली ये जो होगा this will be my one. और जब आप इसे ऐड करेंगे thirty two plus sixteen forty eight plus one forty nine, so जो हमारा बाइनरी इक्विवेलेंट आया this is sorry decimal equivalent आया this is forty nine base ten of this binary number one one zero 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 one. So this is how we all can understand कि कैसे हम बाइनरी नंबर को डेसिमल नंबर में कन्वर्ट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं ऑक्टल का डेसिमल में कन्वर्जन कैसे होगा। सो, अब हमको एक चीज क्लियर है, ऑक्टल का बेस होता है एट। चूंकि ऑक्टल को डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो सेम हम यहाँ पे भी मल्टीप्लीकेशन का मेथड यूज करेंगे। उदाहरण के लिए जैसे आपके पास एक ऑक्टल नंबर है वन फोर सेवन, अब इस ऑक्टल को डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो सेम प्रोसेस जो अभी हमने फॉलो किया बाइनरी से डेसिमल में। सबसे पहले हम डिजिट्स इसकी सेपरेट कर लेते हैं। This is my one, this is my four, this is my seven. इसकी आप पोजीशन मेंशन कर देंगे। So this is my zero, this is my one, this is my two. इसके बाद जो इसकी पोजिशनल वैल्यू होगी, सो, चूंकि हमारा ऑक्टल नंबर का बेस एट है, so we will take it to eight का पावर टू, दिस इज एट का power one and this is eight का पावर जीरो। एंड इसके बाद में हम इसे डेसिमल एक्सप्रेशन में कन्वर्ट करने के लिए इस डिजिट का इस पोजिशनल वैल्यू से मल्टीप्लीकेशन करेंगे, साथ ही साथ इन सारे इंडिविजुअल डिजिट्स को हम ऐड करते चले जाएंगे। So this will be four into eight का पावर वन, इसके बाद फिर प्लस लगा के सेवन इंटू एट का पावर जीरो। तो ये मेरा फाइनल एक्सप्रेशन रेडी हो गया। अब आप इसे कैलकुलेट कर देंगे। So this will be sixty four plus eight का power one, eight into four thirty two plus seven into eight का पावर जीरो वन हो जाएगा, दिस विल बी सेवन। और जब आप इसे पूरे सॉल्व करेंगे this will be ninety six plus seven one zero three. तो जो हमारा डेसिमल इक्विवेलेंट मिला हमारे इस वन फोर्टी सेवन ऑक्टल नंबर का, this is one zero three base ten. So this is how we all can convert an octal number to decimal number system. एक और एग्जांपल से हम इसे समझने की कोशिश करते हैं। Let suppose this time we are taking two three seven one. Suppose this is my an octal number. अब आप इसे बाइनरी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो सेम प्रोसेस, सबसे पहले हमें डिजिट्स लेनी है, उसके बाद इसकी पोजीशन, देन पोजिशनल वैल्यू।
एंड इसके बाद में हम इसको डेसिमल एक्सप्रेशन में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पर है two three seven and one, position हो गई zero one two and three. Positional value आएंगी 8 का पावर 3, 8 का पावर 2, 8 का पावर 1 एंड 0, आई मीन 8 का पावर 0। इसके बाद में हम एक्सप्रेशन रेडी करेंगे, 2 डिजिट के साथ में पोजिशनल वैल्यू का मल्टीप्लीकेशन होगा, देन ऐड करते चले जाएंगे हर एक पोजीशन की डिजिट्स के साथ इसे। सो 3 इंटू एट का पावर 2, देन प्लस लगा के 7 इंटू एट का पावर 1, देन प्लस लगा के 1 इंटू एट का पावर 0। इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करेंगे, सो दिस विल बी, इन सबको आप ऐड कर दीजिए, सो यू विल सी 1273 जो है हमारा डेसिमल इक्विवेलेंट होगा हमारे इस ऑक्टल नंबर का। So this is how we all can understand this. आगे बढ़ते हैं और अब हम देखते हैं हेक्साडेसिमल से डेसिमल का कन्वर्जन हम कैसे करते हैं। So this is actually hexadecimal to decimal. Say for example मेरे पास एक हेक्साडेसिमल नंबर है वन ए फोर, इसे हमें डेसिमल में कन्वर्ट करना है। सो सेम प्रोसेस, डिजिट्स सबसे पहले आप ले लेंगे। This is my 1, this is a, this is my 4। इसकी पोजीशन आप निकालेंगे 0 1 एंड 2, देन इसकी पोजिशनल वैल्यू। सो हेक्साडेसिमल का चूंकि जो बेस है ये मेरा 16 होता है, सो दिस विल बी 16 का पावर 2, दिस इज 16 का पावर 1 एंड दिस इज माई 16 का पावर 0। एंड इसके बाद हमारा ये डेसिमल एक्सप्रेशन रेडी होगा। तो 16 का पावर 2 में आप इस 1 को मल्टीप्लाई करेंगे, देन आप इसे ऐड करेंगे नेक्स्ट 16 का पावर 1 इंटू इस ए से। तो चूंकि ए का जो नंबर इक्विवेलेंट होता है मल्टीप्लीकेशन में वो 10 होगा, so we will take it to 10 into 16 का पावर 1, बिकॉज सी 0 टू 9 हमारे हेक्साडेसिमल नंबर हो गए। 10th पोजीशन में जो नंबर ए है तो इसका जो पोजिशनल इक्विवेलेंट नंबर होगा दिस विल बी 10, देन बी का इसी तरह से 11 एंड सो ऑन। तो इसलिए हमने यहाँ पे 10 लिया, देन प्लस लगा के 4 इंटू 16 का पावर 0। अब आप इसे मैनिपुलेट करेंगे तो दिस विल बी 256 प्लस 16 का पावर 1, 16 इटसेल्फ प्लस 160 हो जाएगा, 10 से मल्टीप्लाई करेंगे एंड दिस विल बी 4 इंटू 16 का पावर 0 1 होगा तो 4। आपस में आप इसे सबको ऐड कर दीजिए, सो दिस विल बी 420 एग्जैक्टली। तो ये हो गया हमारा डेसिमल इक्विवेलेंट हमारे इस वन ए फोर का। So this is how we all can understand this hexadecimal to decimal conversion. आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं binary to octal number. Again ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, कुछ बातें हमको ध्यान रखनी है। वो ये कि जब आप बाइनरी का ऑक्टल कन्वर्जन करते हैं, देखिए बाइनरी का बेस होता है 2, ऑक्टल का बेस होता है 8। तो जब आप इस 8 को 2 के रूट में कन्वर्ट करेंगे, पावर में कन्वर्ट करेंगे, so this will be equivalent to 2 का पावर 3।
इसका मतलब ऑक्टल नंबर का जो बेस 8 है, this is equivalent to 2 का पावर 3 ऑफ दिस बाइनरी। मैं ये क्यों यहाँ पे बता रहा हूं, उदाहरण से समझते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक बाइनरी नंबर है 11011010। अब ये बाइनरी को हमें ऑक्टल में कन्वर्ट करना है, तो हम क्या करते हैं, देखिए 8 ऑक्टल नंबर का बेस है, मतलब टोटल 0 से लेकर 7 तक की वैल्यूज होती हैं ऑक्टल में। तो इनका जो न्यूमेरिकल आप देखिए यहाँ पर मैंने बाइनरी इक्विवेलेंट डाला हुआ है, जैसे 0 का ट्रिपल जीरो। क्यों हमने 3 डिजिट लिया है, क्योंकि लास्ट 7 इसका एंड वैल्यू है, जिसका मैक्सिमम नंबर ऑफ डिजिट्स क्या आएगा, 3 डिजिट में ही होगा बाइनरी का, इसलिए इसे 111 रखा है और इसीलिए मैंने 0 को 0 0 0 लिखा है। ये बताने का रीजन ये है कि जब आप इस बाइनरी को कन्वर्ट करेंगे तो आप सबसे पहले इसका तीन तीन डिजिट्स का ग्रुप बनाएंगे। तो जैसे ये पहले 3 डिजिट लीजिए आप 0 1 0, नेक्स्ट 3 डिजिट्स लीजिए 0 1 1, अगले जो रिमेनिंग डिजिट्स हैं यहाँ पे वो 1 और 1 है, उसके आगे एक 0 प्लेस कर दीजिए। अब इसका जो 0 1 0 का नंबर इक्विवेलेंट होगा डेसिमल फॉर्म में या ऑक्टल में, आप देखिए आइडियली ये डेसिमल है, लेकिन चूंकि ये नंबर है इसलिए हम ऑक्टल भी लिख सकते हैं इसे। 0 1 0 मतलब ये 2 हो जाएगा, 0 1 1 का मतलब ये 3 हो जाएगा और अगेन 0 1 1 का मतलब ये 3 हो जाएगा। इसका मतलब आप इसे लिख सकते हैं 3 3 2 और ये मेरा हो गया 8 इसका बेस, क्योंकि हम ऑक्टल की बात कर रहे हैं। So this is how we all can convert this binary to octal. एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे मैंने लिया 1 0 1 0 1 1। अगर आप इसे कन्वर्ट करना चाहते हैं तो एज I said आप पहले 3 3 डिजिट्स का ग्रुप रेडी करेंगे। सो पहले ये फर्स्ट ले लेंगे 0 1 1, इसके बाद रिमेनिंग ये जो है that is my 1 0 1। अब आप इसका बाइनरी इक्विवेलेंट निकालेंगे, 0 1 1 का है 3 और 1 0 1 का आप देखेंगे 5। तो इसका मतलब इस बाइनरी नंबर का जो फाइनल इक्विवेलेंट आया हमारा octal, that is 53 base 8। So this is how we all can understand this binary to octal number conversion. इसी तरह से ऑक्टल से अगर आपको बाइनरी करना है तो बिल्कुल जो प्रोसेस अभी हमने बाइनरी टू ऑक्टल किया उसका अपोजिट करेंगे। नाउ ऑक्टल का मतलब 8 मतलब 2 का पावर 3, बाइनरी का मतलब 2 itself. Suppose that there is one octal number 723। अब इसको कन्वर्ट करना है तो पहले आप 7 लिखें, 2 लिखें, 3 लिखें और इनका 3 डिजिट का बाइनरी इक्विवेलेंट आप ले लें। हमारे पास ये टेबल है, आप चाहें तो इस टेबल को बना सकते हैं। इट्स मैंने टाइम बचाने के लिए इसे लिखा हुआ है यहाँ पे, बट आप यहाँ से देख सकते हैं 3 का जो इक्विवेलेंट है binary that is zero one one, two का जो इक्विवेलेंट है दैट इज 0 1 0 और 7 का जो इक्विवेलेंट है दैट इज माई 1 1 1। इसके बाद आप तीनों को कंबाइन कर दीजिए, 1 1 1 0 1 0 0 1 1। This is my binary equivalent of this octal number 723। एक और एग्जांपल ले सकते हैं आप, 6 5 1, तो अगेन लाइक दिस 6 5 एंड 1, इसका बाइनरी इक्विवेलेंट ले लीजिए, दिस इज माई 0 0 1। 5 का बाइनरी आप देखें 1 0 1 एंड 6 का जो बाइनरी है दैट इज 1 1 0। आप इनको कंबाइन कर देंगे 1 1 0 1 0 1 0 0 1। तो ये हमें बाइनरी इक्विवेलेंट मिल गया हमारे इस ऑक्टल नंबर का। So this is how we all can understand this. आगे बढ़ते हैं and now we are talking about binary to hexadecimal. तो हमने देखा ऑक्टल में हमने 3 डिजिट का ग्रुपिंग किया था। अब बाइनरी का बेस तो 2 होता है, लेकिन हेक्साडेसिमल में टोटल 16 नंबर है, तो इसका जो बेस है 16 है। तो जब आप इसे 2 के पावर में कन्वर्ट करेंगे सो दिस विल बी 2 का पावर 4। तो मतलब यहाँ पर जो ग्रुपिंग होगी बाइनरीज की वो 4 डिजिट्स की होगी। मतलब आपके पास एक नंबर है 1 1 0 0 1 1, तो यहाँ पर इसका जब आप हेक्साडेसिमल कन्वर्जन करेंगे तो यहाँ पे 4 4 डिजिट का आपको क्या करना होगा, ग्रुप रेडी करना होगा। तो हम राइट साइड का ले लेते हैं 0 0 1 1 एंड इसके बाद ये 1 1 बचा, इसके आगे भी आप 0 0 1 1 कर दीजिए। अब आप इसका बाइनरी इक्विवेलेंट निकाल लीजिए। तो आप देखिए ये टेबल मैंने यहाँ पे रेडी कर लिया है, ये 4 डिजिट का फॉर्म में लिया है क्योंकि मैक्सिमम जो लास्ट वैल्यू है that is my F and it is actually equivalent to your 16 and it is actually equivalent to what your 15 number, और 15 का इक्विवेलेंट आएगा 1111। सो इसलिए मैंने ये 4 डिजिट का रेडी किया टेबल। अब 0 0 1 1 का मतलब हुआ 3 एंड अगेन ये 3, तो इसको आप कंबाइन कर दीजिए 33। So this is my you know hexadecimal number which is equivalent of this binary. एक और एग्जांपल ले लेते हैं 1 1 1 0 1 0 1 1 0 1। अब इस नंबर को हमें कन्वर्ट करना है, तो मैं इसकी ग्रुपिंग करता हूँ 4 4 डिजिट की, देन नेक्स्ट ये 1 0 1 0, देन रिमेनिंग हमारे पास बचा 1 1, इसके आगे दो जीरो लगा देते हैं। इसका बाइनरी इक्विवेलेंट होगा 0 0 1 का 3, 1 0 1 0 का इक्विवेलेंट होगा ए एंड 1 1 0 का 0 1 का इक्विवेलेंट होगा डी। सो इसका जो आंसर आएगा this will be my 3 A D, और इसे हम ब्रैकेट में कर देंगे 16 बेस लगा के। So this is how we can find और convert binary number to hexadecimal number. और इसी तरह से अब हेक्साडेसिमल से बाइनरी करना है तो इसका अपोजिट कर देंगे। Like you have a number 1A7, तो अब आप क्या करेंगे, 1 लिखिए, ए लिखिए, 7 लिखिए। 7 का 4 डिजिट बाइनरी इक्विवेलेंट होगा zero one one one. A का जो बाइनरी इक्विवेलेंट है because it is equivalent to ten, so ten का इक्विवेलेंट होता है one zero one zero and A one है, इसका जो फोर डिजिट होगा जीरो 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 वन, इसके फर्स्ट थ्री डिजिट को आप रिमूव भी कर सकते हैं। So this will be one one zero one zero zero one one one. This is equivalent of my one A seven जो हेक्साडेसिमल है उसका बाइनरी। इसी तरह से एक और लेते हैं लाइक थ्री बी एफ फोर, अगर इस हेक्साडेसिमल का कन्वर्जन करना है so three then B then F then four, four का बाइनरी इक्विवेलेंट होगा जीरो वन जीरो जीरो, एफ का बाइनरी इक्विवेलेंट होगा वन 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 वन, बी का बाइनरी इक्विवेलेंट होगा वन जीरो वन वन, आप यहां से चेक कर सकते हैं। और थ्री का जो बाइनरी इक्विवेलेंट होगा this will be zero zero one one. ये सामने के दो डिजिट्स को आप जीरो को रिमूव कर सकते हैं, so we can say one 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 zero one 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 and zero one zero zero, और इसको आप डाल दीजिए ब्रैकेट में बेस टू लगा के, तो ये मेरा इक्विवेलेंट आ गया हेक्साडेसिमल टू बाइनरी। तो overall this is how we all can understand कैसे डिफरेंट नंबर सिस्टम का आपस में कन्वर्जन किया जाता है। तो ये तो ही बात हमारे unit one computer system and organisation की। आगे बढ़ते हैं। Alright, so now we are going to discuss the most important unit of your syllabus, that is unit number two, Computational Thinking and Programming, and it is actually part one. चूंकि क्लास 11 में है इसलिए पार्ट 1 है, और इसी सेम यूनिट का जो नेक्स्ट पार्ट है दैट इज पार्ट 2, वो आप क्लास 12 में पढ़ते हैं। इस यूनिट में सबसे पहले हम बात करेंगे प्रॉब्लम सॉल्विंग का, that is again chapter number 4 of your NCERT text book. तो सबसे पहले तो बात ये आती है कि what is this problem solving actually. तो अगर इसकी डेफिनेशन हम देखें, so it's basically is the process of identifying a problem, analyze the problem, developing an algorithm for the identified problem and finally implementing the algorithm to develop what the program. See, हम जो भी बात यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्विंग की कर रहे हैं, देखिए अगर आप सामान्य तरीके से प्रॉब्लम सॉल्विंग का अगर आप पूछें कि मीनिंग क्या है या इसकी डेफिनेशन क्या है, तो आप ये बोल सकते हैं कि किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपकी लाइफ में आए और उसका जो सॉल्यूशन आप निकालते हैं, that can be said what the problem solving. अब आपकी ह्यूमन लाइफ में किसी भी तरह की प्रॉब्लम आ सकती है। से फॉर एग्जांपल आपकी आई में कुछ प्रॉब्लम आ गया, से फॉर एग्जांपल आपको फाइनेंस से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम आ गई पर्सनल। सही मायनों में तो किसी भी तरह की प्रॉब्लम के आने पर उस प्रॉब्लम का जो सॉल्यूशन आप ढूंढते हैं that is all about your problem solving. लेकिन हम यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम सॉल्विंग को डिस्कस कर रहे हैं that is in the context of what your computer system.
अब कंप्यूटर सिस्टम से प्रॉब्लम सॉल्विंग का क्या रिलेशन है, what is the relation between these two, computer system and problem solving, that is the main point. Now we all know that nowadays आप जो कंप्यूटर सिस्टम यूज कर रहे हैं, it has become what an integral part of our life. इसका मतलब ये है कि आज हम कंप्यूटर सिस्टम का इस्तेमाल हमारे रोजमर्रा की जिंदगी में बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ वर्क को करने के लिए करते हैं। तो कहीं ना कहीं इसने ह्यूमन के द्वारा किए जाने वाले बहुत सारे टास्क को ऑटोमेट कर दिया है। तो जैसे अगर मैं एग्जांपल लूं रेलवे रिजर्वेशन, या दूसरा अगर मैं आपका एग्जांपल लूं बैंकिंग का, या फिर मैं एक एग्जांपल लेता हूं इंटरनेट का, तो ये जितने भी एग्जांपल है और आपकी लाइफ के हर स्फेयर में आप देखेंगे कंप्यूटर सिस्टम का इस्तेमाल कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आप करते हैं, ऑब्वियसली अपने वर्क को सिंप्लीफाई करने के लिए, इजी करने के लिए। Now the question is that कि भाई कंप्यूटर सिस्टम आप यूज कर रहे हैं कहीं ना कहीं किसी वर्क को करने के लिए। अब कंप्यूटर सिस्टम जो ये वर्क करता है वो कैसे करता है, तो हम सभी जानते हैं कि इसके अंदर हम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स को डालते हैं। In short nowadays we call it what, apps. तो जब तक कंप्यूटर सिस्टम में आप कोई एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं करेंगे, जैसे एम एस वर्ड एक एप्लीकेशन है जो आपको डॉक्यूमेंट्स बनाने में हेल्प करता है। अगर ये एम एस वर्ड आप अपने कंप्यूटर सिस्टम में से फॉर एग्जांपल इंस्टॉल नहीं करेंगे, इसका मतलब आप डॉक्यूमेंट बनाने में असमर्थ होंगे यूजिंग योर कंप्यूटर सिस्टम। इसका मतलब ये है कि सो अगर आपको कंप्यूटर सिस्टम से कोई भी टास्क करवाना है तो उसके लिए आपको उसका प्रोग्राम बनाना पड़ता है। तो ये जो प्रोग्राम आप डेवलप करते हैं, तो ये प्रोग्राम एक्चुअली क्या हुआ, आपने किसी टास्क का क्या किया, सॉल्यूशन खोजा और फिर वही टास्क आपके कंप्यूटर सिस्टम के द्वारा परफॉर्म किया जा रहा है। Now the question is that कि क्या ये जो प्रोग्राम आप बनाते हैं कंप्यूटर सिस्टम के लिए ये डायरेक्टली बनाया जाता है या इसके लिए भी आपको सर्टेन स्टेप्स को फॉलो करना पड़ता है। तो ये जो सर्टेन स्टेप्स होते हैं या स्टेजेस होते हैं किसी भी प्रोग्राम को डेवलप करने के लिए कंप्यूटर सिस्टम के द्वारा, जो भी मैंने आपको शुरू में कहा कि किसी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना, उसको एनालाइज करना, फिर उसके लिए एक एल्गोरिदम डेवलप करना और फिर उस एल्गोरिदम की बेसिस पे आप एक प्रोग्राम बनाते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को ही हम क्या बोलते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग। की कहीं ना कहीं आपने कंप्यूटर के द्वारा किसी ह्यूमन टास्क को करवाना है, उसके लिए एक प्रोग्राम बनाया, तो वो प्रोग्राम क्या हुआ, एक सॉल्यूशन हुआ, मतलब आपने किसी टास्क का सॉल्यूशन खोजा and it's all about your problem solving. और जैसा हमने बोला कि ये एक प्रोसेस है जहां पर आपको किसी प्रॉब्लम के लिए अलग-अलग स्टेजेस में काम करना होता है। तो इसका मतलब ये है कि what are the steps involved in the problem solving. तो बेसिकली चार स्टेप्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं।
पहला ये कि आप किसी प्रॉब्लम को एनालाइज करें एंड उसके बाद में आप उसके लिए एल्गोरिदम रेडी करते हैं। उस एल्गोरिदम की बेसिस पे फिर आप हाई लेवल लैंग्वेज को यूज करके कोडिंग करते हैं और जब आप कोड बनाते हैं तो आपका प्रोग्राम रेडी होता है। प्रोग्राम को हम सॉफ्टवेयर भी बोल सकते हैं और इस सॉफ्टवेयर को फिर फाइनली एग्जीक्यूट करने से पहले या मार्केट में डिप्लॉय करने से पहले उसकी टेस्टिंग की जाती है और ये चेक किया जाता है कि क्या वो सॉफ्टवेयर सही तरीके से वर्क कर रहा है, हमको जो डिजायर आउटपुट चाहिए क्या वो हमें प्राप्त हो रहा है, और अगर डिजायर आउटपुट ये आपका सॉफ्टवेयर आपको दे रहा है तो क्या वो सही टाइम पे दे रहा है या कहीं उसमें कोई बग तो नहीं है। तो इन सारी चीज़ों को टेस्ट करने के बाद पूरी तरह से जब आप संतुष्ट हो जाते हैं उसके बाद वो प्रोडक्ट क्या होता है आपके मार्केट में आ जाता है। तो ये जो चार स्टेप्स हमने यहाँ पर देखे, एनालिसिस करना, डेवलप करना, कोडिंग करना और टेस्टिंग, इसी को थोड़ा सा डिटेल में हम देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एनालाइज द प्रॉब्लम। देखिए, एनालाइज द प्रॉब्लम का मतलब क्या है। से फॉर एग्जाम्पल आपकी अपनी एक शॉप है, आप उस शॉप में आप क्या करते हैं, प्रोडक्ट को सेल परचेस करते हैं। अब आपके सामने दिक्कत ये आ रही है कि आपको इसका जो रिकॉर्ड मैनेज करना है वो अभी तक आप क्या करते हैं, मैनुअली करते हैं। और आपको अब ये पता चला कि भाई कंप्यूटर सिस्टम के द्वारा मैं अपने रिकॉर्ड मैनेज करने के प्रोसेस को क्या कर सकता हूं, ऑटोमेट कर सकता हूं। अर्थात ऑटोमेट करने के लिए आप क्या यूज करेंगे, कंप्यूटर सिस्टम। तो अगर कंप्यूटर सिस्टम के द्वारा आप अपनी शॉप के लिए इस प्रोडक्ट के सेल परचेज का पूरा रिकॉर्ड मैनेज करने का कार्य करना चाहते हैं, इसका मतलब आपको अपने दुकान के लिए एक एप्लीकेशन बनवानी पड़ेगी। और जब आप एप्लीकेशन की बात कर रहे हैं मतलब आप प्रोग्राम बनाने की बात कर रहे हैं। तो अब अगर आपको ये प्रोग्राम बनाना है, मतलब आपके सामने ये एक प्रोडक्ट सेल परचेस करने की प्रॉब्लम है, तो इस प्रॉब्लम को एनालाइज करने का मतलब ये है कि आप डायरेक्ट प्रोग्राम बनाना शुरू नहीं करते हैं। सबसे पहले आप ये देखते हैं कि मेरी जो प्रोडक्ट सेल परचेज है उसमें क्या-क्या बेसिक कंपोनेंट्स हैं। तो जैसे आपने बोला कि सबसे पहला बेसिक कंपोनेंट तो मेरे प्रोडक्ट में आइटम होगा। आइटम के बाद में चूंकि हम सेल कर रहे हैं तो सेल होगा, परचेज इसका एक मेन कंपोनेंट होगा। चूंकि हम अपने आइटम को सेल परचेज करते हैं कस्टमर को, तो इन शॉर्ट जैसे हमारे पास ये चार बेसिक कंपोनेंट्स आए कि हमारी जो प्रॉब्लम है उनमें ये चार चीजों को लेकर हमको आगे बढ़ना है। उसके बाद में अगला काम ये रहता है कि इसमें क्या-क्या फंक्शनैलिटी होगी। तो भाई आइटम है, आइटम को आप सेल कर रहे हैं, सेल करने के बाद आप इसको परचेस भी करते हैं। कई बार आपको अपने आइटम को सर्च करना रहता है उसकी अवेलेबिलिटी के लिए। उसी तरह से आपको जो है प्रिंट करके रिपोर्ट जनरेट करना होगा। तो ये इस तरह से कुछ आपने क्या की इसकी फंक्शनैलिटीज को आइडेंटिफाई किया या लिस्ट आउट किया। एंड इसके बाद में आप फाइनली फिगर आउट करते हैं कि जब ये प्रोडक्ट आपका रेडी होगा तो उसमें आप क्या इनपुट करवाएंगे और क्या आपका डिजायर्ड आउटपुट जनरेट होगा।
तो ऑब्वियसली आइटम है तो आइटम का आप डेटा मैनेज करेंगे। अब आइटम का डेटा इनपुट करेंगे तो उसमें आपको उसका नंबर चाहिए, उसका रेट चाहिए, उसका क्वांटिटी चाहिए, उस आइटम का नाम चाहिए। तो इस तरह से ये जो हमारी फील्ड्स हो जाती हैं, हमारे इनपुट का काम करती हैं। रही बात आपके आउटपुट की, तो जैसे आप जो सर्च ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं या रिपोर्ट ऑपरेशन जब आप परफॉर्म करते हैं या जब आप सेव ऑपरेशन को परफॉर्म करते हैं, तो इस तरह से वो डेटा को सेव करेगा, या जब आप सर्च करेंगे तो डेटा कंडीशनली कंपेयर करके आपको सेलेक्टेड या स्पेसिफिक डेटा को आपको रिटर्न कर देता है। तो ओवरऑल ये पूरा एक जब आप ब्लूप्रिंट रेडी करते हैं, that is all about your analyse. तो एनालिसिस का मतलब कहीं ना कहीं एक सिंपल ब्लूप्रिंट बनाना। अब ये जो ब्लूप्रिंट आपने रेडी किया उसके बेसिस पे फिर आप क्या करते हैं, एल्गोरिदम बनाना शुरू करते हैं। देखिए एल्गोरिदम का मतलब ये है कि सपोज आपने प्रोडक्ट को सेल करना है तो सेल करने के लिए आपको कुछ सर्टेन स्टेप्स को फॉलो करना होगा। तो उन स्टेप्स को आप क्या करते हैं, एक सीक्वेंस में लिखने की बात करते हैं। एक दूसरे उदाहरण से हम समझने की कोशिश करते हैं। Suppose you want to prepare a cup of tea, तो अगर आपको इससे रिलेटेड स्टेप लिखने की चाय कैसे बनाई जाए, तो जाहिर सी बात है आप सबसे पहले गैस ऑन करने की बात करते हैं, उसके बाद उसमें कोई बर्तन चढ़ाने की आप बात करेंगे, उसके बाद उसमें कुछ वाटर डालने की आप बात करेंगे, फिर उसमें आप टी लीव्स डालते हैं, उसके बाद आप शुगर डालेंगे, फिर आप बोलेंगे इसे बॉईल कर लेंगे। इन शॉर्ट मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कि गैस को ऑफ कर देंगे। अब ये जो स्टेप्स आपने लिखे ये एक पर्टिकुलर सीक्वेंस में जब चलेंगे तो आपका ये कार्य संपन्न हो जाएगा। तो this is actually called what algorithm, जहां पर आप एक प्रिसाइज मतलब एक्यूरेट और जितनी आपको आवश्यकता है उतने स्टेप्स को एक सीक्वेंस में लिखते हैं किसी समस्या का समाधान करने के लिए। प्रोग्रामिंग में अगर आप इसे देखें तो जैसे आपको दो नंबर ऐड करना है तो आप कहते हैं कि भाई सबसे पहले आप दो नंबर्स को इनपुट कर लें, उसके बाद में आप एक रिजल्ट लें और उस रिजल्ट में उस दोनों नंबर को लाइक नंबर वन और नंबर टू को ऐड करें। उसके बाद ये जो रिजल्ट आपको प्राप्त होगा इसे आप क्या कर दें, प्रिंट कर दें। तो ये एक इन शॉर्ट एक आपने क्या कर दिया, सीक्वेंस में बता दिया कि अगर आपको दो नंबर जोड़ना है तो उसके लिए क्या स्टेप्स आपको सीक्वेंस में फॉलो करने होंगे। So this is all about what your algorithm. और एल्गोरिदम जो होता है जनरली हम natural language in the sense जो भी आप अपने कम्युनिकेशन लैंग्वेज यूज करते हैं, इंग्लिश, हिंदी, बांग्ला, पंजाबी, किसी में भी कर सकते हैं, इसमें कोई बाउंडेशन नहीं है। और एक जो खास बात यहाँ पे होती है एल्गोरिदम की वो ये रहती है कि कोई भी प्रॉब्लम को अगर आप सॉल्व करने जाएं तो उसके लिए अगर आप एल्गोरिदम लिखें तो वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एल्गोरिदम्स हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप इस पोजीशन पे खड़े हैं और आपको जो है यहाँ इस पोजीशन तक आना है, तो हो सकता है इस जगह तक आने का एक रास्ता ये हो, एक सीधे इस तरह से जाता हो, या एक हो सकता है घूमते फिरते और लंबे चौड़े होते हुए कुछ इस तरीके से यहाँ आए।
तो किसी भी डेस्टिनेशन तक पहुंचने के डिफरेंट पाथ हो सकते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि आप फाइनली ये डिसाइड करते हैं कि कौन सा पाथ जो है वो शॉर्टेस्ट है, साथ ही साथ आपका जो अदर एक्सपेंसेस है वो भी वहां पे कम होगा। तो इस एग्जाम्पल से एक्चुअली मैं यही बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जब आप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो उसके लिए भी डिफरेंट सेट ऑफ स्टेप्स लिखे जा सकते हैं। बाद में उन एल्गोरिदम्स को आपस में कंपेयर किया जाता है उनके टाइम के अकॉर्डिंग और मेमोरी कंजम्पशन के अकॉर्डिंग। तो this is something about your algorithm. अब जब आप एल्गोरिदम किसी का या किसी प्रॉब्लम का रेडी कर लेते हैं तब उसके बाद में आप कोडिंग पे आते हैं, अर्थात फिर आप रियली अपने कंप्यूटर सिस्टम के लिए कोडिंग के द्वारा प्रोग्राम बनाते हैं। तो आपने एल्गोरिदम रेडी किया जो कि आपने लिखा था किसमें, नेचुरल लैंग्वेज में। अब नेचुरल लैंग्वेज का मतलब क्या हुआ कि आपने लिख दिया इसे इंग्लिश में। अब इंग्लिश को तो कंप्यूटर सिस्टम समझेगा नहीं, तो फिर कंप्यूटर सिस्टम कौन सी भाषा को समझेगा? तो कंप्यूटर तो समझेगा प्रोग्राम को। अब ये जो प्रोग्राम है ये 0 और 1 में लिखा हुआ होना चाहिए, अर्थात ये मशीन लैंग्वेज में होना चाहिए। तो कोई भी प्रोग्राम मशीन लैंग्वेज में बनाना है तो हम क्या करते हैं, एल्गोरिदम के आधार पर हमारे पास जो हाई लेवल की प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती हैं, जैसे आप सी की बात करो, सी प्लस प्लस की बात करो या पाइथन की, इनके द्वारा आप कोडिंग करते हैं। और जब आप कोडिंग करते हैं तो जो एल्गोरिदम के स्टेप्स होते हैं उन्हीं स्टेप्स को आप कोडिंग में क्या कर देते हैं, कन्वर्ट करके क्या करते हैं, इसका एक प्रोग्राम डेवलप करते हैं। वही प्रोग्राम जो है वो 0 और 1 के फॉर्मेट में मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट होता है, जो फिर जाकर आपके कंप्यूटर सिस्टम के द्वारा समझा जाता है और फिर वो उस प्रॉब्लम का जो भी डिजायर्ड आउटपुट है वो रन होने पर आपको प्रदान करता है। So this something about your coding. तो जितना कुछ मैंने आपको एक्सप्लेन किया उसे ही मैंने यहाँ पर पैराग्राफ में आपको लिख के दे दिया है, आप इसे रीड कर सकते हैं। अब कोडिंग के बाद में जैसे मैंने आपको बताया कि आपका फाइनल काम होता है कि जो भी आपने अपना प्रोग्राम बनाया, क्या वो प्रोग्राम आपको डिजायर आउटपुट दे रहा है, क्या वो प्रोग्राम एक्सपेक्टेड टाइम पे एग्जीक्यूट हो रहा है, और क्या वो मेमोरी रिसोर्सेज को कम से कम इस्तेमाल कर रहा है, और क्या आपके प्रोग्राम में कहीं कोई बग और एरर तो नहीं है। तो इन सारी चीजों को, ये जो प्रोग्राम आपने बनाया, बिफोर डिप्लॉइंग एनीवेयर हम चेक करते हैं और इसी पूरी प्रक्रिया को हम जानते हैं टेस्टिंग के नाम से।
तो टेस्टिंग जो है इसके अपने खुद के वेरियस पैरामीटर्स होते हैं। जो सॉफ्टवेयर टेस्टिंग होती है उसके कई अलग अलग तरीके हैं, जैसे कंपोनेंट टेस्टिंग है, इंटीग्रेशन टेस्टिंग है, सिस्टम टेस्टिंग है या एक्सेप्टेंस टेस्टिंग है। हालांकि इनके बारे में ऑनेस्टली मुझे कोई जानकारी नहीं है, मैं सिर्फ इनके नाम जानता हूँ। एग्जैक्टली इनमें किस तरह से टेस्टिंग की जाती है मैं इनसे अनभिज्ञ हूँ। तो आप चाहें तो इसकी डिटेल में जानकारी लेने के लिए अदर रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिलहाल इन शॉर्ट जो मैंने बात की टेस्टिंग एंड डिबगिंग की, आई होप आपको वो समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं व्हाट इज दिस एल्गोरिदम। भाई आपने प्रॉब्लम सॉल्विंग की बात की तो उसमें स्टेप्स देखे, चार स्टेजेस हैं, वो अभी हमने डिस्कस किया कि पहले आप एनालाइज करो, फिर एल्गोरिदम लिखो, फिर कोडिंग होगा, फिर टेस्टिंग होगा। प्रॉब्लम एनालाइज करने के बाद जब आप एल्गोरिदम की बात करते हैं, एक्चुअली इस चैप्टर का पर्पज ही ये है कि आपको कोई भी टास्क दिया जाए तो उससे रिलेटेड आप एल्गोरिदम बना सको नेचुरल लैंग्वेज, मतलब आपकी खुद की लैंग्वेज को इस्तेमाल करके। तो वो एल्गोरिदम हम कैसे बनाते हैं वही एक्चुअली हमको समझना है। तो जब हम व्हाट इज एल्गोरिदम की बात करते हैं तो अब हमको समझ में ये बात आ चुकी है कि it is set of precise, finite and sequential set of steps return to solve a problem and get the desired output. तो आपको कंप्यूटर सिस्टम इस्तेमाल करना है अपने किसी वर्क को करने के लिए, तो ये जो वर्क है ये सही में आपको करेक्ट आउटपुट दे रहा है कि नहीं दे रहा है, या दूसरे शब्दों में कहें कि हमको डिजायर आउटपुट प्रोवाइड करने के लिए जो सेट ऑफ स्टेप्स हमने लिखा हमारी अपनी खुद की लैंग्वेज में, उसे ही हम एल्गोरिदम बोलते हैं। मजे की बात यह है कि जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है यहाँ पे सीक्वेंशियल। अगर सीक्वेंस में स्टेप्स एग्जीक्यूट नहीं होंगे तो आपको डिजायर आउटपुट कभी भी नहीं मिलेगा, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। एल्गोरिदम की एक और इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो एल्गोरिदम है उसका एक फिक्स स्टार्ट पॉइंट होता है और कहीं ना कहीं जाके वो एल्गोरिदम एंड भी होता है, मतलब उसका एक एंड पॉइंट भी रहता है, मतलब बिगिनिंग और एंडिंग दोनों ही होती हैं हमारे एल्गोरिदम की। ऐसा नहीं कि आपने स्टार्ट कर दिया और उसके बाद एल्गोरिदम इनफाइनाइट टाइम के लिए एग्जीक्यूट होना शुरू हो गया। हमने पहले भी अभी डिस्कस किया कि भाई एल्गोरिदम अगर आप बना रहे हैं तो अगर आपको डिजायर आउटपुट नहीं देगा विद इन ए स्पेसिफिक टाइम तो उसका कोई फायदा भी नहीं है। इसलिए एल्गोरिदम बनाते समय सही आउटपुट सही टाइम के अंदर देना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो अगली बात ये आती कि क्यों हमें एल्गोरिदम की आवश्यकता पड़ती है, हम डायरेक्ट कोडिंग क्यों नहीं कर सकते। तो इससे रिलेटेड तीन चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिसको मैंने यहाँ पे शॉर्टलिस्ट किया है। जैसे कि पहली बात ये है कि भाई जब आप कोई एल्गोरिदम बना लेते हैं, आपके पास एक ब्लूप्रिंट रेडी हो जाता है, तो उससे प्रोग्रामर को बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है कोड लिखने में, क्योंकि उसके पास एक पूरा flow of you know execution of operation प्राप्त हो जाता है, जिसकी मदद से वो जल्दी और आसानी से क्या कर सकता है, कोडिंग को ईजिली कर पाता है। दूसरी बात यह है कि जो एल्गोरिदम होता है वो डेफिनेटली आपके प्रोग्राम की रिलायबिलिटी, एक्यूरेसी और एफिशिएंसी को बढ़ाता है to get the desire output. इसी तरह से एल्गोरिदम बहुत ही आसान तरीका होता है किसी भी प्रॉब्लम को you know describe करने का, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो तरीका लिखा जाता है सेट ऑफ स्टेप्स में वो लिखने का, और उसमें आपको बहुत ज़्यादा डीप में जाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। और जैसे मैंने आपको शुरू में कहा कि प्रोग्रामर को एक पूरे flow of execution of operation की अंडरस्टैंडिंग मिल जाती है जब आप कोई एल्गोरिदम बनाते हैं। अब एक अच्छे एल्गोरिदम के लिए तीन चार बातों का आपको ध्यान रखना होता है, जिसमें सबसे पहली बात तो ये है कि प्रिसीजन। प्रिसीजन का मतलब होता है कि जो एल्गोरिदम आपने बनाया उसमें जो स्टेप्स आप इस्तेमाल कर रहे हैं it should be accurate, उनका एक फिक्स स्टार्ट होना चाहिए और फिक्स एंडिंग होनी चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि आपको एडिशन ऑफ टू नंबर करना है, से for example A plus B, और बजाय आप ए प्लस बी के इसमें ए माइनस बी और इंटू बी करके आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। So that is not the good way. उसी तरह से जो एल्गोरिदम आप रेडी करते हैं उसमें जितने भी स्टेप्स आप इस्तेमाल करते हैं, step one, step two, step three and so on, all should be unique. Same steps कभी भी रिपीट नहीं होते हैं। इसी तरह से जैसे मैंने आपको बताया कि स्टार्ट अगर हो रहा है तो कहीं ना कहीं वो फाइनाइट नंबर ऑफ स्टेप्स के बाद एंड भी होता है। सिमिलरली एल्गोरिदम अगर आप बना रहे हैं तो कहीं ना कहीं उसमें इनपुट भी होगा और कहीं ना कहीं वो एक आउटपुट भी आपको प्रोड्यूस करके देगा। क्योंकि कंप्यूटर में हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं आईपीओ साइकिल कि भाई आप जब तक इनपुट नहीं देंगे प्रोसेस कैसे होगा, और प्रोसेस नहीं होगा तो आउटपुट कैसे जनरेट होगा। इसलिए कोई भी एल्गोरिदम आप तैयार करेंगे तो ऑब्वियसली इनपुट और आउटपुट तो होना वहाँ पे लाजमी है। तो ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं एक अच्छे एल्गोरिदम के। तो चलिए अब एक एल्गोरिदम का एग्जाम्पल देखते हैं और एल्गोरिदम के पूरे कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं। Let suppose I want to find addition of two numbers. इसके लिए अभी हमें एल्गोरिदम रेडी करना है। तो पहली चीज तो ये कि सबसे पहले आप आइडेंटिफाई करते हैं इनपुट, प्रोसेस एंड आउटपुट को। तो जैसे हम यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले हमारा इनपुट, तो इनपुट चूंकि हमें दो नंबर को ऐड करना है तो ऑब्वियसली दो नंबर का एडिशन करना है, तो हम यहाँ पे दो नंबर्स को इनपुट करेंगे। सो you can say हमारा जो इनपुट होगा two numbers to be you know added. Then उसके बाद में यहाँ पे बात आएगी प्रोसेस की, तो प्रोसेस होगा हमारा एडिशन ऑफ टू नंबर्स का। एंड इसके बाद में जब आप आउटपुट की बात करेंगे सो वी विल राइट कि हमारा जो आउटपुट हमें मिला रिजल्ट एडिशन में वो हम यहाँ पे डिस्प्ले करेंगे। इसके बाद में अब हम लिखेंगे इसका एल्गोरिदम।
तो इसमें हम सबसे पहले मेंशन करेंगे हमारा स्टेप नंबर वन। अब स्टेप नंबर वन में हम बोलेंगे read two numbers in say for example num1 and num2। इसके बाद में हमारा स्टेप नंबर टू होगा जिसमें हम इन दोनों नंबर को ऐड करेंगे। तो हम लिखेंगे compute total equal to num1 plus num2 and इसके बाद जो टोटल आपको प्राप्त होगा स्टेप नंबर थ्री में आप जाके लिख देंगे प्रिंट दिस टोटल और इस प्रकार से ये दो नंबर ऐड करने का एल्गोरिदम रेडी हो जाएगा। तो ये एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल है एल्गोरिदम लिखने का। ऐसे ही आगे चल के और भी एग्जाम्पल्स हम देखेंगे जिसमें आपको और बेटर पिक्चर मिल जाएगी। तो ये तो बात हुई कि किस तरह से हम सेट ऑफ स्टेप्स लिखते हैं किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। Now after this we will try to understand कि एल्गोरिदम को हम किन किन तरीकों से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो जब हम रिप्रेजेंटेशन की बात करते हैं तो दो तरीके हैं, एक या तो आप फ्लो चार्ट का इस्तेमाल कर लेंगे, दूसरा या तो सूडो कोड। पहले हम देखते हैं फ्लो चार्ट। वेल, आपको फ्लो चार्ट के नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि अगर आप एल्गोरिदम को विजुअली प्रेजेंट करते हैं using different shapes, so visual representation of an algorithm is called what your flow chart. Basically जो फ्लो चार्ट होता है इसमें हम डिफरेंट you know shapes या बॉक्सेस का, डायमंड का या डायमंड शेप का और इस तरह के अन्य शेप्स को इस्तेमाल करते हुए डायग्राम रेडी करते हैं। और ये जितने भी बॉक्सेस होते हैं इन्हें हम कुछ इस तरह से एरो की के द्वारा क्या करते हैं, जॉइंट करवाते हैं। So this becomes what your flow chart. और हर एक स्टेप जो होता है वो कहीं ना कहीं आपके किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए लिखा गया एक स्टेप ऑफ सॉल्यूशन होता है या सॉल्यूशन प्रोसेस होता है। और जो एरो मार्क्स होते हैं वो डिफरेंट शेप्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं और साथ ही साथ वो आपके एग्जीक्यूशन के फ्लो को भी प्रेजेंट करते हैं। जब हम फ्लो चार्ट की बात करते हैं तो इसमें जो डिफरेंट शेप्स हम इस्तेमाल करते हैं आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। जब आप राउंडेड रेक्टेंगल की बात करते हैं तो ये बिगिनिंग और एंडिंग या स्टार्ट और एंड को रिप्रेजेंट करते हैं और इसे हम टर्मिनेटर के नाम से भी जानते हैं। रेक्टेंगल अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये प्रोसेस को इंडिकेट करता है, इसे हम एक्शन सिंबल के नाम से भी जानते हैं। अगर आप इस डायमंड शेप को देखें तो ये डिसीजन मेकिंग के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। आगे चल के इसका एग्जांपल देखेंगे। प्रोग्रामिंग में जिसे आप इफ एल्स इफ या इफ एंड एल्स के नाम से जानते हैं, तो इसे डिसीजन या ब्रांचिंग के रूप में भी कंसीडर किया जा सकता है। और जब आप स्लांटेड रेक्टेंगल का इस्तेमाल करते हैं तो बेसिकली ये इनपुट या आउटपुट ऑपरेशन के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, इसे हम पैरेललोग्राम शेप भी कह सकते हैं। एरोज जो होते हैं वो जैसे मैंने आपको बताया कि कनेक्टर का काम करते हैं और ये ऑर्डर ऑफ फ्लो को रिप्रेजेंट करने के लिए भी हम इस्तेमाल करते हैं।
तो ये तो बात हुई हमारे फ्लो चार्ट की। चलिए अब इसके लिए भी एग्जाम्पल बनाते हैं और समझते हैं कैसे हम फ्लो चार्ट बनाते हैं। Now suppose that you want to find cube of a given number, तो इसके लिए आप एल्गोरिदम लिखो और फ्लो चार्ट ही बनाओ। तो सबसे पहले मैं इसका एल्गोरिदम रेडी करता हूं। तो एल्गोरिदम में पहले बात आती है कि आप इसके इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट को आइडेंटिफाई करें। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं इसके इनपुट की। तो इनपुट में होगा नंबर टू बी क्यूब्ड, या जिसका हमको क्यूब फाइंड करना है। फिर बात आती है प्रोसेस की। तो प्रोसेस में क्या करेंगे, हम क्यूब का ऑपरेशन करेंगे और आउटपुट की अगर हम बात करें तो हम सीधे सीधे लिख सकते हैं क्यूब ऑफ नंबर। ऑलराइट, अब बात आ रही है इसके एल्गोरिदम की। तो पहला स्टेप में आप क्या करेंगे, नंबर को इनपुट करेंगे। तो हमने बोला read a number in suppose num one, and इसके बाद स्टेप नंबर टू में आएगा कि हमें चूंकि क्यूब फाइंड करना है तो हम यहाँ पे लिखते हैं कंप्यूट। हमने बोला क्यूब इक्वल टू num one को आपने थ्री टाइम मल्टीप्लाई कर दिया कुछ इस तरह से, एंड इसके बाद स्टेप नंबर थ्री में आपने इसे क्या कर दिया, प्रिंट कर दिया। किसे प्रिंट कर दिया आपने, इस क्यूब को। तो ये हो गया हमारा एल्गोरिदम। अब इसी की बेसिस पे अगर आप इसका चार्ट बनाने जाएं तो जैसे मैंने कहा कि सबसे पहले आप क्या करते हैं, स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट के बाद में रीड करना है, इनपुट आउटपुट करना है, तो इसके लिए हम पैरेललोग्राम का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे हमने लिखा रीड, हमने num1 नाम दिया हमारे वेरिएबल का। इसके बाद में चूंकि हमें कैलकुलेट करना है तो we can directly write cube equal to num one multiplied by num one multiplied by num one. इसे हम रेक्टेंगल में कुछ इस तरह से लिख लेंगे। अब ये जो क्यूब आपके पास आया इसे हम फाइनली क्या कर देंगे, डिस्प्ले कर देंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे प्रिंट क्यूब एंड इसके बाद में हम इसे यहाँ से स्टॉप कर देंगे। ये हमारा राउंडेड रेक्टेंगल आ जाएगा। आप चाहें तो इसे एक्लिप्स के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो this is how we can you know make flow chart. आपको अगर इस प्रॉब्लम सॉल्विंग का नोट्स चाहिए with all this kind of solution तो आप मेरी वेबसाइट www.techtipnow.in पे भी विजिट कर सकते हैं। तो ये तो बात हुई हमारे फ्लो चार्ट की। दूसरा जो एल्गोरिदम रिप्रेजेंट करने का तरीका हमारे पास होता है जिसे हम जानते हैं सूडो कोड के नाम से। वेल, सूडो कोड भी एक्चुअली you know आप नेचुरल लैंग्वेज ही बोल सकते हैं जो आप इस्तेमाल करते हैं, जैसे इंग्लिश का या हिंदी का। मेनली इसमें इंग्लिश के ही वर्ड्स को हम इस्तेमाल करते हैं। और जब आप सूडो कोड को डिफाइन करने की बात करते हैं तो सूडो का मतलब होता है नॉट रियल, तो सूडो कोड का मतलब हो जाता है नॉट रियल कोड। तो जो एक्चुअल कोडिंग आप करते हैं हाई लेवल लैंग्वेज जैसे सी या सी प्लस प्लस का इस्तेमाल करते, उससे ये बिल्कुल अलग होता है। ये बेसिकली जैसे मैंने आपको बताया कि जो एल्गोरिदम आप बनाते हैं तो किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो सेट ऑफ स्टेप्स आप लिखते हैं वो हम सूडो कोड में पहले लिखते हैं, फिर उसके बाद उसकी बेसिस पे हम कोडिंग करते हैं। तो सूडो कोड जो है एक और तरीका है एल्गोरिदम को रिप्रेजेंट करने का, और यहाँ पर हम किसी भी प्रकार की you know formal language या हाई लेवल कोडिंग या प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का इस्तेमाल नहीं करते इसे लिखने के लिए। ये सिंपल इंग्लिश के वर्ड्स को प्रयोग करके हम अपनी ही भाषा में सेट ऑफ स्टेप्स को डिफाइन करते हैं या एल्गोरिदम बनाते हैं। इसके अलावा जो सीडो कोड होता है इसमें एकदम सिंटैक्स के लिए जो रूल्स एंड रेगुलेशन है, जैसे कोडिंग में आपको हर एक बात का ध्यान रखना पड़ता है, कैपिटल लेटर का, स्मॉल लेटर का, इस तरह के strict you know rules and regulations follow नहीं करने पड़ते, ना ही इसके लिए किसी टेक्नोलॉजी की आपको जरूरत पड़ती है। तो कहीं ना कहीं एल्गोरिदम का रिप्रेजेंटेशन है, मतलब ऑब्वियसली ये एल्गोरिदम में लिखे जाने वाले स्टेप्स का डिस्क्रिप्शन होता है, डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन होता है। और इसका जो बेसिक पर्पस होता है, मींस जो सूडो कोड आप रेडी करते हैं, that is actually for us humans के लिए, कंप्यूटर के लिए हम जब सूडो कोड की बेसिस पे क्या तैयार करते हैं, प्रोग्राम्स तैयार करते हैं जो कंप्यूटर के द्वारा इस्तेमाल किए जाते हैं। सो, याद रखें इस बात को कि it is readable by human only. और सूडो कोड लिखने के लिए ऐसा नहीं है कि अक्रॉस द वर्ल्ड एक स्टैंडर्ड तरीका है उसको ही फॉलो किया जाता है। सूडो कोड लिखने के इनफैक्ट आप अलग-अलग बुक को अगर आप फॉलो करेंगे या अलग-अलग वेबसाइट पे जाके आप सर्च करेंगे तो हर जगह आपको देखेंगे डिफरेंट तरीके से या थोड़े बहुत डिफरेंसेस के साथ में आपको सूडो कोड मिलता है। तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि इसका एकदम एक फिक्स स्टाइल है जैसे सी या सी प्लस प्लस या पाइथन प्रोग्रामिंग का होता है। अब बात आती है सूडो कोड में कौन-कौन से you know English के वर्ड इस्तेमाल किए जाते हैं जिन्हें हम कीवर्ड भी कह सकते हैं। तो आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे अभी, जैसे इनपुट एक कीवर्ड है, कंप्यूट का इस्तेमाल करते हैं प्रिंट आउटपुट के लिए, इंक्रीमेंट वैल्यू बढ़ाने के लिए, डिक्रीमेंट वैल्यू घटाने के लिए, सिलेक्शंस के लिए या कंडीशंस के लिए इफ एल्स का इस्तेमाल होता है, लूपिंग के लिए हम वाइल का इस्तेमाल करते हैं, यस नो के लिए ट्रू फॉल्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो इन सारे ही इंग्लिश के वर्ड्स को या दूसरे तरीके से सूडो कोड के कीवर्ड्स के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अब इस सूडो कोड को भी हम एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। से फॉर एग्जांपल आपको एरिया ऑफ रेक्टेंगल बनाने के लिए सूडो कोड लिखना है, तो हम सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे इनपुट सपोज लेंथ, फिर दूसरा स्टेप लिया हमने इनपुट ब्रेड्थ, फिर हमने यहाँ पे लिखा कॉम्प्यूट और यहाँ पे हमने लिखा area equal to length into breadth. इसके बाद में हमने इसे क्या कर दिया, यहाँ पे प्रिंट कर दिया, हमने लिखा प्रिंट एरिया। सो ये होता है हमारा सूडो कोड। अगर ये एल्गोरिदम होता तो हम क्या लिखते, स्टेप वन हम कहते हैं रीड लेंथ एंड ब्रेड्थ, या यहाँ पर आप read two values in length and breadth भी लिख सकते थे।
अब दूसरा स्टेप होगा स्टेप टू, जहां पे हम बोलेंगे compute area equal to length into breadth. और स्टेप थ्री हम लिखेंगे जहां पे हम कह देंगे प्रिंट एरिया। तो ये है हमारा क्या एल्गोरिदम और ये है हमारा सूडो कोड। सो क्या है, जो बेसिक एल्गोरिदम लिखते हैं उसके कंपैरिजन में सूडो कोड थोड़ा सा हमें फॉर्मल दिखाई पड़ता है, ज़्यादा अरेंज दिखाई पड़ता है, इसलिए हम एल्गोरिदम को सूडो कोड का इस्तेमाल करते हुए क्रिएट करते हैं, या फिर आप फ्लो चार्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए अब इसके बाद में हम इस सूडो कोड जो हमने प्रिपेयर किया है एरिया ऑफ रेक्टेंगल का, इसका एक बार फ्लो चार्ट भी हम देख लेते हैं। नाउ फ्लो चार्ट देखने के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं अपनी वेबसाइट पे चलता हूँ जहां पर मैंने इसका पूरा नोट्स शेयर किया हुआ है। So this is my Chrome. मैं यहाँ पर अपनी वेबसाइट ले लेता हूँ W W dot techtipnow dot in. अब आप चाहो तो यहाँ से नोट्स सेक्शन में जा सकते हो अपने Computer Science class 11 में, या फिर नीचे मैं यहाँ पे आ जाता हूँ अपने कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स के सेक्शन में। यहाँ से मैं ले लेता हूँ computer science class 11। So as you can see in your screen, this is my notes section of this computer science class 11. यहाँ पर तकरीबन सारे ही नोट्स मैंने सारे ही चैप्टर्स के as per the syllabus upload किए हुए हैं। चूंकि हम बात कर रहे हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग की, इसलिए मैं सीधे प्रॉब्लम सॉल्विंग पे आ जाता हूँ। यहाँ से हमें सूडो कोड का एग्जाम्पल देखना है जो अभी हमने बात की। इसके लिए मैं सूडो कोड एग्जाम्पल पे क्लिक कर देता हूँ। नाउ यू सी हियर, जो अभी हमने प्रोग्राम देखा था एरिया ऑफ रेक्टेंगल का, तो ये सेम एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे भी मेंशन किया है। इसमें एरिया और पेरीमीटर हमने दोनों डाल दिया है। मैं इसको थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ। So now you can see this is what my flow chart. हमने स्टार्ट किया, हमने इनपुट किया एल और बी को, फिर हमने एरिया फाइंड किया और उसके बाद उसको प्रिंट कर दिया। और अगर आपको पेरीमीटर चाहिए तो आप पेरीमीटर उसके बाद ले लीजिए, फॉर्मूला अप्लाई करके, देन प्रिंट एरिया, देन उसके बाद स्टॉप कर। तो ये तो हुई बात हमारे फ्लो चार्ट की। इसके बाद में जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है that is our flow of control. चलिए इसे पहले समझते हैं। वेल, जब हम फ्लो ऑफ कंट्रोल की बात करते हैं तो प्रोग्रामिंग के संदर्भ में इसका तात्पर्य सीधा सीधा ये है कि हमारे जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनका जो सीक्वेंस में एग्जीक्यूशन होता है या sequence of execution of instructions, इसे ही हम फ्लो के नाम से जानते हैं। और जब आप प्रोग्रामिंग करते हैं तो बेसिकली तीन बातें वहां पर आती हैं। या तो एक सीक्वेंस में वो पूरे एग्जीक्यूट हो जाएंगे, जैसा अभी आपने देखा। मैं वापस से आपको ये फ्लो चार्ट डिस्प्ले करता हूं। देखिए यहाँ पर पूरा का पूरा ये फ्लो चार्ट अगर आप देखो तो एक सीक्वेंस में चल रहा है, कहीं पर भी इसमें कहीं पाथ का डाइवर्शन नहीं है या ऐसा नहीं हो रहा है कि हमारे दो ब्रांचेस एग्जीक्यूशन के आ जाते हैं। तो ये तो बात हुई हमारे सीक्वेंस की कि जहां पर सीधे बिना कि कुछ सोचे समझे इनपुट हो जाएगा, इनपुट के बाद प्रोसेस के लिए जो फॉर्मूला आपने लगाया है वो एग्जीक्यूट होगा और उसके बाद डायरेक्टली आपका क्या आ जाता है, आउटपुट आ जाता है। लेकिन जब हम सिलेक्शन और रिपीटेशन की बात करते हैं तो वहां पर हमारा जो फ्लो ऑफ कंट्रोल है वो थोड़ा दूसरे तरीके से होता है।
आइए इन दोनों को एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं सिलेक्शन की। देखिए, सिलेक्शन का मतलब क्या है, हमने पहले भी इसे प्रोग्रामिंग में कई दफा देखा है कि कोई जरूरी नहीं है कि जब आप कोई प्रोग्राम बना रहे हों तो वो हमेशा एक सीक्वेंस में ही एग्जीक्यूट हो। कई बार ऐसी सिचुएशन होती है, in the sense there may be situations जहां पर आपको कुछ स्टेटमेंट्स को या कुछ कोड को किसी दी हुई कंडीशन के आधार पर एग्जीक्यूट करना होता है। तो इसका मतलब ये है कि जब आप कंडीशन के आधार पर स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करते हैं तो उसको हम सिलेक्शन ऑफ कोड बोलते हैं। कहने का मतलब ये है कि आपने एक कंडीशन दी, अब अगर कंडीशन ट्रू होगी तो कोई और एक्शन होगा और फॉल्स होगी तो कोई और एक्शन होगा। अर्थात यहां पर हमने लिखा कोड वन या एक्शन वन और हमने यहां पर मेंशन कर दिया एक्शन नंबर टू को। अर्थात मान लीजिए आपका प्रोग्राम एक फ्लो में चल रहा है, पहला इंस्ट्रक्शन हुआ, दूसरा हुआ, अचानक से तीसरी में एक कंडीशन आती है। अब ये कंडीशन ट्रू होगी तो इसका फ्लो चेंज हो जाएगा, यहां से फिर ये अलग सीक्वेंस जनरेट हो जाएगा, यहां से फिर अलग सीक्वेंस जनरेट हो जाएगा और फाइनली आके ये क्या करेंगे, स्टॉप हो जाएंगे। तो यहां पर क्या हो रहा है, ये सिलेक्शन हो गया और सिलेक्शन की बेसिस पे कोड का एग्जीक्यूशन हो गया। इसी को हम सिलेक्शन के नाम से जानते हैं। अब जब आप सूडो कोड रेडी करेंगे बेस्ड ऑन दिस सिलेक्शन, मतलब तो वहां पर हमारे पास एक फैसिलिटी होती है इफ एल्स की, अर्थात इस सिलेक्शन के बेस पे अगर आपको कोड एग्जीक्यूट करना है तो हम इस्तेमाल करते हैं इफ एल्स वर्ड का। तो इसको प्रयोग करने के लिए क्या करते हैं, आप पहले इफ लिखते हैं, फिर जो भी आपको कंडीशन देनी होती है उसका आप इस्तेमाल करते हैं, फिर आप यहाँ पे लिख देते हैं देन, फिर जो भी स्टेटमेंट आप इस कंडीशन के ट्रू होने पर एग्जीक्यूट करना चाहते हैं उसे आप लिखते हैं। और मान लीजिए ये कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो आप एल्स कीवर्ड इस्तेमाल करते हैं या इस वर्ड को इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद यहाँ पर इसका रिलेटेड स्टेटमेंट को लिख देते हैं, अर्थात कोड को लिख देते हैं। तो ये होता है हमारा सिलेक्शन ऑफ स्टेटमेंट। आइए इसके आधार पर एक एग्जाम्पल देखते हैं या एग्जाम्पल के द्वारा इसे समझने की कोशिश करते हैं। हम एक प्रोग्राम लेते हैं लार्जर बिटवीन टू नंबर्स। अब लार्जर बिटवीन टू नंबर का मतलब ये है कि हमको सबसे पहले तो अगर इसके इनपुट की बात की जाए तो हमें चाहिए टू नंबर्स, तो हमें दो नंबर लेने होंगे। That means we have to take two numbers, we have to read two numbers. अगर इसके प्रोसेस की बात की जाए तो compare both the numbers, and अगर आउटपुट की बात की जाए तो डिस्प्ले लार्जर वन। ये तो हुआ बात इसमें क्या-क्या हमारे एलिमेंट्स लगेंगे, मतलब इनपुट एंड आउटपुट। अब इसकी बेसिस पे अगर आपको इसका स्यूडो कोड रेडी करना है, सबसे पहले हम लेंगे इनपुट। हम इनपुट करते हैं सपोज num1, दूसरा एक और इनपुट लेते हैं, ये होगा हमारे num2 के लिए। हालांकि आप इसको कॉमा लगा के एक साथ भी लिख सकते हैं। अब इसके बाद में हमने क्या करना है, सीधे यहाँ पे लिखना है इफ, यदि मेरा num1 जो है वो बड़ा है हमारे num2 से, देन आप यहाँ पे डिस्प्ले कर देंगे, अर्थात प्रिंट कर देंगे। यहाँ पर चूंकि ये इफ के अंदर का स्टेटमेंट है इसलिए हम यहाँ पे एक टैब का इस्तेमाल करेंगे या स्पेस डालेंगे और प्रिंट के बाद में हमने लिख दिया num1 is larger. और मान लीजिए ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी तो हम यहाँ पे लिख देंगे एल्स और इसमें जाके हम नीचे लिख देंगे प्रिंट num2 is larger. और उसके बाद में जब हम इफ ब्लॉक का इस्तेमाल करते हैं, हालांकि अगर आप अपने बुक के हिसाब से देखें और जैसे मैंने आपको बताया कि ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने यहाँ पे बताया वो ही बिल्कुल स्टैंडर्ड है जो हर जगह इस्तेमाल होता है। कई जगह एंड इफ का प्रयोग नहीं भी किया जाता है, कई जगह एंड इफ इस्तेमाल भी किया जाता है। जब आप एंड इफ लगा देते हैं तो एक बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाती है आपके सूडो कोड में कि हाँ ये जो इफ का ब्लॉक है वो यहाँ पर खत्म हो चुका है। इसलिए जब आप प्रैक्टिस करते हैं सूडो कोड की तो बेटर कि जब आप इफ इस्तेमाल करें तो लास्ट में यहाँ पे एंड इफ डाल दें। तो ओवरऑल जो हमारा टारगेट था लार्जर बिटवीन टू नंबर, यहाँ पर हमने देखा कि कैसे हम इसका सूडो कोड रेडी कर सकते हैं और कैसे हम सिलेक्शन ऑफ स्टेटमेंट की बात करते हैं और इसके लिए हम इफ एल्स का प्रयोग करते हैं। अब बात आती है इसी कोड के फ्लो चार्ट की कि इसका फ्लो चार्ट अगर आपको रेडी करना है तो कैसे करेंगे। मैं वापस अपनी वेबसाइट में अपने नोट्स सेक्शन पे चलता हूँ। तो जो अभी हमने पॉइंट डिस्कस किया हमारे फ्लो ऑफ कंट्रोल का, अब आप देखें यहाँ पर ये सिलेक्शन की बात हो रही है जो मैंने आपको बताया कि it is an algorithm refer to conditionals. और कंडीशनल की जब हम बात करते हैं तो याद रखिए conditional which means performing operation depending on true और फॉल्स वैल्यू ऑफ गिवन कंडीशन। ये हमारा इफ का तरीका हो गया। यहाँ पे अदरवाइज है, जब आप एल्गोरिदम लिखते हैं, सूडो कोड नहीं, एल्गोरिदम लिखते हैं तो वहां पे अदरवाइज कर सकते हैं या डायरेक्ट एल्स भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब जो क्वेश्चन हमने देखा यहाँ पे लार्जर बिटवीन टू नंबर का, ये हमने इसका एल्गोरिदम देखा, ये इसका सूडो कोड हो गया और ये है इसका फ्लो चार्ट। मैं थोड़ा इसको बड़ा कर देता हूँ। Now you can see that हमने स्टार्ट किया, नंबर रीड किया, actually it should be read num one and num two. Now we are comparing this num one and num two both. अगर num1 बड़ा होगा और ये कंडीशन ट्रू होगी तो ये प्रिंट करेगा num1, फॉल्स होगा तो प्रिंट करेगा num2, एंड देन ये फाइनली एक स्टॉप हो जाएगा। So this is how we can see the flow chart. और आप देख सकते हैं किस तरह से यहाँ पे कंडीशन की बेसिस पे ब्रांचिंग हो रही है या जो हमारा सीक्वेंस ऑफ एग्जीक्यूशन है वो ब्रेक होता है और वो फिर कंडीशन के अकॉर्डिंग आगे बढ़ता है। सो ये हुआ हमारा सिलेक्शन का पॉइंट। इसी के बेस पे मैंने एक और एग्जांपल यहाँ पे डाला है लार्जेस्ट अमंग थ्री नंबर्स का। आप चाहें तो मेरी इस वेबसाइट पे जाके इसे भी देख सकते हैं। इसका ये रहा फ्लो चार्ट, किस तरह से हम तीन नंबर को कंपेयर करने का फ्लो चार्ट रेडी करेंगे और उसका कोड रेडी करेंगे। You can please visit and check it.
अब हम बात करते हैं यहाँ पर रिपीटेशन की। आइए इसे समझते हैं। वेल, जैसा इसका नाम है रिपीटिशन, रिपीटिशन का मतलब ही होता है रिपीटिशन ऑफ कोड और you can say statement. Now the question is that कि ये रिपीटेशन कब तक चलता है? जब तक हमारी गिवन कंडीशन जो होती है वो ट्रू होती है। एक एग्जांपल से इसे समझते हैं। जैसे यदि आप 2 का पावर 4 निकालेंगे तो इसका तात्पर्य यह है कि 2 आपस में 4 बार क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है। इसका मतलब यहाँ पर ये जो मल्टीप्लीकेशन का ऑपरेशन है ये बार बार रिपीट हो रहा है। So you can say repeating multiplication operation या मल्टीप्लीकेशन। सो अगर इससे रिलेटेड आपको कोड लिखना है या प्रोग्राम बनाना है तो जाहिर सी बात है वहां पर हम रिपीटिशन स्टेटमेंट का इस्तेमाल करते हैं। और इसे ही हम अगर प्रोग्रामिंग की भाषा में समझें तो लूप के नाम से जानते हैं। तो कहीं ना कहीं हम रिपीटेशन अर्थात लूप की बात कर रहे हैं। तो कई दफा जब आप प्रोग्राम बनाएंगे तो हो सकता है इस तरह से कुछ ऑपरेशंस आपको बार-बार परफॉर्म करने पड़े। और ये रिपीटेशन कितनी बार हो रहा है, जैसे यहाँ पर बोल रहा है 4 बार हो रहा है, अर्थात हम इसके लिए कंडीशन भी सेट करते हैं कि उस कंडीशन के ट्रू होने तक हमारा रिपीटेशन होता है और जैसे ही कंडीशन फॉल्स हो जाती है हमारा रिपीटेशन स्टॉप हो जाता है। तो जब आप सूडो कोड की बात करते हैं तो यहाँ पर आप वाइल का इस्तेमाल करते हैं टू रिपीट द स्टेटमेंट। अब अगर आप वाइल का इस्तेमाल करना चाहते हैं सूडो कोड में तो इसका जो तरीका है लिखने का, how can you use it, हम सबसे पहले लेते हैं वाइल, उसके बाद जो भी आपकी कंडीशन है वो आप यहाँ पर मेंशन करते हैं। अब इसके बाद में जो भी स्टेटमेंट आप रिपीट कराना चाहते हैं उसे इसके अंदर जाके लिख देते हैं और उसके बाद में हम यहाँ पे मेंशन कर देते हैं एंड वाइल, सो दैट हमें एक जानकारी होती कि हमारा ये पर्टिकुलर जो लूप का स्ट्रक्चर है वो यहाँ स्टार्ट हुआ और यहाँ पे खत्म हो रहा है। एक महत्वपूर्ण बात ये रहती है कि जब आप कंडीशन मेंशन करते हैं तो आप ये भी बताते हैं कि हमारे जो स्टेप्स होंगे वो किस तरह से आगे बढ़ेंगे। मतलब जब पहला रिपीटेशन होगा उसके बाद दू-, दूसरा रिपीटेशन किस तरह से होगा, तीसरा कैसे होगा, सो that हमारी जो गिवन कंडीशन है वो कब तक ट्रू है इसकी जानकारी हमें प्राप्त होती है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं स्टेप्स। अब ये जो स्टेप है ये एक्चुअली तय करता है कि नेक्स्ट टाइम के लिए ये गिवन कंडीशन ट्रू है अथवा फॉल्स है, और अगर ट्रू होगी तो ऑब्वियसली ये लूप चलेगा, फिर से स्टेप बढ़ेगा, फिर ये चेक करेगा और जब कंडीशन फॉल्स हो जाएगी तो हमारा ये लूप कार्य करना बंद कर देता है। इसे भी एक उदाहरण से हम समझने की कोशिश करते हैं। जैसे हम पहला एक उदाहरण लेते हैं कि रिपीट techtipnow 5 टाइम्स।
मान लीजिए आपको ये वर्ड techtipnow को पांच बार रिपीट करना है, इसके लिए अगर आपको सूडो कोड लिखना है तो आप कैसे लिखेंगे? तो देखिए, हमें पांच बार रिपीट करना है, अर्थात हम सबसे पहले यहाँ पर एक वेरिएबल लेते हैं या काउंट, उसे हम जीरो से सेट कर देंगे। तो सबसे पहले हमने सेट कर दिया काउंट इक्वल टू जीरो। इसे सेट करने के बाद हम यहाँ पे लेते हैं वाइल, और हम कहते हैं कि जब तक हमारा ये जो काउंटर है ये लेस देन फाइव है, आप लूप चलाइए। एंड इसके बाद में चूंकि आपको प्रिंट करना है techtipnow, तो आप यहाँ पे लिखिए प्रिंट, हमने यहाँ पे लिख दिया techtipnow. एंड इसके बाद में ये जो काउंट है, हमने इसे बोला कि इसकी जो वैल्यू है वो बाई वन आप इंक्रीमेंट कर दो, सो that जब ये चेक करें नेक्स्ट टाइम, जैसे ये शुरू में जीरो है, zero is less than five, अगली बार ये वन होगा तो one is less than five, then two is less than five, then three is and four. जैसे ये फाइव होगा हमारा ये लूप एंड हो जाएगा। इसलिए मैं यहाँ पे पहले तो लिख देता हूँ एंड वाइल। तो ये एक मेरा पहले तो सिंपल सूडो कोड हो गया। यहाँ पे काउंट प्लस वन क्या होगा, दोबारा चेक करेगा कि ये कंडीशन हमारी ट्रू है या फॉल्स है। देखिए, जब मैंने आपको यहाँ पर ये मेंशन किया था इस स्टेप का, तो एक्चुअली ये एल्गोरिदम में इस तरह से हम मेंशन करते हैं। अब आपको हो सकता है कंफ्यूजन हो एल्गोरिदम का, उसे भी मैं क्लियर कर देता हूं। हमने पहले भी देखा कि सूडो कोड जो होता है, ऑब्वियसली ये एल्गोरिदम लिखने का एक तरीका है, हम बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से सूडो कोड लिखते हैं। अगर इसी कोड का मैं एल्गोरिदम लिखता तो वो कैसा होता वो भी मैं आप देख लीजिए। हम यहाँ पे स्टेप्स को मेंशन करते हैं, जैसे पहला स्टेप वन हो गया, हमने बोला कि आप पहले काउंटर ले लो, उसको जीरो कर दो, फिर स्टेप टू लेते, हम कहते हैं यहाँ पे कि वाइल हमारा count is less than five. Now after this pseudo code let's talk about its flow chart, कि इसका अगर आप फ्लो चार्ट बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे। मैं वापस अपनी वेबसाइट के अपने पोस्ट पे चलता हूं। So you can see here I have written about repetition. तो रिपीटिशन एक एल्गोरिदम है जो बताता है कि एक ही ऑपरेशन को आप बार-बार रिपीट कर सकते हैं या सेट ऑफ स्टेप्स को। रिपीटिशन को हम लूप के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पर मैंने बताया वाइल के द्वारा ये रिपीटिशन किया जाता है और इसको लिखने का क्या तरीका है। अब ये जो प्रोग्राम मैंने techtipnow का बताया, इसे ही मैंने जैसे पहले इसका मैंने एल्गोरिदम लिखा है, आप इसे रीड कर सकते हैं। फिर जो सूडो कोड अभी हमने देखा वो डिस्कस किया। इसकी बेसिस से अगर आप इसके फ्लो चार्ट को देखें, so this is what the flow chart. हमने स्टार्ट किया, हमने काउंटर जीरो कर दिया, काउंटर की वैल्यू लेस देन टेन से हमने मैच की, हमने एग्जांपल में फाइव देखा, मतलब यहाँ पर हम टेन टाइम रिपीट करेंगे।
एंड आफ्टर दैट हमने प्रिंट कर दिया techtipnow को, काउंटर की वैल्यू इंक्रीमेंट की और वापस यहाँ से कंट्रोल हमारा इस कंडीशन पे जाएगा। और ये रिपीटिशन तब तक चलता रहेगा या साइकिल तब तक चलती रहेगी जब तक ये कंडीशन ट्रू होगा। जैसे ही हमारी कंडीशन फॉल्स हो जाएगी हमारा ये प्रोग्राम स्टॉप हो जाएगा। तो ये तो हुआ हमारा रिपीटेशन का कॉन्सेप्ट। और इसी की बेसिस पे एक और एग्जांपल है जहां पर हम 10 नंबर का टोटल फाइंड करेंगे। सो यहाँ पर मैंने ये सूडो कोड मेंशन किया है। देखिए हमने काउंटर लिया, जीरो कर दिया, टोटल में वैल्यू टोटल फाइंड करनी है या एडिशन करना है इसलिए इसे भी जीरो किया। उसके बाद हमने बोला कि आप काउंटर को या वाइल लूप को 10 बार चलाइए और इसके अंदर जाने के बाद हमने एक नंबर पहले डाला वेर में और जो भी नंबर वेर में डाला उसे इमीडिएटली टोटल में ऐड किया और वापस टोटल में स्टोर कर दिया। और इस तरह से हमने काउंटर की वैल्यू फिर बढ़ाई जिससे कि ये दोबारा इस, इस कंडीशन को चेक करे। अगर ट्रू होगा तो फिर से ये सेम सेट ऑफ स्टेप को एग्जीक्यूट करेगा, अर्थात फिर ये इनपुट करेगा, उसका टोटल करेगा और वापस टोटल में स्टोर करेगा। इस तरह से चूंकि यहाँ पर हमने लेस देन 10 किया और यहाँ पे इनिशियली हमने 0 डाला तो ये लूप 10 बार चलेगा और 10 बार जब ये लूप चलेगा तो 10 नंबर इनपुट होंगे और एक एक करके उनका टोटल जो है वो हमारे टोटल में आते चले जाएगा। उसके बाद में जब ये लूप की कंडीशन फॉल्स होगी, अर्थात ये लूप जब टर्मिनेट हो जाएगा, तो हम इस टोटल को यहाँ पर प्रिंट कर देंगे। तो ये तो बात हुई इसके सूडो कोड की और इस तरह से हम रिपीटेशन को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। इसी तरह से आप अगर मेरे इस पोस्ट में देखें, मैंने एक और एग्जांपल दिया है फैक्टोरियल ऑफ गिवन नंबर का, इसका भी सूडो कोड आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने इस फैक्टोरियल के लिए इसका फ्लो चार्ट भी रेडी कर दिया है, आप चाहें तो स्क्रीन पॉज करके इसे भी अंडरस्टैंड कर सकते हैं। In case of any problem you can comment me. हम फाइनली हमारे इस प्रॉब्लम सॉल्विंग के लास्ट और इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं जिसे हम जानते हैं डीकम्पोजिशन के नाम से। एक्चुअली डीकम्पोजिशन का मतलब ये है कि जो कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम रहती है या बड़ी प्रॉब्लम होती है उसे हम स्मॉलर सब प्रॉब्लम्स में कन्वर्ट करते हैं ताकि हम आसानी से उनको सॉल्व कर सकें। और जब आप किसी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स में डिवाइड करते हैं तो इसका फायदा हमें ये भी होता है कि हम जो छोटी प्रॉब्लम्स है या सब प्रॉब्लम्स होती हैं उनको डिटेल में एनालाइज कर पाते हैं। डीकम्पोजिशन का जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो ये है कि ये आपके टाइम को भी सेव करता है प्लस आपके एफर्ट को भी सेव करता है। साथ ही साथ डीकम्पोजिशन में एक पॉइंट ये भी है कि आपने अगर बड़ी प्रॉब्लम को स्मॉलर सब प्रॉब्लम्स में डिवाइड किया तो उसका सॉल्यूशन रेडी करने के बाद वापस उनको आप क्या करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं। So these are the most important point regarding this decomposition. यहाँ पर मैंने एक लाइब्रेरी मैनेजमेंट का एग्जाम्पल लिया है कि मान लीजिए आपको कोई लाइब्रेरी का सॉफ्टवेयर रेडी करना है या प्रोग्राम बनाना है, उसे मैनेज करने का आपके सामने प्रॉब्लम है, तो हमने क्या किया, इसके पहले स्मॉल सब प्रॉब्लम्स में इसे डिवाइड किया। जैसे हमने बुक का एक प्रॉब्लम बनाया कि बुक को हम कैसे मैनेज करेंगे, फिर ऑथर की डिटेल मैनेज करने का अलग प्रॉब्लम, रीडर का अलग प्रॉब्लम, इशू होगा उसका अलग प्रॉब्लम जनरेट किया, रिटर्न का अलग प्रॉब्लम किया।
इन सब का हम क्या करेंगे, सॉल्यूशन रेडी करेंगे, फिर इन सबको हम क्या कर देंगे, इंटीग्रेट कर देंगे और इंटीग्रेट कर देंगे तो फाइनली हम अपने लाइब्रेरी को मैनेज करने के टारगेट को अचीव कर पाएंगे। So this is what the fundamental of this decomposition. So I hope आपको ये कॉन्सेप्ट भी समझ में आ रहा होगा। तो आप मेरी वेबसाइट में इस पोस्ट को गो थ्रू कर सकते हैं और जैसे मैंने आपको बोला ये क्लास 11 के सारे ही चैप्टर्स के नोट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। You just go to this note section and just click on this CS class 11 notes and then you can see here all the topics. आइए आगे बढ़ते हैं। तो चलिए अब हम डिस्कस करते हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर को, that is getting started with Python, which is again part of unit number 2, that is computational thinking and programming. इस चैप्टर में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि एक्चुअली पाइथन क्या है। हालांकि पाइथन प्रोग्रामिंग से आप सभी परिचित ही होंगे, बट अगेन अगर इसको हम अपनी ओर से थोड़ा डिफाइन करने की कोशिश करें, so we all can say that कि पाइथन एक general purpose high level programming language है। और अगर ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है तो ऑब्वियसली इसका जो पर्पस है it is use for writing program, जिसको थोड़ा बेहतर तरीके से हम ये कह सकते हैं कि it is use for developing applications. देखिए जनरल पर्पस बोलने का मतलब ये है कि पाइथन की हेल्प से आप you know desktop applications develop कर सकते हैं, पाइथन की हेल्प से आप वेब एप्लीकेशंस बना सकते हैं, पाइथन की हेल्प से आप you know mobile apps भी क्रिएट कर सकते हैं, पाइथन की हेल्प से आप डेटा एनालिसिस का पूरा वर्क कर सकते हैं। तो इस तरह से जब मैं इन मुख्य कैटेगरीज की बात कर रहा हूं, मतलब ओवरऑल जितने भी तमाम प्रकार के सॉफ्टवेयर्स हैं या एप्लीकेशंस हैं, वो सारे हम क्या कर सकते हैं, हमारे पाइथन पे क्रिएट कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं। यदि इसके फीचर्स की बात की जाए तो पाइथन जैसे हमने कहा कि एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। हाई लेवल का मतलब जैसे आप जानते ही होंगे सी, सी प्लस प्लस, जावा, इन सबको हम हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोलते हैं। देखिए एक होता है लो लेवल, एक होता है हाई लेवल। ये मैं बात कर रहा हूं प्रोग्रामिंग के संदर्भ में। तो जब आप लो लेवल प्रोग्रामिंग की बात करते हैं तो यहाँ पर हम बाइनरी कोड का इस्तेमाल करते हैं या मशीन कोड का इस्तेमाल करते हैं, या इसे हम मशीन लैंग्वेज का भी रूप दे सकते हैं। लेकिन जब आप हाई लेवल प्रोग्रामिंग की बात करते हैं तो यहाँ पर जो भी कोड लिखा जाता है वो यूजर डिफाइंड होता है, जिसे कि हम फाइनली इस मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करते हैं with the help of this compiler और you can say interpreter. High level का मतलब ये रहता है कि which is not directly understood by your hardware. इसे हार्डवेयर को समझाने के लिए बीच में हम कंपाइलर या इंटरप्रेटर की मदद लेते हैं।
लो लेवल की अगर आप बात करते हैं तो it is directly readable by your computer hardware. तो ये कुछ कॉमन डिफरेंसेस होते हैं हमारे हाई लेवल और लो लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में। तो पाइथन को हम कह सकते हैं कि ये एक हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। इसी तरह से ये फ्री है और ओपन सोर्स है। फ्री एंड ओपन सोर्स का मतलब ये है कि आप इसे इंटरनेट से फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहें तो आप पाइथन पे कुछ आपको लगता है कि मिसिंग है, कोई फंक्शन या लाइब्रेरी मिसिंग है, तो आप उसे खुद का डेवलप करके भी इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। So that is called open source. Similarly it is a case sensitive programming language. Case sensitive का मतलब ये है कि सपोज आपने इफ का इस्तेमाल किया प्रोग्रामिंग में, जो कि एक स्टेटमेंट है, तो आप अगर इसे स्मॉल में लिख रहे हैं तो अगर आप इसे कैपिटल में लिखेंगे so that will not be acceptable. हाँ, आप अपना खुद का जो भी डिफाइन करते हैं उसको आप स्मॉल कैपिटल कर सकते हैं, लेकिन जितने भी कमांड्स हैं, जितने भी फंक्शंस होते हैं पाइथन में, ऑल आर केस सेंसिटिव. वो जिस फॉर्म में रेडी किए गए हैं उस रूप में ही आपको उसको इस्तेमाल करना है। इसी तरह से ये इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है। इंटरप्रेटेड का मतलब ये है कि आपने पहली लाइन लिखी, दूसरी लाइन लिखी, तीसरी लाइन लिखी, चौथी लाइन लिखी, तो इसमें हर एक लाइन को पाइथन क्या करता है, कंपाइल करता है, और उसमें अगर एरर आता है तो आपको इमीडिएटली उसका इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। मतलब इसमें क्या है, लाइन बाय लाइन सारे स्टेटमेंट की इंटरप्रिटेशन होती है, कन्वर्जन होती है। ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, तो प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट तो आज के टाइम पे हर एक लैंग्वेज ही है। मतलब आप इसे या पाइथन पे बना हुआ प्रोग्राम को आप विंडोज में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप एंड्रॉयड में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप मैकिंटोश में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अर्थात किसी भी टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम में, साथ ही साथ किसी भी टाइप ऑफ कॉन्फ़िगरेशन के हार्डवेयर में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। रिच लाइब्रेरी ऑफ फंक्शन इसका एक अनदर फीचर है। इसका मतलब ये है कि पाइथन में इतनी बड़ी फंक्शन की लाइब्रेरी है हर एक प्रकार के काम को करने के लिए, इसीलिए इसका नाम दिया गया है जनरल पर्पस, जो लगभग लगभग इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के सभी वर्टिकल्स को या सभी कैटेगरीज को टच करता है। और जब हम डायनेमिक की बात करते हैं तो डायनेमिक का मतलब है कि डायनेमिकली टाइपिंग। डायनेमिकली टाइप्ड का मतलब ये है कि जब आप इसमें कोई भी सेंटेंस लिखते हैं तो आपको उसको सेमी कॉलन से एंड करने की जरूरत नहीं। मैं उदाहरण के लिए एक कोड लिखता हूं, जैसे आपने लिखा x इक्वल टू टेन, आपने डाला प्रिंट, ब्रैकेट में इसको कर दिया x। अब अगर आप इफ को लगाएंगे और आप लिखेंगे x is greater than zero, colon लगा दिया, आपने लिखा print it is positive, and उसके बाद अगर ये नहीं है ऐसा तो आप एल्स लगा दीजिए और यहाँ पे ला के लिख दीजिए प्रिंट, ब्रैकेट में जाके लिख दीजिए नेगेटिव। अब आप देखें यहाँ पर कहीं पे भी सेमी कोलन का इस्तेमाल नहीं हो रहा है। दूसरी चीज, आपने x को डिक्लेयर किया तो इसके साथ कोई डेटा टाइप आपने नहीं लिया, और जब आप इफ लगा रहे थे तो आपने एंटर करके कोई ब्रैकेट ओपन नहीं किया।
अर्थात इसमें जो दुनिया भर के रूल्स एंड रेगुलेशंस जो अदर प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में होते हैं उनकी जरूरत नहीं पड़ती है। इसीलिए हम पाइथन को कहते हैं डायनेमिकली टाइप्ड लैंग्वेज। और जनरल पर्पस तो मैंने आपके साथ बताया ही आपको। तो ये तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें हुई हमारी, you know Python क्या है और पाइथन के फीचर क्या होते हैं। अब बात आती है कि हमें पाइथन में प्रोग्रामिंग करनी है, लेकिन प्रोग्रामिंग करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट प्रोग्रामिंग से रिलेटेड टर्म्स होते हैं, वो हमें पहले जानना जरूरी है मेरे अकॉर्डिंग। जिसमें कि सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे इंस्ट्रक्शंस की। तो हम जानते हैं कि जब आप कोई कोड लिखते हैं तो जो एक सिंगल स्टेटमेंट या इंस्ट्रक्शन आप लिखते हैं जो कि एक पर्टिकुलर एक्शन किसी कंप्लीट जॉब को रन करने के लिए हम लिखते हैं। नाउ इसी तरह से कई इंस्ट्रक्शन से मिलाकर हमारा एक प्रोग्राम रेडी होता है और इस तरह कई प्रोग्रामों को जब आप ग्रुप करते हैं तो फाइनली हमारा एक सॉफ्टवेयर रेडी होता है। अब बात आती है what is this source code. होगा क्या कि जब आप पाइथन के इंटरप्रेटर में जाके अपना पाइथन का कोड लिखेंगे तो ये जो कोड होता है इसे हम सोर्स कोड के नाम से जानते हैं। और जब आप इस कोड को कंपाइल कर देते हैं तो कंपाइलेशन के बाद में ये मशीन कोड में कन्वर्ट हो जाता है, जिसे EXE भी हम कह सकते हैं। तो ये मशीन कोड जो होता है it is readable by your computer hardware, जो कि 0 और 1 के फॉर्म में होता है। और पाइथन लैंग्वेज में जो आप कोड लिखते हैं that is called your source code, जो कि आपका एक नॉर्मल प्रोग्राम होता है। और कंपाइलर हम सब जानते हैं जो कि आपके सोर्स कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करने का कार्य करता है। और इंटरप्रेटर का भी यही कार्य होता है, ये भी सोर्स कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करता है। बट कंपाइलर और इंटरप्रेटर में सिर्फ एक डिफरेंस है कि जो कंपाइलर होता है ये सारे ही स्टेटमेंट्स को एक साथ कन्वर्ट करता है, जबकि अगर आप इंटरप्रेटर की बात करें तो इंटरप्रेटर, जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि ये वन बाई वन जो होता है कन्वर्जन करने का कार्य करता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज है प्रोग्रामिंग के समय, आप इसका ध्यान रखेंगे। Now the next is how to work with Python. अगर आप पाइथन प्रोग्रामिंग में कोडिंग करना चाहते हैं या पाइथन का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ऑब्वियसली आपको सबसे पहले इस पाइथन के इंटरप्रेटर को अपने कंप्यूटर सिस्टम में इंस्टॉल करना पड़ता है। इस पाइथन इंटरप्रेटर को हम पाइथन IDLE के नाम से भी जानते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट लर्निंग एनवायरनमेंट। तो जैसा मैंने आपको फीचर में बताया कि पाइथन क्या है, ओपन सोर्स है, मतलब it is free to use. तो आप इंटरनेट पे जाके इसे डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। इसकी बहुत सारी वीडियोस आपको इंटरनेट में मिल जाएगी, आप मेरे चैनल पे भी जाके देख सकते हैं हाउ टू इंस्टॉल पाइथन। हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं execution mode in Python. Execution mode in Python का मतलब ये है कि जब आप पाइथन में कोडिंग करते हैं तो आपके पास इस कोड को करने के दो तरीके हैं। या तो आप इंटरैक्टिव मोड का इस्तेमाल कर सकते हैं या स्क्रिप्ट मोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इंटरैक्टिव मोड का मतलब ये रहता है कि जहां पे एक इंस्ट्रक्शन आपने लिखा और वो तुरंत आपको उसका रिस्पॉन्स क्या मिल जाएगा, मिल जाता है। और स्क्रिप्ट कोड का मतलब रहता है कि जहां पे आप एक पूरा प्रोग्राम मतलब सेट ऑफ स्टेटमेंट्स पूरा लिखते हैं, देन आप उसको रन करते हैं और रन करने के बाद में फिर आपको क्या मिलता है, उसका एक रिस्पॉन्स मिलता है। यू कैन सी कि इंटरैक्टिव मोड मतलब जब आप पाइथन IDLE को आप स्टार्ट करेंगे तो कुछ इस तरह से ये IDLE दिखता है। इसे हम पाइथन शेल के नाम से भी जानते हैं। चलिए मैं इसका आपको डेमोन्स्ट्रेशन दे देता हूँ। से फॉर एग्जांपल मैं स्टार्ट बटन पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आप देखिए, चूंकि मैंने पाइथन इंस्टॉल किया हुआ है तो मैं यहाँ से IDLE को ओपन कर लेता हूँ and you all can see this is my Python shell. ये ओपन हो गया। फिलहाल ये जो मोड है एग्जीक्यूशन का, ये इंटरैक्टिव मोड है। यहाँ पर आपको इंस्टेंट रिस्पॉन्स मिलता है। जैसे मैंने अगर लिखा x इक्वल टू टेन और उसके बाद अगर मैं x कर दूं तो इमीडिएटली आपको ये टेन डिस्प्ले करेगा। अगर मैं यहाँ पे इन्वर्टेड में लिख देता हूँ techtipnow, तो ये स्ट्रिंग देखिए आपके स्क्रीन पे डिस्प्ले हो गई। अगर मैं लिखता हूँ print one plus two, then you all can see that it is showing us three. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, एक इंस्ट्रक्शन आपने लिखा, जैसे ही आपने एंटर प्रेस किया इमीडिएटली आपको उसका रिस्पॉन्स मिल गया। तो ये हुआ हमारे पाइथन शेल का क्या इंटरैक्टिव मोड। सो यही पॉइंट हमने यहाँ पर लिखा हुआ है कि instant execution of individual statement. तो अगर आपको सिंगल लाइन ऑफ कोड को चेक करना है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इंटरैक्टिव मोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसमें एक बात यह है कि जो भी कोड आप लिखते हैं उस कोड को आप सेव नहीं कर सकते। That's the problem of this interactive mode. इसलिए यदि आप कोई पाइथन की स्क्रिप्ट रेडी करते हैं तो it's better to use this script mode. Script mode में क्या होता है, मैं फिर से अपने पाइथन शेल को ओपन करता हूं। इसके लिए आप फाइल में चले जाओ, न्यू में चले जाओ एंड यू विल सी कि यहाँ पर एक एडिटर ओपन हो गया। ये पाइथन का एडिटर है एक्चुअली। अब यहाँ पर जो कोड आप लिखेंगे, जैसे मैंने लिखा x इक्वल टू टेन, इसके बाद में मैंने लिखा if x is greater than से टेन, कोलन लगाया और मैंने यहाँ पे प्रिंट कर दिया ओके, ठीक है। एंड इसके बाद में मैं यहाँ पे लिखता हूँ एल्स प्रिंट नॉट ओके। अब ये क्या हुआ, देखिए मैंने एक पूरी स्क्रिप्ट बना ली। इसको मैंने फ्यूचर यूज के लिए क्या किया, सेव भी कर लिया। मैंने इसका नाम दे दिया से फॉर एग्जांपल EXP, हालांकि ऑलरेडी बना हुआ है बट फिर भी हम EXP कर देते हैं इसको। अब आप देखिए जब आप उसको रन करेंगे तो रन मॉड्यूल पे जाके इसे एग्जीक्यूट करिए, देखिए ये नॉट आपके आ गया। तो ये रिस्पॉन्स आपको मिल रहा है, लेकिन उसके पहले आपने इस पूरे कोड को लिखा। तो कहने का मतलब है स्क्रिप्ट मोड का मतलब जहां पे आप पूरे सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को एक साथ लिख सकते हैं, फ्यूचर यूज के लिए सेव करते हैं।
जब आप इस फाइल को सेव करते हैं तो इसका जो एक्सटेंशन होता है that is always dot P Y, अर्थात पाई बोलते हैं। और जब आप डॉट पाई के नाम से फाइल को सेव कर देते हैं तो इसे हम पाइथन मॉड्यूल के नाम से भी जानते हैं। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। आप अपनी स्क्रीन पे यहाँ पे देख पा रहे होंगे this is actually the script mode of Python shell, या इसे पाइथन शेल भी कहा जाता है। अब आगे हम बात करते हैं कि अगर आपको कोई भी प्रोग्राम बना के रन करना है पाइथन पे तो उसका क्या प्रोसेस है। तो अभी हमने देखा भी कि पहले आप पाइथन शेल ओपन करते हैं या पाइथन IDLE को ओपन करते हैं, फाइल में जाके न्यू करते हैं ताकि आपका स्क्रिप्ट मोड पे आप अपने पूरे सोर्स कोड को लिख सकें। सोर्स कोड लिखने के बाद आप उसको सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद आप देखिए यहाँ पर ये जो रन का बटन है, इस रन को आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। यहाँ से फिर आप इस रन बटन को क्या करते हैं, क्लिक करते हैं और आपका ये कोड एग्जीक्यूट हो जाता है। जैसे मैं वापस अपने पाइथन शेल पे चलता हूँ। So as you can see in your screen, this is my Python shell. Script mode पे आने के लिए मैं न्यू फाइल ले लेता हूँ। Now to save the time मैं यहाँ पर कोई एक फाइल ओपन कर लेता हूँ, जैसे मैंने अभी exp के नाम से फाइल रेडी की थी। Now you can see here, यहाँ पर ये मैंने सोर्स कोड जैसे मान लीजिए पूरा टाइप किया, हमने exp के नाम से इसे सेव किया था। तो जब आप सेव करते हैं exp के नाम से तो देखिए exp.py इसका एक्सटेंशन हो गया, अर्थात एक मॉड्यूल आपने रेडी किया, आपने रन पे जाके रन मॉड्यूल कर दिया और आप देखें ये एग्जीक्यूट होके इसका रिस्पॉन्स आपको मिल जाता है। So this is how we all can understand कि कैसे हम पाइथन के प्रोग्राम को बनाकर एग्जीक्यूट कर सकते हैं। आगे बढ़ के अब हम बात करते हैं पाइथन में इस्तेमाल होने वाले कीवर्ड्स के। तो देखिए ये लिस्ट आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रही है। एक एक की को डिस्कस करना काफ़ी मुश्किल होगा, लेकिन जब आप पाइथन कोडिंग करेंगे या पाइथन की प्रैक्टिस करना शुरू करेंगे तो ऑटोमेटिकली इसमें 70% जो कीवर्ड्स हैं उनसे आप फैमिलियर हो जाएंगे, जैसे फॉल्स है, फॉर है, वाइल है, एलिफ है, पास है, एंड है, इफ है, ब्रेक है, और ऑपरेटर है, ट्राई ऑपरेटर है, एक्सेप्ट ऑपरेटर है, फाइनली ऑपरेटर है, इज है, एल्स है। तो इन सब का आप इस्तेमाल करते हैं। तो इन सभी कीवर्ड्स का इस्तेमाल आप जरूरत पड़ने पर प्रोग्रामिंग में करते ही हैं। तो अगर हमें कीवर्ड के बारे में डिटेल में जानना है तो इसके लिए हमें अलग से पूरा एक सेपरेट वीडियो बनाना पड़ेगा, but it's not as much required. जहां तक इसको डिफाइन करने की बात है तो these are you know pre defined keywords या पहले से ये पाइथन पे मौजूद वर्ड्स हैं जिनका एक पर्टिकुलर मीनिंग होता है या एक स्पेसिफिक यूज होता है। और ये जो कीवर्ड्स होते हैं ये रिजर्व होते हैं, अर्थात इसको आप अपने नाम से या अपने यूजर डिफाइंड चीजों के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। और जो कीवर्ड्स होते हैं they are case sensitive, जैसे इज है, अब ये स्मॉल लेटर में तो आप स्मॉल लेटर्स में ही इसका प्रयोग करेंगे, अगर आप कैपिटल लेटर में इसे लिखेंगे तो it would be an error in Python programming. So this is something about your Python keywords. इसके बाद में एक और इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि व्हाट इज दिस आइडेंटिफायर। देखिए आइडेंटिफायर का मतलब होता है कि ये यूजर डिफाइंड या सिस्टम डिफाइंड नेम्स होते हैं जो किसी वेरिएबल को भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। आगे चल के हम देखेंगे किसी फंक्शन का नाम भी हो सकते हैं, किसी कांस्टेंट का नाम भी हो सकते हैं, या इस प्रकार के जितने भी ऑब्जेक्ट्स आप बनाते हैं पाइथन पे, उन सभी का जो नाम है, चाहे वो खुद आप बनाएं या जो पहले से मौजूद है आपके पाइथन प्रोग्रामिंग में, उन सबको हम आइडेंटिफायर के नाम से जानते हैं। तो हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं अगला point, that is your variable. सबसे पहले बात आती है कि what is this purpose of this variable actually. देखिए, जब आप कंप्यूटर में प्रोग्रामिंग करते हैं, वी ऑल नो दैट कि कंप्यूटर में जो भी कार्य होता है उसमें तीन स्टेप होते हैं। एक होता है इनपुट, दूसरा प्रोसेस और तीसरा होता है हमारा आउटपुट का। मतलब आप कंप्यूटर में सबसे पहले कुछ डाटा इनपुट करते हैं, फिर सिस्टम उसको क्या करता है, प्रोसेस करता है। प्रोसेस करने के बाद एक आंसर देता है जिसे हम आउटपुट के नाम से जानते हैं, जिसे कि हम इंफॉर्मेशन के नाम से भी जानते हैं। अब देखिए, जब आप कोई डाटा इनपुट करते हैं हमारे कंप्यूटर सिस्टम में, या जो इंफॉर्मेशन जनरेट होती है, अर्थात डेटा आपने इनपुट किया और उसके आधार पे जो इंफॉर्मेशन आई, इनको कंप्यूटर में कहीं ना कहीं जगह चाहिए रहती, इसीलिए कंप्यूटर सिस्टम में मेमोरी का प्रावधान है। और कौन सी मेमोरी की हम यहाँ पे बात करते हैं, हम जानते हैं कि प्राइमरी मेमोरी होती है जो ड्यूरिंग ऑपरेशन जो भी डाटा या इंफॉर्मेशन होता है उसको स्पेस देने का कार्य करती है। अब ये इनपुट, प्रोसेस और आउटपुट की पूरी प्रक्रिया आप कब करते हैं, जब ऑलरेडी कोई सॉफ्टवेयर बना बनाया आपके कंप्यूटर में होता है जिसको कि आप रन करते हैं। जब आप अपना खुद का यूजर डिफाइंड कोई प्रोग्राम बनाते हैं तो इससे आपका कंप्यूटर सिस्टम या आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो अनअवेयर होता है, अर्थात उसको नहीं मालूम कि आपके प्रोग्राम में कितना स्पेस लगेगा डाटा के लिए, इंफॉर्मेशन के लिए, किस तरह का ऑपरेशन होगा। इसलिए होता क्या है कि जब भी कोई यूजर डिफाइंड प्रोग्राम आप तैयार करते हैं तो उसमें सबसे पहले हमको बताना पड़ता है कि हमारे प्रोग्राम में कितना वैल्यू इनपुट होगा, कितना वैल्यू आउटपुट में जनरेट होगा, सो that उतने नंबर ऑफ मेमोरी स्पेस को जो है कंप्यूटर सिस्टम का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो रिजर्व कर दे। और इसको रिजर्व करने के लिए जो सोर्स का इस्तेमाल होता है उसे हम जानते हैं वेरिएबल के नाम से। उदाहरण के लिए मान लो आपको एक प्रोग्राम बनाना है एडिशन ऑफ टू नंबर्स का। अब एडिशन ऑफ टू नंबर का प्रोग्राम बनाना है मतलब इसमें दो नंबर लगेगा इनपुट के लिए और एक नंबर जो होगा वो आएगा आउटपुट में। इसका मतलब आपको टोटल कितनी संख्याएं चाहिए, तीन संख्याएं, मतलब आपको कितने वेरिएबल लगेंगे यहाँ पर, तीन वेरिएबल लगेंगे। तो इस प्रकार से जब भी आप कोई प्रोग्राम बनाते हैं तो उसमें सबसे पहले हमको वेरिएबल लेना पड़ता है। तो वेरिएबल को अगर आप डिफाइन करेंगे तो हम बोल सकते हैं it can be referred as an object और element that occupy memory space which can contain a value. आपने एक वेरिएबल बनाया x के नाम से, जिसमें कि आपने एक वैल्यू डाल दी 10, मतलब ये 10 को क्या कर रहा है, स्टोर करके रखा हुआ है। और ये x कहाँ पे रहेगा, एक कंप्यूटर की मेमोरी में, अर्थात प्राइमरी मेमोरी में ये एक स्पेस को ऑक्यूपाई करता है। नाउ ये जो वेरिएबल आपने लिया x के नाम से, इसमें अभी आपने 10 डाला, अगली बार आप चाहें तो इसमें हेलो भी डाल सकते हैं। तो कहने का तात्पर्य है कि जो वेरिएबल आप लेते हैं उसमें आप नंबर भी ले सकते हैं, अल्फा न्यूमेरिक वैल्यूज भी ले सकते हैं, या उन दोनों का कॉम्बिनेशन भी ले सकते हैं। और जैसे मैंने आपको कहा कि पाइथन में जब आप कोई वेरिएबल लेते हैं तो उसमें डायरेक्ट आप वैल्यू असाइन करके उसका प्रयोग कर सकते हैं। हालांकि हम वेरिएबल में इनपुट और आउटपुट भी करते हैं, उसके लिए अलग फंक्शन का हम इस्तेमाल करते हैं। जब हम वेरिएबल डिक्लेयर करने की बात करते हैं तो इससे रिलेटेड कुछ नेमिंग कन्वेंशन है, और हम जानते हैं कि वेरिएबल को ही हम आइडेंटिफायर भी बोलते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसका नाम दिया है रूल्स फॉर नेमिंग आइडेंटिफायर। देखिए, आप किसी भी वेरिएबल का जो नाम देंगे, it should always begin with you know the alphabet और अंडरस्कोर। जैसे अगर आप लिखते हैं x और उसके बाद में आप कुछ भी लिख सकते हैं x one z, that is okay, या अंडरस्कोर एक्स वन जेड भी चलेगा। लेकिन अगर आप लिखेंगे वन एक्स जेड तो ये गलत हो जाएगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसी तरह से जो वेरिएबल हैं उनके नेम की लेंथ कुछ भी हो सकती है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप you know 50 character के नाम का वेरिएबल दे दें, उसका कोई सेंस नहीं बनेगा। वेरिएबल का जो भी नाम होता है it should be simple, it should be short and it should be meaningful. जैसे आपको 3 नंबर ऐड करना है तो आप ए बी सी ले सकते हैं। अगर आपको किसी वेरिएबल में अकाउंट नंबर स्टोर करना है तो आप उस वेरिएबल का नाम ए सी एन ओ ले सकते हैं। तो मतलब वेरिएबल का नाम इस तरह से हो कि आपको उसका पर्पस समझ में आए कि उसमें किस टाइप की वैल्यू स्टोर की, की गई है। और उसी तरह से जो पाइथन के कीवर्ड्स होते हैं, जो अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा भी, उनका इस्तेमाल कभी भी वेरिएबल डिक्लेयर करने के लिए हम नहीं करते हैं। और इसी तरह से ये जो स्पेशल सिंबल्स आप देख रहे हैं, exclamation mark, at the rate, hash, इनका भी हम प्रयोग, जैसे एक्स हैश टू अगर आप लिखेंगे तो इट इज रॉन्ग वेरिएबल। अगर आप लिखते हैं suppose account number hash, it is absolutely not acceptable. अगर आप लिखते हैं hash A C N O is again not acceptable. अगर आप लिखते हैं A at the rate B, again it is not acceptable. तो ओनली लाइक मैंने बोला कि अंडर स्कोर से स्टार्ट करो, अल्फाबेट डालो और उसके बाद में आप कोई भी 1 2 3 करो चलेगा। स्पेस भी आप कभी भी वेरिएबल नेम में नहीं देते हैं, लेकिन जैसे अगर आप लिखते हैं account space N O, that is also not acceptable, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। हाँ, A underscore one two three is also okay, लेकिन अगर आप A underscore at the rate करोगे 1 2 3 तो ये एक्सेप्टेबल नहीं होता है। तो इस तरह से हम डिफरेंट तरीकों से वेरिएबल को डिक्लेयर कर सकते हैं। आइए अब एग्जाम्पल देखते हैं कि कैसे हम अपने प्रोग्राम में थ्रू असाइनमेंट वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं और उसकी वैल्यू को डिस्प्ले करते हैं। ये मेरा प्रीवियस डेमो प्रोग्राम था। मैं फाइल में जाता हूं और न्यू पे क्लिक कर देता हूं। Now what I do, जैसे मैंने आपसे कहा कि मैं यहाँ पर एक वेरिएबल ले लेता हूँ a और इक्वल टू डाल देता हूँ 90। जैसे ही आप एंटर करेंगे ये वेरिएबल मेरा डिक्लेयर हो गया। आउटपुट दिखाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं प्रिंट का। हमने ब्रैकेट लगाया, इसमें हमने a को प्रिंट कर दिया। अब आप जब इसको रन करेंगे तो उससे पहले आपको इसे सेव करना होगा। मैं इसे सेव कर देता हूं और इसका नाम दे देता हूं यहाँ पर डेमो। डेमो ऑलरेडी हालांकि मेरे सिस्टम में बनी हुई फाइल है, बट फिर भी मैं इसको ओवरराइट कर देता हूं। इसके बाद जब आप इसे रन करेंगे आप देखेंगे आपका ये इंटरैक्टिव मोड है और यहाँ पर ये ए की वैल्यू को 90 दिखा रहा है। इसी प्रकार से जैसे प्रिंट ए कर दिया, अब अगर आप ए इक्वल टू यहाँ पर 80 कर दें और उसके बाद वापस आप प्रिंट ए कर दें, उसके बाद आप इसे रन करें तो आप देखें कि अब ये 90 था, अब दोबारा इसे प्रिंट किया तो इसकी वैल्यू 80 आ रही है। तो इस प्रकार से हम वेरिएबल को अपने प्रोग्राम में डिक्लेयर करते हैं। लेकिन यहाँ पर ये जो हमारा वेरिएबल डिक्लेयर करके वैल्यू असाइन करने का तरीका है, that is not the correct way, क्योंकि यहाँ पर तो हम जब कोड डिफाइन कर रहे हैं उस समय ही वेरिएबल की वैल्यू फिक्स कर दे रहे हैं। आइडियली तो जब हमारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है तब हम जो भी वैल्यू डालेंगे वो हमारे वेरिएबल में जानी चाहिए। इसका मतलब ये है कि हमें ये पता होना चाहिए कि कैसे हम वेरिएबल में वैल्यू को इनपुट करते हैं ड्यूरिंग रन टाइम और फिर उसी वैल्यू को डिस्प्ले करते हैं। तो आप देखिए हमने यहाँ पर इस प्रिंट मेथड का इस्तेमाल किया है जिसके द्वारा हम आउटपुट लेते हैं। इनपुट की अगर हम बात करें तो इसके लिए हम मेथड इस्तेमाल करते हैं इनपुट के नाम से। So it is used in Python to accept values in variables. अब ये वैल्यू कब एक्सेप्ट की जाती है? ड्यूरिंग रन टाइम। और अभी हमने देखा प्रिंट मेथड का इस्तेमाल which is used for displaying output. Now ये जो आउटपुट है प्रिंट, ये कोई मैसेज भी हो सकता है या फिर वैल्यू ऑफ वेरिएबल भी हो सकती है और या फिर combination of both, that is message plus value of variable. अब चलिए इसे एग्जाम्पल से हम समझते हैं। मैं यहाँ पर सबसे पहले एक प्रोग्राम बनाऊंगा, accept and display a number in Python variable. तो आपने पाइथन शेल मान लीजिए ओपन कर लिया। आप सबसे पहले एक मेथड लेते हैं इनपुट के नाम से। इनपुट के अंदर में हमने एक मैसेज डाला, एंटर ए नंबर। लेकिन जो भी वैल्यू आप इनपुट करोगे वो हम स्टोर कहाँ करेंगे, इसके लिए हम देते हैं इसका नाम x। अब ये हमने इनपुट करवाया। आप ध्यान देते जाइए जो मैं कोड लिख रहा हूं, क्योंकि इसमें हम फिर चेंज भी करेंगे। अब जो भी वैल्यू x में आएगी इसको हम क्या कर देंगे, प्रिंट कर देंगे ब्रैकेट में लिख के x को। इस प्रोग्राम को मैं एक बार रन करके दिखाता हूं। आइए इसे देखते हैं रन करके।
It is saying enter a number, मैंने डाला 12, तो देखिए ये 12 आपको दिखा रहा है। लेकिन क्या ये जो नंबर आपने डाला, क्या ये वाकई में नंबर है या ये कैरेक्टर है? आइए इसे चेक करते हैं। मान लीजिए मैंने x लिया, इसके बाद में मैंने यहाँ y लिया और y में भी मैंने दोबारा यही मैसेज डाल दिया। मैं इसे कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ यहाँ से। अब इसके बाद में मैं ब्रैकेट में जाके लिखता हूँ प्रिंट x प्लस y। अब आप इसे सेव कर दें और फिर से आप रन करें। अब देखिए ये आपसे बोल रहा है एंटर ए नंबर, मैंने डाला 12। दूसरा बोलता है एंटर ए नंबर, मैंने डाला 23। अब आप नोटिस करेंगे ये यहाँ पर दिखा रहा है 1 2 2 3, अर्थात इसने इन दोनों नंबर को क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया, या यूं कहें कि इसने इन दोनों नंबर को कॉन्कैटिनेट कर दिया। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप इस तरह से कोई कोड लिखते हैं तो जो भी वैल्यू इनपुट होती है तो इसका जो टाइप होता है वो हमेशा बाय डिफॉल्ट क्या रहता है, कैरेक्टर होता है, या आप ये कह सकते हैं कि टेक्स्ट होता है। तो बाय डिफॉल्ट अभी जो भी वैल्यू x में जाएगी वो एज ए कैरेक्टर जाएगी। और चूंकि हमने यहाँ पे बात की कि हमको नंबर डिस्प्ले करना था, तो जब आप किसी नंबर को किसी वेरिएबल में स्टोर करना चाहते हैं तो इसके लिए हम लिखते हैं इंट, और इसके बाद इसके अंदर में हम ब्रैकेट लगाते हैं जहां पे हम लिखते हैं इनपुट, फिर यहाँ पे लिख देते हैं एंटर ए नंबर, उसके बाद इस ब्रैकेट को हम क्लोज कर देते हैं। अब होगा क्या कि जो भी वैल्यू आप डालेंगे वो इनपुट मेथड उठाएगा, जैसे ये 12 लेगा, उस 12 को फिर ये इंटीजर क्या करेगा, नंबर में कन्वर्ट करेगा, और नंबर में कन्वर्ट करने के बाद उसे x में स्टोर कर देगा। अर्थात अब जो x में 12 होगा वो एज ए नंबर ट्रीट किया जाएगा। आइए वो जो एडिशन ऑफ टू नंबर का प्रोग्राम था, ये आप देख पा रहे होंगे जो अभी हमने एग्जीक्यूट किया था, इसे कंप्लीट करने के लिए मैं इसके आगे लिख देता हूं इंट, उसके बाद एंड पे जाके इसे क्लोज कर देता हूं। उसी तरह से मैं यहां पर फिर से लगाता हूं इंट और इसके एंड पे जाके इसे फिर से क्लोज कर देता हूं। अब आप इस प्रोग्राम को रन करके देखेंगे तो हम देखते हैं क्या आंसर आता है। तो आप नोटिस कर पा रहे होंगे कि यहाँ पर ये बोल रहा है एंटर ए नंबर, मैंने डाला 12। अब मैंने बोला दोबारा एंटर करिए नंबर, मैंने डाला 23। अब आप देखें यहाँ पर इसका जो आंसर आ रहा है दैट इज योर 35। तो कहने का मतलब ये है कि जब आपने इंट मेथड का इस्तेमाल किया, देखिए यहाँ पर ये जो इंट है ये एक फंक्शन है जो जो भी वैल्यू इसके अंदर पास की जाएगी उसे वो इंटीजर में कन्वर्ट कर देता है। तो जब भी आप किसी नंबर को किसी वेरिएबल में इनपुट करवाते हैं तो आप देख सकते हैं, मैं इसका फॉन्ट साइज थोड़ा बड़ा कर देता हूं। जैसे ये वेरिएबल हमारा x है, इसमें अगर आप नंबर स्टोर कराना चाहते हैं आप इनपुट मेथड लेंगे लेकिन इसकी जो वैल्यू है उसको आपको पहले इंटीजर में कन्वर्ट करना रहता है और इसके लिए हम इस इंट मेथड का इस्तेमाल करते हैं। और इस पूरी प्रक्रिया को जब ये कैरेक्टर को हमने इंटीजर के द्वारा इंटीजर में कन्वर्ट किया, उसे हम जानते हैं टाइप कास्टिंग के नाम से। तो वास्तव में हम ये कह सकते हैं कि ये जो इंट है ये एक्चुअली यहाँ पर क्या कर रहा है, टाइप कास्टिंग कर रहा है। अब टाइप कास्टिंग का मतलब होता है converting one form of data to another form. Now this is called your type casting. जैसे इंटीजर को आपने क्या किया, फ्लोट में किया, फ्लोट का मतलब रियल नंबर, इंट का मतलब होल नंबर। या जैसे आपने इंट को क्या किया, कैर में कन्वर्ट किया, या कैर को आपने क्या किया, इंट में कन्वर्ट किया। तो इस तरह से ये कन्वर्जन हम करते रहते हैं। और ये जो टाइप कास्टिंग होती है ये दो प्रकार की होती है, एक जिसे हम जानते हैं एक्सप्लिसिट कन्वर्जन के नाम से और एक जिसे हम जानते हैं इम्प्लिसिट कन्वर्जन के नाम से। अब ये एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट कन्वर्जन क्या होता है, आइए इसे भी समझते हैं। एक्सप्लिसिट का मतलब है when conversion is done या conversion of data type is done manually और intentionally is referred as explicit conversion. तो जैसे आपने अभी देखा, जब आपने लिखा x, फिर डाला आपने इंट और इसके अंदर जब आपने इनपुट लगाया और यहाँ पे मैसेज दे दिया एंटर ए नंबर, तो एक्चुअली आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, मैनुअली आप कन्वर्जन कर रहे हैं, यहाँ ऑटोमेटिक कन्वर्जन नहीं हो रहा है। तो आपने इंटेंशनली क्या किया कि जो भी ये वैल्यू आई इस वैल्यू को इंटीजर के द्वारा कन्वर्ट किया इंटीजर में और x में जाके क्या करवाया, उसको स्टोर करवाया। So this is called explicit conversion. उसी तरह से जब हम इम्प्लिसिट कन्वर्जन की बात करते हैं तो जैसे मैंने कहा कि इम्प्लिसिट कन्वर्जन का मतलब होता है when conversion of data type is done automatically by Python is referred as what your implicit conversion. देखिए यहाँ पर एक बात का आप ध्यान रखिए कि इम्प्लिसिट कन्वर्जन क्या होता है, lower data type to higher data type होता है। अब लोअर का हायर का मतलब क्या है, जैसे इंटीजर है, इंटीजर जो है वो फ्लोट में कन्वर्ट हो सकता है। फ्लोट जो होता है, या मैं इसी के सीक्वेंस में आगे करता हूँ, इसको आप डबल कर सकते हैं। ये कन्वर्जन हमारा जो होता है पॉसिबल होता है। लेकिन अगर आप फ्लोट से बोलोगे कि वो इंटीजर में हो जाए तो दैट इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि फ्लोट जो होता है ये it is bigger than this integer data type. तो जो डेटा टाइप्स होते हैं उनकी जो कैपेसिटी होती है, उनका जो ऑर्डर होता है वो जितना बड़ा होगा तो बड़े से छोटे में कन्वर्ट नहीं हो सकता। हाँ, लेकिन छोटा डेटा टाइप बड़े में कन्वर्ट ऑटोमेटिकली होता है। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा x equal to ten, y equal to डाला मैंने टेन पॉइंट सिक्स। अब r में आपने कर दिया x प्लस वाई और उसके बाद जब आप प्रिंट करेंगे तो ये आपको दिखाएगा ट्वेंटी पॉइंट सिक्स लेकिन अगर आप प्रिंट करेंगे इसका टाइप, तो अगर मैं लिखता हूँ प्रिंट, यहाँ पे ब्रैकेट में मैंने बोला टाइप एक्स, तो आप देखेंगे इसका जो डेटा टाइप आपको दिखाएगा this will be your float. आइए इसे एक बार प्रैक्टिकली एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं। So you can see this is my code. आइए इसे रन करते हैं। आप देखें यहाँ पर ये दिखा रहा है 20.6 और इसका जो डेटा टाइप है it is float. So this is how we can understand what is this implicit conversion. तो ये तो हमारी बात हो गई इम्प्लिसिट कन्वर्जन की और दूसरी एक्सप्लिसिट कन्वर्जन की। अब हम वापस आ जाते हैं हमारे इनपुट और आउटपुट जो हमने वेरिएबल में अभी चर्चा की आपके साथ में। हमने एडिशन ऑफ टू नंबर का प्रोग्राम भी देखा। आइए एक दो और प्रोग्राम हम बनाते हैं with the help of variable, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो अगला जो प्रोग्राम अब हम बनाएंगे that is write a program to find area of rectangle. पहले इसका कोड समझ लेते हैं। देखिए जब आपको एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालना है मतलब आपको लेंथ चाहिए, ब्रेड्थ चाहिए और रिजल्ट के लिए या एरिया के लिए हम लेंगे ए। हमने सबसे पहले एल लिया, यहाँ से हमारा कोड शुरू होता है। हमने पहले इंटीजर फॉर्म में, आप चाहें तो इसे फ्लोट भी ले सकते हैं। मैंने इंटीजर में जाके इनपुट मेथड लिया और मैंने बोला एंटर लेंथ। इसी तरह से बी लिया, बी में जाके हमने लिखा इंटीजर और इसमें भी हमने इनपुट किया एंटर ब्रेड्थ। एंड इसके बाद जब ये दोनों वैल्यू हमारी इनपुट हो जाएगी तो हम लेंगे एरिया और यहाँ पे हम बोल देंगे एल इंटू बी। अब ये लेंथ इंटू ब्रेड्थ किया तो एरिया मिल गया आपको। अब इस एरिया को हम डिस्प्ले करेंगे, लेकिन इस बार हम जब प्रिंट लेंगे तो इसमें हम पहले मैसेज देंगे like area of rectangle is, and इसके बाद ये स्ट्रिंग क्लोज किया, कॉमा लगाया और कॉमा से हम इस मैसेज को सेपरेट करेंगे और उसके बाद हम वेरिएबल की वैल्यू ले लेंगे दैट इज माई ए। और इस प्रकार से मेरा ये पूरा कोड कंप्लीट हो जाएगा। और जब आप इस कोड को रन करेंगे तो ये आपको एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकाल के दिखाएगा। आइए इस कोड को पाइथन शेल पे रन करते हैं। So you can see this is my code. आइए इसे रन करके देखते हैं। So you can see it is asking you to enter breadth, मैंने डाला 5। Now it is saying enter length, मैंने डाला से 10। एंड इसके बाद जब आप ऐसी एंटर प्रेस करेंगे आपको ये बता रहा है the area of rectangle is what your 50। So this is how we can write program to find the area of rectangle. Now ये जो दोनों प्रोग्राम हमने देखे कि किस तरह से हम वेरिएबल हमारे पाइथन पे डिक्लेयर करते हैं, किस तरह से हम वैल्यूज़ को इनपुट कर सकते हैं और किस तरह से उसकी वैल्यू को हम प्रिंट में लेते हैं। यहाँ पर एक जो पॉइंट नोटिस करने वाली है वो ये कि ये इक्वल टू का साइन और उसके बाद में ये जो मल्टीप्लिकेशन का साइन यहाँ पर आप देख रहे हैं, तो ये सिंबल्स को हम क्या कहते हैं, इनका क्या प्रयोग है, आइए अब इसे समझते हैं। इन्हें हम जानते हैं ऑपरेटर्स के नाम से।
ऑपरेटर क्या होते हैं? They are special symbols which are used to perform specific operation on the values. जैसे जब आप लिखते हैं वन प्लस टू, तो यहाँ पर प्लस एक सिंबल है जो एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ ऑपरेशन जिसे हम एडिशन के नाम से जानते हैं वो परफॉर्म करने के लिए हमारे इन डेटा के ऊपर हम प्रयोग करते हैं। अगर आप लिखते हैं सेवन इंटू फोर, तो ये एक स्पेशल सिंबल है जो हमें बताता है कि इन दोनों ही डेटा या नंबर के ऊपर में हम मल्टीप्लिकेशन का ऑपरेशन करेंगे। ना सिर्फ हमें, हमारे कंप्यूटर सिस्टम को एक्चुअली इस सिंबल के द्वारा ये पता चलता है कि इन डेटा के ऊपर अर्थात इस सेवन और फोर के ऊपर में किस प्रकार का ऑपरेशन करना है। तो ये होता है ऑपरेटर का महत्व। हमारे पाइथन प्रोग्रामिंग में अलग-अलग प्रकार के ऑपरेटर्स हैं, जैसे कि पहला यहाँ पर आप देखें अरिथमेटिक ऑपरेटर, दूसरा है रिलेशनल ऑपरेटर, तीसरा असाइनमेंट ऑपरेटर, चौथा लॉजिकल ऑपरेटर, पांचवा आइडेंटिटी ऑपरेटर और छठवां होता है मेंबरशिप ऑपरेटर। इनिशियल स्टेज पे आपके लिए अरिथमेटिक, रिलेशनल और असाइनमेंट और साथ ही साथ लॉजिकल ऑपरेटर ये सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। जब आप लिस्ट डिक्शनरी का प्रयोग करते हैं वहां पर आपको आइडेंटिटी और मेंबरशिप ऑपरेटर का महत्व समझ में आता है। नाउ इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं अरिथमेटिक ऑपरेटर जो मैथमेटिकल कैलकुलेशन जैसे प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन या डबल स्लैश मतलब ये कंप्लीट डिवीजन के लिए, और इसके अलावा मॉड या मॉड्यूलस जिसका रिमाइंडर के लिए हम प्रयोग करते हैं, ये सारे अरिथमेटिक होते हैं। रिलेशनल की बात करें तो ये कंपैरिजन के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। असाइनमेंट अभी हमने देखा ये इक्वल टू साइन होता है। लॉजिकल में हम एंड और और नॉट ऑपरेटर की बात करते हैं। आइडेंटिटी में हम इज नॉट इज की बात करते हैं और मेंबरशिप में हम इन ऑपरेटर की मुख्यतः बात करते हैं। आइए इन सारे ऑपरेटर्स को मैं एक बार एनसीईआरटी की बुक में आपको प्रेजेंट करके और वहां से थोड़ा एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं। तो जैसे मैंने आपसे कहा कि अरिथमेटिक ऑपरेटर मतलब हमारे मैथमेटिकल ऑपरेशंस के लिए, यहाँ पर ये एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, हमने प्रैक्टिकली भी इसे करके देखा। तो अरिथमेटिक ऑपरेटर में जो मुख्य बात हमारे लिए जानने की है वो है हमारे इस डिवीजन की, फ्लोर डिवीजन की और इस मॉड्यूलस की, इनका क्या तात्पर्य है। तो डिवीजन तो हम सामान्य रूप से जानते ही हैं, जैसे एट बाई फोर अगर आप करेंगे तो ये पॉइंट फाइव आपको रिटर्न करता है, लेकिन जब आप फ्लोर डिवीजन करते हैं तो ये आपको जो क्वोशेंट रिटर्न करता है वो विदाउट डेसिमल पॉइंट करता है। आइए एक बार प्रैक्टिकली इसको बना के देखते हैं। अब जैसे मान लीजिए हमने x में डाला 12 हमने y में डाला 5। अब अगर आप x अपॉन y करते हैं तो आप देखिए ये 2.4 आपको शो कर रहा है, लेकिन अगर आप फ्लोर डिवीजन करते हैं या कंप्लीट डिवीजन करते हैं तो ये आपको क्या दिखा रहा है, क्वोशेंट दिखा रहा है, लेकिन इसने इसके डेसिमल पॉइंट को क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। अब इसी तरह से अगला जो इंपॉर्टेंट ऑपरेटर है दैट इज योर मॉड्यूलस। अब जैसे मैं y की वैल्यू को यहाँ पर चेंज करके 7 कर देता हूँ, अब अगर आप x अपॉन y करें तो ये 1.7 आपको आंसर दे रहा है quotient. x slash slash y करें फ्लोर डिवीजन तो ये 1 दिखाएगा विदाउट डेसिमल। लेकिन अगर आप x मॉड y करेंगे आप देखेंगे आपको ये आंसर दे रहा है 5, क्योंकि जब आप 12 को 7 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर बचेगा 5। तो इस प्रकार से ये मॉड का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से एक और ऑपरेटर होता है एक्सपोनेंट, दैट इज हमारा ये 2 टाइम स्टार। तो एक सिंगल स्टार अगर आप करते हो जैसे x इंटू वाई, तो it is showing you 12 into seven equal to eighty four। लेकिन अगर आप x मल्टीप्लाइड मल्टीप्लाइड 2 टाइम्स कर दें तो ये एक्सपोनेंट हो जाएगा और इसका वैल्यू देखिए इतनी बड़ी मात्रा में आ रहा है, आप इसको रीड कर लीजिए। तो this is how we can understand this arithmetic operator. इसके बाद में हम बात करते हैं रिलेशनल ऑपरेटर की। तो इक्वल टू है, not equal to, greater than, less than, greater than equal to, less than equal to. अब ये हम इस्तेमाल करेंगे जब हम बात करेंगे इफ स्टेटमेंट की या फ्लो ऑफ कंट्रोल की। दो मिनट उदाहरण के लिए फिर से मैं अपने पाइथन शेल पे आ जाता हूं। अभी हमने x में कितना डाला था 12, y में कितना डाला 7। अब अगर मैं यहाँ पर x डबल इक्वल टू y करूं, अर्थात क्या x और y की वैल्यू बराबर है, तो देखिए ये आपको आंसर दे रहा है y, क्योंकि ये बराबर नहीं है। लेकिन अगर x is greater than y कर दें तो ये बिल्कुल सही दिखा रहा है answer. x is less than y अगर आप कर दें तो ये आपको दिखाएगा आंसर फॉल्स है। और x is not equal to y करें तो भी आपको आंसर देगा, लेकिन हमने गलत कर दिया, नॉट इक्वल टू होना चाहिए, y कर दीजिए तो it is showing us true, मतलब x y के बराबर नहीं है। तो इस प्रकार से हम रिलेशनल ऑपरेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक वैल्यू ली z की 12। अब अगर आप फिर से x लें तो 12, y लें तो 7 और z लें तो ये 12 दिखा रहा है। अब अगर हम लिखते हैं x डबल इक्वल टू z तो ये ट्रू दिखा रहा है। अगर मैं लिखता हूं y डबल इक्वल टू z तो ये फॉल्स दिखा रहा है। लेकिन अगर यहीं पे हम लॉजिकल ऑपरेटर लगा दें x double equal to equal to z और एंड लगा के अगर लिखें y double equal to equal to z, तो अगर ये दोनों ट्रू होगा तो आंसर ट्रू आएगा, अन्यथा फॉल्स आएगा। तो देखिए एंड में क्या होगा, एक ट्रू है x इक्वल टू z, यहाँ पे देखिए जब x और z को कंपेयर किए तो ट्रू आया, Y को जब z से कंपेयर किए तो फॉल्स आया, तो एक ट्रू और एक फॉल्स हो गया और बीच में हमने एंड डाला तो आंसर क्या आएगा, फॉल्स आएगा। अर्थात लॉजिकल ऑपरेटर जो होते हैं जैसे एंड हुआ, और हुआ, नॉट हुआ, ये मल्टीपल कंडीशंस को या कंपैरिजन को कंबाइन करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। एंड ऑपरेटर आपको तभी आंसर ट्रू रिटर्न करेगा जब दोनों ही कंडीशन क्या होती हैं, ट्रू होती है। लेकिन अगर यहां पर हम और लगा देंगे तो और के केस में केवल जब दोनों कंडीशन फॉल्स होगी तभी आंसर फॉल्स आएगा, अन्यथा सभी कंडीशन में आंसर क्या आता है, ट्रू आता है। अब इसी कोड को मैं फिर से लिख दूं x double equal to z और यहां पर और लगा के मैं लिख दूं y double equal to equal to z, आप एंटर करें तो देखिए ये आपको यहाँ पर ट्रू दिखा रहा है। तो इस प्रकार से एंड और और का इस्तेमाल किया जाता है। डिटेल में इसकी चर्चा फिर से फ्लो ऑफ कंट्रोल में करेंगे। तो ये तो बात हुई हमारे रिलेशनल ऑपरेटर की। इसके बाद में हम बात करते हैं हमारे असाइनमेंट ऑपरेटर की, जिसमें मुख्यतः इक्वल टू होता है और इसी के डिफरेंट वर्जन बना दिए गए हैं, जैसे plus equal to, minus equal to, division equal to या स्लैश इक्वल टू या मॉडलो इक्वल टू। आइए इसको भी उदाहरण से मैं आपको समझा देता हूं, या जैसे फ्लोर इक्वल टू या एक्सपोनेंट इक्वल टू। अब मान लीजिए मैंने x में डाल दिया यहां पर 10, ये मेरा असाइनमेंट ऑपरेटर हो गया। अब अगर मैं लिखता हूं x plus equal to 10, इसका मतलब क्या है, x equal to x plus ten, तो इसका आंसर आएगा 20। अगर आप लिखते y इक्वल टू 9 और अगर आप फिर लिखते y इक्वल टू या प्लस इक्वल टू x, तो ये हो जाता y equal to y plus x, अर्थात 10 प्लस 9 इक्वल टू 29। तो इस प्रकार से हम असाइनमेंट ऑपरेटर को इस्तेमाल करते हैं। मैं एक बार थोड़ा इसको एक्सपेंड करके आपको बता देता हूं। तो जैसे आपने लिखा x plus equal to y, इसका मतलब हो गया x equal to x plus y। और जब आप लिखते हैं x slash equal to y, इसका मतलब होता है x equal to x slash y। इसी प्रकार से जब आप लिखते हैं y into equal to ten, इसका मतलब होता है y equal to y multiplied by what, your ten। तो अगर y की मान लो वैल्यू आपने 5 दी तो 5 इंटू टेन इक्वल टू फिफ्टी, तो y इंटू टेन करेंगे तो 50 आ जाएगा। इसी प्रकार से अगर आप लिखते हैं y mod equal to x, तो इसका मतलब हुआ y इक्वल टू y को आप मॉड कर दो x से, जो रिमाइंडर बचेगा वो y में चले जाएगा। अब मान लो आपके x में है 5 और y में आपने डाला 7, तो सेवन मॉड फाइव बचा दो, तो ये दो कहाँ चले गया मेरे y में, मतलब y की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू आएगी। एक बार इसको हम रन करके देखते हैं पाइथन शेल में। तो मैंने बोला हम y में हमने डाल दिया सेवन, x में हमने डाल दिया फाइव। अब हमने बोला y mod equal to x, execute हो गया, y किया तो आंसर आ गया हमारा टू। इस प्रकार से हम ये असाइनमेंट ऑपरेटर्स को समझ सकते हैं। बाकी जानकारी के लिए आप एक बार अपनी बुक जरूर देख लें। इसी प्रकार से लॉजिकल ऑपरेटर जो अभी मैंने आपके साथ चर्चा की, तो ये एग्जाम्पल्स आप यहाँ से देख सकते हैं। हम फ्लो ऑफ कंट्रोल में इसकी चर्चा करेंगे। उसी प्रकार से जो आइडेंटिटी ऑपरेटर है, इसका इस्तेमाल हम ये समझने के लिए करते हैं कि कोई वेरिएबल की जो वैल्यू है वो एक पर्टिकुलर टाइप की है कि नहीं है। जैसे इसमें मेनली हम इस्तेमाल करते हैं इज का और इज नॉट का। अर्थात जैसे हमने नम वन में डाला फाइव, तो क्या मेरे नम वन का डेटा टाइप इंटीजर है? तो अगर हम इज लगा देंगे तो ये ट्रू दिखा देगा, और उसी प्रकार से अगर आप इज नॉट कर देंगे तो ये आपको फॉल्स दिखा देगा। So this is your identity operator. और उसी तरह से मेंबरशिप ऑपरेटर ज्यादातर हम जो सीक्वेंसेस यूज करते हैं, मतलब जब हम लिस्ट की बात करेंगे, टपल्स की बात करेंगे, वहां पर हम इस इन या नॉट इन का इस्तेमाल करते हैं ये जानने के लिए कि जैसे मान लीजिए एक लिस्ट है, इसमें मल्टीपल वैल्यूज हैं, तो क्या कोई एक पर्टिकुलर वैल्यू उस लिस्ट का पार्ट है, तो वहां पर हम इन ऑपरेटर का इस्तेमाल करते हैं। तो इसकी चर्चा हम फिर से करेंगे जब हम लिस्ट के बारे में पढ़ेंगे। फिलहाल मैं इस पे ज़्यादा समय नहीं दूंगा क्योंकि हमारा मेन फोकस है पाइथन के फंडामेंटल्स को अंडरस्टैंड करना। तो ये जो थ्योरेटिकल पार्ट है, इसके प्रैक्टिकल एग्जीक्यूशन ऑटोमेटिकली हमारी जब हम लिस्ट को डिस्कस करेंगे, वहाँ ट्रेवर्सिंग करेंगे, वहाँ पे कैरेक्टर है कि नहीं किसी पर्टिकुलर पोजीशन पे, ये सब चेक करेंगे, प्रोग्राम बनाएंगे, तो इसको जरूर डिस्कस करेंगे। इसके बाद में हम बात करते हैं एक्सप्रेशंस की। Now when you see the definition of this expression in your book, कि एक्सप्रेशन जो होता है it is combination of constant variables and what the operators. तो बेसिकली जो भी आप एक समीकरण तैयार करते हो, जो भी फॉर्मूला आप बनाते हो, जैसे कि आप यहाँ पे एग्जांपल्स भी देख सकते हैं 3.0 प्लस 3.14, तो यहाँ पर ये क्या है, दो वैल्यूज हैं जिसमें हम ऑपरेटर का इस्तेमाल करते हुए इस एक्सप्रेशन को रेडी कर रहे हैं। यहाँ पर आप देखते हैं आपने एक वेरिएबल लिया, उसमें से आपने एक इंटीजर वैल्यू को क्या किया, फ्लोट वैल्यू को आपने क्या किया, माइनस किया, तो ये भी हमारा एक एक्सप्रेशन है। एक्सप्रेशन एक सिंगल और इंडिपेंडेंट या इंडिविजुअल या स्टैंड अलोन वेरिएबल या वैल्यू भी हो सकता है, जैसे ये नम है, जैसे ये हंड्रेड है। एक्सप्रेशन जो होता है वो हमेशा जब आप उसको इवेल्युएट करते हैं तो वो आपको एक आंसर प्रोवाइड करता है। So this is something about the expression. जैसे यहाँ पर कैरेक्टर प्लस कैरेक्टर को भी हमने प्रयोग किया हुआ है। ना एक्सप्रेशन को हम सॉल्व करें उसके पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है That is called your precedence of operator. Now precedence of operator का मतलब ये है कि किसी दिए हुए एक्सप्रेशन में कौन सा ऑपरेटर पहले इवैल्यूएट होगा या कौन से ऑपरेटर का एग्जीक्यूशन पहले होगा। जैसे मान लीजिए आपने लिखा वन प्लस टू माइनस थ्री, तो क्या इस एक्सप्रेशन में पहले प्लस होगा या माइनस होगा? या आपने लिखा three into six plus seven divided by two, तो क्या इसमें पहले प्लस होगा या मल्टीप्लिकेशन होगा या स्लैश होगा? तो ये sequence of execution of this operator is determined by you know the precedence, या इसी को हम प्रेसिडेंस ऑफ ऑपरेटर बोलते हैं। यदि आप इसके चार्ट को देखें यहाँ पर, तो सबसे पहले तो हाईएस्ट प्रेसिडेंस में एक बात याद रखें, सबसे ज्यादा प्रेसिडेंस अगर किसका होता है तो that is your arithmetic. Arithmetic के बाद में रिलेशनल, और रिलेशनल के बाद में बात आती है हमारे लॉजिकल की। और यदि आप इसे डिटेल में समझना चाहते हैं तो आप अपनी बुक में इस टेबल को देख सकते हैं। नाउ सबसे हाईएस्ट प्रेसिडेंस आप ध्यान रखें एक्सपोनेंशिएशन का होता है, और जैसे मैंने आपको बताया सबसे लीस्ट में होता है आपका लॉजिकल, और लॉजिकल के ऊपर में होता है आपका मेंबरशिप, और उसके ऊपर होता है आइडेंटिटी, उसके ऊपर में है असाइनमेंट, और उसके ऊपर होता है इक्वालिटी, या ये जितने भी कंपैरिजन है रिलेशनल ऑपरेटर ये असाइनमेंट के पहले होते हैं, अर्थात असाइनमेंट ऑपरेटर की प्रायोरिटी लिस्ट होती है। और उसके ऊपर में जैसे मैंने आपको बताया कि पूरे अरिथमेटिक ऑपरेटर होते हैं, जिसमें कि हाईएस्ट एक्सपोनेंशियल, फिर उसके बाद प्लस माइनस एंड अदर्स। एक बात का और ध्यान रखेंगे कि अगर इक्वल प्रेसिडेंस ऑफ ऑपरेटर होते हैं किसी एक्सप्रेशन में तो उसका इवैल्यूएशन जो होता है वो लेफ्ट से राइट की ओर होता है। आइए इसका एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज that आपने लिखा one plus two plus three plus four. अब यहाँ पर ये प्लस तीनों ही सेम है और इनका प्रेसिडेंस भी सेम है, तो ऐसे में इवैल्यूएशन लेफ्ट से राइट होगा, मतलब पहले ये होगा three plus three plus four, फिर इस थ्री प्लस थ्री को ये ऐड करेगा सिक्स, फिर प्लस फोर, देन ये ऐड होके आंसर क्या आएगा, टेन आएगा। This is what the step number one, this is step two, step three and this is what your step four. तो आई होप आपको ये समझ में आ रहा होगा। अब मान लीजिए आपने एक एक्सप्रेशन लिखा one plus six divided by three minus four. अब अगर आप इसको इवेल्युएट करेंगे तो यहाँ पर डिवीजन का प्रेसिडेंस सबसे ज्यादा है, तो ये क्या होगा one plus two minus four. अब यहाँ पे ये प्लस और माइनस सेम प्रेसिडेंस है, तो पहले लेफ्ट वाला इवेल्युएट होगा तो ये थ्री माइनस फोर हो जाएगा, इसके बाद में इसका आंसर आ जाएगा minus one. So this is step one, this is step two, this is step three and this is what your step four. इसी प्रकार से एक और एग्जांपल लेते हैं, eighteen divided by three minus four multiplied by two plus मैंने ब्रैकेट में डाला सिक्स प्लस टेन। अब अगर आपको इसको एग्जीक्यूट करना है तो सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व होगा, तो eighteen by three minus four into two plus यहाँ पे ये हो जाएगा सिक्सटीन। इसके बाद डिवीजन और मल्टीप्लीकेशन में सबसे पहले क्या होगा, हम डिवीजन करेंगे तो this will be six minus four into two plus sixteen. इसके बाद ये होगा six minus into that is eight, then plus sixteen that is sixteen actually, then six minus eight minus two, then उसके बाद plus sixteen and this will be your fourteen. So this is step one, step two, step three, step four, step five and step six. So this is how we can solve expression and we can understand this operator precedence. आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं डिबगिंग की या एरर्स की। देखिए, जब आप कोई प्रोग्राम रेडी करते हैं तो ऑब्वियसली उसमें गलतियां भी हो सकती हैं। इन गलतियों को हम एरर के नाम से जानते हैं और इन गलतियों को पहचानने का और पहचान कर उसे रिमूव करने का और फिर से उसे करेक्ट करके या दूसरे तरीके से उन्हें करेक्ट करने का जो पूरा प्रोसेस होता है उसे ही हम डिबगिंग के नाम से जानते हैं। So the process of identifying and removing such mistake, also known as bugs or you can say the error from a program, is called what? Debugging. तीन टाइप के एरर्स होते हैं, सिंटैक्स, लॉजिकल और रन टाइम। आइए इसे डिटेल में समझते हैं। So like I said, syntax error, runtime error and logical error, there are three different type of errors. सबसे पहले हम बात करते हैं हमारे सिंटैक्स एरर की। सिंटैक्स एरर का मतलब होता है these are basically you know typo errors. दूसरे तरीके से if you type code against rule of Python is what called your syntax error. उदाहरण के तौर पे जैसे मान लो आपने लिखा x, मैंने यहाँ पे फंक्शन लगाया इनपुट ब्रैकेट में जाके हमने लिखा enter a number, inverted comma लगाया और हम ब्रैकेट लगाना भूल गए। उसके बाद में जैसे आपने लिखा प्रिंट, अब यहाँ पर आपने लिख दिया रिजल्ट, कॉमा लगा के x। अब होगा क्या, यहाँ पर देखिए ये एक ब्रैकेट आपने मिस कर दिया, ये मेरा सिंटैक्स एरर है। यहाँ पर ये जो मैसेज है देखिए रिजल्ट को पहले ट्राई करेगा क्या ये वेरिएबल है, तो आपको एरर दिखाएगा कि रिजल्ट नाम का कोई भी वेरिएबल आपके प्रोग्राम में डिक्लेयर्ड नहीं है। तो मतलब या तो आप इसको पहले यहाँ पे रिजल्ट नाम से वेरिएबल बना दो, या फिर आपको इसको स्ट्रिंग के रूप में या मैसेज के रूप में पास करना होगा प्रिंट में, या हो सकता है अगली बार जब आप प्रिंट को स्पेलिंग करें तो पी आर एन टी कर दें और आई को आप ना लिखें एक्स लिख दें। तो इस तरह के जो एरर्स होते हैं इनको हम सिंटैक्स एरर के नाम से जानते हैं। तो ये तो इजी है क्योंकि ये कंपाइल टाइम एरर्स होते हैं।
अर्थात जब आप कोड बनाते हैं तो उस कोड के कंपाइल या रन होने के पहले ये एरर आ जाते हैं। इसी प्रकार से दूसरा होता है जिसे हम जानते हैं रन टाइम एरर के नाम से। अब जैसा इसका नाम है, मतलब ऐसे एरर जो आपके ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन आते हैं, errors which occurs during execution of program and due to which program abrupted abnormally. अर्थात आपने प्रोग्राम रन किया, आपने कुछ गलत वैल्यू डाल दी जिसकी वजह से प्रोग्राम क्या हुआ, रन टाइम एरर आ गया और प्रोग्राम अचानक से पूरा क्लोज हो गया। चलिए एक उदाहरण से इसको समझते हैं। हमने डाला x में 5, हमने डाला फिर इसके बाद y में 2। अब अगर आप x अपॉन y करें तो it is showing you 2.5। Y में मैंने 0 डाल दिया। अब x अपॉन y अगर आप करें तो यहाँ पर ये आपको एरर शो कर रहा है। It is telling you that it is zero division error. देखिए पाइथन में क्या है, कुछ रन टाइम एरर होते हैं जिनको वो हैंडल करता है, जिसे हम एक्सेप्शन के नाम से जानते हैं। जब आप ग्रेड 12 में पहुंचेंगे तब आप इसके बारे में पढ़ेंगे एक्सेप्शन हैंडलिंग के। एक्सेप्शन हैंडलिंग का पर्पज होता है कि किसी भी प्रोग्राम को अचानक टर्मिनेट होने से बचा देना। लेकिन जब आपने x अपॉन वाई यहाँ पर किया और जब y की वैल्यू 0 थी तो ये इनफाइनाइट हो जाएगा, तो इसका मतलब प्रोग्राम इनफाइनाइट मोड में चलेगा या एब्रप्ट हो गया। So this kind of errors are called run time errors. और इसी तरह से एक और टाइप ऑफ एरर होता है जिसे हम जानते हैं लॉजिकल एरर के नाम से। लॉजिकल एरर का मतलब ये रहता है कि जहां कोड तो बिल्कुल एकदम करेक्ट होता है, लेकिन कोड के अंदर जो लॉजिक आया है वो रॉन्ग होता है। अब इसमें क्या होता है कि प्रोग्राम जो होता है वो सक्सेसफुली रन तो होता है, लेकिन जो आंसर आता है वो अनएक्सपेक्टेड होता है। मतलब अगर आपके प्रोग्राम में लॉजिकल एरर है तो आप उसको ट्रेस तो कर नहीं पाओगे, क्योंकि कंपाइल होने के बाद वो बढ़िया से चलेगा भी, रन भी होगा। लेकिन जब आप रन करोगे, वैल्यू डालोगे और आपको जो डिजायर्ड आउटपुट चाहिए वो आपको बिल्कुल नहीं प्राप्त होता है। इसका मतलब उस प्रोग्राम का जो लॉजिक आपने लगाया है वो गलत लगाया है। मैं एक उदाहरण से बताता हूं। मान लीजिए हमको वॉवेल चेक करने का प्रोग्राम बनाना है। हमने x में डाल दिया a, हमने इफ लगाया, अब हमने लिखा x double equal to a, इसके बाद में हमने यहाँ पर और ऑपरेटर लगाया और बाकी सबको लिख दिया। अब इस प्रोग्राम को जब आप रन करेंगे, देखिए ये वॉवेल कॉन्सोनेंट चेक करने का प्रोग्राम है और हमने बोला कि ये ए ई आई ओ you इन पांचों में से कोई भी वैल्यू x की वैल्यू के बराबर होगी, इसका मतलब आंसर वॉवेल आएगा। हमने यहाँ पर x में डाल दिया a, इसका मतलब ये हुआ कि ये कंपेयर करेगा a को किससे, x से, तो बिल्कुल सही मिलेगा, आपको आंसर मिल जाएगा वॉवेल।
अब मान लीजिए अगर आपने यहाँ पे डाल दिया ई, तो भी जब इस एक्सप्रेशन को ये एग्जीक्यूट करेगा तो ये x का कंपैरिजन सिर्फ a से करेगा, ना कि e से या बाकी अन्य वैल्यू से, क्योंकि उसका कंपैरिजन यहीं पे खत्म हो जाएगा और बाकी और के बाद जो लिखे उसको वो रीड ही नहीं कर पाएगा। लेकिन यहाँ पर सिंटैक्स में कोई भी गलती नहीं है और आपको गलती दिखाएगा भी नहीं। तो आप जब इस कोड को रन करोगे ई के साथ वैल्यू के साथ में, तो ये आपको इसको कॉन्सोनेंट बताएगा। आप बोलेंगे तो फिर इस समस्या का समाधान क्या है? तो समस्या का समाधान ये है कि आप और तो लगाएंगे, लेकिन हर एक वॉवेल की वैल्यू के साथ इस x का कंपैरिजन करना पड़ेगा। तो इस कोड को मुझे कन्वर्ट करने के बाद दूसरे तरीके से लिखना होगा। मैं इसे मिटा के आपको लिख के दिखाता हूं। तो ये है हमारा कोड। अब आप ध्यान से देखें, यहाँ पे x को हर बार मैंने A E I O U के साथ इंडिपेंडेंटली कंपेयर किया है। अब जब आप इस कोड को एग्जीक्यूट करेंगे और अगर आप ई डालेंगे तो ये चेक करेगा क्या ये ए कंपेयर हो रहा है x से, तो नहीं हो रहा है। फिर ये चेक करेगा आगे चल के ई का कंपैरिजन x से, देखेगा हो रहा है, हो रहा है मतलब ये दिखा देगा इसको वॉवेल। तो ये होता है लॉजिकल एरर कि किस तरह से आप जो प्रोग्राम लिखते हैं उसके लॉजिक में फॉल्ट आ जाता है। आप कोड तो एग्जीक्यूट करते हैं, प्रोग्राम रन भी होता है, इनपुट भी होता है, आउटपुट भी आता है, लेकिन आउटपुट जो आप चाहते हैं वो कभी आपको नहीं मिलता है। तो लॉजिकल एरर को ट्रेस करना सबसे कठिन भी होता है, ये भी बात बिल्कुल आप ध्यान में रखें। तो ये तो हुई पूरी बात हमारे you know the chapter number 5 getting started with Python. So after learning Python fundamentals, I mean chapter number 5 जो अभी हमने देखा गेटिंग स्टार्टेड विद पाइथन, उसके बाद अब हम बात करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 6 की। एक्चुअली चैप्टर नंबर 6 का मतलब हम बात कर रहे हैं एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक की। तो इसमें जो हम बात करेंगे that is flow of control की। एंड फ्लो ऑफ कंट्रोल में बेसिकली होता क्या है, it's actually about the order of execution of the statements. Order of the execution of the statement का मतलब ये है, जैसे मैं यहाँ पर एक छोटा सा प्रोग्राम लिखता हूँ। So now you see this code, यहाँ पे ये चार स्टेटमेंट मैंने लिखे हुए हैं। जब आप इस कोड को एग्जीक्यूट करेंगे तो सबसे पहले ये वाली लाइन एग्जीक्यूट होगी, फिर ये वाली लाइन एग्जीक्यूट होगी, फिर ये लाइन एग्जीक्यूट होगी, फिर ये वाली। तो इसका मतलब अगर आप इस प्रोग्राम के फ्लो को देखें तो ये क्या हो रहा है, टॉप से बॉटम की ओर पूरे सीक्वेंस में फॉलो हो रहा है। मतलब वन बाई वन ये पूरा जो एग्जीक्यूशन है, ये जितने भी स्टेटमेंट्स हैं इन सब का एक सीक्वेंस में एग्जीक्यूशन हो रहा है। तो ये जो sequence of execution of statement है, इसको ही हम फ्लो ऑफ कंट्रोल के नाम से जानते हैं। आइडियली देखिए, हमने यहाँ पे लिखा है कि फ्लो ऑफ कंट्रोल जो होता है ये दो तरीके से हम मैनेज करते हैं, एक तो सिलेक्शन और एक रिपीटेशन। बिल्कुल सही बात है, इसमें तीसरा एक पॉइंट हम दे सकते हैं जिसकी हमको कंट्रोल करने की जरूरत नहीं होती, जो बाय डिफॉल्ट होता है, वो होता है सीक्वेंस। तो ये जो प्रोग्राम था जहां पे सारे स्टेटमेंट एक सीक्वेंस में एग्जीक्यूट हो रहे हैं, इस फ्लो को हम बोलते हैं सीक्वेंशियल फ्लो। सो नाउ जैसा यहाँ पे लिखा हुआ है कि flow of control can be implemented using two control structures, एक है आपका सिलेक्शन, एक है आपका रिपीटेशन। तो अब हम समझते हैं कि सिलेक्शन क्या है, रिपीटेशन क्या है, इनका इंपॉर्टेंस क्या होता है और इनके द्वारा किस तरह से प्रोग्राम के फ्लो को कंट्रोल किया जाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं सिलेक्शन की। वेल, सिलेक्शन का मतलब होता है डिसीजन मेकिंग। आप देखें यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग का मतलब क्या है? जैसे मान लीजिए मैंने आपसे क्वेश्चन किया कि 10 क्या है, क्या ये इवन नंबर है, क्या ये ऑड नंबर है, तो आप आंसर देंगे कि 10 जो है वो एक इवन नंबर है। Now the question is that कि how can you say that कि this is an even number. तो हम ये कहते हैं कि जो भी नंबर है अगर हम उसको 2 से पूरा डिवाइड करें और उसका जो रिमाइंडर है वो 0 के इक्विवेलेंट हो, अर्थात if number divisible by 2 completely, इसका मतलब अगर ये बात सही हो गई तो ये इवन नंबर होगा, अगर ये बात गलत हो गई मतलब ये फॉल्स हो गई कंडीशन, तो ये क्या हो जाएगा, ऑड नंबर कहलाएगा। तो कहने का तात्पर्य ये है कि किसी भी नंबर का इवन या ऑड होना डिपेंड करता है एक कंडीशन के ऊपर में। इस कंडीशन की बेसिस पे ही हम निर्धारित कर रहे हैं कि क्या रिजल्ट होगा। तो यही चीज आपके प्रोग्रामिंग में भी होती है कि मान लीजिए अगर आपको इवन ऑड चेक करने का प्रोग्राम बनाना है तो वहां पर आपको कुछ इस तरह से कंडीशन इंप्लीमेंट करनी होगी और इस कंडीशन की बेसिस पे फिर आपको स्टेटमेंट्स लिखने होते हैं। इसी बात को हम यहां पर कहते हैं इन शॉर्ट डिसीजन मेकिंग। तो सिलेक्शन का मतलब है वर्किंग विद कंडीशन। इसे हम कंडीशनल के नाम से भी जानते हैं, हालांकि ये जो वर्ड है ये हम एल्गोरिदम में इस्तेमाल करते हैं। थोड़ा बेहतर तरीके से अगर बोला जाए तो we can say that performing operation, operation का मतलब जहां पर सीक्वेंस ऑफ स्टेटमेंट्स को आप लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट करते हैं या जो सेट ऑफ स्टेटमेंट्स होते हैं उनका एग्जीक्यूशन डिपेंड करता है किसी कंडीशन पे। अगर कंडीशन ट्रू होगी तो क्या एक्शन होगा, कंडीशन फॉल्स होगी तो क्या एक्शन होगा। यहां पर मैं फिर से इसे एक बार डिफाइन कर देता हूं। जैसे ये हमारी कंडीशन है, कंडीशन ट्रू भी हो सकती है, फॉल्स भी हो सकती है। हमने बोला कि अगर कंडीशन ट्रू होगी तो एक्शन नंबर 1 होगा, अगर कंडीशन फॉल्स होगी तो एक्शन नंबर 2 को हम परफॉर्म करेंगे। So this is something called working with condition. Python programming में कंडीशन इंप्लीमेंट करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं इफ एल्स स्टेटमेंट का, और इफ एल्स को इस्तेमाल करने का जो सिंटेक्स है आप देख सकते हैं यहां लिखा है। आप पहले इफ लिखते हैं, यहां पर ये जो आई है ये स्मॉल लेटर होगा, देन आप कंडीशन देते हैं, अगर कंडीशन ट्रू हो गई तो क्या स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, अन्यथा अर्थात उसके लिए हम एल्स लिखते हैं, और फिर अगर कंडीशन फॉल्स हो गई तो क्या होगा वो स्टेटमेंट हम एल्स में जाके लिखते हैं। तो ये जो स्टेटमेंट है जब कंडीशन ट्रू होती है तब एग्जीक्यूट होता है, एल्स पार्ट में जो स्टेटमेंट होता है वो कंडीशन तब एग्जीक्यूट होती है सॉरी, स्टेटमेंट तब एग्जीक्यूट होता है जब कंडीशन क्या होती है, आपकी फॉल्स होती है। एक बात और आपको मैं बता दूं कि जब हम कंडीशन का निर्माण करते हैं हमारे इफ स्टेटमेंट, जैसे आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इस कंडीशन को बनाने के लिए यहाँ पर ये मैं कंडीशन को पॉइंट करके बता रहा हूं। कंडीशन का मतलब हम यहाँ पर इसके लिए किसी न किसी प्रकार के कंपैरिजन ऑपरेटर का इस्तेमाल करते हैं। अब कंपैरिजन ऑपरेटर अभी हमने पहले इसके चैप्टर में देखा कि जैसे इक्वल टू के लिए double equal to, not equal to के लिए हम ये एक्सक्लेमेशन मार्क के साथ इक्वल टू यूज करते हैं, ग्रेटर देन सिंबल है, लेस देन सिंबल है। तो इस प्रकार से ये जितने भी कंडीशनल ऑपरेटर हमने देखे थे ये सब हम प्रयोग करते हैं हमारे इफ स्टेटमेंट में कंडीशन के निर्माण के लिए। ये तो बात हुई what is this selection, what is this if else statement. आइए एग्जाम्पल से इस पूरे कॉन्सेप्ट को समझते हैं। Suppose that I want to display larger between two numbers. ना दो नंबर से दो नंबर में बड़े नंबर को यदि आप डिस्प्ले करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आप दो नंबर इनपुट करेंगे, तो मैं उसके लिए स्टेटमेंट लिख देता हूं। सो ये अब आप देखिए मैंने दो नंबर इनपुट किए एक्स और वाई में। अब हमें चेक करना है कि इन दोनों में से कौन सा नंबर बड़ा है। तो यहां पर सबसे पहली बात तो ये कि डिसीजन मेकिंग के लिए हम इफ का इस्तेमाल करेंगे। अब हम इन एक्स और वाई को आपस में कंपेयर करेंगे और इसके लिए हम लिखेंगे if x is greater than y. आप चाहे तो यहाँ पर ब्रैकेट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, बट पाइथन में इसकी आवश्यकता फिलहाल नहीं है, इसलिए हम डायरेक्ट लिख सकते हैं if x is greater than y. उसके बाद में हम ये कोलन लगाएंगे। जैसे ही आप एंटर करेंगे हम ये देखेंगे कि अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई तो क्या आंसर आएगा। तो we will say x is larger. तो हम यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट का प्रयोग करेंगे और इसके अंदर में जाके सबसे पहले हम x की वैल्यू को डिस्प्ले करेंगे, कॉमा लगा के स्पेस देके हम लिख देंगे इज लार्जर। और अगर आप इसे और बेटर तरीके से डिस्प्ले करना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं larger than y. And after that अगर ये कंडीशन हमारी फॉल्स हो जाएगी तो we can write this else part और इसमें जाके हम लिख देंगे print y is larger than x. So overall this is how we all can understand कि कैसे हम इफ स्टेटमेंट का प्रयोग करके कंडीशनली हम अपने प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। सो, चलिए एक और प्रोग्राम देखते हैं और इस बार हम बात करते हैं write a program to check whether a number is even और ऑड। तो सबसे पहले तो आपको ऑब्वियसली एक नंबर इनपुट करना होगा, तो मैं इनपुट का स्टेटमेंट लिख लेता हूं। इनपुट करने के बाद अब हमें ये चेक करना होगा कि ये नंबर क्या टू से पूरा डिविजिबल है। तो टू से पूरा डिवाइड करने का मतलब ये है कि हम x को दो से भाग दें और यदि इसका जो रिमाइंडर है वो जीरो के बराबर होगा तब इस सिचुएशन में हम ये कह सकते हैं कि ये पूरा डिविजिबल है। इसका तात्पर्य ये हुआ कि हम इस कंडीशन को डालेंगे इफ के साथ में। अगर ये कंडीशन अब ट्रू हो गई तो हम यहाँ पर एक मैसेज दे देंगे कि x जो है इज इवन नंबर, अन्यथा हम लिखेंगे एल्स। अगर ये कंडीशन फॉल्स हो गई अर्थात ये x2 से डिविजिबल नहीं है तो हम लिख देंगे print X is not even number या इज ऑड नंबर. तो this is how we all can see कि कैसे हमने इफ का प्रयोग करके हमारा प्रोग्राम बनाया। ना यदि आप इन दोनों प्रोग्राम को देखें तो आप ये पाएंगे कि देखिए इसमें केवल एक इफ का प्रयोग हुआ है और केवल एक ही कंडीशन है। उसी तरह से अगर आप प्रीवियस प्रोग्राम को देखें जहां पर हमने लार्जर बिटवीन टू नंबर का प्रोग्राम बनाया, यहां पर भी आप देखेंगे कि केवल हमने एक ही if else statement का प्रयोग किया है और केवल एक ही कंडीशन इसमें इंप्लीमेंट की। लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि जब भी आप प्रोग्रामिंग करें तो आपको यदि कंडीशन इंप्लीमेंट करना है तो हमारा काम केवल एक ही इफ से हो जाए। कई बार हमको एक सिलेक्शन की जगह मल्टीपल सिलेक्शन करने की भी आवश्यकता पड़ती है। तो चलिए फिर हम मल्टीपल सिलेक्शन या यूं कहें कि हम मल्टीपल इफ स्टेटमेंट को भी समझ लेते हैं। तो मल्टीपल सिलेक्शन का मतलब जैसा अभी हमने देखा कि हम बात कर रहे हैं मल्टीपल कंडीशंस की। कहने का मतलब यह है कि जब आपको एक से ज्यादा दी हुई कंडीशंस के आधार पर स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करना होता है तब हम मल्टीपल सिलेक्शन की बात करते हैं या मल्टीपल कंडीशन की बात करते हैं। और यहां पर अगर आपको केवल एक इफ का प्रयोग करने से कार्य नहीं हो रहा है तो हम मल्टीपल इफ या इसे दूसरे तरीके से कहें इफ एलिफ का भी प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूंगा, वो ये कि हम जब मल्टीपल इफ का प्रयोग करते हैं साथ ही साथ हमारे पास एक ऑप्शन होता है लॉजिकल ऑपरेटर्स का। हम लॉजिकल ऑपरेटर का भी इस्तेमाल इस दौरान अर्थात इफ एलिफ का प्रयोग करते समय कर सकते हैं। लॉजिकल ऑपरेटर एक्चुअली क्या करता है, आपकी जो मल्टीपल कंडीशंस होती हैं उनको ये कंबाइन करने का कार्य करता है और जब ये इसको कंबाइन करता है तो इसके आधार पर ये आपको एक सिंगल उत्तर देता है या एक सिंगल आंसर प्रोवाइड करता है। जैसे मान लीजिए आपके पास ये कंडीशन एक है, ये कंडीशन नंबर दो है। अब लॉजिकल ऑपरेटर में हम जानते हैं, हमने थोड़ा सा देखा था कि एंड ऑपरेटर होता है, और ऑपरेटर होता है और नॉट ऑपरेटर. मुख्यतः हम यहाँ पे बात कर रहे हैं एंड और और ऑपरेटर की। अब मान लीजिए आपने इन दोनों के बीच में एंड लगा दिया, अर्थात C1 और C2 के बीच में यदि हम एंड को प्लेस कर दें, इसका मतलब जब ये दोनों ही कंडीशन ट्रू होंगी तभी हमको इसका आंसर क्या मिलेगा, ट्रू मिलेगा। अगर यहां पर कोई भी एक कंडीशन या दोनों ही कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी तब जो इसका फाइनल आंसर होगा वो हमेशा फॉल्स होगा। तो इस प्रकार से लॉजिकल ऑपरेटर क्या कर रहा है, एक से ज्यादा कंडीशन को कंबाइन करके एक सिंगल उत्तर आपको प्रदान करने की कोशिश कर। तो जब आप मल्टीपल इफ की बात करते हैं तो हो सकता है आप लॉजिकल ऑपरेटर का भी इस्तेमाल वहां कर रहे होंगे। अब बात आती है कि इस मल्टीपल इफ को यदि आप पाइथन प्रोग्रामिंग में प्रयोग करेंगे तो इसका सिंटेक्स क्या होता है। देखिए, जब आप पहला इफ लगाएंगे तो सिंपल डायरेक्ट जैसे आप इफ लिखते हैं वैसे ही लिखेंगे। उसके बाद आपने कंडीशन लगाई, कंडीशन के बाद में यदि ये कंडीशन ट्रू होगी तो कौन सा स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा।
वो आप लिखते हैं। अब मान लीजिए अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं है और इसके बाद में फिर से आपको कोई कंडीशन डालनी है, तो आप नेक्स्ट जब आप इफ लगाएंगे तो वहां पर हम उसे लिखते हैं एलिफ और उसके बाद कंडीशन और उसके बाद में फिर उस कंडीशन के ट्रू होने पर क्या कार्य होगा उससे संबंधित स्टेटमेंट। और इस प्रकार से कई एलिफ को आप क्या कर सकते हैं, अपनी कंडीशन या आवश्यकता के अनुसार अपने प्रोग्राम में प्रयोग करते हैं। और फाइनली यदि जितने भी आपने इफ और एलिफ स्टेटमेंट लगाए, यदि कोई भी सक्सेसफुली एग्जीक्यूट नहीं होगा तो उसके लिए हम यहाँ पर फाइनल एल्स स्टेटमेंट लगाते हैं। तो ये एल्स का जो स्टेटमेंट है ये तभी एग्जीक्यूट होगा जब ऊपर दिए हुए कोई भी इफ या एलिफ के स्टेटमेंट ट्रू ना हो या उनकी कंडीशन ट्रू ना हो। आइए अब इसे उदाहरण से समझते हैं। हम बात कर रहे हैं लार्जेस्ट अमंग थ्री नंबर्स की, मतलब हम एक प्रोग्राम बनाएंगे जिसमें तीन नंबर्स इनपुट करेंगे, उसमें जो सबसे बड़ी संख्या होगी वो हमें डिस्प्ले करना है। तो ऑब्वियसली सबसे पहले तो आप तीन नंबर इनपुट करेंगे, तो मैं यहाँ पर तीन वेरिएबल लेता हूँ x, y और z, और इन तीनों में हम एक नंबर इनपुट करने का स्टेटमेंट लिख लेते हैं। Now after inputting all these numbers हम इनका आपस में कंपैरिजन स्टार्ट करेंगे। अब मान लीजिए x की हम बात करें तो x, y और z से कब बड़ा होगा? When it is greater than y and greater than z both। अर्थात यहाँ पर हम पहले तो इफ लगाएंगे और इसके बाद में हम लिखेंगे यदि x बड़ा है y से, और इसके बाद में हमने यहाँ पे लिखा एंड अगर x बड़ा है z से। तो आप देखेंगे यहाँ पर हमने एंड ऑपरेटर का इस्तेमाल किया और इन दोनों कंडीशन को आपस में कंबाइन कर दिया। अब यदि ये दी हुई कंडीशन ट्रू हो जाती है तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि x जो है इट इज लार्जेस्ट, तो हमने लिखा x, कॉमा लगा के हमने स्ट्रिंग डाल दिया इज लार्जेस्ट। इसके बाद में हम ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। अब मान लीजिए यह x बड़ा नहीं है तो ऑब्वियसली y या z में से कोई एक नंबर बड़ा होगा। तो अब हम डायरेक्ट तो यहाँ एल्स लेके लिख नहीं सकते क्योंकि हमारे पास दो सिचुएशन आ गई y या z की, तो हम फिर से एक एलिफ का इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पर हम लिख देंगे, अर्थात हम फिर से इफ का प्रयोग करेंगे लेकिन इस बार इसे हम एलिफ के रूप में लिखेंगे। और अब हम कंपेयर करेंगे कि क्या हमारा y x से बड़ा है और क्या हमारा y z से बड़ा है। तो इस प्रकार से ये हमारी दूसरी कंडीशन सेट हो गई। इसके पश्चात में हम यहाँ पे लिख देंगे प्रिंट, ब्रैकेट ओपन करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई तो y जो होगा इट इज लार्जेस्ट। अब मान लीजिए x और y दोनों ही लार्जेस्ट नहीं है और हमने इन x और y दोनों का कंपैरिजन z से भी किया हुआ है, तो ऑटोमेटिकली हम यहाँ पे लिख देंगे एल्स कि यदि x और y अर्थात ये दोनों ही ऊपर की कंडीशन ट्रू ना हो तो आप सीधे सीधे डिस्प्ले कर दीजिए z is largest. तो इस प्रकार से हम समझ सकते हैं कि कैसे हमने इस लार्जेस्ट अमंग थ्री नंबर के प्रोग्राम को बनाया और कैसे हमने इफ और एलिफ स्टेटमेंट का यहाँ पे प्रयोग देखा। साथ ही साथ आवश्यकता पड़ने पर हमने कंडीशंस को आपस में कंबाइन करने के लिए किस तरह से लॉजिकल ऑपरेटर का यहाँ इस्तेमाल किया।
आप आवश्यकता के अनुरूप एंड ऑपरेटर का भी प्रयोग कर सकते हैं या और ऑपरेटर का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो ये तो हमारी बात हुई सिलेक्शन की या कंडीशंस की बेसिस पे कैसे आप स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करते हैं। अब हम बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की जो हमारे प्रोग्रामिंग में बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसे हम जानते हैं लूप के नाम से या रिपीटिशन के नाम से भी। तो आइए अब रिपीटिशन की बात करते हैं। अब जैसा कि रिपीटिशन इसका नाम है, आप समझ ही गए होंगे कि जब आपको कोई एक पर्टिकुलर ऑपरेशन बार-बार परफॉर्म करना रहता है या रिपीट करवाना होता है और ये एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ टाइम होता है, अर्थात कोई एक स्टेटमेंट है प्रिंट का, आप चाहते हैं कि वो 10 बार जो है चले या 10 बार वो एग्जीक्यूट हो, तो यहाँ पर आपने इसे फिक्स कर दिया। दूसरा उदाहरण जैसे मैं देना चाहूंगा रिपीटेशन का, जैसे यदि आप 2 का पावर 4 निकालना चाहते हैं, इसका मतलब यहाँ पर 2 आपस में कितनी बार मल्टीप्लाई होगा, 4 बार मल्टीप्लाई होगा। So this is how we can see और अंडरस्टैंड कि कैसे हमने मल्टीप्लिकेशन के ऑपरेशन को बार-बार परफॉर्म किया। तो यदि आपके प्रोग्राम की डिमांड है कि जब आपको कोई पर्टिकुलर ऑपरेशन बार-बार परफॉर्म करना है तो वहां पर हम रिपीटिशन स्टेटमेंट्स का प्रयोग करते हैं। और जब आप पाइथन प्रोग्रामिंग की बात करते हैं तो हमारे पास दो रिपीटिशन स्टेटमेंट्स होते हैं, एक वाइल और दूसरा फॉर लूप। और एक बात और ध्यान रखेंगे कि इस रिपीटेशन को हम पॉपुलरली लूप के नाम से या लूपिंग कंस्ट्रक्ट के नाम से भी जानते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वाइल की, उसके बाद में हम बात करेंगे फॉर लूप की। जब हम वाइल लूप को समझते हैं तो पहली बात तो आप ये हमेशा ध्यान रखें कि लूप का कार्य है रिपीटेशन करवाना। तो ये अगर आप आइडियली अगर आप देखें तो it is used to repeat the statements till the given condition is true, अर्थात जब तक दी हुई कंडीशन ट्रू होती है तब तक ये स्टेटमेंट को क्या करता है, रिपीट करता है। बट ये ज्यादा सुटेबल होता है जब रिपीटेशंस कंफर्म नहीं होते हैं। बेसिकली इट इज यूज्ड जब रिपीटेशंस कंफर्म नहीं होते हैं। हालांकि पाइथन पे ये बात बहुत ज्यादा मायने नहीं रखती। तो यदि आप पाइथन प्रोग्रामिंग में वाइल लूप का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको लिखना होता है वाइल। वाइल के बाद जो भी कंडीशन आप निर्धारित करना चाहते हैं कि लूप हमारा कितनी बार चलेगा, फिर कोलन लगाते हैं और इसके अंतर्गत जाके आप लिखते हैं स्टेटमेंट जिसे आप बार-बार रिपीट करवाना चाहते हैं। और इस प्रकार से जब ये सारे स्टेटमेंट आप एग्जीक्यूट कर लेते हैं तो अंत में एक कार्य और हम करते हैं जिसे हम जानते हैं अपडेट स्टेटमेंट के नाम से, तो वो हमें यहाँ पर करना होता है। और इस प्रकार से हम वाइल का सिंटैक्स को समझ सकते हैं। आइए इसे उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए आपको हेलो डिस्प्ले करना है 5 बार, तो इसके लिए हम क्या करें, तो सबसे पहले तो जब भी आप लूप लगाते हैं तो एक हमें काउंटर की आवश्यकता पड़ती है। वो काउंटर क्या है, एक सिंपल हम वेरिएबल ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने x लिया, x में हमने डाल दिया जीरो। अब ये हमारे प्रोग्राम में हमने ये सोच के लिया है कि ये हमारे लूप को काउंट करेगा। तो काउंटर का जो वेरिएबल होता है, जैसे x, i या कुछ भी आप इसका नाम दे सकते हैं, हमने उसे लिया, शुरुआत में उसे जीरो कर दिया क्योंकि जब ये काउंटिंग शुरू करेगा तो जीरो से करेगा। अब हमारा क्वेश्चन बोलता है कि हेलो को पांच बार डिस्प्ले करना है और हमें पता लगा कि हम रिपीटेशन के लिए वाइल का इस्तेमाल करेंगे। अब कंडीशन क्या होगी कि हमने पांच बार लूप चलाना है, मतलब x zero है तो zero, one, two, three and four, अर्थात जब तक x की वैल्यू पांच से कम है, हम यहाँ पर एक कंडीशन लगा देते हैं, तब तक हमारा लूप चलेगा। अब जब ये कंडीशन ट्रू होगी तो हमें क्या रिपीट करवाना है, तो हमें प्रिंट कराना है हेलो को बार बार। तो हम इस लूप के अंदर जाके लिख देंगे प्रिंट, इन्वर्टेड कॉमा में लिख देंगे हम हेलो, उसके बाद ये ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा। जैसे ही ये प्रिंट डिस्प्ले होगा, अब चूंकि x की वैल्यू अगली बार चूंकि ये जीरो है तो जाहिर सी बात है ये एक काउंट करेगा, अर्थात इसकी वैल्यू बढ़नी चाहिए, तो हम लिख देंगे x plus equal to one. अब क्या होगा, जैसे ही ये प्रिंट होगा हेलो, x की वैल्यू वन होगी, ये फिर से चेक करेगा इस कंडीशन को कि क्या एक छोटा है पांच से, तो बोलेगा हाँ बिल्कुल सही बात है, ये हेलो डिस्प्ले करेगा। फिर x की वैल्यू वन प्लस वन टू हो जाएगी, फिर चेक करेगा टू is less than five, इसी प्रकार से थ्री एंड फोर को चेक करेगा और कुल मिलाकर पांच बार ये लूप हमारा चल जाएगा। और जैसे ही x की वैल्यू बढ़कर पांच होगी और ये कंडीशन फॉल्स होगी और हमारा प्रोग्राम क्लोज हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम वाइल लूप का प्रयोग करते हैं किसी भी स्टेटमेंट को रिपीट कराने के लिए। आइए एक और प्रोग्राम देखते हैं, x का पावर y हम कैसे निकाल सकते हैं यूजिंग वाइल लूप। तो सबसे पहले तो हम x और y की वैल्यू इनपुट कर लेते हैं। नाउ x और y की इनपुट करने के बाद x का पावर y निकालने का तात्पर्य है कि x को हमको y टाइम्स क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। अर्थात यदि 2 का पावर 4 है, मतलब 2 आपस में कितनी बार मल्टीप्लाई होगा, 4 होगा। अब चूंकि हमें 2 इंटू टू करेंगे तो 4 आएगा, 4 इंटू टू करेंगे 8 आएगा, तो हमें एक और वेरिएबल चाहिए r। हम इसे 1 से इनिशियलाइज कर देंगे ताकि जब ये फर्स्ट टाइम मल्टीप्लाई करे x में तो आंसर में कोई फर्क ना आए। इसके बाद में हम यहाँ पे लगाएंगे वाइल लूप। वाइल पे जाके अब हम ये कंडीशन निर्धारित करेंगे कि y की वैल्यू मान लीजिए जैसे आपने x में डाला 2 और y में डाला 4, तो 4 टाइम्स हमारा x मल्टीप्लाई होगा r के साथ में, और 4 टाइम्स का मतलब x 4 है तो 4, 3, 2 और 1, अर्थात x की वैल्यू जब तक बड़ी है या बराबर होगी एक तक, तब तक हमारा ये लूप चलना चाहिए। और हर बार ये लूप में इसकी वैल्यू क्या होगी, जब ये लूप एग्जीक्यूट होगा तो इसकी वैल्यू वन से माइनस हो जाएगी। बट उसके पहले हम यहाँ पर लिखेंगे r equal to r multiplied by x। अब देखिए r equal to r multiplied by x का तात्पर्य है कि जो x की वैल्यू 2 है वो r की पहली वैल्यू 1 से जब मल्टीप्लाई होगी तो 2 इंटू वन इक्वल टू ये r में 2 स्टोर हो जाएगा। अब हमने बोला y माइनस इक्वल टू वन, तो y की वैल्यू जो है 4 थी, अब वो 3 हो गई। फिर ये कंडीशन चेक होगी तो देखेगा 3 बड़ा है 1 से, वापस अंदर जाएगा तो चूंकि r में पहली बार 2 से जब मल्टीप्लाई हुआ था तो r की वैल्यू 2 थी, तो अगली बार ये 2 इंटू टू मतलब r की वैल्यू 4 हो जाएगी, y की वैल्यू घट के 3 से 2 हो जाएगी, और फिर ये जब मल्टीप्लाई करेगा 4 इंटू टू तो ये 8 हो जाएगा, और इसी प्रकार से अगली बार चलेगा तो 8 इंटू टू इक्वल टू सिक्सटीन। तो ये जो हमारे पास r की वैल्यू आई इसे हम वापस इस लूप से बाहर आके प्रिंट कर देंगे। तो हमने यहाँ पे लिख दिया प्रिंट r, और इस प्रकार से हमारा ये पूरा प्रोग्राम, मैं इस पोर्शन को यहाँ से इरेज कर देता हूँ। तो ये तो बात हुई हमारे कैसे हम प्रोग्राम बनाते हैं वाइल लूप का प्रयोग करके। अब हम इसी प्रकार से समझते हैं फॉर लूप को। नाउ देखिए, जब फॉर लूप की हम बात करते हैं तो ऑब्वियसली इसका काम है रिपीटिंग स्टेटमेंट्स, लेकिन जब आप पाइथन में फॉर लूप की बात करते हैं तो थोड़ा सा इसका जो पर्पस है वो चेंज हो जाता है। वो चेंज कैसे हो जाता है? ये बेसिकली हम प्रयोग करते हैं use to iterate over a range of values और सीक्वेंस। मतलब सीक्वेंस का मतलब जैसे ये कोई लिस्ट हो सकता है, कोई टपल भी हो सकता है या कोई एरे भी हो सकता है। अर्थात जैसे कोई लिस्ट है, इसमें 1 2 3 4 5 इस तरह से बहुत सारी वैल्यूज हैं। तो हर एक वैल्यू को हमको क्या करना है, इंडिविजुअली डिस्प्ले करवाना है या किसी रीजन से चेक करके कोई आंसर देना है। तब वैसी सिचुएशन में हम क्या करते हैं, फॉर लूप का इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब ये जो हमारा फॉर लूप है ये हर एक जो सीक्वेंस के या रेंज ऑफ वैल्यूज के आइटम्स होते हैं या हर एक वैल्यूज के लिए क्या करता है, ये रिपीट होता है या एग्जीक्यूट होता है। और एक और इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखें, ऐसा नहीं है कि फॉर लूप जो रिपीटेशन करेगा आइटम का या किसी गिवन रेंज में केवल अगर नंबर्स होंगे तभी ये रिपीटेशन करेगा, ये वैल्यूज कुछ भी हो सकती हैं। तो वैल्यूज जो है it can be of any type, ये नंबर्स भी हो सकती हैं, ये आपकी स्ट्रिंग भी हो सकती हैं, ये आपकी फ्लोट भी हो सकती हैं। तो ऐसा नहीं है कि फॉर लूप केवल एक पर्टिकुलर टाइप अर्थात नंबर्स के लिए ही हम इस्तेमाल कर सकते हैं, ये किसी भी टाइप ऑफ वैल्यूज के लिए हम कर सकते हैं। मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। लेकिन जब हम फॉर लूप का प्रयोग करते हैं तो यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण फंक्शन है जिसे हम जानते हैं रेंज फंक्शन के नाम से। उसको हमें समझना जरूरी है कि ये रेंज फंक्शन क्या करता है, उसके बाद में हम इस फॉर लूप को देखते हैं। तो रेंज मेथड जो होता है बेसिकली क्या करता है, it creates range of values.
और रेंज की जगह ज़्यादा अच्छा होगा कि हम लिखते हैं लिस्ट ऑफ वैल्यूज, तो ये मल्टीपल वैल्यूज का लिस्ट क्रिएट करता है। जहां पर आप जब रेंज ऑपरेटर को इस्तेमाल करते हैं तो इसमें ये पहले स्टेप में देते हैं स्टार्ट की पोजीशन, उसके बाद में आप डालते हैं एंड की पोजीशन और उसके बाद में रहती है हमारी स्टेप वैल्यू। अब ये कैसे वर्क करता है, चलिए मैं आपको एक बार प्रैक्टिकली इसे एग्जीक्यूट करके दिखाता हूं। So you can see this is my Python shell. अब मैंने यहाँ पर ये बोला कि आपको एक लिस्ट बनानी है। अब इस लिस्ट में हमको वन से लेकर टेन तक की वैल्यू चाहिए, तो हमने बोला रेंज मेथड लो और वन से लेकर यहाँ पे टेन डाल दो। इसके बाद में आप जैसे ही इसे एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए ये लिस्ट ऑफ वैल्यू यहाँ पे जनरेट हो चुकी है। अब ये लिस्ट फंक्शन होता है जो लिस्ट बनाने के लिए हम क्रिएट करते हैं। आगे चल के लूप के बाद में हम लिस्ट और स्ट्रिंग्स की बात भी करेंगे, बट यहाँ पर मैं सिर्फ रेंज फंक्शन को एक्सप्लेन करने के लिए इसकी मदद ले रहा हूँ। अब इसी तरह से जैसे अगर आप लिखते हैं लिस्ट, हमने बोला कि भाई आप रेंज मेथड का इस्तेमाल करो, हमको टेन से लेकर हंड्रेड तक की वैल्यू के बीच में टेन के डिफरेंसेस में वैल्यू की लिस्ट क्रिएट करनी, मतलब जो लिस्ट क्रिएट होगी it should be like ten, twenty, thirty, forty, fifty and all. तो this is how we all can understand कि कैसे हम रेंज फंक्शन का इस्तेमाल करते हैं। अब इस रेंज फंक्शन का इस्तेमाल हम फॉर लूप में करते हैं इंडिविजुअल वैल्यू को एग्जीक्यूट करने में या इटरेट करने में। आइए अब फॉर लूप को कैसे प्रयोग करते हैं उसका सिंटेक्स देखते हैं। तो जब भी आप फॉर लूप को प्रयोग करना चाहते हैं, सबसे पहले आप फॉर लिखते हैं, उसके बाद आपको एक काउंटर लेना होता है। इस काउंटर को हम कंट्रोल वेरिएबल के नाम से भी जानते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पे लगाते हैं इन ऑपरेटर, उसके बाद में हम देते हैं यहाँ पे रेंज ऑफ वैल्यूज या हम बोलें कि लिस्ट की हम बात कर रहे हैं, कोलन लगाते हैं और उसके बाद में जो भी स्टेटमेंट आप एग्जीक्यूट करवाना चाहते हैं वो हम यहाँ पे ले सकते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे हम पहले तो डिस्प्ले करते हैं हेलो को दस बार, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, सीधे आपने लिया फॉर, इसके बाद में हमने यहाँ पर मान लीजिए काउंटर लिया सीएनटी के नाम से। अब इसके बाद में हमने बोला इन ऑपरेटर लगाइए, हमने रेंज फंक्शन का इस्तेमाल किया, क्योंकि दस बार हमें वैल्यू डिस्प्ले करनी है, इसलिए आप स्टार्ट करेंगे जीरो से। अब यहाँ पर देखिए जो एंड वैल्यू होती है, एक इंपॉर्टेंट बात, मैं वापस पाइथन शेल पे पहले चलता हूं। यहाँ पर आप नोटिस करेंगे जब हमने वन से टेन की रेंज ली तो वैल्यू स्टार्ट तो हुई वन से, लेकिन जो एंड टेन था वो उसके पहले तक की वैल्यू अर्थात नाइन तक की वैल्यू को उसने लिस्ट में इंक्लूड किया, और ये जो एंड इंडेक्स था या एंड वैल्यू थी या स्टॉप वैल्यू थी उसको उसने यहाँ पर एक्सक्लूड कर दिया, उसे इंक्लूड नहीं किया।
उसी तरह से जब हमने 10 से 100 लिया तो 90 तक की वैल्यू को उसने लिस्ट में इंक्लूड किया और 100 को इसने यहाँ पर एक्सक्लूड कर दिया। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप काउंटर लगा रहे हैं और आपको 10 टाइम वैल्यू डिस्प्ले करनी है और अगर हमने यहाँ पे जीरो लिया तो जीरो से लेकर नाइन तक टोटल 10 रिपीटेशन होता है, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा 10। इसके बाद आप कोलन लगा दीजिए। अगर ये आप वन लेते तो आपको लिखना होता वन कॉमा इलेवन। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। और इसके अंदर जाके अब आप लिख दीजिए प्रिंट हेलो और ये वैल्यू को क्या कर देगा, डिस्प्ले कर देगा। तो this is how we can see this for loop. चलिए और एक एग्जांपल देखते हैं जहां पर हम इवन नंबर डिस्प्ले करना चाहते हैं जीरो से लेकर हंड्रेड के बीच में। तो अब यहां पर भी हम क्या करेंगे, सीधे सीधे देखिए हमने फॉर लूप लगाया, हमने एक काउंटर लिया, जैसे मान लीजिए आई, हमने बोला इन, हमने यहाँ पे रेंज फंक्शन लिया, इसके अंदर में हमने बोला जीरो से आप स्टार्ट करो, चूंकि हंड्रेड है तो हम इसको वन जीरो वन कर देते हैं। वी ऑल नो दैट कि जीरो के बाद टू, टू के बाद फोर आता है, तो हम स्टेप वैल्यू यहाँ पे क्या कर देंगे, टू कर देंगे। इसके बाद अंदर में जाके हम यहाँ पे प्रिंट कर देंगे हमारी इस वैल्यू आई को। तो ये क्या हो गया, हमारा आई हो गया। और इस प्रकार से जब आप इस कोड को एग्जीक्यूट करेंगे तो आंसर आपकी स्क्रीन पे आ जाएगा like zero two four and so on up to hundred. So this is how we can understand this for loop का पर्पस और कैसे हमने इवन नंबर डिस्प्ले करी है। चलिए इसे एक बार पाइथन शेल पे डायरेक्ट एग्जीक्यूट करके भी देखते हैं। So this is my Python shell. मैंने लिखा फॉर, मैंने बोला आई इन, मैंने रेंज डाला, इसमें मैंने बोला जीरो से लेकर आप ले लीजिए, सपोज मैं फॉर द टाइम बीइंग इसको टेन ही कर देता हूं और इसे टू लगा देता हूं। मैंने एंटर प्रेस किया, यहाँ पे मैंने डाला प्रिंट, मैंने सीधे लिखा आई। आप एंटर प्रेस करिए, देखिए ये zero two four six eight, this is how it is showing you the even numbers. तो ये तो हुई बात हमारे फॉर लूप के एग्जीक्यूशन की। नाउ एक और एग्जांपल देखते हैं और इस बार हम बात करेंगे वर्किंग विथ स्ट्रिंग की, मतलब इटरेट ओवर स्ट्रिंग। जैसे मान लीजिए आपने लिया s, इसमें मैंने डाल दिया techtipnow. अब मैंने यहां पे लिखा फॉर, मैंने बोला आई इन s, मतलब मेरे इस s की जितनी वैल्यूज हैं, चूंकि स्ट्रिंग भी एक सीक्वेंस ही होता है, तो इसकी सारी वैल्यूज को आप डिस्प्ले करो। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया प्रिंट, मैंने यहाँ पे कह दिया आई। तो क्या जब आप इसे एग्जीक्यूट करेंगे तो ये सारी वैल्यूज को दिखाएगा। आइए इसे भी प्रैक्टिकली एग्जीक्यूट करके देखते हैं। So this is my Python shell. मैंने यहाँ पे बोला s इक्वल टू, इसके बाद मैंने फॉर लिया, मैंने बोला आई इन, मैंने बोला s, एंड इसके बाद में मैंने यहाँ पे सीधे सीधे कर दिया प्रिंट, और इसके बाद में मैंने यहाँ पे आई को प्रिंट कर दिया। आप देखिए ये techtipnow को कुछ इस तरह से दिखा रहा है, मतलब ये हर एक सीक्वेंस के जितने भी इंडिविजुअल वैल्यूज होती हैं उनके इटरेट करता है। अच्छा, यहाँ पर एक बात और कि अगर मैं इसी कोड को लिखूं, चूंकि मैंने s को ऑलरेडी इनिशियलाइज कर दिया, मैं फिर से लिखता हूं i in range, sorry s, इसके बाद में मैंने यहाँ पे बोला प्रिंट, ब्रैकेट में मैंने बोला i की वैल्यू डिस्प्ले करो, बट इस बार जो है हमें techtipnow के बीच में स्पेस दिए, तो हमने लिखा एंड इक्वल टू, स्पेस डाल दीजिए, दो स्पेस कर दीजिए ताकि डिफरेंस हमें समझ में आ जाए। अब आप एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कुछ इस तरह से आपकी स्क्रीन पे वैल्यूज डिस्प्ले हो रही है। तो आप ये एंड स्टेटमेंट का प्रयोग करके सेम लाइन पे अगर वैल्यूज को डिस्प्ले करना चाहते हैं या बैकस्लैश एन या बैकस्लैश टी के द्वारा, तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये तो बात हुई कि कैसे हमने फॉर लूप का प्रयोग किया। एक एग्जाम्पल अब देखते हैं। सपोज हमें 10 नंबर इनपुट करना है और उसमें से जो लार्जेस्ट नंबर है उसे डिस्प्ले करना है, उसका प्रोग्राम हम फॉर लूप से कैसे बनाते हैं। सो लार्जेस्ट अमंग 10 नंबर का मतलब ये है कि हमें 10 नंबर इनपुट करना है, तो हम एक ही वेरिएबल में 10 नंबर को इनपुट करवाएंगे। उसके लिए इनपुट स्टेटमेंट को 10 बार रिपीट करेंगे और उसको हम कंपेयर करेंगे मैक्स के साथ में। हम एक सबसे पहले एक्स्ट्रा वेरिएबल लेते हैं मैक्स, इसमें हम जीरो डाल देते हैं। अब हमने यहाँ पे बोला फॉर लगाइए, हमने बोला आइस लीजिए काउंटर, हमने बोला इन लगाइए और यहाँ पे रेंज मेथड लिया जिसमें हम चूंकि इसे 1 से 10 मतलब 10 टाइम्स इस लूप को रन करना है इसलिए 1 टू 11 कर दिया। इस लूप के अंदर में जाकर हमने एक वेरिएबल लिया x और यहाँ पे बोला कि इसमें एक नंबर आप इनपुट कर दीजिए। Now after entering value in x हम इसका कंपैरिजन करेंगे मैक्स के साथ। तो हम इसके लिए लिखेंगे इफ यदि x की वैल्यू मैक्स से बड़ी है, मतलब मैक्स में जो वैल्यू है उससे ये x की वैल्यू बड़ी है, तो हम इस मैक्स में इस x की वैल्यू को ट्रांसफर कर देंगे। और इस प्रकार से जब ये पूरा लूप 10 बार चलेगा, 10 बार आप नंबर डालेंगे, दसों बार ये x में मैक्स का कंपैरिजन होगा। जैसे मान लीजिए x में पहली बार आपने डाला 10, तो 10 is greater than what 0, तो ऑटोमेटिकली आपका जो मैक्स है उसमें यहाँ पर 10 आ जाएगा। अगली बार जब ये लूप चलेगा और सपोज आपने x में डाला 2, तो 10 is greater, 2 is greater than 10, तो बोलेगा फॉल्स, तो कुछ नहीं होगा। अगली बार आपने डाला 4, 4 is greater than 10, तो भी बोलेगा कुछ नहीं होगा। अगली बार मान लीजिए आपने x में डाला 12, तो क्या 12 10 से ज्यादा है? तो बिल्कुल है, तो फिर मैक्स में क्या आ जाएगा, 10 की जगह ये 12 आ जाएगा। इस प्रकार से 10 नंबर को ये प्रोग्राम इनपुट करवाएगा, कंपैरिजन करवाएगा मैक्स के, और फाइनली जो सबसे बड़ा नंबर होगा वो मैक्स में आ जाएगा। अब ये हमारा पूरा काम लूप का कंप्लीट होने के बाद बाहर आकर हम लिख देंगे print largest number equal to max, और इस प्रकार से हमारा ये लार्जेस्ट अमंग 10 नंबर का प्रोग्राम भी सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। आइए इसे पाइथन शेल पे एग्जीक्यूट करते हैं। So you can see this is my program जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया लार्जेस्ट का। अब इसे हम रन करते हैं। It is asking for saving it, so मैं इसको नाम दे देता हूँ EXP, जो हमेशा ही मैं दे देता हूँ। इसके बाद आप इसे सेव कर दीजिए और जैसे ही आप रन करेंगे यू विल सी यहाँ पर ये बोल रहा है एंटर ए नंबर, मैंने डाला 12, फिर ये बोलेगा अगला नंबर डालो 23, फिर मैंने डाला 45, फिर 1, then 2, then 32, then 22, एक बड़ा नंबर 67 डालते हैं, देन 1, देन 2। तो you can see now it is showing us largest number is 67 और आप चेक कर सकते हैं। So this is how we all can see कि कैसे हम फॉर लूप का इस्तेमाल करते हुए स्टेटमेंट्स को रिपीट कर सकते हैं। चलिए एक और एग्जांपल बनाते हैं factorial of a given number. तो मैं फैक्टोरियल का प्रोग्राम बनाने के लिए पहले तो इस कोड को पूरा हटा देता हूं। हम एक वैल्यू पहले इनपुट करते हैं x में। अब ये जो x है, सपोज इसमें हमने डाला 5, तो 5 into four into three into two into one, मतलब जब तक x की वैल्यू 1 है तब तक ये मल्टीप्लिकेशन होगा। तो हम यहाँ पर एक रिजल्ट ले लेते हैं जिसको हम 1 से इनिशियलाइज कर देते हैं। इसके बाद में अब देखिए यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ वाइल का। मैंने बोला जब तक वाइल की वैल्यू बड़ी है या बराबर है किसके, एक के, तब तक मेरा रिपीटेशन होगा। और मैंने बोला r equal to r into x, और ये मल्टीप्लिकेशन होते जाएगा और x की वैल्यू हर बार क्या होगी, रिड्यूस होगी बाई 1, तो माइनस इक्वल टू 1। इस प्रकार से मेरा ये कार्य खत्म होगा और यहाँ पर आके मैं लिख दूंगा प्रिंट x, और इसके बाद जब आप इस कोड को एग्जीक्यूट करेंगे तो ये बोलता है एंटर ए नंबर, मैंने डाला 6, it is showing us 0, why it is showing us 0, let me check. मैंने यहाँ पे गलती क्या कर दी, मैंने x को प्रिंट कर दिया, एक्चुअली मुझे r को प्रिंट करना चाहिए था। अब अगर आप इसे रन करें, so now you can see it is asking for input a number, मैं फिर से 6 डालता हूं, you can see it is showing us 720। So overall this is how we all can understand कि कैसे हम फॉर लूप या वाइल लूप का प्रयोग कर सकते हैं। अब आप ये क्वेश्चन करेंगे कि यदि इसको फॉर लूप से बनाना है तो हम क्या करें। सो, हम क्या करते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं फॉर, मैंने बोला आई इन। अब ये जो रेंज है, चूंकि हमें रिवर्स ऑर्डर में चाहिए तो हम स्टार्ट करेंगे x से, कॉमा लगा के मैंने जीरो कर दिया और यहाँ पे स्टेप कर दिया मैंने माइनस वन। अब इसके बाद में यहाँ पे कोलन डाला और अब मैंने बोला r इक्वल टू आर, चूंकि जो हमारा इटरेशन हो रहा है x का, इसकी एक एक वैल्यू हमारी i में आएगी, तो हम यहाँ पे लिख देंगे शिफ्ट इनटू i एंड इसके बाद में ये लूप से बाहर आ जाएंगे और हम प्रिंट कर देंगे हमारे r को। चलिए अब इसे भी एक बार एग्जीक्यूट करते हैं। तो ये बोलता है एंटर ए नंबर, हमने डाला 6, तो now it is showing you 720। तो कहने का तात्पर्य ये है कि ऐसा नहीं है कि कोई भी प्रोग्राम बनाना है तो उसके लिए स्पेसिफिकली वाइल यूज करना है या स्पेसिफिकली फॉर लूप यूज करना है। आप किसी भी लूप को यूज करके किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, but it's all depends upon you कि कैसे आप लॉजिक लगाते हैं और कौन सा लॉजिक आपके लिए ज्यादा इजी पड़ता है। आगे बढ़ते हैं and now we are talking about nested for loop. तो लूप तो हमको समझ में आ गया कि इट्स ऑल अबाउट रिपीटिशन। अब सवाल ये कि नेस्टेड फॉर लूप का पर्पस क्या है। वेल, नेस्टेड फॉर लूप का मतलब होता है कि one loop inside another loop. अब यहां पर इसको दूसरे तरीके से आप ये भी बोलते हैं, ज्यादातर हम क्या करते हैं, one for inside another for की बात करते हैं।
अब पर्पस क्या है ये हमको समझना ज्यादा जरूरी है। अब जैसे मान लीजिए आपको डिस्प्ले करना है ए को कुछ इस तरीके से, तो आप क्या करेंगे, ए को चार बार डिस्प्ले करना है। आपने बोला for I in suppose range, और मैंने बोला भाई आप जीरो से लेकर फोर तक लूप को चला दो और यहां पर आके आप प्रिंट कर दो ए को कितनी बार, चार बार। तो हमने ये प्रिंट कर दिया। अब ये क्या करेगा, ए को फोर टाइम प्रिंट कर देगा। अब देखिए इसका जो डायमेंशन है वो केवल एक ही है, मतलब ये एक ही तरफ एक ही डायमेंशन में डेटा को डिस्प्ले कर रहा है। अब मान लो आप चाहते हो कि हमारा जो ए है वो कुछ इस तरीके से डिस्प्ले हो, अर्थात आप देखें कि ये रो वाइज और कॉलम वाइज, मतलब टेबुलर फॉर्म में हम क्या कर रहे हैं, डेटा को डिस्प्ले कर रहे हैं। अब टेबुलर फॉर्म का मतलब ये हो रहा है कि यहाँ पर दो डायमेंशन पे काम हो रहा है। एक तो आप ये बोलेंगे कि रो वाइज भी हम डाटा डिस्प्ले कर रहे हैं और दूसरा कॉलम वाइज भी डाटा डिस्प्ले कर रहे हैं। तो हमारे पास कितने डायमेंशन हो गए, दो डायमेंशन हो गए। तो अब ऐसी सिचुएशन में अगर इस ए को इस तरह से अगर हमें प्रिंट करना है अर्थात टेबुलर फॉर्म में, तो एक फॉर लूप से तो हमारा काम चलेगा नहीं, क्योंकि अगर आप एक फॉर लूप लगाओगे तो वो कुछ इस तरह से डाटा को डिस्प्ले करेगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर हमें हॉरिजॉन्टली डाटा को डिस्प्ले करना है तब हम क्या करें। तो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि जब आप प्रिंट लेते हैं, मैं इसे इरेज कर देता हूं। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे कॉमा लगाया और मैंने बताया कि एंड पैरामीटर आप पास कर दीजिए और यहाँ पे इक्वल टू आप क्या कर दो, स्पेस दे दो, ठीक है। अगर इस लूप को अभी आप प्रिंट करोगे तो ये क्या दिखाएगा, ए को कुछ इस तरह से चार बार आपको स्क्रीन पे दिखा देगा। तो मैं बात कर रहा था कि अगर आपको टेबुलर फॉर्म में डेटा डिस्प्ले करना है तो ये जो लूप है इसने ए को इस तरह से चार बार डिस्प्ले किया। अब दोबारा फिर से इसी लूप को मैं चलाऊंगा, तिबारा फिर से इस लूप को चलाऊंगा और चौथी बार एक बार और इस लूप को चला दूंगा, तो क्या होगा, मेरा ये पूरा इस तरह से डाटा डिस्प्ले हो जाएगा। तो मैं क्या करूंगा, इस पूरे फॉर लूप को एज ए स्टेटमेंट दूसरे फॉर लूप में ले लेता हूं। जैसे मैं यहां पे ले लेता हूं फॉर, अब मैंने यहां पे जे लिया, अब मैंने बोला जे इन रेंज और यहां पे मैंने बोला भाई जीरो से फोर तक चला दो, उसके अंदर मेरा ये स्टेटमेंट आ जाएगा और हमारा काम खत्म। तो अब क्या होगा, ये जे हो गया, ये आई हो गया, तो हमारा जे जो है वो इधर के लिए हो गया और ये आई इधर की काउंटिंग हो गई। जैसे मान लीजिए जब जे जीरो है तो फॉर लूप ये चला, ये चलेगा जीरो वन टू और थ्री के लिए, तो ये पहला ए डिस्प्ले होगा। जैसे ही इस लूप से एग्जिट होगा जे की वैल्यू बढ़ के वन हो जाएगी और जब वन होगी तो फिर से ये लूप चलेगा, फिर ये इस लाइन को डिस्प्ले करेगा, मतलब ये जीरो हो गया, फिर ये वन हो गया। जब जे टू होगा तो फिर ये डिस्प्ले होगा, जे थ्री होगा तो फिर ये डिस्प्ले कर देगा। तो इस तरह से नेस्टेड फॉर लूप का जो बेसिक पर्पस है, अगर वो आप समझने की कोशिश करें तो जब आपको डेटा को मैनेज करना होता है टेबुलर फॉर्मेट में, तब हम इस्तेमाल करते हैं नेस्टेड फॉर लूप का। और टेबुलर फॉर्मेट का मतलब हो गया टू डी, और टू डायमेंशन के लिए मतलब आप लगा देंगे नेस्टेड फॉर लूप।
तो चलो इसको एक बार मैं पाइथन पे रन करके दिखा देता हूं। तो ये है मेरा पाइथन शेल। अब जैसे मैंने आपको बोला, अगर मैं लिखता हूं फॉर आई इन रेंज और मैंने यहाँ पे ब्रैकेट में डाल दिया से फॉर एग्जांपल फोर को, इसके बाद में मैंने यहाँ पे कर दिया प्रिंट, मैंने बोला ए को प्रिंट करो और एंड मतलब स्पेस दे दो। अब अगर आप इसको रन करो तो देखो ए चार बार आ गया। अब मैं इसको नेस्टेड फॉर लूप में तब्दील कर देता हूं, तो मैं इसके लिए कोड लिख देता हूं। ये मेरा कोड रेडी हो गया। अब आप इसको रन करो। अब ये क्या सेम लाइन में आ रहा है, तो मैं क्या करता हूं, इस कोड में एक काम और करूंगा, इसको मैं कॉपी कर लेता हूं, यहाँ प्रिंट करता हूं और जब मैं इससे बाहर आऊंगा तो यहाँ पर मैं इस आउटर लूप में फिर से क्या कर दूंगा, प्रिंट ले लूंगा। अब अगर आप इसको रन करोगे तो आप देखो ये आपका टेबुलर फॉर्मेट में हमारा डेटा डिस्प्ले हो गया। आइए इस नेस्टेड फॉर के एक दो एग्जांपल्स और देख लेते हैं। अब जैसे मान लो आपको इस तरह से स्टार को डिस्प्ले करना है कुछ इस पैटर्न में, राइट। तो इसके लिए हमारा प्रोग्राम कैसे बनेगा चलिए देख लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो आप इसे टेबल में इस तरह से कन्वर्ट कर दो। अब आप इसकी इंडेक्सिंग कर दो जीरो वन टू थ्री, जैसे मान लो ये हमारा आई हो गया, इधर से ये जीरो वन टू थ्री हो गया, ये हमारा जे हो गया। अब देखो जब आई जीरो है तो जे जीरो बार चला, आई वन है तो जे भी वन तक चला, आई जब टू हुआ तो जे टू तक चला। मतलब हमको एक फंडामेंटल कॉन्सेप्ट मिल गया कि फॉर पहले हम आई लगाए, इन कर दिए रेंज, टोटल चार बार चला दो। इसके अंदर हमने बोला फॉर जे इन, हमने बोला रेंज स्टार्ट करो जीरो से लेकर आई तक, या आप जीरो हटा के इसको सीधे आई भी लिख सकते हो। तो मैं इसको आई ही कर देता हूं, कोलन लगा दो और यहां पे आप सीधे सीधे प्रिंट कर दो क्या, स्टार, कॉमा लगा के एंड इक्वल टू स्पेस कर दो। उसके बाद में इस लूप से जब बाहर आएंगे तो हम यहाँ पे लिख देंगे एक स्टेटमेंट प्रिंट, ब्लैंक कर दो। ये हमारा लूप है, इसको चला दोगे आपका ये प्रिंट आ जाएगा। तो ये हुआ एक एग्जाम्पल। एक और एग्जाम्पल आपको बता देता हूं। अब इसका एक अपोजिट प्रोग्राम बनाते हैं। ये इस तरह से हम इस पैटर्न में हमारे स्टार को डिस्प्ले करेंगे। इसके लिए आप पहले तो पूरा फिर से जैसे मैंने बताया सबसे बढ़िया है एक टेबलर का स्ट्रक्चर बना दो या टेबल का फॉर्म दे दो और इसका पहले आप क्या कर दो, इंडेक्सिंग कर दो, zero one two three zero one two three. अब आप देखो यहाँ दो चीज हो रही है, यहाँ तीन स्पेस है, यहाँ दो स्पेस है, यहाँ एक स्पेस है। स्पेस के बाद में हमने क्या किया, स्टार को डिस्प्ले किया। यहाँ पे टोटल हमको दो काम करना पड़ेगा। एक तो आई जो आउटर लूप ले गए हम उसको सीधे ले लेते हैं फॉर आई इन रेंज, यहाँ पे बोले कि भाई चार बार चलाना है। अब इसमें इस लूप के अंदर में हमको दो इंटरनल लूप लगाना पड़ेगा, एक स्पेस के लिए और एक स्टार डिस्प्ले करने के लिए। अब स्पेस में आप देखो जब आई जीरो है तो ये तीन बार है, जैसे आई वन हुआ तो ये एक और माइनस हो गया, जैसे आई टू हुआ तो ये दो बार माइनस हो गया। मतलब क्या है कि जब आप स्पेस को डिस्प्ले करोगे तो जैसे मान लो आप ले लेते हैं जे इन, ये मैं ब्रैकेट हटा देता हूं यहाँ से। इसके बाद में आपने बोला भाई जे इन रेंज, और यहाँ पे ब्रैकेट में जाके आपने बोला हमारा लूप टोटल चार बार चल रहा है तो फोर ले लो, माइनस कर दो आई, जैसे जैसे आई की वैल्यू बढ़ते जाएगी नंबर ऑफ स्पेसेस रिड्यूस होते जाएंगे। यहां पर आके मैंने बोला भाई प्रिंट करो, क्या प्रिंट करो, स्पेस प्रिंट करो, और एंड में जाके आपने क्या कर दिया, इसे इस तरह से नो स्पेस के साथ इसको मेंशन कर दिया। फिर इसके बाद तुरंत एक दूसरा लूप लेंगे, जैसे काउंटर ले लो के, इसमें बोला है इन रेंज। अब देखिए ये स्टार तो वही है, आई जब जीरो है तो जीरो बार चला, I one है तो जीरो वन मतलब दो बार, आई जब टू हुआ तो जीरो वन टू तीन बार। तो जो पिछला प्रोग्राम बताया सेम वही प्रोग्राम रिपीट कर दो। यहाँ पर आई ले लो और यहाँ पे आप प्रिंट कर दो स्टार को। उसके बाद में आप एंड लगा के फिर से आप क्या कर दो, स्पेस दे दो। इसके बाद में जब ये दोनों लूप से एग्जिट करेगा, यहाँ पर हम दे देंगे प्रिंट, और प्रिंट में जाके हमने इसको ऐसी ब्लैंक छोड़ दिया। ये हो गया हमारा इसका प्रोग्राम। आइए इसे भी पाइथन शेल पे एग्जीक्यूट करते हैं। तो मैं सबसे पहले आउटर लूप लेता हूं, आई इन रेंज फोर, और जैसे मैंने आपसे बोला मैं इसके अंदर एक दूसरा जे ले लेता हूं और यहाँ पे रेंज में मेंशन कर देता हूं फोर माइनस आई। यहाँ पर हम स्पेस प्रिंट करेंगे, तो मैंने लिया print inverted space comma end equal to, यहाँ पे मैं एक्स्ट्रा स्पेस नहीं दे रहा हूँ, इसको बंद कर देता हूँ। दूसरा फॉर लेंगे, अब मैं यहाँ पे के ले लेता हूँ, इन रेंज कर दिया मैंने, यहाँ पे मैंने बोला आई तक चलाओ इसको, सॉरी ये पूरा मैंने एंटर प्रेस कर दिया, मैं दोबारा इस कोड को लिख लेता हूँ। एंटर प्रेस किया और इस प्रिंट स्टेटमेंट को यहाँ पे लिखा, लेकिन इस बार हम स्टार को प्रिंट करेंगे। सो मैंने यहाँ पे स्टार ले लिया। चलिए यहाँ पर आप स्पेस मेंशन कर दीजिए ताकि कोई प्रॉब्लम मत हो और आपको कोई कंफ्यूजन भी ना हो। ये हो गया। इसके बाद यहाँ पर एक प्रिंट मार देंगे नेक्स्ट लाइन पे जाने के लिए, रन करेंगे, देखिए आपका ये कुछ इस तरह से स्टार डिस्प्ले हो जाएगा। तो ये फंडामेंटल है कैसे हम नेस्टेड फॉर लूप का इस्तेमाल करके अपना वर्क कर सकते हैं। अब देखिए इसी प्रोग्राम को मैं फिर से कॉपी करता हूं, देखिए इसके स्टार पैटर्न को हम डिस्प्ले करेंगे। यहाँ पर अगर मैं इसके बाद एक स्टार दे दूं और उसके बाद इस कोड को रन करता हूं तो आप देखो ये हमारा पिरामिड कुछ इस तरह से डिस्प्ले हो रहा है। यहाँ पर इन दोनों के स्पेस को हम हटा देते हैं तो और बेटर आपको ये दिखने लगेगा। देखिए पूरा खेल जो है स्पेस का है, यहाँ पर ये स्पेस को हटा दो। अब आप इसको एंटर करके देखो तो ये कुछ अभी भी ठीक नहीं हुआ, तो आप फिर से एक काम करो, इस, इस कंट्रोल सी करो, कंट्रोल we कर दो, यहाँ का जो स्पेस है इसको भी हटा दो। अब आप इसको रन करके देखो तो ये एकदम बढ़िया से आपका स्टार पैटर्न आ गया। तो कुल जमा बात ये कि नेस्टेड फॉर लूप का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा।
कैसे यूज करना और कैसे डिफरेंट पैटर्न प्रोग्राम बनाने हैं। ये तीन चार प्रोग्राम मैंने आपको बताए हैं। अब इसकी बेसिस पे जितना प्रैक्टिस आपको करना है आप कर सकते हैं। आपको प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन चाहिए, मेरे को कमेंट मारो, मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ। सारे क्वेश्चंस मैं आपको पीडीएफ के फॉर्म में अवेलेबल करा दूंगा through Telegram, through my website. एक सीधे सीधे डेडिकेटेड वीडियो भी आपको मिल जाएगा जहां पे सारे प्रोग्राम का सॉल्यूशन हम दे देंगे। तो ये तो पूरी कहानी हुई हमारे प्रॉब्लम सॉल्विंग की, कंप्यूटेशनल थिंकिंग एंड प्रोग्रामिंग की जब हम बात करते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम डिस्कस करना शुरू करेंगे डेटा स्ट्रक्चर के, जो कि है हमारा नेक्स्ट चैप्टर स्ट्रिंग। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। Alright, so now we are going to discuss another important topic of your class 11 of computer science, that is string actually. But इससे पहले कि मैं स्ट्रिंग का डिस्कशन स्टार्ट करूं, ये जितनी भी टॉपिक्स मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं इसका पूरा नोट्स आपको मेरी वेबसाइट पे अवेलेबल हो जाएगा, जो यहाँ पर मैंने डिस्प्ले भी किया हुआ है, that is W W dot techtipnow dot in. मैं एक छोटा सा टूर कराता हूं आपको सबसे पहले अपनी वेबसाइट का। सो, मैंने ये गूगल क्रोम में ऑलरेडी अपनी वेबसाइट को ओपन कर लिया है, एच टी टी पी एस आप देख सकते हैं, that is actually your techtipnow dot in. अब इस techtipnow डॉट इन पे देखिए सारे ही सेक्शंस आपको मिल जाएंगे। मैंने चूंकि नोट्स की बात की आपसे Computer Science की, तो आप नोट्स में जाएंगे तो यहाँ पे Computer Science class 11 का नोट्स आप देख रहे हैं मेन्यू में, या फिर आप नीचे इसको स्क्रॉल करेंगे, आप सुमिता अरोरा, एनसीईआरटी, इन सब के सॉल्यूशंस हैं, क्वेश्चंस हैं, तो वो डिटेल पे मैं नहीं जा रहा हूँ। फिलहाल मैं बात कर रहा था नोट्स की। तो जब आप Computer Science class 11 notes पे क्लिक करेंगे, then you will be able to see this notes. तो जितने भी चैप्टर्स आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग सीबीएसई ने बताए हैं आपको, उन सब के नोट्स यहाँ पे अवेलेबल है। मैं बात कर रहा हूँ जैसे स्ट्रिंग की, तो जब आप स्ट्रिंग को ओपन करेंगे यू विल सी दैट कि यहाँ पर ये स्ट्रिंग का सारा ही as per your syllabus notes हमने बहुत ही क्रिस्प तरीके से कॉन्साइजली डिजाइन किया हुआ है। एक एक चीज का स्क्रीनशॉट लेके प्रैक्टिकली एग्जीक्यूट करके हमने इसको डाला हुआ है। तो आप चाहें तो इसको एज ए रेफरेंस इस्तेमाल कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के डेफिनेटली मिलेगा। इनफैक्ट आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करेंगे तो सारी ही जानकारी आपको जितने भी वीडियोस जिस भी तरह की चाहिए, नोट्स, Exercise से रिलेटेड, तो ऑलमोस्ट सारे लिंक्स हमने डाले हुए हैं। सो, अब वापस आते हैं, हम अब स्ट्रिंग का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सो बेसिकली देखिए, स्ट्रिंग का मतलब क्या, आप सभी जानते हैं कि जब हम सेट ऑफ कैरेक्टर्स की बात करते हैं या सीधे सीधे इन शॉर्ट बोला जाए किसी टेक्स्ट की हम बात करें, जैसे अगर आपने लिखा techtipnow, तो ये क्या हो गया, बेसिकली एक स्ट्रिंग हो गया आपकी प्रोग्रामिंग की लैंग्वेज में। तो हम सभी जानते हैं कि अगर आप प्रोग्रामिंग कर रहे हैं तो प्रोग्रामिंग में अगर आप कुछ भी इनपुट करेंगे तो उस इनपुट को स्टोर करने के लिए भाई हमें कहीं ना कहीं मेमोरी स्पेस की जरूरत पड़ती है।
और ये जो मेमोरी स्पेस होता है, या तो आप वेरिएबल के रूप में इसे you know declare करते हैं, या फिर आपको थोड़े बड़े डेटा स्ट्रक्चर चाहिए। इन शॉर्ट मैंने यहाँ पे डीएस लिखा हुआ है। तो जब आप ज्यादा बड़े अमाउंट ऑफ डेटा को मैनेज करने की बात करते हैं तो आपके लिए different types of data structure होते हैं। उसमें जो सबसे ज्यादा पॉपुलर है जिसे हम कैटेगरी कहते हैं, सीक्वेंस की कैटेगरी कहते हैं एक्चुअली। और इस सीक्वेंस में बेसिकली आप डिस्कस करते हो किसको, लिस्ट को, इसमें आप डिस्कस करते हैं टपल को, और इसी में आप डिस्कस करते हो किसको, आपके स्ट्रिंग को। तो ये तीनों सीक्वेंस टाइप के डेटा स्ट्रक्चर हैं, या इसको हम डेटा टाइप के नाम से भी जानते हैं। और एक और होता है जिसे हम मैपिंग के नाम से जानते हैं, आगे चल के हम पढ़ेंगे, जिसे हम डिक्शनरी के नाम से जानते हैं। तो अभी चूंकि हम बात कर रहे हैं स्ट्रिंग की, तो आपको समझ में आ गया होगा कि स्ट्रिंग क्या है। बेसिकली एक सीक्वेंस है। सीक्वेंस का मतलब क्या है, जहां पर जितने भी कैरेक्टर्स या इंडिविजुअल डाटा आइटम्स होते हैं वो एक सीक्वेंस में ऑर्गेनाइज होते हैं। सीक्वेंस बोलने का एक्चुअली मतलब ये है, जैसे ये आपने techtipnow लिखा, मैं यहाँ पर इसे फिर से लिखता हूं, तो होता क्या है कि ये जितने भी एलिमेंट्स होते हैं इसको सिस्टम आइडेंटिफाई करने के लिए एक इंडेक्स नंबर असाइन कर देता है, जो कुछ इस तरह से शुरू होता है। जैसे मैं आप देख रहे होंगे यहाँ पर इसको नंबर असाइन कर रहा हूं। तो आपको किसी भी एलिमेंट को एक्सेस करना है तो उस इंडेक्स से आप असाइन कर सकते हो, और इस इंडेक्स के थ्रू आप पूरे फर्स्ट से लेकर एंड तक हर एक एलिमेंट को देख सकते हो, जिसे हम ट्रेवर्सिंग बोलते हैं। इसीलिए हम इसे सीक्वेंस के नाम से जानते हैं। और ये जो स्ट्रिंग होता है ये बेसिकली बनता है किससे, आपके यूनिकोड कैरेक्टर से। यूनिकोड कैरेक्टर का मतलब ये है, हम सभी जानते हैं कि कंप्यूटर सिस्टम में जो भी डाटा होता है वो बाइनरी के फॉर्म में होता है। अब आप कीबोर्ड से कुछ भी टाइप करते हो तो वो भी आपके जीरो और वन में क्या हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है। तो ज्यादातर तो हमने सुना होगा एस्की कोड के बारे में, लेकिन एस्की कोड क्या है, वो स्पेशली डिजाइंड है आपके कीबोर्ड के लिए, लेकिन इसमें जो कैरेक्टर्स के सेट हैं वो कम होते हैं। आज के ज़माने में हम इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं, तो इंटरनेट में क्या हो रहा है कि जो कैरेक्टर्स हैं अराउंड द ग्लोब बहुत सारे हैं, तो उन सारे कैरेक्टर्स को एक कॉमन बाइनरी कोड में कन्वर्ट करने के लिए क्या बनाया गया है, आपका यूनिकोड बनाया गया है, ताकि दुनिया के किसी भी कोने में, किसी भी कंप्यूटर में, किसी भी टाइप ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम में आप बैठ, बैठो तो आपको किसी प्रकार से या आपके कंप्यूटर सिस्टम को उस, उस कैरेक्टर को प्रोसेस करने में कोई परेशानी ना हो। इसीलिए यहाँ पर यह वर्ड का इस्तेमाल हुआ है यूनिकोड कैरेक्टर का। साधारण शब्दों में आप इसे लेटर, डिजिट या व्हाइट स्पेस या किसी भी प्रकार के सिंबल का कलेक्शन बोल सकते हैं। मतलब स्ट्रिंग जो हो सकता है उसमें कोई अल्फाबेट भी हो सकता है, कोई नंबर भी हो सकता है, ब्लैंक स्पेस भी हो सकता है या किसी प्रकार का सिंबल भी हो सकता है। जैसे मैंने अभी techtipnow लिखा, आप चाहें तो इसे T E C H at the rate one two. आप इस तरह से भी स्ट्रिंग का निर्माण कर सकते हैं। इसी प्रकार से अगर आप स्ट्रिंग को डिफाइन करना चाहते हैं पाइथन पे, तो जब आप इसको डिक्लेयर करेंगे या डिफाइन करेंगे तो या तो आप सिंगल कोटेशन में रखिए या डबल कोटेशन अर्थात इन्वर्टेड कॉमा, या आपको आप इसे ट्रिपल कोट्स में भी डिफाइन कर सकते हैं कुछ इस तरह से। आइए पाइथन शेल पे मैं इस स्ट्रिंग को डिफाइन करके आपको बता देता हूं। So you can see this is my Python shell. मैंने बात की स्ट्रिंग की। अब सबसे पहले तो ये नॉर्मल एक स्ट्रिंग जैसे मैंने लिया हेलो, आप देखिए आ गया। अब मैं इसे एक टेम्पररी वेरिएबल में स्टोर करके आपको दिखा देता हूं। जैसे मैंने s लिखा और s में अगर आप इसे स्टोर करेंगे तो कुछ इस तरह से आप स्टोर करेंगे। S प्रिंट करिए, आ गया। इसी तरह से s में ही मैं दोबारा ले लेता हूँ इन्वर्टेड कॉमा में techtipnow. यहाँ पे मैंने एक्चुअली मिस्टेक ये कर दी कि मैंने इन्वर्टेड कॉमा से स्टार्ट किया तो मुझे इन्वर्टेड कॉमा से ही बंद करना चाहिए था। मैं फिर से इसे लिख के एंटर कर देता हूँ। अब आप एस को प्रिंट करो तो ये आ गया। इसी प्रकार से जैसे मैं ट्रिपल कोट भी ले सकता हूँ। अब यहाँ पे जैसे मैंने डाला take at the rate one two three four, एक दो तीन एंड एंटर करो, ये बन गया। एस प्रेस करो, ये देखिए इस तरह से आप स्ट्रिंग को मैनेज कर सकते हैं। So there is something about your string का बेसिक डेफिनेशन और बेसिक अंडरस्टैंडिंग। अब हम बात करते हैं कि अगर आपको स्ट्रिंग के इंडिविजुअल एलिमेंट्स को एक्सेस करना है तो आप कैसे करेंगे, तो आप कैसे करेंगे। तो देखिए कहीं ना कहीं जब आप इंडिविजुअल एलिमेंट को एक्सेस करने की बात कर रहे हैं, मतलब हम इंडेक्सिंग की बात कर रहे हैं, जिसकी हल्की सी झलक अभी मैंने स्ट्रिंग को डिफाइन करते समय यहाँ पे दी। आइए इसी बात को फिर से रिपीट करके इंडेक्स को समझने की कोशिश करते हैं। Now first of all you see that, तो जैसे मैंने कहा, मान लीजिए आपने कोई एक स्ट्रिंग ली, मैं यहाँ पे ले लेता हूँ T E C H T I P N O W. तो जब आप इसे अपने कंप्यूटर सिस्टम में स्टोर करते हैं या कंप्यूटर में जब ये स्ट्रिंग स्टोर होगा तो कंप्यूटर क्या करता है, इस हर एक कैरेक्टर को जो कि एक एक बाइट का होता है, उनको अपनी मेमोरी में एक एक बाइट का स्पेस इनको प्रोवाइड करता है और ये पूरा डाटा एक सीक्वेंस में स्टोर होता है। अब ये जितने भी बाइट्स हैं इनका अपना एक यूनिक एड्रेस होता है, लेकिन वो एड्रेस तो कंप्यूटर सिस्टम समझता है। आपके लिए पाइथन आपको एक सुविधा दे देता है कि ये जितने भी एलिमेंट्स हैं इनको आप एक इंडेक्स नंबर से इंडिविजुअली क्या कर सकते हैं, ऑपरेट कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। तो जैसे मैंने इनकी इंडेक्सिंग यहाँ से कर दी। ये इंडेक्सिंग हमेशा जीरो से स्टार्ट होती है, अप टू जो लास्ट एलिमेंट है, जो भी अंतिम संख्या आएगी वहां तक चलती है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये एक इंडेक्स हुआ। अब खास बात इसकी ये है, जब आप पाइथन में काम करते हैं तो पाइथन क्या है, नेगेटिव इंडेक्सिंग को भी सपोर्ट करता है, जो कि स्टार्ट होता है एंड एलिमेंट से और यहाँ पर ये हो जाता है माइनस वन, ये माइनस टू, ये माइनस थ्री, इसी प्रकार से ये minus four, minus five and so on.
तो ये हुआ इसका नेगेटिव इंडेक्स। अर्थात आप चाहें तो इस पॉजिटिव इंडेक्स या नेगेटिव इंडेक्स दोनों का प्रयोग करके एलिमेंट्स को एक्सेस कर सकते हैं। किसी भी एलिमेंट को एक्सेस करना है तो उसके लिए हम स्क्वायर ब्रैकेट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे ये स्ट्रिंग हमने डाला एक्चुअली किसमें, एस में। तो यदि आप लिखते हो एस टू तो इसका मतलब ये यहां पर इसका आंसर जो देगा वो देगा सी। यदि आप लिखते हो एस माइनस टेन तो ये आपको क्या आंसर दे देगा, यहां पर टी आंसर दे देगा। तो इस प्रकार से इन इंडेक्स वैल्यू का इस्तेमाल करते हुए आप इंडिविजुअल एलिमेंट्स को किसी भी स्ट्रिंग के या इंडिविजुअल कैरेक्टर्स को क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। और जैसा मैंने आपको बताया कि नेगेटिव इंडेक्सिंग है तो ये इंडेक्स नंबर जीरो भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। लेकिन एक बात ध्यान रखें, जैसे देखिए इसका लास्ट इंडेक्स का नंबर क्या है, नाइन है। अब अगर आप यहां पर एस टेन को प्रिंट करोगे तो ये यहां पर क्या आंसर देगा आपको, एक इंडेक्स एरर दे देगा, क्योंकि एस टेन या दस नंबर का इंडेक्स तो एग्जिस्ट ही नहीं करता है। तो इस बात को अभी आपको ध्यान में रख। तो मैं जैसे, तो चलिए इसको पाइथन शेल पे एग्जीक्यूट करते हैं। बट उससे पहले जैसे मैंने आपसे कहा कि ये निगेटिव इंडेक्स को भी सपोर्ट करता है, तो आपको जो मैंने अभी एक्सप्लेन किया, स्क्रीन को पॉज करके आप यहां से भी इसे समझ सकते हैं। यहां पर एक बात का आप ध्यान रखेंगे कि starting from the right side, जो नेगेटिव इंडेक्सिंग होती है वो राइट साइड से स्टार्ट होती है और जो पहला इंडेक्स नंबर होता है वो माइनस वन होता है, एंड द लास्ट कैरेक्टर जो कि लेफ्ट मोस्ट होता है उसका इंडेक्स क्या हो जाता है, माइनस एन हो जाता है। मतलब अगर किसी स्ट्रिंग की लेंथ एन है तो इसका जो लास्ट इंडेक्स नेगेटिव वाला होगा वो माइनस एन होगा। और जब पॉजिटिव इंडेक्स करते हैं तो वो लेफ्ट मोस्ट होता है, ये जीरो से स्टार्ट होता है, जो एंड होता है वो हमेशा एन माइनस वन होता है। आइए पाइथन शेल पे इस स्ट्रिंग के इंडिविजुअल कैरेक्टर्स को एक्सेस करते हैं। तो देखिए जैसे मैंने ये एस लिया, ये take tip at the rate one two four इसके अंदर में है। अगर आप यहाँ पे डाल देते हो एस जीरो तो ये देखिए टी दिखा रहा है। अगर आप डालते हो एस थ्री तो ये देखिए एच दिखा रहा है। अगर आप डालते हो एस माइनस थ्री तो देखिए मैं पहले एस ले लेता हूँ, तो minus one minus two minus three one आएगा, तो एस माइनस थ्री मतलब माइनस वन को ये बिल्कुल सही दिखा रहा है। अब इसी प्रकार से यदि आप मान लीजिए एस लिया आपने, ब्रैकेट में आपने डाल दिया ट्वेंटी थ्री, तो ये आपको क्या दिखा देगा, इंडेक्स एरर दिखा देगा। तो ये एक सिंपल सी बात है कि कैसे आप इंडिविजुअल एलिमेंट्स को एक्सेस कर सकते हैं किसी भी स्ट्रिंग के। अब अगली और इंपॉर्टेंट बात आती है कि क्या स्ट्रिंग इम्यूटेबल होते हैं, तो इसका आंसर है यस, स्ट्रिंग जो होते हैं वो इम्यूटेबल होते हैं। अब इम्यूटेबल का मतलब क्या है, मान लीजिए आपने एक स्ट्रिंग डाला रमन, इसकी इंडेक्सिंग कर देता हूं जीरो वन टू थ्री, ये एस में आपने स्टोर कर दिया।
अब अगर आप S0 को देखेंगे तो यहाँ पर क्या दिखाएगा, ये आर दिखाएगा। अब आप अगर कोशिश करेंगे S0 में m डालने की, अर्थात इस r को आप रिप्लेस करना चाहते हैं m से, तो ये होने नहीं देगा स्ट्रिंग और ये आपको क्या प्रोड्यूस कर देगा, एरर दे देगा, वार्निंग दे देगा, एक्सेप्शन जनरेट कर देगा दैट स्ट्रिंग इज इम्यूटेबल। आप इसकी ओरिजिनल वैल्यू जो एक बार आपने असाइन कर दी आप उसको चेंज नहीं कर सकते। प्रैक्टिकली एक बार आपको दिखाता हूं। मैं वापस इस स्ट्रिंग को डिस्प्ले करता हूं, ये है take at the rate one two four. अब अगर S0 को आप देखें तो ये T है। अब अगर S0 इक्वल टू आप इसे M डाल के असाइन करने की कोशिश करें तो ये आपको एरर प्रोड्यूस कर देता है। इसका मतलब हमेशा ध्यान रखें कि जो स्ट्रिंग होते हैं दे आर ऑलवेज इम्यूटेबल. आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं कि स्ट्रिंग में आप किस किस प्रकार के ऑपरेशंस कर सकते हैं। तो बेसिकली जितने भी डेटा टाइप्स होते हैं, चाहे वो स्ट्रिंग हो, चाहे वो टपल हो, चाहे लिस्ट हो, उन सब में कॉन्कैटिनेशन, रिपीटेशन, मेंबरशिप और स्लाइसिंग के ऑपरेशंस किए जा सकते हैं। आइए एक एक करके इनको समझने की कोशिश करते हैं। जैसे हम सबसे पहले बात कर रहे हैं कॉन्कैटिनेशन की। कॉन्कैटिनेशन का मतलब ये होता है, आप समझ ही गए होंगे कि एक स्ट्रिंग में आपने डाला टेक, S1 में आपने डाल दिया टिप, तो अगर आप S प्लस S1 करेंगे तो ये आंसर क्या दिखा देगा आपको, टेक टिप दिखा देगा। इसे हम कहते हैं कॉन्कैटिनेशन। मतलब जब दो कैरेक्टर्स को आप ऐड करते हैं, अर्थात एडिशन ऑफ टू कैरेक्टर या मोर देन टू कैरेक्टर्स या टू डिफरेंट स्ट्रिंग्स, कैरेक्टर की जगह आप इसे स्ट्रिंग भी लिख सकते हैं, वहां पे हम कॉन्कैटिनेशन की बात करते हैं। और इसके लिए जैसे मैंने आपको बताया कि हम प्लस साइन का इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह से अगला जो ऑपरेशन हम करते हैं हमारे स्ट्रिंग के ऊपर में, that is called your repetition. अब जैसे मान लीजिए एक स्ट्रिंग है, हमने s में डाला राम। अब अगर आप s इंटू टू करेंगे तो ये क्या करेगा, इस राम को टू टाइम्स क्या कर देगा, इस तरह से आपकी स्क्रीन में डिस्प्ले कर देगा। मतलब ये क्या कर रहा है, राम को दो बार क्या कर दिया इसने, रिपीट कर दिया, और इसके लिए ये एस्ट्रिक सिंबल का इस्तेमाल करता है। तो ये भी कोई खास बात नहीं है। जो मेन बात आती है वो है इसके मेंबरशिप। देखिए सबसे पहली बात कि मेंबरशिप ऑपरेटर के रूप में दो ऑपरेटर्स होते हैं हमारे पाइथन पे, एक होता है इन और एक होता है नॉट इन. मेंबरशिप का मतलब ये है कि इस इन या नॉट इन का इस्तेमाल करते हुए, जैसे मान लीजिए मेरे पास एक स्ट्रिंग है techtipnow, हमको ये जानना है कि ये जो स्ट्रिंग हमने एस में डाली, क्या सपोज इसमें एच जो कैरेक्टर है, क्या वो इस एस का मेंबर है, क्या वो इस स्ट्रिंग में एग्जिस्ट करता है। तो इसके लिए हम यहां पर कौन सा ऑपरेटर इस्तेमाल करेंगे, इन ऑपरेटर का। आप चाहते हैं ये चेक करना कि क्या y जो है मेरे इस स्ट्रिंग में एग्जिस्ट करता है, तो इसके लिए आप इन या नॉट इन का प्रयोग करते हैं। अगर एग्जिस्ट नहीं करता है चेक करना है तो अब आप नॉट इन लगा देते हैं। तो मेनली तो इन ऑपरेटर होता है और उसके अपोजिट के लिए हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं यहाँ पे नॉट इन का इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे मैंने बोला कि अगर आपको एग्जिस्टेंस चेक करनी है तो इन लगाओगे, अगर वो एग्जिस्ट करेगा तो ट्रू देगा, एग्जिस्ट नहीं करेगा तो फॉल्स देगा। और अगर यही चीज नॉट इन कर दोगे तो एग्जिस्ट नहीं करेगा तभी ट्रू करेगा, एग्जिस्ट करेगा अगर आपका आइटम तो वो आंसर को क्या करता है, ट्रू रिटर्न करता है। तो चलिए इन तीनों को, कॉन्कैटिनेशन को, रिपीटेशन को और मेंबरशिप को मैं एक बार पाइथन पे चल के आपको एक्सप्लेन करता हूं। अब जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक स्ट्रिंग लिया एस, यहाँ पे मैंने डाला राम। अब अगर आप S plus से फॉर एग्जाम्पल एस फिर से करेंगे तो राम राम दिखा रहा है। अभी इसको थोड़ा डिफ्रेंशिएट करने के लिए एक और वेरिएबल लेता हूं एस वन, यहाँ पे डाल देता हूं सेतु, ठीक है। अब एक एस में राम है, एक में सेतु है। अगर मैं एस प्लस एस वन करूं तो देखिए ये इसका कॉन्कैटिनेशन हो गया। इसी तरह से अगर आप एस में 12 को ऐड करोगे तो क्या दिखा रहा है, एरर दिखा रहा है। क्यों? क्योंकि स्ट्रिंग का एक पर्टिकुलर टाइप है, आप उसको नंबर के साथ में कॉन्कैटिनेट नहीं कर सकते, इसलिए यहां पर ये एरर आ गया। लेकिन अगर आप लिखते एस प्लस ब्रैकेट में इन्वर्टेड कॉमा में जैसे आप 12 डाल दीजिए, तो चूंकि ये स्ट्रिंग हो गया इसलिए आपको आंसर भी क्या दिखाता है, ये राम 12 दिखाता है। ये हुई बात हमारे कॉन्कैटिनेशन की। अब एस को अगर आप डिस्प्ले करोगे तो राम दिखा रहा है, लेकिन अगर एस इंटू आप 4 कर दोगे तो 4 टाइम्स ये राम को क्या कर देता है, रिपीट कर देता है। अब मान लीजिए मैंने अपने स्ट्रिंग में इनपुट किया techtipnow को, एंटर करिए। अब यहाँ पर एस को आप प्रिंट करो तो ये techtipnow दिखा रहा है। अब मैंने बोला आई या जैसे एक कैरेक्टर ले लो सी, क्या ये एग्जिस्ट करता है एस में, तो देखिए ये ट्रू दिखा रहा है। अगर मैं लिखता हूं से for example x in से फॉर हमारे वेरिएबल का नाम है एस, तो ये क्या दिखा रहा है आपको, फॉल्स दिखा रहा है। यहीं पर अगर आप x लिख के x not in s कर देंगे तो ये क्या दिखाने लगेगा, ट्रू दिखाने लगेगा। तो ये तो बात हुई हमारे मेंबरशिप ऑपरेटर की कि क्या इसका पर्पस होता है। तो मेंबरशिप ऑपरेटर को और अच्छे से समझने के लिए मैं एग्जांपल दूंगा, लेकिन उसके पहले हम अगले ऑपरेशन स्लाइसिंग को भी देखते हैं और ट्रेवर्सिंग को भी हम अंडरस्टैंड कर लेते हैं। वेल, स्लाइसिंग का मतलब क्या होता है, तो स्लाइसिंग का भी मतलब है एक्सेसिंग व्हाट कैरेक्टर्स। लेकिन अभी आपने देखा कि आप इंडिविजुअल कैरेक्टर एक्सेस करते हो इंडेक्स की हेल्प से, तो स्लाइसिंग में थोड़ा सा इसे हम डिफरेंट करके क्या लिख देते हैं, एक्सेसिंग सबसेट ऑफ कैरेक्टर्स या सबसेट ऑफ स्ट्रिंग। एक्चुअली मान लीजिए आपका एक स्ट्रिंग है techtipnow, अब आपको इसमें सबसेट निकालना है खाली क्या, नाउ को, तो ये ऑपरेशन जो कहलाएगा जब आप इसको एक्सेस करोगे हम उसको स्लाइसिंग बोलते हैं। तो किसी गिवन स्ट्रिंग के सब स्ट्रिंग को या स्पेसिफिक पार्ट को एक्सट्रैक्ट करना उसको क्या कहते हैं, स्लाइसिंग कहते हैं। अब ये जो स्लाइसिंग होती है इसमें एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये कंटिगियस एलिमेंट्स को क्या करता है, आपको एक्सेस करके देता है। ऐसा नहीं कि आप टी को लिए उसके बाद सी को ले लिए फिर सीधे डब्ल्यू को ले लिए, ये नहीं करेगा। ये कंटिगियस का मतलब या तो ऑल्टरनेट वैल्यूज को दिखाएगा या 2 के डिफरेंस में दिखाएगा या 3 के डिफरेंस में। क्यों?
क्योंकि स्लाइसिंग जो होती है, हम उसका जो कोड लिखते हैं, आप देखें यहाँ पर इस लाइन को, हम स्ट्रिंग का वेरिएबल लेते हैं, ब्रैकेट लगाते हैं, स्टार्ट पोजीशन, एंड पोजीशन और स्टेप वैल्यू तीनों को कोलन से सेपरेट करते हुए लिख देते हैं। मैं सीधे प्रैक्टिकली आपको इसको एग्जीक्यूट करके दिखा देता हूँ। So this is my Python shell, you all can see. मैं इस तरह से इसको मैक्सिमाइज करूँ, ज़्यादा बेटर है। अब जैसे मैंने यहाँ पे स्ट्रिंग लिया एस, यहाँ पे मैंने डाल दिया techtipnow. अब ये जो स्ट्रिंग है इसको स्लाइस करने का मतलब क्या है, जैसे हमने एस लिया, स्क्वायर ब्रैकेट लगाया, स्टार्ट इंडेक्स दे दो, जैसे मैंने डाला वन, कोलन डाला, मैंने एंड इंडेक्स दिया से फॉर एग्जांपल फोर, और उसके बाद कोलन कर दीजिए, एंटर कर दीजिए। तो ये क्या दिखा रहा है आपको, पहला जो पोजीशन में कैरेक्टर है या फर्स्ट इंडेक्स क्या है, ई, सी और H. This is your one, two and three. Fourth element को ये क्या कर देगा, एक्सक्लूड कर देगा। तो स्लाइसिंग में जो एंड इंडेक्स रहता है उसका जो एलिमेंट रहता है या जो वैल्यू रहता है वो हमेशा स्लाइसिंग में एक्सक्लूडेड होता है। मैं दोबारा यहाँ पे एस लेता हूँ, मैंने डाला one colon से फॉर एग्जाम्पल एट, कोलन में अब टू के डिफरेंस में कैरेक्टर्स को डिस्प्ले करना चाहता हूँ। तो देखिए वन में क्या है, ई है, फिर टू के डिफरेंस में एच है, फिर टू के डिफरेंस में आई है, फिर उसके टू के डिफरेंस में क्या दिख रहा है आपको, एन दिख रहा है। अगर आप ये चाहते हैं कि स्टार्टिंग से लेकर केवल फोर्थ एलिमेंट तक के वैल्यूज को हम डिस्प्ले करें तो आप कोलन फोर कर दीजिए, ये इस तरह से टेक दिखा देगा। अब जैसे मैंने आपको बोला कि आपको लास्ट के तीन एलिमेंट्स दिखाने हैं, तो इसका जैसे इंडेक्स नंबर क्या होगा, zero one two three four five six seven. तो अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ एस ब्रैकेट में सेवन कोलन, तो देखिए ये आपको नाउ डिस्प्ले कर दे रहा है। आप चाहें तो स्लाइसिंग में नेगेटिव इंडेक्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे बोला कि आप माइनस वन लो, कोलन कोलन कर दो और माइनस वन में रिवर्स ऑर्डर में डाटा डिस्प्ले कर दो। तो देखिए ये रिवर्स ऑर्डर में आपको क्या कर रहा है, डेटा को डिस्प्ले कर रहा है। इसी प्रकार से यदि आप लिखते हैं एस, मैंने बोला भाई माइनस वन से शुरू करो, कोलन डालो माइनस सिक्स तक दिखाओ, कोलन डालो माइनस वन का डिफरेंस होना चाहिए, एंटर करो तो देखिए ये आपको दिखा रहा है W O N P I, this is minus one, minus two, minus three, minus four and minus five. So this is how you can use negative index also. और ओवरऑल ये होता है हमारे स्लाइसिंग का कॉन्सेप्ट। इसी तरह से जो सबसे इंपॉर्टेंट एक और पॉइंट है, that is called traversing of string, वो भी हम समझते हैं। वेल, ट्रेवर्सिंग ऑफ स्ट्रिंग का मतलब ये होता है कि कोई भी जो स्ट्रिंग रहता है उसके एक एक एलिमेंट्स को सीक्वेंस में आप क्या करते हैं, व्यू करते हैं या एक्सेस करते हैं। जैसे अगर आपने डाला techtipnow, तो आप पहले टी निकालेंगे, फिर ई निकालेंगे, सी, और ऐसा करते हुए आप डब्ल्यू तक चलते हैं। इसके लिए आप या तो वाइल लूप का प्रयोग कर सकते हैं या आप चाहें तो फॉर लूप का प्रयोग कर सकते हैं। मैं प्रैक्टिकली इसको आपको एग्जीक्यूट करके दिखाऊंगा, उससे पहले सीधे लूप के द्वारा कैसे करते हैं वो मैं बता दूं।
जैसे मान लीजिए वाइल लूप के द्वारा आपको ट्रेवर्स करना है। मान लीजिए आपने एस लिया, इसमें आपने डाल दिया techtipnow. अब इसके बाद में हमको वाइल लूप इस्तेमाल करना है। मैंने बोला वाइल, हमने एक काउंटर लिया सी और इसको मैंने बोला is less than length of string. हमको क्या करना होगा, जैसे सी है, अब सी को आप इनिशियल डाल दो जीरो। हम जानते हैं लूप लगाएंगे वाइल तो काउंटर चाहिए, जीरो से स्टार्ट करेंगे और जितनी भी स्ट्रिंग की लेंथ होगी, लेंथ एक फंक्शन होता है स्ट्रिंग का जो इसकी length total number of characters को रिटर्न करता है। तो टोटल कैरेक्टर्स कितने हैं techtipnow में, फोर थ्री सेवन थ्री टेन। तो ये टोटल टेन मतलब जीरो से लेकर नाइन तक चलेगा। तो पहला इंडेक्स जीरो होगा, लास्ट इंडेक्स नाइन होगा। अब आप यहाँ पे क्या कर देंगे, प्रिंट ब्रैकेट में आप एस लेंगे, पोजीशन के लिए आपने सी को यहाँ पे मेंशन किया, सी प्लस इक्वल टू आपने क्या कर दिया, वन कर दिया। तो अब इस पूरे कोड को एग्जीक्यूट करेंगे तो आप देखेंगे ये आंसर देगा T E C H T I P N O W. इसको ही हम लोग बोलते हैं क्या, ट्रेवर्सिंग। तो ये तो हुआ वाइल लूप। यही काम अगर आप फॉर लूप से करेंगे तो कैसे करेंगे, तो इसमें कुछ नहीं है, फॉर लूप में ये बड़ा ही आसान है। आप फॉर ले लीजिए, आई लीजिए, इन लिखिए। यहाँ पर आप सीधे सीधे स्ट्रिंग, जैसे आपने एस में डाला था techtipnow, तो आप सीधे लिखिए एस, यहाँ पे आप प्रिंट कर दीजिए क्या, आई। ये सीधे क्या करेगा, दो लाइन आपको पूरा फिर से जैसे ट्रेवर्स करके इंडिविजुअल कैरेक्टर को एक्सेस करके आपको आपकी स्क्रीन पे दिखा देगा। एक बार प्रैक्टिकली इसे एग्जीक्यूट करते हैं। तो जैसे अगर आप स्ट्रिंग देखें तो पूरा एस दिखा रहा है। मैंने बोला फॉर आई इन एस, ठीक है। इसके बाद आपने यहाँ पे डाल दिया प्रिंट, आपने डाला एस सॉरी आई, प्रिंट कर दो। आप देखिए techtipnow को इस तरह से दिखा देगा। इसी प्रकार से अगर आप लिखते हैं, सपोज सी लिया आपने, जीरो कर दिया, आपने बोला while C is less than what your length of my string that is S, and इसके बाद में आप यहाँ पे प्रिंट कर दो, क्या प्रिंट कर दो, सी को, मतलब स्ट्रिंग एस है, पोजीशन के लिए सी को दे दो, एंड इसके बाद यहाँ पे लिखो C plus equal to your one, enter press करेंगे, देखिए ये वाइल लूप के द्वारा भी इस तरह से इंडिविजुअल कैरेक्टर्स को एक्सेस कर सकते हैं। This is called what your traversing. अब देखिए ये जो ट्रेवर्सिंग है, स्लाइसिंग है, मेंबरशिप ऑपरेटर्स हैं, इनका प्रयोग करने के लिए एक और एग्जांपल आपको देता हूं। जैसे मान लीजिए कोई स्ट्रिंग है, आपको उसमें टोटल नंबर ऑफ वॉवेल्स को काउंट करना है, तो आप कैसे करें। So my program is what basically counting total vowels in a string, ठीक है। तो आपने क्या किया, सबसे पहले जैसे एस लिया, आपने यहाँ पे मैसेज दिया इनपुट ए स्ट्रिंग का, मतलब इनपुट मेथड की इस्तेमाल करके इनपुट करेंगे। मैंने ये कोड लिखा इनपुट ए स्ट्रिंग और एंटर ए स्ट्रिंग। एस में जो भी स्ट्रिंग आएगा, हम सबसे पहले इस लूप को इस्तेमाल करेंगे। हम लिखेंगे for I in say for example S.
अब हमने बोला कि यदि i की वैल्यू जो है वो कोई इसकी वॉवेल के बराबर है, मतलब if i double equal to a और you can say i double equal to e, और इसी तरह से ये u तक चलेगा। इनमें से कोई भी एक वैल्यू होगी तो हमें चूंकि काउंटिंग करनी है तो हमने बोला एक काउंटर ले लो, उसका वैल्यू को आप क्या कर दो, वन से इंक्रीमेंट कर दो, c प्लस इक्वल टू, इसका मतलब हम यहाँ पे c को जीरो कर देंगे। अब ये पूरा लूप चलेगा, जितनी बार एक वॉवेल्स आएंगे इस स्ट्रिंग में उतनी बार ये काउंटिंग हो जाएगी। लूप से बाहर आके आप क्या कर दीजिए, प्रिंट कर दीजिए c को, ये आपको आंसर रिटर्न कर देगा कि टोटल यहाँ पर कितने वॉवेल हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने ट्रेवर्सिंग भी की और हमने वॉवेल को भी काउंटिंग कर लिया। आइए इस कोड को एक बार एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं। So as you can see in your screen, ये मेरा वही प्रोग्राम हो गया काउंटिंग वॉवेल्स का। मैंने यहाँ पे ये कोड लिख लिया है। आइए इसे रन करते हैं। Now it is saying enter a string, मैंने डाला Sanjay, you can see it is showing us two vowels are there. So this is how I mean we can count you know the total number of vowels. तो चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं हम स्ट्रिंग का, that is display string in reverse order. अब इसके लिए क्या है, जैसे आपने पहले s में इनपुट कर दिया, एंटर ए स्ट्रिंग मैं यहाँ पे ले लेता हूं। अब स्ट्रिंग इनपुट करने के बाद में आप रिवर्स ऑर्डर में डिस्प्ले करना है, मतलब क्या है, जैसे आपने डाला techtipnow, तो आप देखिए इसके इंडेक्सिंग एक तो आप जीरो से करते हैं, बट रिवर्स इंडेक्सिंग करेंगे तो this will be minus one होगा, minus two, minus three, minus four, minus five, suppose this is my minus five, minus six, minus seven, minus eight, minus nine और this is your minus ten. मतलब रिवर्स ऑर्डर मतलब मुझे माइनस वन से इसको लूप को स्टार्ट करना पड़ेगा। तो मान लीजिए मैंने आई लिया, मैंने यहाँ पे रेंज लिया, मैंने बोला स्टार्ट करो आप माइनस वन से, कॉमा लगा के, अब लास्ट माइनस टेन है तो लेंथ निकालने के लिए there is a function called len, इसमें मैंने s को पास किया तो इसकी जो टोटल लेंथ आएगी वो कितनी आएगी, दस आएगी। लेकिन अगर आप इसको माइनस से कर देते हैं, माइनस लेन ब्रैकेट में s, तो ये माइनस टेन होगा। लेकिन हम जानते हैं कि रेंज में क्या होता है, जो यहाँ पर आप स्टॉप एलिमेंट देते हैं या एंड इंडेक्स देते हैं वो एक्सक्लूडेड होता है। इसका मतलब जब मैं इसे माइनस इलेवन करूंगा तब ये माइनस टेन वाले टी को दिखाएगा, इसलिए हम यहाँ पे इसे माइनस वन, टोटल क्या हो जाएगा माइनस इलेवन। कॉमा लगा के जो डिफरेंस नेगेटिव इंडेक्सिंग का होगा माइनस वन के बाद चूंकि ये माइनस टू दिखाएगा तो स्टेप वैल्यू भी हमारी माइनस वन हो जाएगी। इसके बाद में यहाँ पर आप इस लूप के अंदर जाके बोलेंगे आप प्रिंट करेंगे एस आई को, क्योंकि आई में जो वैल्यू आएगी वो माइनस वन माइनस टू इस तरह से आएगी जो इंडेक्स को स्टोर करेगा। अब इस पूरे कोड को जब आप एग्जीक्यूट करेंगे तो ये डेटा आपका जो है I mean string reverse order में प्रिंट हो जाएगा। आइए इसे प्रैक्टिकली एग्जीक्यूट करते हैं। So this is my Python program जो अभी मैंने डिस्कस किया आपके साथ में। आइए इसे रन करते हैं।
अब ये बोलता है एंटर ए स्ट्रिंग, मैंने डाला यहाँ पे techtipnow, एंटर करेंगे तो देखिए ये इस तरह से ये रिवर्स ऑर्डर में इसको डिस्प्ले कर रहा है। ये पूरा वर्टिकल में क्यों आ रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर एंड इक्वल टू ब्लैंक नहीं डाला या इन्वर्टेड नहीं लिखा। अब दोबारा एक बार रन कर लेते हैं। मैंने फिर से डाला techtipnow, अब देखिए ये रिवर्स ऑर्डर में आपको वैल्यू को दिखा रहा है। तो ये रिवर्स ऑर्डर हुआ, लेकिन अगर आपको स्ट्रिंग को ही रिवर्स करना है तब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा वेरिएबल लेते हैं s1, इसको मैं इनिशियलाइज कर देता हूँ ब्लैंक से। अब यहाँ पे प्रिंट की जगह हम क्या कर देंगे, सीधे s1 equal to S I कर देंगे, तो ये रिवर्स ऑर्डर आएगा। लेकिन हमें चूंकि ऐड भी करना है तो कॉन्कैटिनेशन करना होगा, so that we have to write S one plus equal to S I. अब इसके बाद आप लूप से बाहर आ जाएंगे, then you can simply write what this print, और यहाँ पे आप डाल दीजिए s1 को, तो ये हमारा एलिमेंट आई मीन जो स्ट्रिंग है वो रिवर्स हो जाएगा। आप इसे एग्जीक्यूट करके एक बार देख लें। तो अब मैं यहाँ पे डाल देता हूँ techtipnow, और देखें ये रिवर्स ऑर्डर में स्ट्रिंग को इसने नॉट ऑर्डर, इस बार स्ट्रिंग को इसने रिवर्स करके इस तरह से डिस्प्ले कर दिया। So this is how we all can understand कि कैसे हम स्ट्रिंग पे डिफरेंट ऑपरेशंस कर सकते हैं। अब इसके बाद में हम बात करेंगे स्ट्रिंग फंक्शन की। तो बहुत सारे स्ट्रिंग फंक्शन है, चलिए मैं आपको अपनी वेबसाइट पे लेके चलता हूं। तो यहाँ पर आप देखिए जब हम स्ट्रिंग की बात कर रहे थे तो ये मेरा आपका नोट्स है सेक्शन, जो ऑलरेडी मैंने आपको बताया। नोट्स में आप जाके cs class 11 पे क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगा। यहाँ से मैं स्ट्रिंग फंक्शन पे क्लिक करता हूँ। So as you can see in your screen, this is my string function. मैं थोड़ा इसको जूम इन कर लेता हूँ। So you can see there are various functions like len, title, lower, upper, count, find, index, ends with, starts with, is alpha num, is alpha and many more. तो ये पूरे आपके सिलेबस में दिए हुए हैं, जिसे एक हमें यू नो एक एक को यहाँ पर मैं डिस्कस करूंगा तो और ज़्यादा हमारे वीडियो की लेंथ बढ़ जाएगी। तो आप क्या कर सकते हैं, मेरी इस वेबसाइट पे जो मैंने आपको बताया इसका लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर आप इस पोस्ट को देख सकते हैं। सो, मैं यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं, जैसे लेंथ हुआ, title, lower, upper, count function है या फाइंड है, इन सबको आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ सीधे प्रैक्टिकली पाइथन शेल पे। So now you can see there कि जैसे मैंने आपको अभी बताया कि इसमें बहुत सारे यहाँ पे स्ट्रिंग फंक्शंस हैं। तो कुछ फंक्शंस को हम यहाँ पे एग्जीक्यूट करते हैं, जैसे सबसे पहले लेंथ। हमने कई बार इसको अभी डिस्कस कर लिया है कि जो लेंथ फंक्शन है वो एक्चुअली हमारा जो भी स्ट्रिंग होता है, जैसे हमने यहाँ पे डाल दिया techtipnow. इसके बाद में अगर आपको इसकी लेंथ निकालनी means total number of character, तो आप लेंथ फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे तो this is how it will return you the length. इसी तरह से यदि आप चाहते हैं कि हमारा जो स्ट्रिंग है वो पूरा कैपिटल लेटर में डिस्प्ले हो तो आप एस डॉट अपर कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं कि इसका फर्स्ट लेटर कैपिटल हो, जैसे मान लीजिए आप स्ट्रिंग लीजिए, यहाँ पे आप लिख दीजिए जैसे मैंने लिया techtipnow computer India, अगर आप लिखते हैं एस डॉट टाइटल, सो ये क्या करेगा, हर एक वर्ड जो होगा आपके स्ट्रिंग के इसके फर्स्ट लेटर को कैपिटल करके इस तरह से आपकी स्क्रीन पे डिस्प्ले कर देता है। इसी तरह से अगला एक मेथड होता है काउंट। जैसे मैंने लिखा एस डॉट काउंट। अब इस काउंट मेथड पे जैसे आपने पास कर दिया, आई वांट टू चेक कि क्या नाउ एग्जिस्ट करता है, और अगर करता है तो कितनी बार करता है, उसकी टोटल काउंटिंग कितनी है। तो हमने यहाँ पे लिखा एस डॉट काउंट, हमने नाउ कर दिया। तो जब आप नाउ लिख के एंटर करेंगे तो ये थ्रू आउट द स्ट्रिंग ये चेक कर देगा कि नाउ कहाँ पर है। नाउ लेट सपोज अगर मैं लिख देता एस डॉट काउंट और यहाँ पर मैं फिर से नाउ को पास कर देता और स्पेस देके मैं अगर ये बोलता कि आप टेंथ एलिमेंट से चेक करना शुरू करो और एंड तक जाओ, तो यहाँ पर देखो ये बताएगा कि टेंथ एलिमेंट अर्थात W से जब आप स्टार्ट करेंगे इस एलिमेंट पे तो कहीं पर भी नाउ आपको नहीं दिखाई देगा। So this is how we all can understand कैसे ये काउंट फंक्शन हम इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह से यहाँ पर देखेंगे आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, जैसे ये फाइंड मेथड है, ये बेसिकली काउंट के जैसा ही है, बस काउंट क्या करता है, स्ट्रिंग्स जो सब स्ट्रिंग जिसे आप सर्च कर रहे हैं उसकी काउंटिंग बताता है। और अगर आप यहाँ पे फाइंड मेथड का इस्तेमाल करते हैं, से for example I write this S dot find, और यहाँ पर मैं बोलता हूँ कि नाउ का पोजीशन क्या है हमारे गिवन स्ट्रिंग में, मतलब एस में, तो ये बता रहा है देखिए एन, पहला जो इसका कैरेक्टर है एन, वो सेवन पोजीशन पे, इसलिए इसने इसका इंडेक्स वैल्यू क्या रिटर्न कर दी आपको, सेवन रिटर्न कर दी। इसी प्रकार से और भी इसमें फंक्शंस हैं जो आप देख सकते हैं। सपोज आप चेक करना चाहते हैं कि क्या मेरे जो स्ट्रिंग है इसमें डिजिट्स भी हैं, तो I should then write S dot is digit, और इसको अगर आप एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए आंसर आपको फॉल्स रिटर्न कर रहा है, क्योंकि फिलहाल मेरे स्ट्रिंग में कोई भी डिजिट नहीं है। आप चेक करना चाहते हैं कि जो techtipnow है इसमें क्या कैपिटल लेटर्स में भी कोई डेटा लिखा हुआ है, so that we can write S dot is upper. अगर आप एग्जीक्यूट करें देखिए इसे भी ये फॉल्स रिटर्न कर रहा है। इसी तरह से इज स्पेस, आपके स्पेस चेक करने के लिए इज लोअर, कोई डेटा या कोई कैरेक्टर लोअर केस में तो नहीं है उसे चेक करने के लिए है। अगर आप स्पेसेस को रिमूव करना चाहते हैं, चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ। लेट सपोज मैं एक स्ट्रिंग ले लेता हूँ यहाँ पर, जहाँ पर मैं स्पेस दे देता हूँ आगे पीछे, जैसे मैंने techtipnow लिया। अब इसके बाद में यदि आप लिखते हैं एस डॉट एल स्ट्रिप और एग्जीक्यूट करेंगे तो देखिए ये आपके लेफ्ट साइड के जितने भी स्पेसेस हैं उनको एलिमिनेट कर देता है। इसी तरह से अगर आप केवल एस स्ट्रिप करते हैं देन यू सी ये दोनों एंड के जो स्पेसेस हैं उनको हटा के आपको आंसर दे देगा। इसी तरह से आप आर स्ट्रिप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं and this is how it will show you the answer. तो इस तरह से बहुत सारे स्ट्रिंग फंक्शंस हैं जो यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड हैं, आप मेरी वेबसाइट में जाके चेक कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि जब आप मेरी वेबसाइट पे जाएं, आप इस मेन्यू पे आएंगे, यहाँ नोट सेक्शन में आएंगे।
यहाँ से नोट्स सेक्शन में आप जाइए, यहाँ से cs class 11 पे आप क्लिक कर दीजिए and then you can find all these chapters का नोट्स, और यहाँ से जो भी आपको चाहिए, जैसे स्ट्रिंग की हम बात कर रहे हैं, आप इसे क्लिक करके यहाँ से इस पूरी डिटेल को ले सकते हैं। So there is something about the string. ये चैप्टर हमारा यहीं पे एंड होता है। That is basically chapter number 8 I think of this NCERT book. अगले चैप्टर में बढ़ते हैं and now we will discuss about the list, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इस पूरे आपके क्लास 11 में और जो सबसे ज़्यादा पाइथन पे लगभग इस्तेमाल भी होता है। आइए समझने की कोशिश करते हैं। सो लाइक I said कि लिस्ट जो है वो आपकी पाइथन प्रोग्रामिंग का सबसे most important you know the data structure है और सबसे ज़्यादा यूज होने वाला डेटा स्ट्रक्चर भी अगर कोई है सो दैट इज योर लिस्ट। और अगर मैं आपके Computer Science की भी बात करूं तो उसमें भी आपके लिए लिस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी क्वेश्चंस जो होते हैं वो आपके लिस्ट पे बेस्ड होते हैं। हालांकि अगर मैं कॉन्सेप्ट की बात करूं तो जो कॉन्सेप्ट अभी हमने स्ट्रिंग में देखा तकरीबन वही सारी बातें हम लिस्ट में भी करते हैं। आइए समझते हैं लिस्ट क्या है, कैसे इस पे ऑपरेशंस होते हैं, किस तरह से हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। सो लिस्ट को अगर हम डिफाइन करने की बात करें तो यहाँ पे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसके लिए शॉर्ट लिस्ट किए हैं। तो जैसा हमने स्ट्रिंग के केस में देखा कि स्ट्रिंग जो है वो बिल्ट इन सीक्वेंस होते हैं, बिल्कुल उसी तरह से लिस्ट भी जो है वो एक सीक्वेंशियल डेटा टाइप है। हमने सीक्वेंस के बारे में आपको बताया कि सीक्वेंस का मतलब ये रहता है कि जो डेटा होते हैं, मतलब मल्टीपल वैल्यूज या मल्टीपल जो डेटा आइटम्स होते हैं वो एक सीक्वेंस में एक ही मेमोरी स्पेस में कंटिगियस मेमोरी स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं और वहां पर वो डेटा स्टोर किया जाता है। ऐसा नहीं कि रैंडमली आपका सिस्टम डिफरेंट एलिमेंट्स को स्पेस एलोकेट करता है। लिस्ट जो है it can store multiple values, तो ऑब्वियसली जैसे स्ट्रिंग में हमने देखा। Then list item can be of different data types. All the items are comma separated and enclosed in square bracket, and the individual item in a list can be accessed using index which begins from 0. तो सबसे पहली बात जैसे मैंने आपको बताया कि मान लीजिए आपके पास 4, 5, 10, 20, 30 हैं, तो ये अगर आपकी मल्टीपल वैल्यूज एक ही प्लेस में कंप्यूटर सिस्टम की मेमोरी में अगर स्टोर होंगी, इसके लिए आप लिस्ट का प्रयोग कर सकते हैं। जब आप लिस्ट का प्रयोग करते हैं तो इसे डिफाइन करने का तरीका कुछ इस तरीके से है कि इन सारी वैल्यूज को हम स्क्वायर ब्रैकेट में रखते हैं और इन सब वैल्यूज को हम कॉमा से सेपरेट करते हैं और इसे हम एक वेरिएबल में स्टोर कर देते हैं, जैसे मैंने इसका नाम दिया एल। तो यदि आप कुछ इस तरह से वैल्यूज को असाइन करेंगे किसी पर्टिकुलर सोर्स में या वेरिएबल में, तो ये जो वेरिएबल है ये आपका क्या हो जाता है, लिस्ट हो जाता है। अब अगर आप इसके मेमोरी के स्ट्रक्चर को देखें तो ये कुछ इस तरह से मेमोरी स्पेस ऑक्यूपाई करेंगे, जैसे 4, then 5, then 10, then 20, then 30।
तो ये क्या हुआ, कंटिगियस मेमोरी स्पेस इनके लिए रिजर्व हो गए। इसीलिए हमने शुरू में कहा कि ये भी सीक्वेंशियल डेटा टाइप होते हैं या सीक्वेंस डेटा टाइप होते हैं। मल्टीपल वैल्यूज को ये स्टोर कर रहे हैं, लेकिन आप चाहें तो लिस्ट में किसी भी तरह की वैल्यूज को स्टोर कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पे जैसे आपने डाला 4, नेक्स्ट आपने डाला 6.4, फिर आपने यहाँ पे डाल दिया ए, फिर आपने डाल दिया बी, फिर आपने डाल दिया 8। इसका मतलब ये लिस्ट में आप इस तरह से भी वैल्यूज को क्या कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं। In the sense different type of या डिफरेंट डेटा टाइप्स वाले आइटम्स को भी आप इसमें स्टोर कर सकते हैं। एंड साथ ही साथ चूंकि ये एक सीक्वेंशियल डेटा टाइप है तो इसके जितने भी इंडिविजुअल आइटम्स हैं उसको सिस्टम क्या कर देता है, इंडेक्स कर देता है। हमने स्ट्रिंग में भी यही बात की थी, सेम यही कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी है, इसलिए मैं इस पे ज्यादा जोर नहीं दूंगा। और ये इंडेक्स नंबर कहाँ से शुरू होता है, आपके 1 से, अर्थात आप इन इंडेक्स वैल्यूज को लेके इन लिस्ट के आइटम्स को इंडिविजुअली भी मैनेज कर सकते हैं, ऑपरेट कर सकते हैं। और हाँ, लिस्ट में भी निगेटिव इंडेक्सिंग सपोर्ट करता है पाइथन। तो जो सबसे लास्ट एलिमेंट है वो माइनस वन होगा, फिर ये माइनस टू होगा, ये माइनस थ्री होगा, ये माइनस फोर होगा और ये माइनस फाइव होगा। तो इन द सेंस लिस्ट में नेगेटिव इंडेक्सिंग जो होती है वो राइट मोस्ट एंड से स्टार्ट होती है और नॉर्मल जो इंडेक्सिंग हम करते हैं it starts from left most end से। तो ये तो बात हुई मेरे लिस्ट की। चलिए पाइथन पे इसे एक बार प्रैक्टिकली बना के देख लेते हैं। So as you can see in your screen, this is my Python shell. जैसे मैंने बोला कि मैं यहाँ पर एक लिस्ट क्रिएट करूंगा तो स्क्वायर ब्रैकेट आप ओपन करेंगे, 12, 23, 34, 45, देन 67। इस तरह से आप मल्टीपल वैल्यूज को ले सकते हैं और वैल्यूज को आप रिपीट भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि डुप्लीकेट वैल्यूज को लिस्ट स्टोर नहीं कर सकता, यू कैन। आप एंटर करेंगे, देखिए ये लिस्ट रेडी हो गई। अब अगर आप इस एल को देखें तो इस तरह से इसकी वैल्यूज आपको स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रही होंगी। और जैसे मैंने आपको कहा कि जब आप लिस्ट बनाते हैं तो आप इसमें डिफरेंट टाइप ऑफ वैल्यूज को भी स्टोर कर सकते हैं। जैसे आप देख रहे होंगे अपनी स्क्रीन पे मैं कुछ इस तरह से वैल्यूज को स्टोर कर पा रहा हूं। एंड इसके बाद अगर आप इस लिस्ट को प्रिंट करें तो ये वैल्यूज कुछ इस तरह से दिखाई दे रही हैं। तो ये सिंपल एक लिस्ट का कॉन्सेप्ट है। और जैसा मैंने आपको बोला कि लिस्ट का जो बेसिक पर्पज है वो है मल्टीपल वैल्यूज को स्टोर करवाना। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं कि अगर आपको लिस्ट के आइटम्स को एक्सेस करना है तो आप कैसे करेंगे। हमने पहले भी देखा कि जो लिस्ट होता है वो भी एक सीक्वेंस है, इसमें जितने भी आइटम्स होते हैं उन सारे आइटम्स का इंडेक्सिंग हो जाता है सिस्टम के द्वारा कुछ इस तरह से। तो ये जो इंडेक्स नंबर्स होते हैं इनको प्रयोग करके आप लिस्ट के आइटम्स को एक्सेस कर सकते हैं। और हम जानते हैं कि इंडेक्स नंबर के साथ साथ हम स्क्वायर ब्रैकेट का भी इस्तेमाल करते हैं। तो चलिए पाइथन शेल पे चल के प्रैक्टिकली इसे समझते हैं। मैं फिर से आपको लिस्ट प्रिंट करके दिखा देता हूं। So this is my L. Now अगर आपको कोई एक इंडिविजुअल आइटम चाहिए तो जैसे आपने डाला लिस्ट में 3, तो आप देखिए ये क्यू को डिस्प्ले कर रहा है। अगर आप लिस्ट में डालते हैं से फॉर एग्जांपल जीरो, तो ये फर्स्ट एलिमेंट को आपको प्रिंट करेगा। अगर आप लिस्ट में जाके टाइप करते हैं माइनस वन, मैं इसे ठीक से लिख देता हूं, then you press, you will see again it is showing us Q. इसी तरह से अगर आप एल डालते हैं और यहाँ पे डाल देते हैं माइनस से two, then you can notice it is showing us A. तो मतलब इंडेक्स को प्रयोग करके आप इंडिविजुअल वैल्यूज को क्या कर सकते हैं, हमारे लिस्ट के एक्सेस कर सकते हैं। अब बात आती है लिस्ट क्या म्यूटेबल होता है या नहीं होता है। तो बिल्कुल जो लिस्ट है आपका वो म्यूटेबल होता है। तो जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया म्यूटेबिलिटी के बारे में कि लिस्ट के अंदर जो वैल्यूज होती हैं उसको आप अपडेट कर सकते हैं नई वैल्यू के द्वारा। कहने का मतलब ये है कि जैसे आपकी ये लिस्ट है और अगर आपने लिखा L zero equal to say for example ten, तो आप एंटर करेंगे तो ये जीरोथ पोजीशन की जो फोर है ये अपडेट हो जाएगा हमारे इस टेन से। सो दैट नेक्स्ट टाइम अगर आप एल को प्रिंट करोगे so this will show you like ten, six, three and two means updated list आपको मिल जाएगी। So this is called your mutability in the sense content of the list can be changed after it has been created. Practically इसे भी रन कर लेते हैं। Now you see जब आप लिस्ट प्रिंट करें तो कुछ इस तरह से वैल्यूज प्रिंट हो रही हैं। अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे L इक्वल टू या L की पोजीशन दे देता हूं से फॉर एग्जांपल टू, और यहाँ पे मैंने इसकी एक नई वैल्यू डाल दी ट्वेल्व। एंटर प्रेस करें और उसके बाद L को प्रेस करें तो यू कैन सी कि जो ये A इसकी प्रीवियस वैल्यू थी अब वो ट्वेल्व से अपडेटेड हो चुकी है। चूंकि मैंने इसे लिस्ट के फॉर्म में स्टोर किया तो ये लिस्ट के फॉर्म में यहाँ आ रहा है। मैं फिर से यहाँ पर इसे सपोज अपडेट कर देता हूँ। अगर मैं यहाँ पे डाल देता हूँ ट्वेल्व एंड इसके बाद आप L करें तो इस तरह से ये वैल्यू अपडेट हो जा रही है। तो ये तो बात हुई कि लिस्ट म्यूटेबल होते हैं या नहीं होते हैं। अब हम बात करते हैं लिस्ट में होने वाले ऑपरेशंस के बारे में। So we all know that कि जो लिस्ट होती है, बिल्कुल जिस तरह से हमने स्ट्रिंग के केस में देखा कि कॉन्कैटिनेशन, रिपीटिशन और मेंबरशिप और स्लाइसिंग ऑपरेशंस किए जा सकते हैं, यही सारे ऑपरेशंस हम लिस्ट में भी परफॉर्म कर सकते हैं। कॉन्कैटिनेशन का मतलब आप समझ गए होंगे कि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं एडिंग टू लिस्ट की, और इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं प्लस ऑपरेटर का। रिपीटिशन का मतलब होता है कि जहां पर हम रेप्लिकेट कर सकते हैं लिस्ट आइटम्स को, और इसके लिए हम मल्टीप्लिकेशन का इस्तेमाल करते हैं, और मेंबरशिप के लिए हम इन या नॉट इन ऑपरेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। चूंकि ऑलरेडी मैंने स्ट्रिंग के केस में इसे डिटेल में एक्सप्लेन किया, इसलिए मैं दोबारा इसमें एक एक पॉइंट्स को डिस्कस नहीं कर रहा हूं। मेंबरशिप का मतलब किसी लिस्ट के आइटम का एग्जिस्टेंस को चेक करना, और उसी तरह से स्लाइस का मतलब होता है सबसेट ऑफ लिस्ट को जनरेट करना, और ये जो सबसेट होता है ये सिक्वेंशियल आइटम्स का सेट होता है। मतलब अगर कोई लिस्ट यहां पर आप देखें ये इसका इंडेक्स हो गया। अगर आप इसके 5, 10 और 6 को अगर डिस्प्ले करना चाहते हैं तो इसके लिए हम स्लाइस का इस्तेमाल करेंगे। तो स्लाइस के द्वारा कुछ इस तरह से रिजल्ट हमको मिलता है जहां पे आइटम्स जो सीक्वेंशियल आइटम्स होते हैं उनका सबसेट जनरेट हम करते हैं। आइए इन कॉन्कैटिनेशन, रिपीटिशन, मेंबरशिप और स्लाइसिंग को प्रैक्टिकली हम पाइथन पे चल के एग्जीक्यूट कर लेते हैं। So this is my Python shell. मैं जल्दी से यहाँ पर एक लिस्ट क्रिएट कर लेता हूँ मल्टीपल वैल्यूज के साथ में। नाउ एक और लिस्ट हम क्रिएट करते हैं L1, and after that if you write say L plus L1, you can see this is how it is adding both the list. एक बात का आप ध्यान रखें कि सपोज ये मेरी लिस्ट है, इसके साथ अगर मैं कोई वैल्यू ले लेता हूं integer 3, it will show you the error. The reason is what कि जब कॉन्कैटिनेशन होता है तो जो डेटा टाइप होते हैं वो सेम होने चाहिए। तो लिस्ट के साथ आप लिस्ट को ऐड कर सकते हो, उसमें आप नंबर को डायरेक्टली ऐड नहीं कर सकते। तो ये तो बात हुई हमारे कॉन्कैटिनेशन की। इसी तरह से यदि आपको रिपीटिशन करना है, जैसे मैं अगर करता हूं L into two, you can see कि लिस्ट की जो ओरिजिनल वैल्यूज थी यहाँ पे 12 और 23, ये 2 टाइम्स क्या हो गई यहाँ पे रेप्लिकेट हो गई या रिपीट हो गई। ऐसे ही अगर आप L1 ले और इसको अगर आप कर देते हैं into three, then you can notice कि यहाँ पर ए बी जो है वो 3 टाइम्स यहाँ पे रेप्लिकेट हो चुका है। So this is your repetition. And जब आप मेंबरशिप ऑपरेटर की बात करते हैं तो जैसे मैं एक नई लिस्ट क्रिएट कर लेता हूं कुछ वैल्यूज लेके। So this is my list. अब मैं यहां पर लिखता हूं कि क्या 12 जो है वो मेरी लिस्ट में एग्जिस्ट करता है। So you can see it is showing us true. और अगर मैं लिखता हूं 12 नॉट इन से L, it will show you the false. इसी तरह से अगर मैं लिखता हूं 90 not in say my list, it will show you the true. So this is how we can check the existence of any say the item in given list using this membership operator. And membership के बाद में जो most important concept है that is your slicing. तो स्लाइसिंग में हम जानते हैं कि जब आप किसी भी लिस्ट के आइटम का सबसेट जनरेट करना चाहते हैं तो जब आप स्लाइसिंग करते हैं तो उसमें आपको सबसे पहले देना होता है स्टार्ट इंडेक्स। तो जैसे मैंने डाला यहाँ पे स्टार्ट इंडेक्स 2, फिर आप देना चाहते हैं एंड इंडेक्स, जैसे मैंने डाला 5। तो एक बात का आप ध्यान रखेंगे कि ये जो 5 है, जैसे ये हमारी लिस्ट है यहाँ पर, तो 0, 1, 2, 3, 4 एंड 5, तो 2 से ये स्टार्ट करेगा, मतलब 11 को दिखाएगा, 10 को दिखाएगा और 8 को, लेकिन जो एंड इंडेक्स है उसकी वैल्यू को ये एक्सक्लूड कर देता है। तो और इसके बाद में आप यहाँ पर स्टेप वैल्यू देते हैं, तो 1 हमें देने की जरूरत नहीं क्योंकि बाय डिफॉल्ट 1 से ही जंप होती है स्टेप वैल्यू। तो मैं फिलहाल इसको ब्रैकेट को क्लोज कर देता हूं। तो आप देखिए ये आपको 2, 3 एंड 4 ये तीन वैल्यूज जो है लिस्ट की डिस्प्ले कर रहा है। अब अगर आप यहाँ पे लिखते L, मैंने बोला स्टार्ट करो एंड करो, लेकिन हर एक अल्टरनेट वैल्यूज को डिस्प्ले करो, तो हम यहाँ पे स्टेप वैल्यू 2 डाल देंगे। So this will show you answer like 12, 11 and 8। So 12 then 11 then 8। इसी तरह से आप चाहते हैं कि फर्स्ट आइटम से लेकर एंड तक की वैल्यू को ये हमारी लिस्ट की हम डिस्प्ले करना चाहते हैं, तो we can simply write like this. This will show you all the value starting from first position या पहला जो इंडेक्स वैल्यू है। इसी तरह से हम चाहते हैं कि स्टार्ट हो और थर्ड एलिमेंट तक की वैल्यू को ये प्रेजेंट करे, मतलब एक्सक्लूडिंग 3, तो you can see it is showing us 12, 33 and 11। मैं यहाँ पर एल को फिर से प्रिंट में ले लेता हूँ, तो ये देखिए ये इसकी सारी वैल्यूज आ गई। अब चाहें तो आप एल के निगेटिव इंडेक्सिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप रिवर्स ऑर्डर में लिस्ट को से प्रिंट करना चाहते हैं, you just type this minus one, it will show you all the values in reversing order. Similarly if you type say minus two colon से माइनस फोर एंड इसके बाद में आप ब्रैकेट क्लोज कर दें तो ये आपको आंसर सही नहीं देगा क्योंकि माइनस टू के बाद ये माइनस वन और जीरो आ जाएगा। तो अगर मैं इसी कोड को रन करना चाहता हूं तो I have to mention the step value also like minus two colon minus four colon minus one and इसके बाद जब आप एग्जीक्यूट करेंगे this will show you eight and ten. इस तरह से आप डिफरेंट रेंजेस सेट करके क्या कर सकते हैं, स्लाइसिंग कर सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं ट्रेवर्सिंग अ लिस्ट की। तो ट्रेवर्सिंग अ लिस्ट का मतलब बिल्कुल ये वही बात हो गई जो हमने स्ट्रिंग में डिस्कस किया कि जो लिस्ट के आइटम्स होते हैं उनको सीक्वेंस में एक्सेस करना। एक्सेस करने के बाद आप चाहें तो उसे ऑपरेशन में इन्वॉल्व कर सकते हैं या डायरेक्ट डिस्प्ले भी कर सकते हैं, और इसके लिए आप फॉर लूप या वाइल लूप का प्रयोग कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए मेरे पास एक लिस्ट है यहाँ पर, अब इसके हर एक एलिमेंट्स को मुझे क्या करना है, एक्सेस करना है। तो मान लीजिए यदि आप वाइल लूप का इस्तेमाल करते हैं तो मैंने यहाँ पर एक काउंटर लिया सी और इसको मैंने बोला जब तक ये इस सी की वैल्यू जो है it is less than what length of my L, तो लेंथ एक फंक्शन है जो लिस्ट की लेंथ निकालेगा, तब तक आप क्या करो इस लिस्ट की वैल्यूज को प्रिंट करते चलो। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया प्रिंट, ब्रैकेट में जाके मैंने हमारे लिस्ट का नाम दिया एल और पोजीशन के लिए हमने क्या इस्तेमाल किया यहाँ पे सी को किया। चूंकि हम काउंटर ले रहे हैं तो इसे हमें इनिशियलाइज करना होगा जीरो से। तो ये कोड एग्जीक्यूट करेंगे तो ये आपका आंसर आएगा लाइक 3, 6, 7, 9 एंड 12। इसी तरह से आप फॉर लूप का इस्तेमाल करके भी इन सारे लिस्ट के आइटम्स को डिस्प्ले कर सकते हैं। जैसे मैंने लिया फॉर, मैंने बोला आई इन एल, आप सीधे लिस्ट ले लीजिए और इसके बाद आप यहाँ पे सीधे सीधे प्रिंट कर दीजिए क्या आप आई को। So this will again show you what the list elements like 3, 6, 7, 9 and what your 12। और यहाँ पर चूंकि आई को आपने लिया है तो, तो चलिए इस ट्रेवर्सिंग का भी हम प्रैक्टिकल देख लेते हैं। As you can see this is my Python shell. मैं यहाँ पे जल्दी से एक लिस्ट क्रिएट कर लेता हूँ विथ सम आइटम्स।
You can see this is my list. आप इसे प्रिंट करें तो कुछ इस तरह से वैल्यूज आ रही हैं। हम बात कर रहे हैं ट्रेवर्सिंग की यूजिंग वाइल लूप पहले, तो मैंने काउंटर लिया, इसके बाद में मैंने बोला कि while my C is less than what my length of L, and इसके बाद में आप प्रिंट करो लिस्ट के हर एक एलिमेंट को, so that we will take L again. Square bracket में पोजिशनिंग के लिए या एज ए इंडेक्स पोजिशनिंग के लिए हम सी को पास कर देंगे एंड इसके बाद हर एक रिपीटेशन में सी की जो वैल्यू है वो वन से इंक्रीमेंट हो जाएगी and when you press enter you will see this is how it will show you the result. तो ये तो बात हुई हमारे वाइल लूप की। यही काम अगर आप फॉर लूप से करना चाहते हैं तो आप सीधे लिखिए I in what my L, colon डाल के आप सीधे सीधे प्रिंट यहाँ पे क्या कर देंगे, हमारे आई को प्रिंट कर देंगे एंड उसके बाद एंटर करेंगे। यू विल नोटिस हियर हमारी ये वैल्यूज कुछ इस तरह से डिस्प्ले हो चुकी हैं। तो ओवरऑल हमने ये लिस्ट के बेसिक कॉन्सेप्ट देखे। आइए अब दो तीन एग्जाम्पल्स करते हैं लिस्ट के। Let suppose I want to check total number of even and odd number present in a list. Let suppose आपके पास एक लिस्ट है, मैं यहाँ पे लिस्ट डाल देता हूं। This is my list और मुझे चेक करना है कि इसमें इवन और ऑड नंबर्स कितने हैं। So what I can do is, मैं सबसे पहले यहाँ पे फॉर लूप लेता हूं। मैंने बोला for I in my list L. अब यहाँ पर मैं क्या करता हूं कि इफ मैंने यहाँ पे लिया आई, इसको मैं मॉड करता हूं टू से, if suppose it is equal to zero, तो अब मुझे एक काउंटर चाहिए रहेगा जो काउंट करेगा कि ये इवन नंबर है। तो मैं यहाँ पर एक वेरिएबल ले लेता हूँ इवन, जिसे मैं जीरो कर देता हूँ। इसी तरह से इसकी नेक्स्ट लाइन में एक और वेरिएबल हम ले लेंगे ऑड, जिसे हम फिर से जीरो कर देंगे। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इवन की वैल्यू को क्या कर देंगे, बाई वन इंक्रीमेंट कर देंगे। और अगर ये सपोज कंडीशन ट्रू नहीं होती, मतलब ये ऑड नंबर होगा, तो हम यहाँ पर जो वेरिएबल हमने ऑड के नाम से लिया यहाँ पर, उसे हम प्लस इक्वल टू वन कर देंगे। इस तरह से टोटल इस लिस्ट में ट्रेवर्सिंग होगी और जितने इवन और ऑड है उसकी काउंटिंग हमें मिल जाएगी। बाहर आके हम डिस्प्ले कर देंगे, से फॉर एग्जांपल मैं थोड़ा इन शॉर्ट यहाँ पे इवन डिस्प्ले कर रहा हूँ और इसी तरह से मैंने यहाँ पे लिखा प्रिंट ऑड। तो ये एक बेसिक तरीका है ट्रेवर्सिंग के द्वारा कैसे हम ऑपरेशन करते हैं या ट्रेवर्सिंग का क्या फायदा होता है। आगे लिस्ट मेथड्स को डिस्कस करने के बाद में हम कुछ और प्रोग्राम्स देखेंगे जहां पे और अच्छे से हम लिस्ट के इन सारी बातों को समझ पाएंगे। फिलहाल ये जो प्रोग्राम बनाया है इसे भी हम पाइथन पे एक बार एग्जीक्यूट करते हैं चलकर। So this is our program जो अभी हमने डिस्कस किया। आइए इसे रन करते हैं। So now you can see it is showing us total even number six, total odd number four. चलिए अब हम डिस्कस करते हैं हमारे लिस्ट मेथड्स को। तो लिस्ट मेथड को समझने के लिए सबसे अच्छा तरीका ये कि मैं पहले अपनी वेबसाइट के अपने नोट्स सेक्शन पे आ जाता हूं। So as you can see मैंने यहाँ पर अपनी वेबसाइट techtipnow.in को ओपन कर लिया है। आप इसके ऊपर यहाँ पर नोट्स सेक्शन में जाके भी CS class 11 notes को क्लिक कर सकते हैं या कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स सेक्शन में आकर यहाँ से भी Computer Science class 11 को ओपन कर सकते हैं। मैंने यहाँ से इसे क्लिक किया, मैं ये अपने computer science class 11 notes section में आ चुका हूँ, इस पेज पे आ चुका हूँ।
हम बात कर रहे हैं लिस्ट इन पाइथन की। मैं इस लिस्ट इन पाइथन के नोट्स पे आ जाता हूँ। यहाँ से मैं सीधे चलता हूँ, चूंकि हम अभी मेथड्स की बात कर रहे हैं तो मैं मेथड्स पे आ जाता हूँ। तो आप देखेंगे यहाँ पर ये सारे मेथड जो लिस्ट में हम इस्तेमाल करते हैं एज पर योर सिलेबस मैंने एक्सप्लेन किए हुए हैं, शॉर्ट लिस्ट भी किए हुए हैं। आइए इन सारे मेथड्स को हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो now you can see in your screen, left hand side पे मैंने अपनी वेबसाइट के इस नोट्स को ओपन किया हुआ है Computer Science class 11 के लिस्ट के पार्ट को। ये सारे फंक्शंस यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड है और यहाँ पे राइट साइड में हमने पाइथन शेल को ओपन किया है, जहां पर कि हम इन सारे फंक्शंस को एक बार प्रैक्टिकली एग्जीक्यूट भी करते चले जाएंगे और समझते भी चले जाएंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगा लेंथ फंक्शन की। तो वेल, लेंथ फंक्शन का जैसा इसका नाम है, किसी भी गिवन लिस्ट की लेंथ को निकालने के लिए ये हम प्रयोग करते हैं। जैसे आपने लिखा लेंथ एल, तो ये टोटल नंबर ऑफ आइटम्स यहाँ पे रिटर्न कर दे रहा है इस लिस्ट में कितने हैं। दूसरा जो मेथड है यहाँ पे लिस्ट, ये बेसिकली क्या करता है, लिस्ट को बनाने के लिए हम यूज करते हैं। इस लिस्ट मेथड के द्वारा आप एम्प्टी लिस्ट भी बना सकते हैं या लिस्ट विथ आइटम्स भी बना सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर एक लिस्ट बनाई L1, मैंने यहाँ पर लिखा L1 equal to list and इसके बाद में आप एंटर प्रेस कर देंगे, देन यू वुड नोटिस कि ये L1 जो है एक एम्प्टी लिस्ट के रूप में यहाँ पे तैयार हो रही है। तो ध्यान रखें, एम्प्टी लिस्ट जब भी बनाना है उसके लिए लिस्ट मेथड का इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह से आप चाहें तो इसी लिस्ट मेथड के अंदर जो भी वैल्यूज आप पास करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे डाल दिया techtipnow एंड इसके बाद आप एंटर प्रेस करेंगे तो ये मेरी लिस्ट रेडी हो गई। लेकिन इस बार आप देखेंगे यहाँ पर जो वैल्यूज हैं वो जो हमने यहाँ पे लिस्ट के आर्ग्यूमेंट में पास की वो यहाँ पर इंडिविजुअल आइटम्स के रूप में स्टोर हो गई हैं। तो ये हुआ हमारा लिस्ट मेथड। इसके बाद दो बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड हैं, एक होता है अपेंड और एक होता है एक्सटेंड। इन दोनों का यूज एक्चुअली हम किसी भी गिवन लिस्ट के एंड पे नए आइटम को ऐड करने के लिए करते हैं। अपेंड और एक्सटेंड मेथड में सिर्फ डिफरेंस ये रहता है कि अपेंड में जो भी वैल्यू आप पास करते हो वो एज ए सिंगल आइटम हमारे लिस्ट में ऐड होती है, जबकि एक्सटेंड क्या करता है, जो भी आइटम आप पास करते हो वो सिंगल आइटम भी हो सकता है या, या अगर आपने मल्टीपल वैल्यूज पास की हुई हैं तो वो भी अलग-अलग आइटम्स में ही हमारे लिस्ट में ऐड होती हैं। मैं उदाहरण से इसको आपको समझा देता हूं। जैसे हमारी ये लिस्ट है, अब हमने एक लिस्ट तैयार कर दी L2, जिसमें मैं सिर्फ दो वैल्यू डालता हूं, 23 और एक वैल्यू लेते हैं 56। ये मेरी दो लिस्ट क्रिएट हो गई। अब अगर आप लिखते हैं L डॉट अपेंड, यहां पर अगर आप इस L2 को पास करेंगे, आप नोटिस करेंगे इस L को प्रिंट करेंगे तो ये कुछ इस तरह से वैल्यू यहां पर एक सिंगल आइटम या यूनिट के रूप में ही स्टोर हुई है। So this is what append. लेकिन अगर आप सपोज इसी L में देखिए, L की वैल्यूज अब ये है ना, इसी L में अब हम इस्तेमाल करते हैं हमारे इस एक्सटेंड मेथड को।
अब मैं दोबारा से इस L2 को यहाँ पे पास कर देता हूँ। आप प्रेस करिए एंटर और L प्रेस करिए तो देखिए अब यहीं पर इस लिस्ट में आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो वैल्यूज हैं ये इंडिविजुअल एलिमेंट्स के रूप में स्टोर हुई है। So that is the difference between append and extend. हालांकि देखिए जब आप लिस्ट में during run time values add करते हैं तो हमेशा हम अपेंड का इस्तेमाल करते हैं। कैसे? सो यू कैन सी ये मैंने दोबारा एक्चुअली लिस्ट यहाँ पे रेडी कर ली है। तो मैं बात कर रहा था कि अगर आप एल डॉट अपेंड करें और इसके अंदर एक सिंगल वैल्यू भी अगर आप डालते हैं, जैसे मैंने डाल दिया 20, प्रेस करेंगे एंटर तो ये नया आइटम इसमें ऐड हो जाएगा हमारी लिस्ट में, यू कैन सी हियर. लेकिन ये काम आप एक्सटेंड से नहीं कर सकते। एक्सटेंड में आप सेट ऑफ वैल्यूज को एक्चुअली पास करते हैं जो इंडिविजुअल आइटम के रूप में स्टोर हो जाती हैं। तो मैं एक बार एल डॉट एक्सटेंड भी आपको करके दिखा देता हूं। आप देखिए आपको एरर शो कर रहा है क्योंकि एक्सटेंड जो है वो इटरेबल को एज एन इनपुट लेता है। तो ये तो बात हुई हमारे कि कैसे अपेंड और एक्सटेंड को हम प्रयोग करते हैं। वेबसाइट में अगला जो हमारा मेथड है that is your insert and count. अब मान लीजिए हमारी ये लिस्ट है, इसके एक पर्टिकुलर इंडेक्स में हमको नया आइटम ऐड करना है, तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं इंसर्ट मेथड का। जैसे मैंने एल लिया, एल डॉट इंसर्ट किया, मैंने बोला कि इसकी जो फर्स्ट पोजीशन है अर्थात जीरो में आप एक नया वैल्यू यहाँ पे डाल दीजिए 90 और इसके बाद आप इसको एंटर कर दीजिए। देन यू वुड नोटिस ये नया आइटम ऐड हो गया। आप एल को प्रेस करिए तो देखिए पहली पोजीशन पे ये नया वैल्यू 90 आ चुका है। So this is what your insert. और इसी तरह से आपको अपनी इस गिवन लिस्ट में कोई पर्टिकुलर आइटम को काउंट करना है, वो कितनी बार आया है। For that we can use this count method. So L dot count आप लिखिए, इसमें आप पास कर दीजिए, जैसे मैंने डाला 12 को, एंटर प्रेस करेंगे it will show you 1। और इसी प्रकार से अगला जो हमारा मेथड है that is our index, then remove and pop. तो सबसे पहले हम इंडेक्स ले लेते हैं। तो सपोज दैट आपके गिवन लिस्ट में मैंने यहाँ पे लिखा एल डॉट इंडेक्स और मैंने यहाँ पर एक वैल्यू डाल दी 34, इसका इंडेक्स पोजीशन हमें फाइंड करना है, तो ये आपको बता देगा दिस इज थर्ड पोजीशन। तो ये तो बात हुई हमारे इंडेक्स मेथड की। नाउ यू सी मैंने ये फिर से नया शेल ओपन कर लिया है नई लिस्ट के साथ में। अब हम यहाँ पे रिमूव मेथड की बात करेंगे। You can see in your screen this is our remove method. So मैं यहाँ पे ले लेता हूँ एल डॉट रिमूव। अब ये क्या करेगा, जैसे अगर आपकी लिस्ट में मल्टीपल वैल्यूज आ चुकी हैं, एक ही वैल्यू कई बार कॉपी हो चुकी है, जैसे आप देखिए यहाँ पे 12 है, तो ये इसके फर्स्ट ऑकरेंस को क्या कर देता है, रिमूव कर देता है। तो जैसे मैंने इसमें पास कर दिया 12 को, आप एंटर प्रेस करके फिर से एल को प्रिंट करेंगे, यू विल नोटिस कि यहाँ पर ये लिस्ट में हमारे इस 12 का पहला ऑकरेंस खत्म हो चुका है। इसके बाद में हम बात करते हैं सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाले फंक्शन का, जो क्वेश्चन एग्जाम में भी पूछा जाता है, दैट इज पॉप मेथड। तो बेसिकली पॉप मेथड क्या करता है, ये भी आइटम को रिमूव करता है, लेकिन किस पोजीशन की वैल्यू को आपको रिमूव करना है। जैसे मैंने यहाँ पे पास कर दिया 3, तो ये क्या करेगा, 0, 1, 2 एंड 3, 55 को क्या कर देगा, रिमूव कर देगा। आप एंटर प्रेस करिए तो ये रिटर्न हो गया।
एल प्रिंट करेंगे तो you can notice कि यहाँ से हमारा 55 रिमूव हो चुका है। ऐसी एक और इंपॉर्टेंट फंक्शन होता है जिसे हम जानते हैं रिवर्स के नाम से, तो एल डॉट रिवर्स कर देंगे। मैंने स्पेलिंग गलत कर दी, मैं फिर से लिख देता हूं। Now you press enter, you can see मेरा ये आइटम रिवर्स हो चुका है। आप एल प्रिंट करें तो आप देखिए ये रिवर्स ऑर्डर में मेरे आइटम यहाँ पे डिस्प्ले हो रहे हैं। और इसी प्रकार से एक और इंपॉर्टेंट मेथड हमारे पास होता है, that is called sort method. उसी तरह से मिन है, मैक्स है, सम है। तो यहाँ पर इस एग्जाम्पल में आप देख के समझ पा रहे होंगे कि मिनिमम क्या गिवन लिस्ट से सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू को डिस्प्ले करेगा, मैक्सिमम लार्जेस्ट को, सम क्या करेगा, सारे आइटम का टोटल निकालता है। सॉर्ट मेथड जो होता है वो डेटा को असेंडिंग ऑर्डर में क्या कर देता है, ऑटोमेटिकली अरेंज कर देता है। जैसे मान लीजिए ये मेरी लिस्ट है, इस लिस्ट के जितने भी डेटा है वो अनऑर्गेनाइज्ड हैं, लेकिन अगर आप लिख देते हैं एल डॉट सॉर्ट, इसके बाद इस कोड को एग्जीक्यूट करके आप एल को प्रिंट करेंगे, it will show you the result like this. So overall this is how we all can understand all these you know the function. And इसी तरह से इसमें एक अगला जो फाइनल कॉन्सेप्ट है that is your nested list. मतलब जो लिस्ट आपने बनाई है उसके अंदर आप नया एक और लिस्ट को ऐड कर सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पर एक लिस्ट क्रिएट करता हूँ L1, ये मेरी वैल्यूज हो गई। अब आप लिख दो एल डॉट एक्सटेंड, जो मैंने पहले भी आपको बताया, आप इसमें L1 को पास कर दो, एल को प्रिंट करो तो देखो, सॉरी मैंने एक्सटेंड लिया, इट शुड बी अपेंड। मैं फिर से ले लेता हूं एल डॉट अपेंड और उसमें हम पास कर देते हैं इस L1 को। Now you press enter and see, so now you can see यहाँ पर ये जो लिस्ट आप देख रहे हैं L1, वो एज ए नेस्टेड लिस्ट हमारी इस लिस्ट में स्टोर हो चुकी है। So this is all about the list in Python. हाँ, अगर आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है, इसके जो क्वेश्चंस हैं, अगर आप देखें आपकी जो बुक है एनसीईआरटी की, उसमें ये एग्जाम्पल कुछ बहुत ही अच्छे दिए हुए हैं। मैं आपको आपकी स्क्रीन पे पूरा फुल स्क्रीन करके दिखा देता हूँ। You can see this is list manipulation, it is in page number 199 and 200। ये बहुत ही अच्छा Exercise इसमें दिया है जिसमें सारे ही फंक्शंस को इसने कैप्चर किया है। ये सारा एग्जाम्पल जरूर आप एक बार अपनी ओर से सॉल्व कर लें। तो मैं अब आगे बढ़ता हूं और अब हम डिस्कस करेंगे टपल्स के बारे में। वेल, जहां तक बात है आपके टपल की, तो जो हमने स्ट्रिंग में कॉन्सेप्ट पढ़ा, जो हमने लिस्ट में कॉन्सेप्ट पढ़ा, वो सारे ही कॉन्सेप्ट हमारे टपल में अप्लाई होते हैं। The only difference is that कि जो लिस्ट होती है वो म्यूटेबल होती है और जो टपल होते हैं वो इम्यूटेबल होते हैं। इम्यूटेबल का मतलब ये है कि उसमें जो वैल्यू आपने एक बार डाल दी आप उसे चेंज नहीं कर सकते। मैं वापस से अपनी वेबसाइट पे चलता हूं। मैं यहां से अपने chapter number 10 tuples in Python को ओपन कर लेता हूं। तो इस पर्टिकुलर टपल को मैं इस वीडियो में डिस्कस नहीं कर रहा हूं, उसका रीजन सिर्फ ये है कि एग्जैक्टली लिस्ट की कॉपी है टपल। सिर्फ एक बात का आप ध्यान रखेंगे कि जो लिस्ट होती है वो म्यूटेबल होती है, जबकि टपल जो होते हैं वो इम्यूटेबल होते हैं। मतलब कंटेंट जो होते हैं टपल के, आप इसको चेंज नहीं कर सकते।
इसके अलावा जो दूसरा डिफरेंस है कि टपल में आप किसी भी टाइप ऑफ वैल्यूज को तो स्टोर कर सकते हैं, लेकिन इसमें हम स्मॉल ब्रैकेट और वी कैन से पैरेंथेसिस का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा जो इंडेक्सिंग होती है, नेगेटिव इंडेक्सिंग होती है, वो एज इट इज जैसा हमने सिंगल स्ट्रिंग और लिस्ट में डिस्कस किया, बिल्कुल वही चीज यहाँ पे भी अप्लाई होती है, वही सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी अप्लाई होते हैं। और जिस तरह से हम इंडिविजुअल एलिमेंट्स लिस्ट के एक्सेस करते हैं, उसी तरह से टपल के भी एलिमेंट्स आप एक्सेस कर सकते हैं। ये स्क्रीनशॉट मैंने प्रैक्टिस करके जो बनाया है वो यहाँ पे डाला हुआ है, आप देख सकते हैं दिस इज माई टपल। अगर आप इसके पहले एलिमेंट को डिस्प्ले करेंगे तो टी स्क्वायर ब्रैकेट में जीरो या इंडेक्स कोई भी नंबर लेके उसकी वैल्यूज को डिस्प्ले कर सकते हैं। इम्यूटेबिलिटी के बारे में मैंने आपको बता दिया। इसमें भी हम चार ऑपरेशंस करते हैं, कॉन्कैटिनेशन, रिपीटिशन, मेंबरशिप और स्लाइसिंग। जैसा आप अपनी स्क्रीन पे और अच्छे से अब देख पा रहे होंगे, तो ये सारे ऑपरेशंस मैंने यहाँ पे डिफाइन किए हैं। फिर से वही बात एज इट इज जैसा हमने लिस्ट में देखा है, सेम वही चीजें यहाँ पर टपल के केस में भी होती हैं। इसलिए मैं इस टपल के पोर्शन को दोबारा डिस्कस करके आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता, बिकॉज सेम वही कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे रिपीट किए गए हैं। मेथड्स भी अगर आप देखें तो same len, tuple, count, index, sorted, min, max और सम यहाँ पे होते हैं। नेस्टेड टपल में भी हम वही बात करते हैं जो हमने लिस्ट में की कि आप दो टपल्स बना दीजिए, तीसरे टपल्स में आप डाल दीजिए तो वो नेस्टेड टपल्स का रूप धारण कर लेते हैं। So overall this is how we all can understand कि कैसे हम लिस्ट को, टपल को और स्ट्रिंग को अपने पाइथन प्रोग्रामिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। और ज़्यादा जानने के लिए आप मेरी इस वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, और अगर आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम होती है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे पूछें, मैं डेफिनेटली आपकी हेल्प करूंगा। अब हम आ जाते हैं हमारे फाइनल कॉन्सेप्ट पे, जिसे हम जानते हैं डिक्शनरी के नाम से। So this is here chapter 11 dictionary. You can see in your screen. ये हो गई हमारी बात डिक्शनरी की, इन द सेंस मैं पेज की बात कर रहा हूं। आइए डिक्शनरी के कॉन्सेप्ट को हम डिटेल में समझते हैं। ऑलराइट, तो अब हम अपने इस वीडियो सेशन के एंड पे पहुंच चुके हैं, मतलब इस कोर्स के एंड पे पहुंच चुके हैं। Last but not the least, we are going to discuss about dictionaries. Well, dictionary भी एक प्रकार का डेटा टाइप है, या दूसरे तरीके से कहें कि डेटा स्ट्रक्चर है, जिसका प्रयोग हम डिफरेंट टाइप ऑफ वैल्यूज को स्टोर करने के लिए पाइथन प्रोग्रामिंग में इस्तेमाल करते हैं। आइए इसे डिटेल से समझते हैं। हमने अभी तक डिस्कस किया स्ट्रिंग को, लिस्ट को, टपल को, और इसके पहले हमने बात की थी वेरिएबल्स की। फाइनली हम जो बात कर रहे हैं वो है हमारी डिक्शनरी की। डिक्शनरी और बाकी सब में अंतर सिर्फ ये है कि ये जितनी भी वैल्यूज हैं इसमें आप वेरिएबल को हटा दीजिए, स्ट्रिंग से लेकर टपल, इन सबको हम बोलते हैं सीक्वेंस। सीक्वेंस क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें जितने भी आइटम्स होते हैं वो कंसेक्यूटिव मेमोरी में स्टोर होते हैं, एक सीक्वेंस में स्टोर होते हैं। डिक्शनरी को हम जानते हैं मैपिंग के नाम से। मैपिंग का मतलब क्या है, यहाँ पर जो वैल्यूज होती हैं इन वैल्यूज को एक्सेस करने के लिए हम अपनी खुद की बनाई हुई की का प्रयोग करते हैं। देखिए जो सीक्वेंस होता है, जैसे ये मान लीजिए कोई एक लिस्ट आपने बनाई चार तीन दो एक, अब इसके जितने भी आइटम्स आपको एक्सेस करने हैं तो आप क्या करेंगे, इसके इंडेक्स नंबर का प्रयोग करते हैं। लेकिन जो डिक्शनरी की वैल्यूज आप डालते हैं, डिक्शनरी में जो वैल्यूज आप डालते हैं, इन वैल्यूज को अगर आपको इस्तेमाल करना है तो इसके लिए हम खुद की बनाई हुई की का प्रयोग करते हैं। और ये जो वैल्यू है ये किसी भी तरह के डेटा टाइप हो सकती है। ये वैल्यूज एक लिस्ट भी हो सकती है, ये वैल्यू टपल भी हो सकती है, ये वैल्यू स्ट्रिंग भी हो सकती है, ये एक वैल्यू कोई एक सिंपल इंटीजर या नंबर भी हो सकती है। परंतु इन सभी को अगर आपको इस्तेमाल करना है, प्रयोग करना है, तो इसके लिए हम की का प्रयोग करते हैं। अर्थात इस की के द्वारा हम इन वैल्यू को रेफरेंस में लेते हैं, इसीलिए हम इसको बोलते हैं मैपिंग। और इन की और वैल्यू को बीच में हम रखते हैं इस कोलन सिंबल को, जिसके द्वारा हम इसे सेपरेट करते हैं। यहाँ पर कॉमा का प्रयोग नहीं किया जाता है। और ये जितनी भी कीज की वैल्यू होते हैं, देखिए लिस्ट को आप कैसे पहचानते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट से। टपल को आप कैसे पहचानते हैं, ऑब्वियसली स्मॉल ब्रैकेट से। स्ट्रिंग को आप कैसे पहचानते हैं, इन्वर्टेड कॉमा से या सिंगल कोटेशन से। उसी तरह से डिक्शनरी की पहचान क्या है, ये जो करली ब्रैकेट होते हैं। अर्थात करली ब्रैकेट के अंदर हम की वैल्यू पेयर के फॉर्म में सारी वैल्यूज को क्या करते हैं, स्टोर करते हैं। जो बहुत ही महत्वपूर्ण बात है वो ये कि डिक्शनरी में जो की आप बनाते हैं ये हमेशा यूनिक होती है, ये आप कभी भी रिपीट नहीं कर सकते। वैल्यू जो है वो डुप्लीकेट हो सकती हैं, उसमें हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। यही बात हमने यहाँ पे भी लिखी हुई है। और जो कीज होती हैं ये इम्यूटेबल होती है, मतलब आपकी डिक्शनरी में आपने पांच कीज बना दी ए बी सी डी और ई, तो इन कीज के नाम को आप कभी भी चेंज नहीं कर सकते। हालांकि मान लीजिए इस ए के साथ आपने दस को एसोसिएट किया, बी के साथ आपने बीस को एसोसिएट किया और बाकी सबके साथ कुछ और वैल्यूज को, तो आप इस दस को बदल के तीस कर सकते हैं, तो ए, ए जो है ये थर्टी को इंडिकेट करने लगेगा, पॉइंट करने लगेगा। लेकिन इस ए को आप बदलने की कोशिश करेंगे एम से, that will not be acceptable by your dictionary और you can say your Python program. So this is something about your dictionary. एक बार पाइथन शेल पे चल के इसे डिफाइन करते हैं, बनाते हैं, की वैल्यू लेते हैं, फिर हम आगे इसको देखते हैं कि इसकी वैल्यूज को हम कैसे प्रयोग में ला सकते हैं। ये है हमारा पाइथन शेल। मैं यहाँ पर डिक्शनरी जब बनाऊंगा तो जैसे मैंने आपको बोला, आप इसके लिए करली ब्रैकेट का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप यहाँ पे केवल 10, 20 और 30 डाल देंगे और आपको लगेगा कि डिक्शनरी बन गई, तो अगर आप एंटर करेंगे तो ये इस तरह से 10, 20, 30 तो दिखा रहा है, लेकिन अगर आप 10 को इंडिविजुअली प्रयोग करना चाहेंगे तो क्या आप यहाँ पे डी जीरो करेंगे तो ये आपको एरर दिखा देगा, क्योंकि ऑब्जेक्ट जो है वो आप बना तो आपने दिया लेकिन उसका इंडेक्सिंग और एक्सेसिंग आप कैसे करेंगे। इसलिए जब आप डिक्शनरी का निर्माण करते हैं तो यदि आप इस 10 को डाल रहे हैं, इस 20 को डाल रहे हैं और इस 30 को डाल रहे हैं, तो हमें इनके साथ इसकी एक की एसोसिएट करनी पड़ती है। अब ये की कोई अल्फाबेट भी हो सकता है, कोई नंबर भी हो सकता है, कोई स्ट्रिंग भी हो, हो सकता है। लेकिन जब हमें अपनी खुद की की बनानी है तो हम इसको ज्यादातर एक टेक्स्ट से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे हमने इसका नाम दे दिया जनवरी, कोलन लगा के सेपरेट किया फर्स्ट वैल्यू को, इसी तरह से दूसरी वैल्यू ली हमने फरवरी, इसे कोलन से सेपरेट किया और इसी तरह से अंत में एक वैल्यू ली, मतलब की ली हमने मार्च, इसे भी हमने 30 के साथ इस तरह से सेपरेट कर दिया। अब आपका ये डिक्शनरी तैयार हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे गलती हमने ये कर दी कि हमने इक्वल टू साइन नहीं दिया। मैं जल्दी से यहाँ पर इक्वल टू लगा लेता हूँ। अब इसके बाद में जब आप इसे एंटर करें, देखिए हमारी डिक्शनरी तैयार। आप देखिए ये डिक्शनरी का जो आंसर है, जो वैल्यूज है, इस तरह से डिस्प्ले हो रही हैं। अब बात आती है कि अगर आपको डिक्शनरी की वैल्यूज को एक्सेस करना है तो कैसे करेंगे। इसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं इनकी की का। तो स्क्वायर ब्रैकेट में इसका की को आप डाल दीजिए, इसकी वैल्यू आपकी स्क्रीन पे इस तरह से डिस्प्ले हो जाएगी। तो ये होता है डिक्शनरी का कॉन्सेप्ट। और जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपको डिक्शनरी के आइटम्स को एक्सेस करना है तो उसके लिए हम उसकी की का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि की जो होती हैं वो इंडेक्स का कार्य करती हैं उनकी वैल्यूज के लिए। और अगर कोई की प्रेजेंट ना हो तो की एरर भी आपके पाइथन के द्वारा आपको दिखा दिया जाता है। ये मैं वापस अपने पाइथन शेल पे आ गया। मैंने फिर से जैसे मान लीजिए यहाँ पे डाला मार्च, आप एंटर करिए, देखिए ये 30 दिखा रहा है। अब अगर आप मान लीजिए यहाँ पे अप्रैल डाल देते हैं जो है ही नहीं, तो ये आपको क्या दिखाएगा आपकी स्क्रीन पे, आप देखेंगे ये आपको की एरर यहाँ पे प्रेजेंट कर रहा है। सो, आपको जो की है वही आपको इस्तेमाल करनी, जो की आपने डिफाइन की है डिक्शनरी। डिक्शनरी जो होती है वो म्यूटेबल होती है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख भी पा रहे होंगे। म्यूटेबल का मतलब यह है कि डिक्शनरी का जो आइटम है उसको आप, आई मीन उसमें नया आइटम तो आप ऐड कर ही सकते हैं। डिक्शनरी में हमने बोला कि दो चीजें हैं, जो भी वैल्यू है या जो एलिमेंट होता है वो की वैल्यू के फॉर्म में होता है। वैल्यू को आप क्या कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, लेकिन की को आप एडिट नहीं कर सकते। तो चूंकि वैल्यू इसकी एडिट हो सकती है, मॉडिफाई हो सकती है, इसलिए हम डिक्शनरी को क्या बोलते हैं, म्यूटेबल। लेकिन एक बात ध्यान रखना, की जो होती है they are always इम्यूटेबल, जैसा अभी मैंने थोड़ी देर पहले भी आपको ये बताया। आइए प्रैक्टिकली इसे समझते हैं। मैंने डिक्शनरी फिर से स्क्रीन में दिखा दी आपको। अब इस डिक्शनरी का मैंने बोला कि की के द्वारा हम इसकी वैल्यूज को क्या करते हैं, चेंज करते हैं। अगर आप इसको 20 कर दें और उसके बाद डी देखें तो आप देखिए कि जनवरी की जो वैल्यू है वो 10 से चेंज होकर क्या हो चुकी है, अब 20 हो चुकी है। तो आप वैल्यूज को चेंज कर सकते हैं, कीज को हम कभी भी एडिट इसमें नहीं कर सकते। बात आती है कि क्या आप डिक्शनरी की वैल्यू को या इसमें कोई नया आइटम ऐड कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अभी मैंने जब यहाँ पे डाला मार्च और इसकी वैल्यू मैंने डाल दी 45, तो ये क्या कर रहा है, जो एग्जिस्टिंग की है वो मिल गई इसको। इसका मतलब ये डिक्शनरी की वैल्यू को इसने क्या कर दिया, मॉडिफाई कर दिया। आप डिक्शनरी को देखें, यहाँ पे मार्च की वैल्यू 45 हो चुकी है। अब अगली बार अगर आप यहाँ पे ले लेते हैं अप्रैल और इसकी वैल्यू यहाँ पे डाल देते हैं 22, एंटर करेंगे, इसका मतलब हमने अपने डिक्शनरी में नया एलिमेंट इनपुट कर दिया। और अब आप देखें डिक्शनरी में ये अप्रैल इंक्लूड हो चुका है। तो इसका मतलब आपके डिक्शनरी की वैल्यूज को आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं और नया एलिमेंट भी इस तरह से ऐड किया जा सकता है। Now after this we will discuss about कि क्या डिक्शनरी में ट्रैवर्सिंग हो सकता है। जैसे मान लीजिए आपके पास ये डिक्शनरी है, मैं यहाँ पे फिर से ले लेता हूँ। जैसे ये ए है 10, कोलन लगा के बी में डाला 20, फिर कोलन लगा के हमने डाला सी में 30, और इस तरह से और भी वैल्यू होंगी। मैं तीन वैल्यूज को ले लेता हूँ। क्या इस डिक्शनरी की इन वैल्यूज को आप ट्रेवर्स कर सकते हैं, मतलब इसके इंडिविजुअल आइटम को एक्सेस कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हैं। हमने पहले भी देखा कि हम की के द्वारा इन वैल्यूज को एक्सेस करते हैं। तो ट्रेवर्सिंग का मतलब होता है कि लूप के द्वारा इन सारे एलिमेंट्स को एक्सेस करना, आई मीन सारी वैल्यूज को एक्सेस करना। तो यदि आपको इनको ट्रेवर्स करना है तो आप क्या करोगे, की का इस्तेमाल करोगे। कैसे? मैंने यहाँ पे लिया फॉर, मान लीजिए ये हमारी डिक्शनरी है, हमने यहाँ पर एक वेरिएबल लिया की, हमने लिखा है इन डी। अब ये क्या करेगा, इसकी की को क्या कर देगा, ट्रेवर्स करना शुरू करेगा। अंदर आपके आपने क्या कर दिया, मान लीजिए आप लिख देते हैं डी, यहाँ पे आप डाल दीजिए की, तो ये क्या करेगा, डिक्शनरी की जो की है, जैसे ये ए को पकड़ेगा, यहाँ पे डी ए होगा तो डी ए मतलब ये 10 को दिखा देगा, फिर डी बी मतलब ये 20 को दिखाएगा नेक्स्ट लूप में, अगले लूप में सी डी सी को मतलब 30 को ये डिस्प्ले कर देगा, तो ये आंसर आएगा। इसी प्रोग्राम को अगर आप इस तरह से लिख देते फॉर की इन डी, इसके बाद में थोड़ा और सिस्टमेटिकली दिखाना है तो जैसे मैंने यहां पर दिखाया, हमने पहले की को प्रिंट किया, फिर कॉमा लगा के ब्रैकेट में मैंने कोलन मैसेज दिया, फिर कॉमा लगा के मैंने यहाँ पे डिक्शनरी कॉल किया और इसमें फिर से की को पास कर दिया। अब अगर आप इस कोड को एग्जीक्यूट करोगे तो पहले की दिखाएगा, मतलब ये ए दिखाएगा, फिर कोलन दिखाएगा, फिर 10 दिखाएगा, अगले लूप में बी कोलन ये 20 दिखाएगा, अगले लूप में फिर ये सी कोलन 30 दिखाएगा। इस तरह से हम ट्रेवर्सिंग कर सकते हैं। तो ये एक तरीका हुआ ट्रेवर्सिंग का। दूसरा एक तरीका और हमारे पास है, हालांकि वो डिक्शनरी का जब मैं मेथड्स बताऊंगा तब ज्यादा समझ में आएगा, बट फिर भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूं।
दूसरा तरीका ये है कि जैसे आपने लिया फॉर लूप, अब हमने यहाँ पे की भी ले लिया एक वेरिएबल, कॉमा लगा के एक वेरिएबल वैल्यू भी ले लिया, और हमने बोला डी, हमारा डी डिक्शनरी है, इसका एक मेथड होता है जिसे हम जानते हैं आइटम्स के नाम से। ये आइटम क्या करता है, डिक्शनरी की जो की और वैल्यू का पेयर होता है उसको टपल्स के फॉर्म में क्या करता है, रिटर्न कर देता है। मतलब जैसे इसके अंदर ये वैल्यू ए कोलन बी है तो ये इसको ए कॉमा टेन ऐसा टपल बनाएगा, फिर कॉमा लगा के बी कॉमा ट्वेंटी, इस तरह से ये इन वैल्यूज को रिटर्न करेगा। तो जो की होगी वो पहले वाले को लेगी कॉमा से पहले, और कॉमा के बाद वैल्यू जो है वो वैल्यू वेरिएबल में आ जाएगा। अब आप क्या कर दो, यहाँ पे प्रिंट कर दो। तो या तो आप की कॉमा वैल्यू डायरेक्ट कर दो या कॉमा लगा के, जैसे हम कोलन लगा के सेपरेट करते हैं तो आप इस तरह से थोड़ा बेहतर तरीके से इसको डिस्प्ले कर दो। यहाँ पे वैल्यू डाल दिया। अब इस पूरे कोड को एग्जीक्यूट करोगे तो आप देखेंगे सेम यही आंसर आपको स्क्रीन पे दिखाई दे देगा। मैं दो मिनट पाइथन शेल पे चल के इसे भी एग्जीक्यूट करके आपको दिखा देता हूँ। तो ऑलरेडी हमारी स्क्रीन पे हमारी ये डिक्शनरी बनी हुई है। मैंने बोला फॉर, मैंने लिया की, इसके बाद मैंने बोला डी, अब इसके बाद एंटर किया, मैंने यहाँ पे लिख दिया प्रिंट। देखिए अगर मैं यहाँ पे केवल की को प्रिंट करूंगा तो क्या आंसर आएगा, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल। इसी कोड को मैं फिर से लिख लेता हूं और यहां पर इस बार मैं करता हूं की कॉमा कोलन, फिर कॉमा लगा के हमने बोला डिक्शनरी का नाम दो डी और इसके ब्रैकेट में इसी की को पास कर दो, तो ये इसका इंडेक्स का काम करेगा। ब्रैकेट क्लोज करो, रन करो, तो देखिए ये हमारा पूरा डिक्शनरी का ट्रेवर्सिंग हमने कर दिया। अब हम बात कर रहे थे दूसरे मेथड की, तो दूसरा क्या मेथड है कि हमने लिया फॉर, की लगाया, कॉमा लगाया, वैल्यू लगाया, हमने बोला इन डी डॉट आइटम्स कर दो, इस मेथड को कॉल करो और उसके बाद वापस इसी तरीके से इस कोड को आप लिखो यहाँ पर और रन करके देखो तो सेम आंसर आपको मिल जाएगा। तो this is how we all can understand कि कैसे हम you know traversing करते हैं या डिक्शनरी के आइटम्स को डिस्प्ले कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। अब हम फाइनली बात करेंगे हमारे डिक्शनरी के मेथड्स की। तो इसके लिए अगेन मैं पहले तो चलता हूं अपनी वेबसाइट पे जहां पर मैंने डिक्शनरी का नोट्स रेडी किया हुआ है। तो ये है मेरी वेबसाइट, मैं सीधे नोट्स में जाता हूं, computer science class 11 notes में आ जाता हूं। यहाँ पर मैं चलता हूं अपने last unit I mean chapter में। हालांकि ये एक ही चैप्टर है टपल एंड डिक्शनरी, मैंने इसे अलग कर दिया है, फिर भी मैं इसे क्लिक करता हूँ डिक्शनरी इन पाइथन। अब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं डिक्शनरी मेथड्स की। तो तकरीबन जो जो मेथड्स हमने लिस्ट और टपल्स में स्ट्रिंग में देखें, काफ़ी कुछ सिमिलर मेथड्स यहाँ पे हैं, जैसे लेंथ मेथड है, डिक्शनरी जो डिक्शनरी बनाने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, आप अपनी स्क्रीन पे यहाँ पे देख पा रहे होंगे। ये कीज मेथड है जिसके द्वारा हम केवल कीज का डिस्प्ले करते हैं, वैल्यूज के द्वारा केवल वैल्यूज को। आइटम्स को अभी मैंने आपको दिखाया। चलिए इन तीनों को प्रैक्टिकली आपको दिखाता हूं एग्जीक्यूट करके। ये मेरी डिक्शनरी है, फिर से ले लेते हैं डिक्शनरी। ये अगर आप केवल डी डॉट कीज कर दें तो आप देखेंगे लिस्ट ऑफ कीज आपको रिटर्न हो गई। अगर आप डी डॉट वैल्यूज कर दें तो ये आपको लिस्ट ऑफ वैल्यू को केवल डिस्प्ले कर रहा है। अर्थात जैसे आप कोई लिस्ट बनाओ और वहां पे आप लिख देते हो डी डॉट वैल्यूज और उसके बाद आप एल को प्रिंट करो तो देखो ये इस तरह से वैल्यू यहाँ पे दिखा रहा है। नाउ इसके बाद में हमने बोला डी डॉट आइटम्स, तो यहाँ टपल के फॉर्म में की वैल्यू जो है, की और वैल्यू का पेयर रिटर्न होता है। मैं एंटर करूंगा, देखिए यहाँ पे ये टपल्स के फॉर्म में ये आंसर आपको मिल रहा होगा। इसी तरह से यहाँ पे गेट मेथड है जो अगेन मतलब इसके अंदर आप किसी की को पास कर दोगे तो उसकी वैल्यू आपके स्क्रीन पे आ जाती है। जैसे ये डिक्शनरी है, आपने डी डॉट गेट किया तो ये इसकी वैल्यू 67 आपको दिखा रहा है। अपडेट क्या करता है, किसी एग्जिस्टिंग डिक्शनरी पे नया एलिमेंट या नया की वैल्यू पेयर को क्या करता है, ऐड कर देता है, अपेंड कर देता है। और डेल जो होता है, अगर इसमें जो भी की को आप पास करोगे उस एलिमेंट को क्या करता है, रिमूव कर देता है। और इसी तरह से क्लियर मेथड जो होता है वो पूरे के पूरे आइटम्स को क्या कर देता है, रिमूव कर देता है। मैं एक बार आपको इस डेल, क्लियर और अपडेट को भी यहाँ पर प्रयोग करके दिखा देता हूं। तो अगेन मैं वापस पहले अपनी डिक्शनरी को दिखा दूं। ये मेरी डिक्शनरी आ गई। अब मैं लिखता हूं डी डॉट अपडेट, इसके ब्रैकेट में मैंने डिक्शनरी के फॉर्म में डाला, सपोज मैंने अप्रैल डाल दिया, मैंने डाल दिया मई और इसकी वैल्यू डाल दी 33 और उसके बाद इसे क्लोज किया, एंटर किया, देखिए डिक्शनरी अपडेट हो गई और आप देखें यहाँ पे मई ऐड हो चुका है। अब कोई पर्टिकुलर आइटम डिलीट करना है तो हमने डी लिया, इसका इंडेक्स यहाँ पे पास कर दिया, से फॉर एग्जांपल मैंने अब जनवरी ले लिया एंड इसके बाद आप एंटर कर दीजिए। अब डी को प्रेस करिए तो देखिए जनवरी यहाँ से डिलीट हो चुका है। और अगर मैं डी डॉट क्लियर कर दूं, मैं एक डी वन ले लेता हूं, इसमें डी के सारे एलिमेंट्स को सेंड कर देता हूं, ये मेरा डी वन हो गया। अब अगर आप डी वन डॉट क्लियर कर दीजिए, एंटर करिए और अब डी वन को दिखाइए तो इसमें कुछ भी आपको नहीं दिख रहा है। Overall this is how we all can understand all these functions. इसके बाद में हमारी डिक्शनरी में कुछ और इंपॉर्टेंट फंक्शंस है, आप अपनी स्क्रीन पे देख भी पा रहे होंगे, दैट इज फ्रॉम की। तो ये क्या होता है, dictionary can be created from given sequence of keys and with specified values. जैसे ये नेम है सैन और राम और इसकी वैल्यूज 25 है, तो जैसे एक स्केलर वैल्यू हमने पास की टू डिफरेंट कीज के लिए, तो वहां पर आप फ्रॉम की का इस्तेमाल कर सकते हैं। पॉप मेथड हम जानते हैं कि पर्टिकुलर की को आप पास करेंगे, जैसे डेल हम प्रयोग कर रहे थे उसी तरह से पॉप मेथड का भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर जो वैल्यू डिलीट होती है वो रिटर्न भी होती है। पॉप आइटम जो सबसे लास्ट आइटम होता है डिक्शनरी का उसको डिलीट करता है। मैक्स, मिन और सम डिक्शनरी की वैल्यूज होती हैं, उनके लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट के लिए हम प्रयोग करते हैं। यहाँ पर ये सैंपल पे मैंने इसे डिस्प्ले किया हुआ है। बस एक बात का आप ध्यान रखें, क्योंकि मैक्सिमम हम किसका निकालेंगे, डिक्शनरी की वैल्यूज का। तो जब आप डी डॉट वैल्यूज करेंगे तो ये लिस्ट ऑफ वैल्यूज रिटर्न करेगा और उन लिस्ट ऑफ वैल्यूज में से लार्जेस्ट ये मैक्स फंक्शन क्या कर देता है, रिटर्न कर देता है। हमारे लिए जो ज्यादा महत्वपूर्ण है function that is pop and pop item. आइए इसको मैं रन करके दिखाता हूं। ये मेरा हो गया पाइथन शेल, ये हो गई मेरी डिक्शनरी ब्लैंक। अगर मैं डी वन लूं, क्लियर की वजह से ये दोनों डिलीट हो चुकी। मैं वापस इन वैल्यूज को कॉपी पेस्ट करके हमारी डी में डाल देता हूं।
अब हमारी ये डिक्शनरी तैयार हो चुकी है। अब मैंने बोला कि अगर आप D1 dot pop करते हो, अगर खाली पॉप करोगे तो ये एरर दिखाएगा। बाय डिफॉल्ट ये किसी भी एलिमेंट को डिलीट नहीं करता है, इसलिए हमें पॉप में हमेशा एक इंडेक्स पास करना होगा, मतलब की पास करनी होगी। जैसे मैंने यहाँ पे डाल दिया फाइनली हमारे मे को, एंड इसके बाद आप एंटर कर दीजिए तो देखिए ये वैल्यू रिटर्न कर दिया। आप डी प्रेस करेंगे तो यहाँ से मई भी डिलीट हो चुका है। लेकिन अगर आप डी डॉट पॉप आइटम करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली जो लास्ट आइटम है उसको डिलीट कर देगा। तो अप्रैल को इसने डिलीट कर दिया। डी प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे आपकी स्क्रीन पर केवल दो ही आइटम आपकी डिक्शनरी में बचे। ओवरऑल ये सारी बातें हैं आपकी डिक्शनरी को कैसे हम मैनिपुलेट कर सकते हैं। डिक्शनरी के जो प्रोग्राम्स होते हैं उसमें सिंपल आपको इन फंक्शंस का प्रयोग, डिक्शनरी बनाना, डिक्शनरी की वैल्यूज को डिस्प्ले करना, कीज का प्रयोग करके, वैल्यूज का प्रयोग करके, इनसे ही रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। इसमें बहुत कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस नहीं होंगे। जो भी ज्यादातर क्वेश्चन होते हैं लॉजिक वाले वो आपके लिस्ट में से या स्ट्रिंग में से ही आपसे पूछे जाते हैं। तो यहीं पर अब हमारा कोर्स ये एंड हो रहा है, जहां पर मैंने कोशिश की इस एक वीडियो में जितने भी आपके चैप्टर्स और जितने भी आपके कॉन्सेप्ट्स और जितनी भी आपकी यूनिट्स हैं उन सबको मैं एक साथ आपको प्रोवाइड कर सकूं। और मुझे उम्मीद है कि अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और आपने देखा होगा कि ये आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा आपके सारे कॉन्सेप्ट्स को अंडरस्टैंड करने में, इजी गोइंग लैंग्वेज में, आसानी से समझने में। इसी उम्मीद के साथ इस सेशन को अब हम यहीं पे फाइनली एंड करेंगे। और जैसे मैंने आपको बोला कि आपको नोट्स चाहिए, एक्सरसाइजेस चाहिए, प्रैक्टिकल नोट्स चाहिए, प्रैक्टिकल फाइल चाहिए, प्रोग्राम्स चाहिए, किसी भी तरह की हेल्प चाहिए तो आप मेरी वेबसाइट चले जाइए W W dot techtipnow dot in पे, या आप मेरे टेलीग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिए, Computer Science वाले या इंफॉर्मेशन प्रैक्टिस जिसमें भी आप चाहें, वहां पर भी आपको मैं टाइम टू टाइम ये सारी चीजें कंटेंट्स प्रोवाइड कर दूंगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी वीडियो ट्यूटोरियल्स प्लस वेबसाइट सबका लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके भी आप मुझे कनेक्ट कर सकते हैं। और अंत में ये भी बोलना चाहूंगा कि आप प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, शेयर भी करें मेरे वीडियोस को, ताकि वो आपके फ्रेंड्स और, और भी स्टूडेंट्स तक पहुंच सके। एंड डेफिनेटली जो मैं मेहनत कर रहा हूं एटलीस्ट थोड़ा सा वो वर्दी हो सके। इसी उम्मीद के साथ सेशन एंड करते हैं। मिलेंगे नए चैप्टर, नए सॉल्यूशन, नए कॉन्सेप्ट के साथ नए वीडियो में। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Take care.